हम्म मास्टर खाने पीने गए हैं क्या? हाँ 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 हाँ। स्ट्रीमिंग स्टार्ट हुई नहीं हुई भाई? यहाँ तो नहीं हुई है। हो गई? हो गई, स्टार्ट हो गई भाई साहब। Hello, good evening PPT batch. हाँ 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 हाँ, आवाज आ रही है सबको? अगर सबको आवाज आ रही है तो सब लोग जो है एक बार जरा हार्ट का साइन बना दें। यस नो से कम्युनिकेट नहीं करेंगे हम लोग। हम्म, आ रही है आवाज? आपको कैसे पता? अच्छा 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 अच्छा, बोलो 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 बोलो, क्या मेरी आवाज आ रही है? हाँ, स्पैमर्स की तो आज लगाएंगे तबीयत से। <laughs> हाँ, आवाज आ रही है मेरी? अगर मेरी आवाज आ रही है तो सब लोग एक बार हार्ट का साइन बना दो। हम्म, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो ये ले पीछे की तरफ आज जो चैप्टर अपन कवर करने वाले हैं वो है WORK POWER ENERGY, ठीक है। <laughs> तो चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बार थोड़ी सी प्लानिंग हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि किस तरह से हम लोग चीजें आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। लास्ट क्लास जो थी यार बहुत लंबी चौड़ी हो गई थी, आठ घंटे के अप्रोक्सीमेटली खिंच गई थी, लेकिन आज ऐसा नहीं होगा। आज मैं यही चाहूंगा कि क्लास जो है ऑप्टिमम पांच घंटे, चार से पांच घंटे के बीच में ही सारी की सारी समाप्त हो जाए, ठीक है भाई। बोलो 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 जल्दी। और इस दौरान यस I agree, आप लोगों के बीच में ब्रेक देना भी जरूरी होता है, ठीक है। लास्ट तो हम लोग आठ घंटे लगातार नॉन स्टॉप लगे गए लगे गए बिना ब्रेक के। तो अपन सबसे पहले जो है, अब आप मुझे सबसे पहले ही बता दो, उसके बाद में बीच में कोई डिस्टर्ब नहीं करेगा, कितने घंटे के बाद आपको ब्रेक की आवश्यकता पड़ती है? बोलो जल्दी से, बोलो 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 भाई, मेरे को तो नहीं पड़ती है, मैं तो आध घंटे तक बिना ब्रेक के पढ़ा सकता हूं लगातार, ये तूने लास्ट क्लास में भी देख लिया होगा, ठीक है। लेकिन ऑन एवरेज आपको कितने घंटे के बाद, तीन घंटे के बाद, चार घंटे के बाद, नौ घंटे के बाद? अच्छा, तीन घंटे के बाद आपको ब्रेक की आवश्यकता पड़ती है। ओके, थ्री आवर। चलो तो फिर मैं काम करता हूं कि मैं तीन स्लॉट में आज का लेक्चर डिवाइड कर देता हूं, ठीक है, हाँ, तीन स्लॉट में आज का लेक्चर डिवाइड कर देता हूं, उसी हिसाब से हम लोग चलेंगे। पहला स्लॉट तकरीबन अपन लेंगे दो घंटे का, ठीक है, उसके बाद लेंगे अपन ब्रेक। ये डेढ़ घंटे से दो घंटे के बीच में जा सकता है, ज्यादा भी हो सकता है, कम भी हो सकता है, दो से ज्यादा नहीं होगा, डेढ़ और दो के बीच में रहेगा। ठीक है भाई, इसमें हम लोग जो चीज कवर करेंगे वो मैं यहां पे लिख देता हूं। इसमें अपन लोग सबसे पहले कवर करेंगे भाई साहब WORK डन बाई फोर्सेस, अलग अलग प्रकार के फोर्सेस, ठीक है, कांस्टेंट फोर्स का WORK डन क्या होगा, वेरिएबल फोर्स का WORK डन क्या होगा, कोई एक फोर्स टेंजेंशियल है उसका WORK डन क्या होगा, सारी कहानी एक साथ पढ़ेंगे। और उसके बाद अपन यहां पे कवर कर लेंगे बीच में POWER भी हाथों हाथ, और उसके साथ फिर अपन लोग पढ़ेंगे यहां पर WORK ENERGY थ्योरम। ठीक है, पहले मैं प्लानिंग एक बार आप लोगों से डिस्कस कर लेता हूं बस। हाँ, इस बात की मेरी गारंटी है कि आज ही की क्लास में हम सारे JEE Main, JEE Advanced जितने भी क्वेश्चंस आए हुए हैं, PYQs वगैरह, वो सारे आज के आज ही हम लोग समाप्त करेंगे। इसलिए बेटा टिके रहना बिल्कुल, और बीच में अगर कोई स्पैमर्स आए तो पकड़ के धो देना सारे लोग उसको, समझ पा रही है बात, पकड़ के धो देना तबीयत से, ऐसा धो देना कि साला दोबारा किसी क्लास में जाके स्पैमिंग ना करे। ठीक, उसके बाद फिर अपन एक ब्रेक लेंगे पंद्रह मिनट का, आराम से रिलैक्स हो जाना, चिल्ड हो जाना। पंद्रह मिनट के ब्रेक के बाद फिर अपन फिर से वापस आएंगे और अपन कंप्लीट करेंगे वर्टिकल सर्कुलर मोशन। ठीक है, वर्टिकल सर्कुलर मोशन वैसे तो, अ, सर्कुलर मोशन का पार्ट है, लेकिन फिर भी हम लोग यहाँ पे कवर कर लेंगे। उसमें WORK ENERGY थ्योरम पे बेस्ड जितने क्वेश्चंस आते हैं वो अपन वहां पे एक बार देख लेंगे। यहीं पर मैकेनिकल ENERGY के बारे में बात कर लेंगे हम लोग। इसके बाद फिर अपन ले लेंगे भाई साहब पंद्रह मिनट का ब्रेक, और लास्ट में हम लोग कवर करेंगे पोटेंशियल ENERGY वाला पार्ट, जितना भी पोटेंशियल ENERGY वाला पार्ट है। ठीक, पोटेंशियल ENERGY से फोर्स कैसे निकालते हैं, फोर्स से पोटेंशियल ENERGY कैसे निकालते हैं। हो सकता है होपफुली ये जो वर्टिकल सर्कुलर मोशन है हमारा एक से डेढ़ घंटे के अंदर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद बाकी जो तीस मिनट रहेंगे उसमें अपन लोग जो है, अ, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, खूब सारे क्वेश्चन की प्रैक्टिस। ठीक है, वही ये दो घंटा है भले ही, लेकिन इसमें मुझे लगता है कि थ्योरी वाला पार्ट तो हमारा पैंतालीस मिनट के अंदर हो जाएगा, बाकी जो सवा घंटा है उसमें हम लोग क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे। बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ पे लगाने वाले हैं, जितने PYQs वगैरह आए हुए हैं वो सारे लगाने वाले हैं। क्लियर है sir? Weightage of this chapter, बेटा मैं तो ऐसा बोलूंगा कि WORK, इसको आप ऐसा ना देखिए कि इसका वेटेज क्या है, क्योंकि, आ, ये WORK POWER ENERGY का इस्तेमाल तो हम लोग इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी कर सकते हैं, इसका इस्तेमाल तो रोटेशन में भी होता है, इसका इस्तेमाल तो सेंट्रोमास में भी होता है। ठीक, तो अब, अब अगर कोई सवाल सेंट्रोमास में आ रहा है और जहां पे उसकी आवश्यकता WORK ENERGY थ्योरम की पड़ रही है तो आप क्या बोलोगे? ठीक, तो ऐसा ना बोले। हाँ, ये बात सही है कि, अ, जो है WORK ENERGY थ्योरम या WORK POWER ENERGY में बेस सवाल का एवरेज ऑन एवरेज दो सवाल ही निकल के आता है, लेकिन बेटा दो सवाल ही बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन उसके अलावा इसकी जो जरूरत होती है वो तो रोटेशन में भी पड़ेगी, वो तो सेंटोमास में भी पड़ेगी, वो तेरे को जो है, अ, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी पड़ेगी, वो सब जगह उसकी जरूरत पड़ती है। ठीक, इनफैक्ट यहां पर मैं तो बोलूंगा सर्कुलर मोशन में भी इसकी जरूरत पड़ेगी। तो आप इसको इंडिविजुअल चैप्टर ना माने, आप ये मान के चले भैया मैकेनिक्स का चैप्टर है, सीधी बात है, मैकेनिक्स का मतलब मैकेनिक्स होता है, सीधी सच्ची बात ये है। ठीक है, बहुत बढ़िया। स्पैमर्स को कूटो, स्पैमर्स को पेलो, शुरू कर दिया तुम लोगों ने। हाँ, कोई आए बीच में कूटो सब कुछ। Facts king LJ thirty one, okay आ गया भाई। अबे अपने नाम से लिखा करो भाई, ठीक, सात घंटे की क्लास लीजिए, देखते हैं सात घंटे की जाती नहीं जाती। फिर पोटेंशियल ENERGY पार्ट मुझे लगता है डेढ़ घंटे का पार्ट ये सफिशिएंट रहेगा, डेढ़ घंटे में बहुत अच्छे से पोटेंशियल ENERGY वाला कंप्लीट हो जाता है, बहुत डिटेल में जाके, ठीक, एग्जाम लायक तेरा। और उसके अलावा मान के चल तीस मिनट में जितने बच्चे को सवाल है अपन वो कर लेंगे। तो मेरे हिसाब से भैया डेढ़ ये, डेढ़ ये, तीन दो पांच और बीस पच्चीस मिनट का ब्रेक हो गया या आधा घंटा ब्रेक हो गया, तो भैया तकरीबन पांच साढ़े पांच घंटे की क्लास आज की मुझे लग रहा है शायद जाएगी। ऐसा भी हो सकता है कि पांच घंटे, पौने पांच घंटे या सवा पांच घंटे इस हेरफेर में समाप्त हो जाए। क्लियर है? हाँ बेटा, इस चैप्टर के लिए एनएलएम आना बहुत जरूरी है, ज्यादा नहीं थोड़ा बहुत, अगर नहीं आता है तो इस चैप्टर से एनएलएम भी तुझे काफी हद तक क्लियर हो जाएगा। बैंकिंग ऑफ रोड बेटा सर्कुलर मोशन में है, ठीक है, बैंकिंग ऑफ रोड हम लोग सर्कुलर मोशन में पढ़ते हैं, यहां पे नहीं चलते हैं। और बोलो सर, आप सलीम सर आप पढ़ाओ, हम आपके साथ हैं, बहुत ही बढ़िया, शाबाश बेटा। मेरी भी जिम्मेदारी है, मेरी भी गारंटी है इस बात की कि आपका जो पांच घंटे का वक्त जाएगा मैं उसको जाया नहीं होने दूंगा, मैं उसको बर्बाद नहीं होने दूंगा। और इस दौरान हम लोग सारी चीजें करेंगे भाई साहब, JEE Main jee advanced के जितने क्वेश्चंस हैं, बढ़िया पीपीटी बना के लाया हूं भाई साहब आज मैं, देख रहा तू एकदम, लेकिन क्वेश्चंस की मिलेगी तुझे पीपीटी, सारे क्वेश्चंस की मिलेगी, ठीक है। हर लेवल का क्वेश्चन हम लोग करेंगे, सिंपल लेवल, ठीक है, JEE Mains level, JEE Advanced level, aerodrome level, बीच बीच में आप लोगों पे डिपेंड करेगा कि आप जो है किस प्रकार का माहौल हमको, अ, यहाँ पे क्लास में प्रोवाइड करा रहे हो। अगर आपकी तरफ से मोटिवेशन दिखता रहेगा, आपकी तरफ से पढ़ने की भूख दिखती रहेगी, तो बेटा क्वेश्चंस तो मैं कराता रहूंगा, कराता रहूंगा। तू मुझे सुबह से शाम तक पढ़वाता रहे तो मैं सुबह शाम तक पढ़ाता रहूंगा। बस इसके लिए आप लोगों के अंदर चाहिए भाई साहब जज्बा। बीच में ये नहीं बोलेगा सर कोई ब्रेक दे दो। अब मैंने टाइम डिसाइड कर दिया है कि अपन दो डेढ़ घंटे के बाद, ठीक है, डेढ़ से दो घंटे के बीच में हम लोग ब्रेक लेंगे। छह बज के दस मिनट हो रहे हैं, इसका मतलब पौने आठ के आसपास या आठ के आसपास हम ब्रेक लेंगे, उससे पहले कोई नहीं बोलेगा कि ब्रेक दे दो। क्लियर है? आ, सर बेसिक से पढ़ाइएगा, कोशिश पूरी रहेगी, लेकिन बिल्कुल बेसिक की गारंटी नहीं है बेटा। बिल्कुल बेसिक से जाएंगे तो चैप्टर चार घंटे में नहीं, फिर तो चालीस घंटे में पूरा होगा। और बोलो, और बोलो, और बोलो, सब बेसिक से एरोटॉप लेवल तक लेके जाइएगा। बिल्कुल कोशिश रहेगी मेरे दोस्त, पूरी कोशिश यही रहेगी मेरी। सर अटेंडेंस, हाँ अटेंडेंस ले लूं मैं यहां पर। राजवंश सर ने साथ चुननी बेटा, साथ नहीं छोड़ा सर ने, सर भी पढ़ा रहे हैं, ऐसी बात नहीं है। हम, मैंने आपको पिछली क्लास में भी बोला था कि हम सब लोग जो है मिलके, अ, मंजिल सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं। तो कुछ लेक्चर्स मैं लूंगा, कुछ लेक्चर्स जो है एमएसटी सर लेंगे, राजवंश सर लेंगे, आदित्य आनंद सर लेंगे। हमारा जैसा शेड्यूल होता है, क्लासेस का लोड होता है, उस हिसाब से हम जो है यहाँ पर, अ, मंजिल सीरीज को आगे बढ़ा रहे हैं। तो इन दैट केस मैं दो ही बातें बोलूंगा यहाँ पर, ठीक है, वो ये कि तुम्हें ये मैटर नहीं करना चाहिए बेटा कि पढ़ा कौन रहा है, तुम्हें मैटर करना चाहिए कि जो एक्चुअल कंटेंट है वो आपको डिलीवर हो रहा है या नहीं हो रहा है। सीधी सच्ची बात ही है। और ये भी नहीं, ये काम तो मैनेजमेंट का है, सीधी सच्ची बात है। तुम्हें तो सीधा ही होना चाहिए सर हमें पढ़ने से मतलब है, जो सर पढ़ाएंगे हम पढ़ेंगे, हमारे फेवरेट सर आ गए तो भैया मजे लेके पढ़ेंगे, ठीक है। और अगर कोई नए सर आए हैं जो जिनको हम लोग नहीं जानते तो कोई बात नहीं, ठीक है, ज्ञान तो ज्ञान होता है भैया, कहीं से भी लो, ठीक है, ओके।
और क्या कहना चाह रहे हो? सर्कुलर मोशन पढ़ाइएगा सर। सर्कुलर मोशन का बेसिक आइडिया जरूर पढ़ाऊंगा, टेंशन ना ले, कोशिश करूंगा मैं, ठीक है। और इसके बाद सर राजवंश सर उस दिन गुस्सा हो गए थे। बेटा तुम लोग जब हरकतें ऐसी करोगे तो गुस्सा होंगे ही, गुस्सा तो मैं भी बहुत हो गया था। सच बात बताऊं तो मैंने भी एक बार सोच लिया था, मैं, मैं नहीं पढ़ा रहा, मंजिल मंजिल जरिए जाए, ठीक है। फिर कभी कभी होता है कुछ घर के बच्चे बेचारे जो मेरे बैचेस हैं, वो बच्चे भी बेचारे यहाँ पर पढ़ने आते हैं, तो मैंने सोचा चलो यार उनको ध्यान में रखते पढ़ा देता हूँ। जिस हिसाब से आप लोग स्पैमिंग करते हो या जिस हिसाब से आप अननेसेसरी बातें करते हो, तो मेरे हिसाब से ये सब नहीं करना चाहिए। आपने देख लो अब ऐसी हरकत करी तो राजवंश सर गुस्सा हो गए हैं, तो अब मनाओ उनको आप। इस तरीके से थोड़ी ना चलता है काम की सर यहाँ पर पढ़ा रहे हैं मेहनत से और आप लोग वहां पर स्पैमिंग कर रहे हो, ठीक है। इसीलिए मैं ये बात बोल रहा हूं, आज की क्लास के भी मैं ये बात बोलूंगा। देख मैं तो अपने बारे में बोलूं तो जितने बच्चे मुझसे पढ़ते हैं वो सब जानते हैं कि सर बहुत शॉर्ट टेम्पर्ड है, ठीक है। हाँ मस्त पढ़ाऊंगा, शानदार तरीके से पढ़ाऊंगा, वो अलग चीज है, ठीक है, लेकिन हाँ गुस्सा मुझे बहुत जल्दी आ जाता है। तो मैं ये बात बोलूंगा कि अगर कोई स्पैमिंग करता है तो वो तो भाई साहब उसका तो मकसद ही स्पैमिंग करना है ना, इसलिए वो स्पैमिंग कर रहा है। तो इन that case जो पढ़ने वाले बच्चे हैं, जो अच्छे बच्चे हैं, ठीक है, उनका फर्ज बनता है कि आप पकड़ के साले को कूटो, कि अगर वो दो मैसेज अगर स्पैमिंग की डाले तो आप पचास मैसेज उनको ऐसे डाल दो कि भाई साहब वो दोबारा जो है स्पैमिंग करने से पहले दस बार सोचें। सर तक बात ही नहीं है, बस खत्म। सर मस्त होके पढ़ाते रहेंगे और भैया तुम्हारा भी काम चलता रहेगा, अपना भी काम चलता रहेगा। बहुत ही बढ़िया। मैं तो बोल रहा हूं ये पेट लाइन ही बना लो, स्पैमर्स को पेलो, सीधी बात है। <laughs> स्पैमर्स की बीवी डेढ़ सौ किलो की है, ए, इत, इतना अच्छा काम, इतनी इतना जो है, आप तो ऐसा बोलो स्पैमर्स की बीवी ना मिले, ठीक है, आ, साले की गर्लफ्रेंड भी छोड़ के चली आए। लो क्वालिटी, बेटा लो क्वालिटी का मतलब है नेट इंटरनेट जो आ रहा है तेरे पास वो थोड़ा सा कम आ रहा है, ठीक है। ओके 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 ओके, तो हम स्टार्ट करें फिर। मैं एक बार गर्म पानी थोड़ा सा पी लेता हूं। विक्स लाए हो आप? अबे विक्स लाया हूं, भर के लाया हूं, देख ये रही पूरी झोली है यहां पर, पोटली है पूरी। <laughs> हाँ। लेकिन हाँ आज की क्लास अपन जो है बहुत रिलैक्स मोड में रखेंगे। लास्ट क्लास यार आठ घंटे के वो लाइक चैप्टर क्लास चली थी, एक चैप्टर नहीं थे उसमें दो दो चैप्टर थे भाई, ठीक है। मैग्नेटिक मटेरियल और जियो मैग्नेटिज्म और मैग्नेटिक मटेरियल, तो मुझे भी बाद में एहसास तो हुआ मैग्नेटिज्म <laughs> कि यार ये इतना लंबा चैप्टर आठ घंटे तक चल गया। चलो जो बच्चे लास्ट तक टिके रहे, ठीक है, मैं उनको जितनी उनको तारीफ करूं उतनी कम है, ठीक। तो आज ऐसा नहीं करेंगे, आज अपन थोड़ा बहुत चिल्ड माहौल रखेंगे, रिलैक्स माहौल रखेंगे, क्योंकि हम भी सीख गए हैं स्पैमर्स को कैसे पेलना होता है। बस दो तीन चार मिनट और बस बातें जितनी करनी है। सर आप चश्मा क्यों लगाते हो? क्योंकि मेरी power है ना, इसलिए मैं चश्मा <laughs> लगाता हूं। तुझे बोलना चाहिए सर आप लाल चश्मा क्यों लगाते हो, ठीक है, कह रहे आप चश्मा क्यों लगाते हो, है?
और दो तीन मिनट और बात करूंगा भाई साहब। हाँ यार गर्मी बड़ी हो रही है यार, क्या तुम्हारी तरफ भी गर्मी हो रही है क्या? अच्छी खासी है? अच्छा एक बार सब लोग अपना स्टेट टाइप करना, स्टेट आप किस किस, किस किस स्टेट से हो, थोड़ा आइडिया लग जाए मुझे, शॉर्ट में टाइप करना। यूपी, उत्तराखंड, बिहार, अभी कहां से, अभी जहां से पढ़ रहे हो वो, हम्म, हिमाचल, अरे वाह, बिहार, ओ हो हो हो, UP, Rajasthan, Punjab, Rajasthan, Jaipur, MP, Delhi, UP, MP, Assam, Assam, अरे वाह असम से भी हो, शानदार। गोवा, अबे गोवा से कौन है भाई? गोवा वाले मिलेंगे बहुत ही जल्दी बीच के किनारे। आ, सुना गोवा में बीच के किनारे बहुत मजा आता है भाई। आ, सारे बीच में नहीं, कुछ कुछ बीचेस में। केरला, केरला से भी है, अरे केरला या मनियाना तिल क्या है, और कौन है? झारखंड, अच्छा। हम्म, सर आपका रेड कलर फेवरेट है? ना बिल्कुल नहीं, मेरा रेड कलर फेवरेट, वो अलग बात है कि वॉच रेड होती है, चश्मा भी रेड होता है, कभी कभी शूज भी रेड हो जाता है, जैकेट भी रेड हो जाती है, that's a different thing. West Bengal, okay. Sri Lanka, ओ भाई श्रीलंका से पढ़ रहा है क्या? अच्छा तुम्हारे यहाँ भी एग्जाम होता होगा ना, जैसे हमारा IT का एग्जाम होता है वैसे आप लोगों का भी आता होगा, श्रीलंका इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है। हाँ नागालैंड, बहुत ही बढ़िया। चलो भाई मेरे हिसाब से समय, अ, अब, अ, जो है जितने लोगों को आना था शायद वो लोग आगे होंगे, ठीक है। तो अब इससे ज्यादा समय हम लोगों को यहां पर नहीं, अ, लगाना चाहिए। तो मैं क्या पढ़ना लिखना स्टार्ट कर दें अपन लोग फिर जल्दी से बोलो। बिहार, अमेरिका, भाई अमेरिका से भी है, ओह ये तो तू झूठ बोल रहा है, अमेरिका से तो तू नहीं होगा भाई। हाँ कैप्टन अमेरिका, बहुत ही बढ़िया। मिर्जापुर, भाई साहब कालीन भैया को नमस्कार कहना, मिर्जापुर। <laughs> चलो स्टार्ट करें, चलो स्टार्ट करते हैं भाई साहब आज का लेक्चर। तो सुनना मेरी बात, बेसिकली जो चैप्टर है हमारा WORK POWER ENERGY, अभी तक बेसिकली जो कहानी थी हमारी, हमने जो पूरी मैकेनिक्स पढ़ी, मैं एक बार ओवरव्यू दे देता हूं। सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था क्या कि, अ, काइनेमेटिक्स। काइनेमेटिक्स में हम लोगों ने प्योरली मैथमेटिक्स खेली थी। काइनेमेटिक्स में दिया होता था कि भाई साहब particle is projected with velocity इतना, having the acceleration 10 metre per second square, then find the velocity at this time या find the displacement in this time. तो बेसिकली बात यह थी कि काइनेमेटिक्स में हमें एक्सेलरेशन गिवन होता था, जिस एक्सेलरेशन की वजह हम लोगों ने पढ़ी थी न्यूटन लॉ ऑफ मोशन में और सर्कुलर मोशन में।
ठीक, तो मैं मान के चलता हूं कि अब तक Newton law of motion, circular motion का बेसिक बेसिक आइडिया आपको आता होगा। जैसे काइनेमेटिक्स में बोल देते हैं ना कि भाई साहब पत्थर फेंक के मार दिया और पत्थर की इनिशियल वेलोसिटी 50 मीटर पर सेकंड और उसका एक्सेलरेशन 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। ठीक, तो काइनेमेटिक्स में आप ये नहीं पूछते थे कि सर एक्सेलरेशन 10 क्यों आया है, क्या उसकी वजह है। उसकी वजह हम लोगों ने कहां पढ़ी थी, एनएलएम में पढ़ी थी कि न्यूटन लॉ ऑफ मोशन में हमने देखा था भैया आगे वाला फोर्स माइनस पीछे वाला फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन या एफ नेट बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन की जो मेन वजह थी मेरे भाई, वो हमने कहां पे पढ़ी थी भाई साहब, एनएलएम में। अब उसके बाद हमारी जो मैकेनिक्स है, मैकेनिक्स को हमने थोड़ा सा यू टर्न लिया और हमने फिर एक नया चैप्टर बनाया जिसका नाम है WORK POWER ENERGY, जिसमें हम लोग जो मैकेनिक्स होती है उसको देखने का थोड़ा सा नजरिया बदल देते हैं। ठीक, देखने का थोड़ा सा नजरिया बदल देते हैं। इस दौरान जिन जिन फिजिकल क्वांटिटीज के बारे में हमको डील करना है, मैं एक बार बोल के निकल जाता हूं। जैसे मोमेंटम, मोमेंटम का फॉर्मूला आप सबको पता होता है, मास इंटू वेलोसिटी होता है। एग्जैक्ट फॉर्मूला जाओगे तो mass into velocity of centre mass होगा, लेकिन सेंटर ऑफ मास से पहले वाला चैप्टर है, इसका मतलब पार्टी यहां पर जो बॉडी को हम जो है छोटा सा पार्टिकल मान के चलेंगे। तो अब तू बोल सकता है कि मोमेंटम बराबर मास इंटू वेलोसिटी। उसके बाद अगर पूछा जाएगा कि भैया काइनेटिक ENERGY, तूने सुना होगा काइनेटिक ENERGY क्या होती है, सर हाफ एम बी स्क्वायर। ठीक, जस्ट काइनेटिक ENERGY हमेशा पॉजिटिव होगी, या तो जीरो होगी या पॉजिटिव होगी, नेगेटिव कभी नहीं होगी। तो kinetic energy, momentum, I hope ये बेसिक बेसिक चीजें आप लोगों ने पढ़ी होगी, नहीं पढ़ी तो मैंने यहां पे रिवाइज करा दिया। ठीक, अब जो है, जो हमारा चैप्टर स्टार्ट है जिसका नाम है WORK POWER ENERGY, उसमें नाम है स्टार्ट हो रहा है यहां पर WORK. क्या होता है WORK? ठीक, तो बेसिकली जो हमको यहां पर मैकेनिक्स में पढ़ना है, हमें पढ़ना है WORK डन बाय ये फोर्स एफ। तो मैं सीधा मुद्दे पे आता हूं, ध्यान से देखना कि मैं अगर ऐसा बोलूं भैया एक ब्लॉक है जिसका मास एम है, थोड़ी मैं स्पीड, स्पीड अप रखूंगा क्योंकि ये बेसिक बेसिक सी चीजें हैं, सबको आती होंगी, इसलिए मैं थोड़ा स्पीड अप रखूंगा, उठाऊंगा मैं बेसिक से, वो बात सच है, लेकिन मैं इस पर ज्यादा वक्त नहीं दूंगा। ठीक, तो अगर मैं ऐसा बोलूं भाई साहब एक ब्लॉक है और आपने इस पर इधर फोर्स लगाया एफ, और सपोज ये एंगल है थीटा, थोड़ी देर के लिए मान के चल यहां पर कि फ्रिक्शन विक्शन कुछ भी नहीं है, तो मैं तुझसे पूछूं कि भाई इतना बता दे, अगर इधर एफ लगाया है तो क्या आगे की तरफ एफ कॉस थीटा और ऊपर की तरफ एफ साइन थीटा, एक तरह से आपने यहां पे फोर्स लगा दिया? अगर मैं यस पूछूं, आपका आंसर यस है तो यस का मतलब हार्ट बना के दीजिएगा, ठीक है, और अगर नो तो आपका, आप अपना आंसर नो के फॉर्म में दीजिएगा। क्लियर है भाई? ठीक है सर, वीडियो लो क्वालिटी है। बेटा वीडियो की क्वालिटी लो नहीं है, आपकी साइड से इंटरनेट की स्पीड कम है, ठीक है, तो इसलिए आप वहां पर जो है थोड़ा सा सेटिंग वेटिंग कर लो इंटरनेट की। मेरे सामने भी कभी-कभी, अ, ये क्वालिटी लो हो जाती है, कभी हाई हो जाती है। और दूसरी बात, अगर क्वालिटी लो है तो बेटा मैं इसमें कुछ नहीं कर पाऊंगा, सीधी बात ये है, ठीक है। <laughs> मेरा काम यहाँ पे पढ़ाने का है, अब कुछ नहीं हो सकता अगर क्वालिटी लो है तो, अभी आप चुपचाप पढ़ो, ठीक है सर, ओके। तो सपोज मैं ऐसा बोलूं भाई साहब, ये ब्लॉक जो है आगे की तरफ डिस्प्लेस हुआ टी, जाहिर सी बात है फोर्स आगे की तरफ लगाया तो आगे की तरफ एक्सेलरेशन आएगा, और आगे की तरफ एक्सेलरेशन आएगा तो आगे की तरफ वेलोसिटी बढ़ती जाएगी, और आगे की तरफ वेलोसिटी बढ़ती जाएगी तो बंदा आगे की तरफ डिस्प्लेस हो जाएगा। हम लोगों ने डिफाइन किया, मैं बात कर रहा हूं डेफिनेशन की, कि सर छोटा सा WORK डन डीडब्ल्यू, अगर सपोज कोई फोर्स एफ है उसकी वजह से किसी बॉडी का या बॉडी का छोड़, पहले तो एक मिनट को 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 सपोज इस ब्लॉक का थोड़ी देर के लिए मैं कह देता हूं, अभी इस ब्लॉक का थोड़ी देर के लिए मैं कह देता हूं कि भाई साहब डिस्प्लेसमेंट जो है डीएस है, तो आप यहां पर बोलोगे कि work done by work done by this force equal to F dot DS. ये हम लोगों ने डिफाइन किया है, सीधी बात ये हम लोगों ने क्या किया है भाई साहब, डिफाइन किया है। फिजिक्स में जब भी कभी तुम्हारे सामने चीजें डिफाइन होती है तो हम लोग जो बात करते हैं वो बात करते हैं कि सर डेफिनेशन का आप बता दो, फॉर्मूला आपने क्या डिफाइन किया, उसके बाद हम लोग बात करते हैं ये कैसे आया, इस पे फोकस नहीं करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर मोमेंटम मास इंटू वेलोसिटी क्यों होता है, हम इस बात पे चर्चा नहीं करते हैं। Kinetic energy half MV square क्यों होती है, हम इस बात पे चर्चा नहीं करते हैं। हाँ, kinetic energy half MV square होती है, इसके बाद हम लोग दिमाग लगाना स्टार्ट करते हैं। तो बिल्कुल उसी प्रकार कि WORK डन बाय ये फोर्स एफ, अगर मैंने उसको डिस्प्लेसमेंट दिया डीएस, तो इस फोर्स का इस फोर्स का जो छोटा सा WORK डन आएगा वो डीडब्ल्यू बराबर आ जाएगा एफ डॉट डीएस। अब इसमें एक एक करके सारी बात पढ़ना इंपॉर्टेंट है कि सर एफ क्या है। मैं बोलूंगा एफ वो फोर्स है जिसका WORK डन आप निकाल रहे हो। मैं यहां पे लिख देता हूं एफ क्या है सर, ये वो फोर्स है जिसका, ये बहुत छोटी बात है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, WORK डन आप निकाल रहे हो। बच्चे को यही समझ में नहीं आता कि एफ है क्या। कभी मुझे चाहिए force, work done by force F1, तो मैं यहां पर F1 रखूंगा। मुझे चाहिए कि work done by net force, तो मैं यहां पर नेट फोर्स रखूंगा। मुझे चाहिए WORK डन बाय टेंशन, तो यहां पर टेंशन रखूंगा। ठीक, अब बात आती है कि सर डीएस क्या है। डीएस को लेकर काफी हद तक जो है बच्चों के अंदर कंफ्यूजन रहता है कि सर डीएस बेसिकली है क्या, क्या ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ बॉडी है, क्या ये displacement of centre of mass है। कुछ बच्चे ऐसा बोलते हैं कि सर ये बेसिकली है डिस्प्लेसमेंट ऑफ बॉडी। ठीक, तो बेसिकली मैंने बता दूं भैया ये डेफिनेशन यहां पर कायदे में गलत है। ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ बॉडी नहीं होता है, displacement of centre of mass भी नहीं होता है, कायदे में ये होता है displacement of point of application of force, point of application of force. मतलब जिस पॉइंट पर आपने फोर्स लगाया है, जिस पॉइंट पर आपने फोर्स लगाया है उस पॉइंट का डिस्प्लेसमेंट क्या है, बेसिकली ये कहानी है। परंतु अब इसका जो इंपॉर्टेंस है वो हमको मिलता है इसके बाद, किसके बाद, WORK POWER ENERGY के बाद। जब हम एक्चुअल फिजिक्स में जाते हैं, देख WORK POWER ENERGY तक जो भी फिजिक्स है वो बेसिकली एक तरीके से एक्चुअल फिजिक्स नहीं है। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे ब्लॉक को भी बिंदु मान लेते हैं, स्फीयर को भी बिंदु मान लेते हैं, हर चीज को हम लोग बिंदु मान लेते हैं। तो लेकिन जैसे हमारा नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट होता है सेंट्रोमास रोटेशन, वहां पर हम एक्चुअल बॉडी के साथ डील करते हैं। तो जब एक्चुअल बॉडी के साथ डील करेंगे तो वहां पर तूने देखा होगा रॉड है तो भैया रॉड ही है, उसको हम लोग पॉइंट मास नहीं मानेंगे, ब्लॉक है तो ब्लॉक ही है। लेकिन यहां पर हम लोग सारी बॉडीज को हम लोग क्या मान के चलते हैं भाई साहब, पॉइंट मास मान के चलते हैं। तो फिर अगर पॉइंट मास मान के चल रहा है तो इसलिए यहां पर तीनों डेफिनेशन एक जैसी दिखाई देती है। कौन सी डेफिनेशन सर? डीएस जो है displacement of point of application of force है, ये बात बोल, ये डिस्प्लेसमेंट ऑफ बॉडी है, ये बात बोल, ये displacement of centre of mass है, ये बात बोल। ये तीनों बातें एक जैसी दिखाई देने लगती हैं। अगर सपोज ये जो जो ब्लॉक है ये तेरा छोटा सा पार्टिकल है, बिल्कुल सुई की नोक के बराबर पार्टिकल है, अगर मेरी बात समझ में आ गई है तो प्लीज यहां पे टाइप करो, जल्दी से हार्ट बना के टाइप करो कि हाँ सर आपकी बात हमें समझ में आ गई है कि कायदे में जो कहानी है वो कायदे में कहानी ये है कि हम लोग क्योंकि यहां पर पॉइंट पार्टिकल्स के लिए पढ़ते हैं तो इसलिए तीनों डेफिनेशन एक हो गई, लेकिन एक्चुअल डेफिनेशन जो है वो तेरी है displacement of point of application of force. Piyush Singh please type मत करो, पीयूष सिंह आप जो भी टाइप कर रहे हो दोबारा टाइप नहीं करो, किसी के पास इतना टाइम नहीं है कि आपका ये मैसेज पढ़े, ठीक है। पीयूष सिंह ये पढ़ाई का वक्त है बेटा, हम लोगों को पढ़ने दो, आप लोग भी पढ़ो। इस तरह अगर आप करोगे तो स्पैमर्स की कैटेगरी में आ जाओगे, ठीक है। लाइफ में प्रॉब्लम सबके साथ होती है, आप जिन सर के साथ पढ़, जिन सर से आप पढ़ते हो एक बार उन सर से आप बात करो या बात करो, लेकिन बाद में सही वक्त पे बात करो। जब मैं आपको 15-20 मिनट का ब्रेक दूंगा तब आप अपनी बात रखना, अभी बीच में इस तरह की स्पैमिंग मत करो, ठीक है। अभी इस तरह से मत करो बीच में। स्पैमिंग का मतलब है हम जो भी पढ़ा रहे हैं, हम जो भी पढ़ रहे हैं यहां पर, उसके अलावा अगर कुछ आलतू फालतू बात ऐसी कर रहे हो जिससे बाकी लोगों का ध्यान डिस्ट्रैक्ट हो रहा है, तो इसका मतलब वो स्पैमिंग की कैटेगरी में है। मैं सीधी बात बोलूंगा, बहुत दिनों के बाद मुझे क्लास एक ऐसी मिल रही है जिसमें सारे लोग आप जो है पकड़ के पेल, पेल रहे हैं, एक तरीके को स्पैमिंग कर रहा है तो ठीक। चलो लौट के वापस आते हैं। तो ध्यान से देखो, मैं इसको आगे बढ़ता हूं यहां पर। तो डी डब्ल्यू बराबर निकल के आया एफ डॉट डी एस। एक बात सब लोग जरा बताना, फोर्स क्या है, जस्ट टाइप करो व्हाट इज फोर्स, यहां पर कौन सा फोर्स है, जल्दी से, व्हाट, कौन सा फोर्स है यहां पर, बोलो, टाइप कर दो यहां पर जल्दी, कौन सा फोर्स है जिसका WORK डन हम लोग निकाल रहे हैं, ठीक। फोर्स कौन सा भाई साहब जिसका WORK डन हम लोग निकाल रहे हैं। डीएस क्या है, displacement of what, displacement of what. अरे कंजर्वेटिव नहीं है मेरे भाई, कंजर्वेटिव भी हो सकता है, नॉन कंजर्वेटिव भी हो सकता है। फोर्स अभी तक जस्ट एक फोर्स है, वो कुछ भी हो सकता है, कांस्टेंट भी हो सकता है, वेरिएबल भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। एक श्रीवास्तव जी ने आंसर बिल्कुल करेक्ट दिया सर, जिसका फोर्स हम लोग, आप सबने आंसर देना स्टार्ट कर दिया। बहुत एक बंदा बोला एक्सटर्नल फोर्स, नहीं मैं यही जानना चाह रहा था, सुन मेरी बात ध्यान से सुन, मैं बोलूं ये एफ क्या है, आप लोगों के जो आंसर हैं वो मैं यहां पे बोल देता हूं क्योंकि उससे बहुत अच्छे अच्छे कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। एक बच्चे ने बोला सर ये कंजर्वेटिव फोर्स है, गलत, कंजर्वेटिव भी हो सकता है, नॉन कंजर्वेटिव भी हो सकता है। एक बंदे ने बोला सर ये एक्सटर्नल फोर्स है, गलत, एक्सटर्नल भी हो सकता है, इंटरनल भी हो सकता है, ये जस्ट एक फोर्स है। बात समझ में आ रही है? जो इंटरनल भी हो सकता है, एक्सटर्नल भी हो सकता है, कंजर्वेटिव भी हो सकता है, नॉन कंजर्वेटिव भी हो सकता है, कांस्टेंट भी हो सकता है, वेरिएबल भी हो सकता है, कैसा भी हो सकता है। ये तो फोर्स है, ये तो वो फोर्स है जिसका WORK डन आप निकाल रहे हो। और डीएस यहां पर क्या है बेटा, displacement of point of application. मुझे इतना बता दे, अगर तुम्हारी सपोज बॉडी पॉइंट मास है, ठीक, ब्लॉक है, अगर मैं उसको पॉइंट मास मान के चलूं, पार्टिकल मान के चलूं, बिंदु मान के चलूं, छोटा सा रेत का कण के बराबर मान के चलूं, तो क्या displacement of body, displacement of centre of mass और displacement of point of application, क्या तीनों का मतलब एक जैसा ही हो जाएगा? अगर ये बात समझ में आ रही है तो जल्दी से हार्ट का साइन बना दो सब लोग, जल्दी से। Speed up sir, speed up कर रहा हूं बेटा, टेंशन ना ले सुनील, बोलो।
बोल। वाह, कह रहा है सर आप पढ़ाएंगे और कोई स्पैमर्स आएगा तो उसको पेल दिया जाएगा, पकड़ के कूटो, बिल्कुल, बहुत ही बढ़िया, शाबाश। तो ये जो WORK डन है ये छोटा सा WORK डन है। अगर मैं तुमसे पूछूं कि भैया मुझे तो नेट WORK डन बता दे, तो तुम बोलोगे सर दोनों तरफ क्या कर दो, इंटीग्रेट कर दो। इंटीग्रेशन करोगे तो ये निकल के आ जाएगा एफ डॉट डी एस। अब अगर मैं ऐसा बोलूं इफ फोर्स इज कांस्टेंट, अगर ये जो फोर्स है मेरे भाई वो कांस्टेंट है तो इंटीग्रेशन से बाहर निकल के आ जाएगा, तो WORK डन बराबर निकल के आ जाएगा F dot integration of DS. Integration of DS का मतलब डीएस इज डिस्प्लेसमेंट, उसका इंटीग्रेशन करेगा तो नेट डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा। तो WORK डन आप लिख सकते हो एफ डॉट एस या एफ डॉट डी। बोलो क्या बात क्लियर हुई यहां पर? ठीक, मतलब जो बच्चे ये बोलते हैं कि सर WORK डन ही एफ, WORK डन होगा एफ डॉट डी, वो हमेशा नहीं होता है। ठीक, WORK डन बराबर एफ डॉट डी केवल और केवल तब होगा जब ये कब होगा, जब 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 फोर्स क्या होगा, कांस्टेंट होगा। अगर फोर्स कांस्टेंट नहीं है तो गलती से भी एफ डॉट डी मत लगा देना, वरना सवाल निपट जाएगा। और आज मैं तुमसे गलती करवाऊंगा, ठीक है, आज के लेक्चर में तुमसे बीच बीच में गलती करवाता रहूंगा कि बस तुम्हें ये चीज ध्यान रहे कि सर एफ डॉट डी हम तभी लगाएंगे, जो लोग नोट्स बना रहे हैं तो चाहो रफ कॉपी लेके बैठे हैं वो जरूर इस बात को लिख लें खोपचा बना के कि एफ डॉट डी हम तभी लगाएंगे जब फोर्स कांस्टेंट होगा। बात समझ में आ रही है? जब फोर्स क्या होगा भाई साहब, कांस्टेंट होगा, वरना नहीं लगाएंगे बिल्कुल। ठीक, चलो कोई दिक्कत नहीं है सर। तो सर यहां से एक बात और समझ में आ गई सर, सर WORK डन बराबर आपने बोला integration of F dot DS, तो इसका मतलब अगर अपन मैथमेटिकली बात करें तो हम ये बोल सकते हैं कि फोर्स इधर डिस्प्लेसमेंट इधर। ठीक, हमें पता है सर एरिया अंडर कर्व में हम लोगों ने बोला था एरिया होता था इंटीग्रेशन ऑफ वाई डीएक्स, तो वाई एक्सिस में मैंने फोर्स रख दिया, एक्स एक्सिस में मैंने जो है एस रख दिया। तो अगर मैं ऐसा बोलूं कि sir suppose force versus displacement का ग्राफ कुछ ऐसा दे दिया गया है, तो इसका जो एरिया होगा मेरे भाई वो एरिया क्या दे देगा, work done by force F. बात समझ में आ रही है? इसमें यह बात तुझे ध्यान रखनी पड़ेगी कि ये वाला जो फोर्स है वही ये वाला फोर्स है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि उसने वाई एक्सिस में एफ दे दिया और एक्स एक्सिस में कुछ और, एक्स एक्सिस में डिस्प्लेसमेंट दे दिया, तो ये नहीं है कि नेट WORK डन देगा, ऐसा नहीं है। एरिया यहां पर नेट WORK डन नहीं, आप बोलोगे सर एरिया देगा work done by this force, कौन सा फोर्स, जो फोर्स यहां पर है। बोलो अगर ये बात समझ में आ गई है तो जल्दी से एक बार हार्ट का साइन बना दो सारे लोग। बोलो वीडियो की क्वालिटी इंक्रीज करो सर। बेटा मैं चाह के भी नहीं कर पाऊंगा, कार्तिक कलाल मैं चाह के भी नहीं कर पाऊंगा, ठीक है, वीडियो की क्वालिटी मैं चाह के भी नहीं कर पाऊंगा। मैं हाँ, मैं एक काम जरूर कर सकता हूं, जब ब्रेक लूंगा तो मैं ऊपर जरूर बात कर लूंगा यहां पर अभी कि वीडियो की क्वालिटी खराब है तो एक बार देख लो यहां पर। क्लियर है? बढ़े आगे।
बोलो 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 बोलो। ठीक है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहां पे ही तो हमने निकाल लिया WORK. हमने यहां पे जो काम की चीजें सीखी वो यहां पे सीखी। सब WORK डन बराबर होता है क्या, एक बार यहां पे सारी एक एक चीजें लिखते चले आते हैं। सर आप समझ में आ गया सर, बेसिक फॉर्मूला जो WORK डन होता है वो होता है एफ डॉट डी एस। और अगर यहां पर आप ये भी बोल सकते हो कि एरिया अंडर कर्व है तो WORK डन देगा फोर्स और डिस्प्लेसमेंट का। और अगर मैं बोलूं कि भाई साहब फोर्स कांस्टेंट है तो आप यहां से बोल सकते हो कि सर WORK डन बराबर जो आ जाएगा वो बन जाएगा एफ डॉट डी। क्लियर है? इस बात को कहीं कहीं ऐसे भी अच्छे से समझाया जाता है कि सर देखो, अगर मैं बोलूं एक मास एम है, आपने फोर्स इधर एफ लगाया और कांस्टेंट फोर्स लगाया और इसका डिस्प्लेसमेंट सर आगे की तरफ सपोर्ट डीएस है, ये डी है और ये एंगल है थीटा, तो अपन ये बोल सकते हैं कि सर इन that case अगर ये कांस्टेंट फोर्स है तो आप बोलोगे कि सर WORK डन बराबर हो जाएगा एफ डॉट डी, और एफ डॉट डी का मतलब यहां पर लिख सकते हो एफ डी कॉस थीटा। अब इसी बात को मैं दो तरह से लिख सकता हूं, ध्यान से देखना क्या कि sir F D cos theta की जगह क्यों ना ऐसा लिख दो F cos theta into D. ठीक, F cos theta into D का यह मतलब हो गया, ध्यान से देखना कि सब फोर्स अगर इधर है डिस्प्लेसमेंट आगे है तो फोर्स का वो कंपोनेंट जो डिस्प्लेसमेंट की तरफ होगा वो हो जाएगा एफ कॉस थीटा। अगर इस तरफ सपोज फोर्स है और इस तरफ डिस्प्लेसमेंट है तो फोर्स का वो कंपोनेंट जो डिस्प्लेसमेंट की तरफ है हम उसको क्या बोलते हैं भाई साहब, एफ कॉस थीटा। तो आप ये बोल सकते हो सर WORK डन बराबर हो जाएगा component of force along displacement, along displacement into displacement. ऐसे भी क्वेश्चंस यहां पे देखने के लिए मिलेंगे, कैसे इस पे सवाल आएंगे वो अपन अभी थोड़ी देर के बाद देखेंगे। अभी पहले बेसिक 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 चीजें यहां पे क्लियर कर लेते हैं। बिल्कुल उसी प्रकार ऐसा भी लिख सकते हो कि सब WORK डन बराबर एफ डी कॉस थीटा, तो शायद इसको मैं ऐसा लिख दूं F into D cos theta, मतलब आप ये बोल सकते हो सर इधर अगर डी है तो इस तरफ डी कॉस थीटा हो जाएगा। इस सवाल में मैं ऐसा बोलूं भैया इधर एफ है इधर डी है और ये एंगल थीटा है, तो आप ये बोल सकते हो कि सर इधर डी तो डिस्प्लेसमेंट का कंपोनेंट फोर्स की तरफ सर इस तरफ हो जाएगा डी कॉस थीटा। तो इसका मतलब work done by this force, तुम ये भी लिख सकते हो force into component of displacement along the force. दोनों का मतलब एक ही है, दोनों कब कैसे लगाना है ये मैं आपको क्वेश्चंस में देख के बताऊंगा। जैसे जैसे क्वेश्चंस मैं आपको देता रहूंगा वैसे वैसे आपको बताता रहूंगा। बोल भाई साहब जल्दी से, सुपरमैन लग रहे हो, thank you. अरे भैया बहुत ही बहुत शुक्रिया। बच्चे बोल रहे हैं कि क्वालिटी बहुत खराब आ रही है, अब बताओ इसका कोई इलाज? गर्मी बहुत हो रही है, एसी पड़ाओ यार। ये सोलह से कम नहीं होता क्या? है करो यार इसको सोलह से कम। हाँ एक बार क्वालिटी आप देख लो। गुलाबी दिल। आ, सर आप मॉडर्न फिजिक्स भी पढ़ाओगे? बेटा मॉडर्न फिजिक्स का मंजिल सीरीज हो चुका है, सर डायरेक्शन का क्या होगा? बहुत ही बढ़िया शाबाश बेटा। WORK डन जो होता है ना वो डॉट प्रोडक्ट है। WORK डन एक स्केलर टर्म है, इसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। हाँ, WORK डन पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है। यहां से देख के आप बोल सकते हो क्या कि सर हम लोगों ने बोला कि अगर फोर्स कांस्टेंट है तो WORK डन बराबर, अभी हम लोगों ने देखा कि एफ डॉट डी होगा, मतलब एफ डी कॉस थीटा होगा। दैट मींस अगर थीटा की वैल्यू 90 रखूं तो तू बोलेगा sir work done by this force zero हो जाएगा। थीटा की वैल्यू अगर मैं सपोज 90 से कम रखूंगा तो WORK डन जो है पॉजिटिव आ जाएगा क्योंकि कॉस पॉजिटिव रहेगा इन दैट केस। और थीटा की वैल्यू अगर मैं 90 से ज्यादा रख दूंगा तो सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस निगेटिव होता है, और सेकंड क्वाड्रेंट मेरे भाई अगर कॉस निगेटिव होता है तो WORk done in that case क्या आ जाएगा, निगेटिव आ जाएगा। मतलब work done can be positive, negative और जीरो डिपेंडिंग ऑन कि आप कैसे कैसे यहां पर चीजें खेलो। हर बहुत सारे एग्जाम्पल मैं तेरे को आज की क्लास में देने वाला हूं बेटा। देख ये सारी चीजें पढ़ाना मेरी मजबूरी है, एक एक बार बताना मेरी मजबूरी है, तो जस्ट आप पेशेंस रखो, मजे लेके पढ़ते रहो। अगर आपको आता है तो आप इसी ताक में रहो कि भाई साहब कौन इस पे मरे, कौन इस पे मरे, कौन इस पे मरे, सुनते रहो स्पैमर, सुनते रहो, सुनते रहो स्पैमर, देखते रहो, जहां स्पैमर मिले पेलना शुरू कर दो साले को। और अगर नहीं आता है तो बहुत शांति से मेरी एक एक बात को ध्यान से सुनो और रफ कॉपी पे लिखते रहो। बोलो फ्रिक्शन आया तो आएगा ना, सब आएगा, टेंशन ना ले, सब आएगा। बोलो पी ब्लॉक कब होगा? अब मुझे क्या पता, मैं पी ब्लॉक थोड़ी पढ़ा रहा हूं भाई। सर WORK डन और नेट फोर्स में क्या WORK डन है, नेट फोर्स का WORK डन और फोर्स बाई WORK डन का क्या मतलब? मैंने कहा अभी वो मतलब उठाता हूं मैं, पहले मुझे कंफर्मेशन दो, क्या कांस्टेंट फोर्स का WORK डन आपको क्लियर हुआ कि एफ डॉट डी होता है? अगर क्लियर हुआ तो भाई साहब एक हार्ट का साइन बना दो, क्योंकि उसके बाद मैं आपके सारे डाउट उठाने वाला हूं जो डाउट आपने यहां पे टाइप किए। एक हार्ट का साइन बना दो जल्दी से। क्या हो भैया इशू? सच में इशू है? कोई इशू नहीं है, हम कुछ नहीं कर सकते इसमें। 480 पे चला, इसको 720 पे नहीं चला सकते, लेटेंसी बढ़ जाएगी। मैं बोलूंगा इनको कल सुबह सुनाई देगा। अच्छा भैया ये क्वालिटी रहेगी, ठीक है। हार्ट का साइन आ गया। अब ध्यान से देख, एक बहुत ही अच्छा सवाल अपन यहां पे लेने वाले हैं, पेशेंस के साथ सवाल देखना, सारे डाउट तुम्हारे क्लियर हो जाएंगे, सारे ए टू जेड। ठीक ठीक। और मैंने बोला कि भाई साहब एक ब्लॉक है 10 किलोग्राम का, ठीक है, आगे मैंने फोर्स लगाया भाई साहब एफ, सपोज इसकी वैल्यू मैंने बोल दी 100 न्यूटन, ठीक है, सीधा आगे तक मैंने फोर्स लगा दिया और फ्रिक्शन कोएफिशिएंट म्यू मैंने दे दिया भाई साहब 0.4।
ठीक है, ध्यान से समझना मेरी बात, ध्यान से समझना, ठीक है। एक एग्जांपल लेंगे, इससे आपके सारे डाउट क्लियर कर लेंगे, सारे ए टू जेड, ठीक, ठीक है सर। अब जैसे ये ब्लॉक अभी यहां पर है, सपोज ये ब्लॉक आगे दौड़ा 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 फाइनली पहुंच गया भैया यहां पर, इस जगह पर, ठीक। सवाल सिंपल है, लेकिन जितने क्वेश्चन तूने यहां पर, यहां पर जितने क्वेश्चन तूने यहां पर, अ, टाइप किए हैं ना डाउट्स में, वो सारे मैंने देख लिए यहां पर, वो सारे ऑलमोस्ट तेरे डाउट तेरे इस छोटे से सवाल से क्लियर हो जाएंगे। बस टिके रहना और थोड़ा सा जवाब देते रहना, ठीक है। मैंने बोला भाई साहब ये जो फोर्स है मेरे भाई, ये है कांस्टेंट फोर्स, और सपोज ये आगे मूव किया है, कितना मूव करें बताओ उसको, है 10 मीटर। पहला प्रश्न ध्यान से देखना, ठीक। इसका मास कितना था भाई साहब? 10 किलोग्राम इसका मास था, और ये आगे खिसका, कितना खिसका? 10 मीटर। मेरा पहला प्रश्न, व्हाट इज WORK, इसको एफ नॉट कर साले को, what is work done by F naught? F naught ने कितना WORK डन किया? मेरी बात सुनना अभी, क्योंकि चैप्टर तो बेटा अभी स्टार्ट ही हुआ है, बात समझ में आ रही है, अभी स्टार्ट हुआ है चैप्टर, तो इसका मतलब ये नहीं है कि, अ, अभी सवाल कर लेगा, बाद के सवाल, अ, में तू कंफ्यूज हो जाए। इसलिए जब भी कभी तुझसे किसी का WORK डन पूछा जाए, पहले तो तू ये कसम खा ले कि सर ताड़ा ताड़ी नहीं करूंगा, एनएसपी नहीं करूंगा, ठीक है। एनएसपी का मतलब नयन सुख प्राप्ति। ये नयन सुख प्राप्ति आप मार्केट में करो, नुक्कड़ पे करो, ठीक है, मॉल में करो, खूब अच्छे से करो, लेकिन यहां पर आप एनएसपी नहीं करोगे। एनएसपी का मतलब यह है कि जिस फोर्स का WORK डन पूछा है केवल उसी को निहारोगे, बाकी किसी और को नहीं ताड़ोगे। मतलब रूल नंबर 1, नो ताड़ा ताड़ी, किसी को ताड़ना नहीं है, जिसका फोर्स पूछा है बस उसी पे फोकस बनाए रखना है। जल्दी से मैं बोलता जा रहा हूं, आप लोग खोपचे में लिखते चले आओ। ये जो लाइन मैं बोल रहा हूं ना बेटा, कोई ऐसे वैसे नहीं बोल रहा हूं, और ऐसा नहीं है तुझे किसी किताब में मिल जाएगी, किताब सर किताब में लिखा था कि ताड़ा ताड़ी नहीं करनी है, ये सब नहीं होगा, लेकिन ये एक एक लाइन के बहुत डिटेल में मतलब है, और मैं आखिरी में इन सबको मर्ज करूंगा धीरे धीरे। इसलिए पहला पॉइंट ये लिख ले कि सर ताड़ा ताड़ी नहीं करेंगे। हो सके तो टाइप कर दे जल्दी फटाक से, वहां पर लिख दे सर ताड़ा ताड़ी नहीं करेंगे, जल्दी से, सर ताड़ा ताड़ी नहीं करेंगे, जल्दी से, ताड़ा ताड़ी नहीं करेंगे। अबे जल्दी टाइप कर, समय कम है। ओ भाई साहब मुझे लग रहा है डिले बहुत ज्यादा हो गया है भाई, एनएसपी कॉलेज में करेंगे। हाँ एनएसपी तो नशा है बेटा, नशा नहीं है, एनएसपी एक मजा है, लेकिन वो सही वक्त पर, वरना फिर, फिर ये एक सजा है।
ठीक है, चल बहुत बढ़िया, ताड़ा नहीं करेंगे। तो तू WORK डन बाय फोर्स बोलेगा सर फोर्स किधर लगा? आगे। बंदे का डिस्प्लेसमेंट किधर है? आगे। तो इसका मतलब सर इसका WORK डन हो जाएगा force into displacement into cos zero बराबर तो लिख देगा वन थाउजेंड प्लस में। मैंने बोला करेक्ट। मेरा दूसरा प्रश्न था कि यार कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन पॉइंट फोर है, क्या मैं यहां पर ऐसा बोल दूं कि सर नॉर्मल की जो वैल्यू होगी नॉर्मल हो जाएगा एमजी के बराबर, that means इस पे लग रहा होगा पीछे की तरफ फ्रिक्शन, और क्योंकि ये फिसल फिसल के आगे की तरफ गया है। अगर देख सुन मेरी बात, अगर तू एक हेल्दी माहौल बना के रखेगा तो मैं तेरा friction, NLM, work power energy, centre of mass कुछ ना कुछ रिवाइज कराता रहूंगा, ठीक है। जैसे कि यहां फ्रिक्शन के बारे में बात आई तो मैं तुझे बता दूं फ्रिक्शन दो प्रकार के होते हैं, एक होता है स्टैटिक, एक होता है काइनेटिक। अगर फिसला फिसली हुई तो समझ जाना कि फ्रिक्शन लग रहा है स्टैटिक, देसी भाषा में एकदम, ठीक है। चाहे वो रोटेशन का सवाल हो, चाहे वो तेरे सेंटर ऑफ मास का सवाल हो, चाहे वो तेरे WORK ENERGY का सवाल हो, याद रखना अगर फिसला फिसली हुई तो याद रखना फिसला फिसली हुई तो जो फ्रिक्शन लगता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, static friction, sorry kinetic friction, sorry kinetic friction. फिसला फिसली हुई तो फ्रिक्शन होता है काइनेटिक फ्रिक्शन। तो जाहिर सी बात है भैया फिसल फिसल के ऊपर की तरफ गया है तो पीछे की तरफ लगेगा फ्रिक्शन, जिसको मैं बोलूंगा एफ के। मैं आपसे पूछूं एफ के की वैल्यू कितनी होगी, आप बोलोगे sir mu into N, mu की वैल्यू है पॉइंट फोर, नॉर्मल रिएक्शन है सौ, मेरे भाई तो यहां पे फ्रिक्शन निकल के कितना आ गया चालीस। तो पीछे लगा फ्रिक्शन, और काइनेटिक फ्रिक्शन होता है कांस्टेंट, फ्रिक्शन है पीछे की तरफ और बंदे का डिस्प्लेसमेंट है आगे की तरफ। तो इसका मतलब अगर मैं दूसरा प्रश्न आपसे पूछूं कि what is work done by friction, तो आप बोलोगे कि सर बंदा गया आगे है और फोर्स इस पे पीछे की तरफ लग रहा है, तो इसका मतलब माइनस में चालीस गुणा दस बराबर माइनस चार सौ। आपके डाउट सर, सर फोर्स तो पीछे लग रहा है, मैंने कहा तो सर ये आगे कैसे चला गया? भाई बंदा जाता उधर है जिधर उसकी वेलोसिटी होती है, उसको आगे की तरफ वेलोसिटी मिल गई है नेट फोर्स की वजह से, नेट फोर्स की वजह से आगे एक्सेलरेशन आ गया और आगे एक्सेलरेशन आ गया तो आगे वेलोसिटी बढ़ती चलेगी, इसलिए वो आगे जा रहा है वहां पर। बात समझ में आ रही है? खैर आगे चलते हैं यहां पर। उसी प्रकार अगर तीसरा प्रश्न मैं आपसे पूछूं कि what is work done by gravity, तो बोलेगा सर अगर आप इसकी एबीडी बनाओगे तो एमजी लग रहा है सर नीचे की तरफ, जैसे जैसे ये आगे की तरफ जा रहा है इसका डिस्प्लेसमेंट मेरे भाई आगे की तरफ है और एमजी नीचे की तरफ है, इसका मतलब WORK डन बाय ग्रेविटी क्या हो जाएगा? जीरो। और उसी प्रकार WORK डन बाय नॉर्मल क्या हो जाएगा? जीरो, क्योंकि नॉर्मल किधर लग रहा होगा भाई साहब? ऊपर की तरफ। अगर यह चीज समझ में आ गई है तो जल्दी से टाइप कर दे भाई साहब, हार्ट का साइन बना दे जल्दी से, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब अगला प्रश्न, जैसे कुछ बच्चे ने पूछा था sir work done by net force का क्या मतलब होता है, मैंने कहा सुन, अब अगर मैं तुझसे पूछूं, ध्यान से देखना कि मुझे बताओ यहां पर work done by all the force, ठीक, work done by all the force बता दो तो आप बोलोगे work done by all the forces का मतलब हो जाएगा work done by force F naught plus work done by friction plus work done by gravity plus work done by normal. Work done by all the forces का मतलब है, ध्यान से सुनना, कि दुनिया भर के जितने फोर्सेस ब्लॉक पे लग रहे हैं, चाहे साला वो इंटरनल हो चाहे वो एक्सटर्नल हो, इंटरनल भी हो सकते हैं, एक्सटर्नल भी हो सकते हैं, कंजर्वेटिव भी हो सकते हैं, नॉन कंजर्वेटिव भी हो सकते हैं, उन सबका नेट वर्क डन। तो बोलेगा sir that is equal to work done by F naught plus friction plus gravity plus normal. मैं बोलूं ये सब मत बता, टोटल बता नेट कितना होगा, तो आप बोलोगे sir work done by F naught हो जाएगा ये 100 और ये आगे चला 10, इसका मतलब प्लस 1000, work done by friction हो जाएगा सर माइनस 400 और ये है भाई साहब 0 0 0 प्लस 0 बराबर निकल के आ गया 600। करेक्ट। अगर बात समझ में आई तो जल्दी से हार्ट का साइन बना दे फटाक से, जल्दी से। सर एन क्या है? Normal reaction. अब यार ये मत पूछिए यार कि एन क्या है, नॉर्मल रिएक्शन है, इतना तो आता होगा ना भाई, एन क्या है पूछने में लगा पड़ा है। एन है नॉर्मल रिएक्शन, ठीक ठीक है सर। अब मेरा अगला प्रश्न ध्यान से देखना, सवाल को थोड़ा सा यहां पर तुमने शायद एक थ्योरम पढ़ी होगी जो कि मैं पीछे चलता हूं यहां पर, जिसको बोलते हैं work energy थ्योरम। ठीक, work energy थ्योरम का मतलब है कि work done by all the forces equal to change in kinetic energy. ये थ्योरम बेसिकली मैं सही बात बताऊं तो work power energy में मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चंस वो आए हैं वो यहीं से निकल के आए हैं कि जितने 80-70% क्वेश्चन तेरे यहीं से बनकर तैयार हो जाते हैं, 60 टू 70% कि work energy थ्योरम क्या बोलती है, work done by all the force equal to change in kinetic energy. मतलब इस सवाल में अगर मैं तुझसे पूछूं कि जब ये यहां पहुंचा होगा बता दे इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, तो तू बोलेगा सर हम बोलेंगे work energy थ्योरम अपन यहां पे लगाएंगे लाल लाल कलर से कि work done by all the force equal to change in kinetic energy. मतलब ये हुआ work done by all the force कितना निकल के आया सर 600 निकल के आया, 600 बराबर चेंज इन काइनेटिक energy मतलब sir final kinetic energy, kinetic energy होती है हाफ एमवी स्क्वायर, मास है 10 और फाइनल वेलोसिटी का पता नहीं, और क्योंकि मान के चलो ये रेस्ट से स्टार्ट हुआ है, यहां पे लिख दे भाई साहब रेस्ट, तो इनिशियल काइनेटिक energy तेरी यहां पे क्या हो जाएगी जीरो। जब तूने सॉल्व किया तो भैया कितना आ रहा है ये we final बराबर आ गया रूट एक सौ बीस। क्या बात समझ में आई? ठीक, अब सर ध्यान से सुन, तूने एक डाउट पूछा था कि sir integration of F dot DS में जो एफ था वो कौन सा फोर्स था, कंजर्वेटिव है नॉन कंजर्वेटिव है? मैं बोलूंगा कुछ भी हो सकता है। ध्यान से देख, तूने जिन लोगों ने पढ़ा रखा है उनको पता होगा ग्रेविटी एक कंजर्वेटिव फोर्स है, उसका भी वर्क डन हम लोग निकाल लें। फ्रिक्शन एक नॉन कंजर्वेटिव फोर्स है, हम लोग उसका भी वर्क डन निकाल लें। तो वर्क डन तो, तो मेरे भाई यहां सबका निकाल सकते हैं यहां पर, इसलिए कोई भी कंफ्यूजन यहां पे नहीं होना चाहिए।
पहली चीज। दूसरी चीज, एक बच्चे ने पूछा था कि सर नेट फोर्स का मतलब क्या है, नेट फोर्स के WORK डन का क्या मतलब है। मैंने कहा एक बात बता तू, यहां पर अगर थोड़ी देर के लिए मैं ऐसा बोलूं तू उधर चल, हा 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 हा, अब अपन सीख गए धीरे धीरे सब कुछ, ठीक है। अब अगर मैं तुझसे बोलूं कि सर देखो आप ये बताओ पार्टिकल पर नेट फोर्स कितना होगा किसी भी टाइम पर, ठीक है सर ये बताओ नेट फोर्स कितना होगा किसी भी टाइम पर, तो हम बोलेंगे सर देखो अगर आपको नेट फोर्स चाहिए इसका मतलब आपको एनएलएम आना चाहिए, न्यूटन लॉ ऑफ मोशन, ठीक। सर एफबीडी बनाओ पता कर लो, मैंने कहा बताओ जरा एफबीडी एफबीडी बना के, तुम बोलोगे सर देखो ये था ब्लॉक 10 केजी का, ठीक सर आपने आगे की तरफ फोर्स लगाया एफ नॉट 100 न्यूटन का, सर पीछे की तरफ फोर्स लगा फ्रिक्शन काइनेटिक वाला 40 न्यूटन का, मैंने कहा ठीक है भाई, ठीक। और सर नीचे की तरफ लगा एमजी और ऊपर की तरफ लगा नॉर्मल, बात समझ में आ रही है, नीचे की तरफ लगा एमजी, ऊपर की तरफ क्या लगा भाई साहब नॉर्मल, ठीक है भाई साहब ओके। अब अगर मैं आपसे पूछूं सर नेट फोर्स क्या होगा, क्या ये ब्लॉक आपको हवा में उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है? क्या हवा में उड़ गया? टाइप करो जल्दी से, हवा में उड़ता हुआ दिखाई दे रहा है तुम्हें? हवा में उड़ता जाए नहीं, गड्ढे में घुसता दिखाई दे रहा है अंदर की तरफ, जल्दी से बोलो फटाक से, क्या अंदर गड्ढे में घुसता हुआ जाता दिखाई दे रहा है? पेलो सर पेलो, स्पैम पेलो, पे, सच में कूटो पकड़ कर सालों को जो भी आ रहा है बीच बीच में, जल्दी से। हाँ नो सर, इसका मतलब ऊपर वाला फोर्स बराबर नीचे वाला फोर्स, तो एनएलएम के फंडे से मेरे भाई तू बोल देगा कि नॉर्मल बराबर एमजी, और एमजी की वैल्यू यहां पर कितनी है 100। मैंने कहा करेक्ट है, खैर कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका मतलब ये सब चीजें छोड़ो, ये सब चीजें तो तुम्हें पता होगी। मैं अगर एक बात बोलूं कि सर आगे फोर्स लगाया एफ नोट, पीछे लगाया फ्रिक्शन, आगे लगा 100 पीछे लगा 40, तो क्या इस बंदे के पास आगे एक्सेलरेशन है तो इसका एक्सेलरेशन आगे की तरफ आ जाएगा। और मैं अगर तुझसे पूछूं what is the value of the acceleration, तो तू बोलेगा एक्सेलरेशन will be आगे वाला फोर्स माइनस पीछे वाला फोर्स बटे मास बराबर 6। हाँ या ना? और अगर ये बात समझ में आई तो जल्दी से आप यहां पर जो है एक बार टाइप करके बता दो कि हाँ सर ये बात समझ में आ गई। बेसिक एनएलएम में एक्सेलरेशन निकालने का तरीका, आगे वाला फोर्स माइनस पीछे वाला फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन, हाँ कि ना? ठीक। अच्छा अगर मैं एफ नेट पूछता यहां पर, जगह कम रह गई, चल कोई बात नहीं, पहले इसी पे चलते हैं। तो एफ नेट कितना बोलता है, 100 आगे 40 पीछे, तो एफ नेट कितना हो गया 60, ठीक ओके। अब मैं तुझसे पूछूं भैया एक्सेलरेशन कितना आ गया, 6। और मजे की बात यह है कि भाई साहब एक्सेलरेशन कांस्टेंट आ गया, और एक्सेलरेशन कांस्टेंट आ गया तो अगर मैं आपसे एक सवाल पूछूं, a particle start motion from rest, Having acceleration 6 metre per second square और आगे की तरफ बंदा चला है 10 मीटर, तो बता दे फाइनल वेलोसिटी इसकी कितनी होगी। तो बोलेगा सर कुछ मत करो सर, एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, इक्वेशन ऑफ मोशन लगा दो, v स्क्वायर बराबर u square plus two A S, u है 0, दो को दो रहने दे, एक्सेलरेशन 6 है, डिस्प्लेसमेंट आगे की तरफ 10 है, तो सर दो गुणा छह गुणा दस बराबर एक सौ बीस, दैट मीन्स v निकल के आ गया रूट एक सौ बीस। ओए भाग, कहां छुपा है बाहर निकल। अब तू समझ कहानी। अभी हमें फील रहे, फिर हम लोग चौथा गियर डालेंगे, स्पीड अप हो जाएंगे। क्या फील ले रहे हैं सर? देखो यहां हमने इंडिविजुअल फोर्स का WORK डन निकाला, हमने देखा कौन सा फोर्स कितना WORK डन कर रहा है, ठीक। उसके बाद हमने यहां पर WORK ENERGY थ्योरम लगाई और उसकी मदद से हमने यहां पर फाइनल काइनेटिक ENERGY निकाल ली, ठीक। ये तरीका था हमारा एनएलएम का कि यहां पर निकाल लो भाई साहब आप नेट फोर्स, नेट फोर्स को मास से डिवाइड कर दोगे तो एक्सेलरेशन आ जाएगा, और अगर एक्सेलरेशन आ गया तो जाहिर सी बात है आप बोलोगे सर ये एक्सेलरेशन निकल गया क्योंकि ये कांस्टेंट आ गया तो हम इक्वेशन ऑफ मोशन यहां पे लगा सकते हैं। बोलो हां कि ना? क्या ये बात समझ में आई? Use English please. ओ भाई जितनी अंग्रेजी आवे है उतनी बोल रहा हूं, उससे ज्यादा नहीं आती भाई साहब। क्लियर है? इतनी आवे है, इससे ज्यादा ना आती, जो भी बोलना इतना ही ठीक है। नेक्स्ट, उसके बाद सर साइड से हटिए, स्क्रीनशॉट लेना है। हिमांशु बेटा स्क्रीनशॉट बाद में ले लेना, बाद में लेना, आपको पीपीटी दे दी जाएगी, वहां से ले लेना, आप अभी समझते हुए चलो, ठीक है। ये जो मैं पढ़ाऊंगा सब पीपीटी आपको दे दी जाएगी, वहां से निकाल लेना जो भी तेरे को निकालना है। क्लियर है? बहुत ही बढ़िया। सब ब्रश यूज करो, या ब्रश से मैं कंफर्टेबल नहीं होता हूं इसलिए मैं पेन यूज करता हूं। तो बेसिकली यहां पर हाँ सब पेलो स्पेमर्स को, बहुत ही बढ़िया, शाबाश। ये कौन है भाई? एक लोंडा बड़ा अच्छा है, क्या नाम है इसका? ओहो हो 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 हो, अरे यार निकल गया यार, वो बड़ी अच्छी बात बोल रहा था। हाँ ये मास्टर गोलू, ठीक है सर, सर के रास्ते में जो भी आएगा पेल दिया जाएगा, <laughs> ठीक है, बिल्कुल सही बात है। एक लड़की ने बड़ा अच्छी अच्छी बात बोली कि सर यहां पर क्या यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ मूव करेगा? मैंने कहा नहीं, शायद श्रेया नाम था शायद उसका। मैंने कहा नहीं, बेसिकली एक्सेलरेशन कांस्टेंट है मेरे भाई, अगर एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो वेलोसिटी बढ़ती चली जाएगी, इसका मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट कांस्टेंट नहीं रहेगी, तो हम इसको यूनिफॉर्म नहीं बोलेंगे। बात समझ में आ रही है? पार्टिकल विल स्पीड अप. अब आपने एक डाउट और बोला था किसी बच्चे ने कि सर ये बताओ नेट फोर्स का WORK डन का क्या मतलब है। मैंने कहा ध्यान से देख के बता, अगर मैं इस सवाल में तुझसे ये पूछूं, कहां लिखूं कहां लिखूं, चल इसको नेक्स्ट पेज पे लिख लेता हूं कि भाई तू मुझे एफ नेट बता दे कितना है, तू बोलेगा सर आगे 100 पीछे 40, एफ नेट बराबर 60। आगे ये देख ले, आगे 100 पीछे 40, एफ नेट बराबर 60। और मजे की बात यह है कि सर ये कांस्टेंट आ गया तो WORK डन याद करो, कांस्टेंट फोर्स का WORK डन होता था एफ डॉट डी, तो अगर मैं नेट फोर्स का WORK डन पूछूंगा तो भैया यहां पर नेट फोर्स रख देगा, खत्म कहानी। अगर कद्दू का WORK डन पूछेगा तो यहां कद्दू रख देगा। कुल मिला के कद्दू वाला फोर्स, तो कुल मिला के एफ डॉट डी एस में एफ वो फोर्स है जिसका WORK डन आप निकाल रहे हो, चाहे वो इंटरनल हो, चाहे वो एक्सटर्नल हो, चाहे वो कंजर्वेटिव हो, चाहे वो नॉन कंजर्वेटिव हो, चाहे वो नेट फोर्स हो, चाहे वो फ्रिक्शन हो, चाहे वो नॉर्मल हो, चाहे वो एमजी हो। ठीक, बिल्कुल सेम इसी तरीके से। तो अब तू बता नेट फोर्स आया कितना, 60, और आगे की तरफ डिस्प्लेसमेंट कितना दिया था, 10। चेक करके देखो यहां पर, तो इसका मतलब आगे की तरफ फोर्स है पॉजिटिव आ जाएगा, कितना निकल कर आ जाएगा, प्लस 600। तो मजे की बात दे, यहां पर भी हम लोगों ने देखा था ये भी 600 था और ये भी 600 था। इसका मतलब मैं ये भी बोल सकता हूं कि WORK done by all the force निकाल या WORK done by net force निकाल, दोनों का मतलब एक ही है। चाहो तो खूब बना के लिख दो कि WORK done by all the forces निकालो या WORk done by net force निकालो, दोनों की वैल्यू सेम ही आएगी। बोलो भाई साहब, क्या बात समझ में आई जो मैंने बोला? जल्दी से। पंकज सर ओपी, पंकज सर तो ओपी है ही भाई साहब। पंकज सर आगे क्या? ओए पंकज सर आए हैं, अरे वाह बहुत बढ़िया। तो, तो इसका मतलब सर की बात आप मानोगे, ठीक है? हाँ अच्छा अच्छा, दोनों क्लास एक साथ चल रही है क्या? है? जल्दी बोल, जल्दी बोल। यस सर, अच्छा अच्छा, तुम लोग आओ हो, तुम में से काफी लोग इस बात का वेट करके बैठे, तूफान आएगा, तूफान लोंडा आएगा, फिर बताएंगे उसको हम लोग, आया नहीं अभी तक है। आ, तूफान आएगा सर, तूफान, तूफान का आया सर, तूफान आ जाए किसी तरह, कुछ लोग ऐसा खुजली उजली करके इस तरीके से सब बैठे हुए, तूफान आ जाए किसी तरीके से, फिर बताएंगे उसको हम लोग, है। चलो खैर, मुद्दे की बात यह है, I hope तुझे यहां पर एक बात समझ में आई होगी। WORK done by constant force, WORK done by net force, किस तरीके से काइनेमेटिक्स से रिलेट किया, किस तरीके से एनएलएम से रिलेट किया। अगर ये चीज तुझे समझ में आ गई है इस गिवन क्वेश्चन से, क्वेश्चन एक था लेकिन बातें हम लोगों ने यहाँ पे बहुत सारी निकाली है, तो जल्दी से हार्ट का साइन बना दो भाई साहब फटाक से, जल्दी। एक बार मैं देख ले रहा हूं कि हमारा डिले कितनी देर का है। सर आप JEE Wallah के रॉकी भाई हो, ये नाम रखेगा तू रॉकी भाई है? तुम भाई साहब नाम बड़े अजब गरीब रखते हो। पहला मजनू भाई, ठीक है, दूसरा रॉकी भाई है, अब सलीम भाई भी बोल दिया करो है। आ, यार डिले तो सॉरी यार आज बहुत ज्यादा है यार, आज का डिले बहुत ज्यादा है, नेट का इश्यू हो रखा है, 20 से 20 सेकंड का डिले आ रहा है और बीच में 10-10 सेकंड भी कभी हो जाता है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो यहां से बेसिकली हम लोगों ने कांस्टेंट फोर्स का WORK डन देख लिया। अब अपन बात करते हैं, मैं यहां पर लिख देता हूं, हम लोगों ने यहां पे देख लिया WORK done by constant force.
ठीक, अब अपन देखने वाले हैं दूसरा work done by variable force. ठीक है, चलो भैया पीछे की तरफ चलते हैं। तो work done by variable force का मतलब यह हुआ कि सर WORK डन बराबर होता है integration of F dot DS. बात समझ में आ रही है? सपोज एग्जाम्पल के तौर पे मैं ऐसा बोलूं कि सर देखो, छोटा सवाल मैं यहां पे ले ले रहा हूं यहां पर, कि मैं ऐसा बोलूं कि सर देखो कोई फोर्स है जो three x square plus two x लग रहा है एग्जाम्पल के तौर पे आई कैप डायरेक्शन में, ठीक, और आपने x बराबर जीरो से x बराबर तीन तक आपने डिस्प्लेस किया, तो work done by this force बताओ। सपोज छोटा सा सवाल मैं ले रहा हूं, उसके बाद मैं लेवल उठाता चला जाऊंगा। ठीक, ठीक है सर, हाँ ओके बेटा। मॉडर्न फिजिक्स और सेमीकंडक्टर जो है ना, वो राजवंश सर ने मंजिल सीरीज ले ली है, तो हम लोग उसको दोबारा नहीं लिखा जाएंगे। बात समझ में आ रही है? हाँ ठीक है, चलो ओके। मैंने बहुत छोटा सवाल लिया, मैंने कहा यहां पर WORK डन बाय फोर्स है बता दो, तो जो फोर्स, अरे sir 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 sir,
मैंने लिखा था तूफान आ गया।
अच्छा आपने लिखा तो भाई, ओके ओके
मैंने कहा सलीम सर तूफान। और भाई कैसे हैं? हेलो हेलो, एकदम धुआंधार तैयारी चल रही तुम लोगों की है? बहुत बढ़िया यार, बेहतरीन।
ठीक है भैया, अभी तक ये
और अरे सर आप आग हो, कैसे नहीं टिकेंगे। <laughs> बहुत बढ़िया बेटा। अपना आईयूपीएसी का लेक्चर आ गया माइंड मैप वाला, अभी जा रहा हूँ आइसोमेरिज्म का रिकॉर्ड करने के लिए।
हाँ एक घंटा तीस मिनट का मैंने भी देखा था, पूरा रिवाइज हो गया था मेरा भी।
<laughs> हाँ। हाँ। और आ रहे हैं मंजिल में वन शॉट का लेक्चर लेके, और ऑल नेम रिएक्शन अपन कराएंगे आपको, सारी की सारी नेम रिएक्शन, ठीक है?
जी जी जी,
चलो अभी तो आप फिजिक्स पढ़ो, एकदम जोरदार चल रही है आपकी। सलीम सर इतनी ENERGY आती कहाँ से आप में?
मैंने इसका आंसर दिया था पिछले साल।
अच्छा
ये बच्चा बोला सर क्या खा के आते हो?
हाँ वही तो मैं तो देख रहा था वहां बाहर बैठ के। <laughs> चलो हाँ नहीं सही है, बढ़िया है सर, अपने बच्चे एकदम जोरदार हैं।
सर ENERGY सर यही बच्चे ही हैं, इनकी जब चैटिंग चलती रहती। अरे शानदार सर, मतलब मैं तो कह रहा हूँ सर, मान लो इन्होंने टाइप करना बंद कर दिया तो जाहिर सी बात है टीचर का मोटिवेशन वहीं खत्म हो जाएगा।
हाँ बढ़िया मस्त पढ़ते हैं। हम्म। हाँ नहीं यही तो मोटिवेशन देते हैं।
यही मोटिवेशन है, बिल्कुल सही बात।
हाँ चलो बढ़िया, एकदम पढ़ो, जोरदार है ना। आते हैं फिर मिलते हैं sir. Thank you sir.
Thank you sir. तो भाई जैसे कि अभी पंकज सर थे लेक्चर देख लेना भाई, आइसोमेरिज्म का भी सर रिकॉर्ड करने जा रहे हैं अभी, और, अ, इससे पहले सर ने, अ, आईयूपीएसी वाला लेक्चर रिकॉर्ड किया था, तो बहुत अच्छा मौका है बेटा, डेढ़ घंटे के अंदर मैंने भी देखा था वो लेक्चर, टू बी ऑनेस्ट अगर मैं बात करूं तो मैं, अ, डेढ़ घंटे के अंदर, सवा घंटे के अंदर मेरा पुराना सारी चीजें मेरी रिवाइज हो गई थी ए टू जेड। ठीक, मतलब मैं मन तो मेरा भी कर रहा था कि यार मैं फिर से JEE Main JEE Advanced दे लेता हूँ, ठीक है। तो वही मैं बोल रहा हूँ कि माइंड मैप सीरीज जो भी आपको दिया जा रहा है ऐसे कंटेंट, चाहे वो माइंड मैप सीरीज का हो चाहे वो वन शॉट का हो, आप जरूर उससे कनेक्टेड रहिएगा, ठीक है।
कंटेंट बेटा वही है, मैं आपको एक बात बता दूं, कंटेंट में कोई भी कंप्रोमाइज नहीं है, ठीक है। इसलिए आप ये ना सोचें, कंटेंट बिल्कुल अब जो जा रहा है यहां से बिल्कुल शानदार लेवल का जा रहा है, तो इसलिए बिल्कुल भी आप यहाँ पे टेंशन इस बात की ना लेंगे कि सर हम अगर वो देखेंगे तो हमारा टाइम तो वेस्ट नहीं होगा, बिल्कुल टाइम नहीं वेस्ट नहीं होगा, बहुत कम समय में आप अच्छा खासा रिवीजन वहां पे कर लेंगे। क्लियर है भाई साहब? ठीक है, ओके। हाँ बोला नहीं मैंने <laughs> सोर्स ऑफ ENERGY बोला नहीं मैंने अभी तक। <laughs> आ, ए, शिलाजीत, ए, ठीक है। <laughs> चलो भाई आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला। तो अगर मैं WORK done by force F यहां पे पूछूंगा तो आप बोलोगे कि सर देखो WORK done by force F बराबर, अगर आप एक्स के बारे में बात कर रहे हो तो that is equal to F dot dx. सीधी सच्ची बात है। मैंने कहा फोर्स कितना लग रहा है sir, three x square plus two x dot dx का इंटीग्रेशन, और चुपचाप भैया इंटीग्रेशन लपेट दे जीरो से तीन। सीधी सच्ची बात है। पासवर्ड मारिए, तेरी JEE Main के लेवल के क्वेश्चंस तो तेरे यहीं से हो जाएंगे, ठीक। अगर तू कायदे में पढ़ना चाह रहा है सर डिटेल में बताओ क्या होगा, तो भाई जरूरी नहीं है कि फोर्स एक्स में ही लग रहा हो, कायदे में जो फोर्स लग रहा होगा मेरे भाई एक्स में भी लग रहा होगा और वाई में भी लग रहा होगा और जेड में भी लग रहा होगा। जाहिर सी बात है, लगने की बारी आई तो कहीं भी लग सकता है ना, एक्स में भी लग सकता है, वाई में भी लग सकता है, जेड में भी लग सकता है। तो मैं अगर बोलूं कि इधर अगर डिस्प्लेसमेंट डीएस है, मतलब सर एक्स में डिस्प्लेसमेंट मान के चलो डीएक्स है, वाई में डिस्प्लेसमेंट डीवाई है और जेड में डिस्प्लेसमेंट डीजेड है, तो अपन ये लिख सकते हैं dx i cap plus dy j cap plus dz k cap. In that case अगर मैं आपसे पूछूंगा कि WORK डन बता दो कितना होगा, तुम बोलोगे integration of F dot ds, और अगर मैं इंटीग्रेशन कर दूं इसका मतलब डॉट प्रोडक्ट ले लूं इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, तो आप यहां पे लिख सकते हो कि सर ये हो जाएगा F x d x, F Y D Y, F Z D Z, like this. और भैया बीच में प्लस का साइन एल है, एल है। बोलो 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 बोलो, इस बात पे शायरी हो जाए, किस बात पे शायरी हो जाए भाई, है? अबे शायरी तो मेरे खून से निकलती है, लेकिन अभी थोड़ा सा जो है, अभी जाहिर सी बात है अभी इस बात का प्रेशर है क्योंकि तुमको <laughs> ब्रेक भी देना है और क्वेश्चन भी कराने बहुत सारे। चलो आगे बढ़ते हैं। पार्शियल नहीं बेटा, पार्शियल नहीं, सीधा डॉट प्रोडक्ट, <coughs> सीधा डॉट प्रोडक्ट और चुपचाप उसको इंटीग्रेट करते, ठीक। तो कायदे में तो ये है। अब इसमें क्या है, केवल एक्स ही है, फोर्स एफ वाई तो है ही नहीं और एफ जेड भी नहीं है, तो फटाक फटाक ये क्या हो गया तेरा जीरो हो गया। तो बेसिकली जो प्रॉपर डेफिनेशन है जिससे तेरा सारा काम चल जाएगा वो चल जाएगा तेरा यहां से। तो अगर मैं क्वेश्चन यहां पे उठाऊं कि सपोज फोर्स बराबर मैं लिख देता हूं three x square d x plus two y, sorry dx थोड़ी ना आएगा, ए, मिटा, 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 three x square i cap plus two y j cap minus three z square k cap. और मैं बोलूं कि बंदे का डिस्प्लेसमेंट है सपोज, या पार्टिकल डिस्प्लेसमेंट, पार्टिकल डिस्प्लेस किया है कहां से कहां तक, कहां से कहां, अबे मिट जा भाई, ऐसे पार्टिकल डिस्प्लेस किया one comma two comma three से फोर कोमा सिक्स कोमा सेवन पर, तो work done by force F बता दो क्या होगा। ठीक, इन that case आप क्या बोलोगे सर, जो डेफिनेशन आपने थोड़ी देर पहले बताई, मैं देख एक बात बोलूं, देख मुझे भी पता है ये बहुत सिंपल है, मुझे भी पता है, सच बात बोलूं तो मैं इस लेवल पे आके कभी नहीं पढ़ाता हूं, इतनी आप मतलब पढ़ाता हूं लेकिन इतना टाइम नहीं देता हूं। आज मैं इसको वक्त दे रहा हूं, उसकी वजह बस इतनी सी है क्योंकि JEE Main इससे ऊपर पूछ ही नहीं रहा है। ठीक है, तो मैं ये चाहता हूं कि हर साल मैं देखा, अभी मैं JEE Main का क्वेश्चंस लाया था, हम लोग यहां पे करेंगे, हर साल हमने देखा कि JEE Main में इस पे सवाल बहुत सारे आ रहे हैं, जस्ट चुपचाप इंटीग्रेशन पे। ठीक, तो इसलिए मैं चाह रहा हूं कि एक बार इसको एक बार हम सब लोग देख ले, सुकून से देख ले, क्योंकि सवाल जब वो आएगा, ये इस बात की भी गारंटी कि इस बार भी आएगा ही आएगा, हर साल आ रहा है, पता नहीं साला क्यों ऐसा सवाल दे रहे हैं, हर साल आ रहा है, तो मैं चाह रहा हूं एक बार देख लो ताकि वो गलती बिल्कुल ना हो आपसे। तो मैं यहां पर बोलूंगा भैया WORK डन बता दे, तू बोलेगा sir three x square into d x का integration plus two y into d y का इंटीग्रेशन प्लस, प्लस नहीं sorry minus three z square into d z का इंटीग्रेशन। और सर कहां से कहां जाना है, एक से चार, दो से छह और तीन से सात। Solve and get the answer, खत्म कहानी। अगर बात समझ में आ गई हो भाई तो एक बार हार्ट का साइन बना दो सारे लोग, जल्दी से फटाक से बोलो। बेटा क्वालिटी चेंज नहीं होगी बेटा, ऐसी रहेगी, मैंने चेक कर लिया, वो 480p पे ही जाएगा। ठीक है, 720p पे अगर अपन भेजेंगे ना तो जो बात मैं यहां पर बोलूंगा ना बेटा, वो तुझे कम से कम 30-40 सेकंड के बाद सुनाई देगा, तो फिर वो लाइव क्लास का मजा नहीं रहेगा। ठीक है, अभी ऐसी क्वालिटी से काम, मैं तो दिख रहा हूं ना, बस तू ये बात बता दे, मैं तो दिख रहा हूं ना, जो व्हाइट बोर्ड पे लिखा है वो तो दिखाई दे रहा है ना, तुम ये बता दो बस, इस चीज की आवश्यकता है, बोलो, मैं तो दिख रहा हूं ना, है ठीक है, सुंदर कम लग रहा होगा वो अलग बात है कि क्वालिटी खराब है तो कोई बात नहीं, हूं तो मैं ही भाई, है हाँ ठीक है, ठीक है सर, ओके। अब सपोज इस लेवल के सवाल क्या आप कर लोगे? अगर कर लोगे तो टाइप करके बोलो फटाक से, यस सर, इस लेवल के क्वेश्चन हम लोग करके ले जाएंगे जल्दी से। तब तक मैं अपना नाश्ता कर लेता हूं विक्स का। बोलो ओए, तुम लोग याद दिलाते रहा करो बे, हर 20 मिनट में टाइप कर दिया करो विक्स, मुझे याद आ जाया करेगा।
अरे नहीं भाई, ये तूफान तो जो सर थे ये तो अच्छे वाले तूफान थे, ठीक है, सर ने शायद तूफान नाम से टाइप किया था, है ना, ये तो अच्छे वाले तूफान थे, तो मोटिवेशन वाले तूफान थे, हम सब लोगों के लिए मोटिवेशन, अ, सर मोटिवेट करके चले गए। तो, अ, जो है, हाँ, तो जो नाम पहले खराब हुआ था तूफान नाम से, वो आज नाम अच्छा हो गया है। यस सर, हम कर लेंगे। अब देख, कभी-कभी सवाल मेरे भाई ऐसा आता है, सर एफ बराबर three x y i cap plus two y square j cap, ठीक है, and if particle displace from one comma two to four comma three, find work done by force F. अब तुम मुझे बताओ, थोड़ा सा, थोड़ा सा, थोड़ा सा पॉज ले लेते हैं हम लोग, बहुत फास्ट चल रही है, थोड़ी देर के लिए थोड़ा स्लो हो जाते हैं। अब तू मुझे बता, अगर मैं ये सवाल दूँ तुझे कोशिश कर करने की, क्या तू ये सवाल कर सकता है? ये सवाल में तू फंस गया कहीं पे, जल्दी से टाइप करके बताओ, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से, हम्म, बोलो यार, डिले बहुत ज्यादा है यार। हाँ बोलो, क्या आपको लग रहा है कि इस सवाल में, अ, कुछ ना कुछ इशू है? मतलब अगर आप करने जाने को, अ, कोशिश करोगे अभी सॉल्व करने की, तो आप बोलोगे सर आपने बोला था sir three x y into d x plus two y square into d y का इंटीग्रेशन। सर आपने बोला था इंटीग्रेशन कर दो सर, कहां से कहां तक? सर एक से चार कर दो। आपने बोला एक्स कोऑर्डिनेट कहां से कहां तक है? सर एक से चार है तो वन से फोर कर दो, और सर ये जो है दो से तीन है तो सर ये दो से तीन कर दो। तुझे लग रहा है ये तो तू सॉल्व कर लेगा नो डाउट, तुझे लग रहा है कि यहां पर कहीं ना कहीं हमारी कहानी जो है एक तरीके से फंस गई है इस जगह पर, क्योंकि यहां पर वेरिएबल एक्स है, जो वाई है वाई भी तो वेरिएबल है ना यार, वाई को मैं बाहर थोड़ी ना निकाल सकता हूं यहां पर। बोलो, सब मैथ्स में पढ़ चुके, कर लेंगे आराम से, तो करके दिखाइए। नहीं कर पाएगा भाई, इसको नहीं कर पाएगा तू, ठीक। बहुत ही बढ़िया, निखिल शर्मा ने बहुत अच्छा जवाब दिया और बेचारा और अच्छे से उसने बहुत रेस्पेक्ट वे में बोला कि उसने बोला कि सर थोड़ा स्माइली के साथ उसने थोड़ा किस विस भी भेजी कि सर क्वेश्चन को पूरा दो। बहुत ही बढ़िया। जब भी कभी सवाल तुझे ऐसा दिखे तो समझ जाना कि इनकम्प्लीट सवाल है, ये एक तरह से बोनस की तरफ चला जाएगा अगर ऐसा सवाल दे दिया तो। मुझे यहां पे क्वेश्चन को कंप्लीट करना पड़ेगा और क्वेश्चन अक्सर कंप्लीट ऐसे गिवन होता है, find the work done by force F if particle moves in a straight line On a straight line, in any way on a straight line y बराबर 4x। बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? ठीक है, एक बार चेक कर y बराबर 4x पे मूव कर रहा है या नहीं कर रहा है। सारी वैल्यूज मुझे हिसाब से रखनी पड़ेगी यार। X की वैल्यू 1 रख ले, ठीक है, मैं यहां पे वैल्यू चेंज कर दे रहा हूं, ठीक है। X की वैल्यू 1 तो y बराबर 4, 2, x की वैल्यू 3 तो y बराबर 12। और लिमिट चेंज कर दे भाई, अब सवाल तेरा बढ़िया बनकर तैयार हो गया, ठीक है। तू बोलेगा कि सर देखो ये कहां से कहां लेके जा रहे हो, सर 1 से लेके जा रहे हो 3 पर और यहां 4 से लेके जा रहे हो 12 पर, ठीक। तो जब उसने ऐसा दे दिया y बराबर 4x, तो इसका मतलब ये हुआ कि सर ये y axis है और ये x axis है, पार्टिकल का रास्ता सर ऐसा है, वो इस तरीके से इस स्ट्रेट लाइन पे चल रहा है। That means वो तुझे देना चाह रहा है कि भैया फंसो तो ये इस्तेमाल कर लियो, अगर कहीं फंसो कि जिस जगह पर आप होगे y बराबर 4x हो जाएगा, तो आपको यहां पर 3x इंटू इस y की जगह पर आपको ये 4x पुट कर देना है। आप चुपचाप यहां पर पुट कर देना 4x इंटू dx का integration plus 2y square into dy का इंटीग्रेशन। खत्म सवाल। क्या इसके बाद करके ले जाओगे सवाल को? ओ, जल्दी बोल भाई, मिनट से पहले। सर आप अपनी वॉइस की स्पीड को कम करो। बेटा मैं अपनी वॉइस की स्पीड का आधा पढ़ा रहा हूं, ठीक है। ये प्रयास 2.0 वाले बच्चे जानते हैं, ठीक है, कि मेरी एक्चुअल स्पीड जो बहुत तेज है, मैंने खुद कम कर ली है। चल तू बोल रहा है तो मैं थोड़ी और कम कर लेता हूं। तो क्या आपको ये सवाल समझ में आया कि अगर कभी इंटीग्रेशन में आप कहीं ऐसे जाके फंस जाओगे तो वहां पर आपको सवाल को देखना पड़ेगा, ताड़ना पड़ेगा कि क्या कोई और इंफॉर्मेशन आपको दे रखी है एक्स और वाई के बीच के रिलेशन की, तो आपको वो इंफॉर्मेशन निकालनी है और आपको वहां पर पुट कर देनी है। बोलो <laughs> जल्दी से बोलो, क्या इस लेवल के सवाल आप कर लोगे? जल्दी से बोलो, पक्का पक्का? ठीक है भाई। तो इसका मतलब अब यह हुआ कि सर देखो हम लोगों ने work done by variable force भी पढ़ लिया, ठीक। तो इसी में एक क्वेश्चन मैं तुझे दूं कि यार F बराबर सपोज माइनस टेन एक्स है आई कैप के साथ, और मैं बोलूं भैया x बराबर 2 से x बराबर 4 तक के लिए work done by force है बता दो, क्या आप कर लोगे? या सवाल पे हंसोगे कि सर ये क्या मजाक चल रहा है सर, है सर इतना अ, सिंपल सवाल आप दे रहे हो, है ऐसा ऐसा ऐसे थोड़ी ना होता है, है? बोलो जल्दी से। प्रियांशी बढ़ा रहा हूं स्पीड अब, प्रियांशी करिए और स्पीड बढ़ाओ सर, और स्पीड बढ़ा रहा हूं, बढ़ा रहा हूं, धीरे धीरे बढ़ा रहा हूं भाई, ठीक। बोलो जल्दी से, बोलो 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 बोलो। हम्म, जल्दी से। अभिनव चौबे कह रहा सर डॉट प्रोडक्ट नहीं कर सकते। बेटा डॉट प्रोडक्ट से तो निकाला है, ये डॉट प्रोडक्ट तो किया था थोड़ी देर पहले हम लोगों ने, ठीक? बोलो। हाँ, अरे स्तुति भाई साहब, छोरी भी गुस्सा हो रही है स्पैमर्स पे। छोरी जितनी छोरियां हैं वो अपने हिसाब से गाली देना। तुम बोलती हो ना साला कुत्ता कमीना, ठीक है, हरामजादा, <laughs> तुम्हारी गालियां ऐसी होती है, ठीक है। और जो बॉयज होती है उनकी तो अलग ही लेवल होता है। खैर हाँ, हम्म, मुझे छोरियों की गाली होती ना कि फूलों का राजा बहारों का महाराजा, और दिल तोड़ के चला गया कुत्ता कमीना हरामजादा। <laughs> बोलो, अगर मैं ये सवाल दूंगा, हम्म, चलो नेक्स्ट, तो अगर मैं तुम्हें सवाल दूंगा तो तुम बोले सर क्या मजाक चल रहा है sir, sir work done by force आप जानना चाह रहे हो sir F dot D x और हम इसको इंटीग्रेट कर देंगे, और सर एफ की वैल्यू कितनी है sir minus ten x into d x, और हम भैया सर इसको इंटीग्रेट कर देंगे दो से लेके चार तक। सर इसमें से हुआ ये माइनस दस कॉमन निकल के आ गया, और एक्स इंटू डी एक्स का इंटीग्रेशन फ्रॉम दो से लेके चार। सर जरूर कुछ बात है क्योंकि आप इतनी डिटेल में पढ़ा रहे हो। एक्स का इंटीग्रेशन एक्स का एक्स स्क्वायर बाई टू, तो आप लिखोगे एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर बाई टू, बड़ा सा डंडा कहां से दो से लेके चार तक। आप जब वैल्यू पुट करोगे तो माइनस टेन, हो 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 सर बस समझ गए समझ गए समझ गए समझ गए समझ गए, ये आएगा। मैंने कहा करेक्ट है, कोई गलती नहीं, बिल्कुल सही है। सर ये क्यों बताया? मैंने कहा इसलिए बताया क्योंकि अगर मैं आपसे ये पूछूं कि, कि ये माइनस टेन क्या निकल गया था बे, चार का स्क्वायर बटे दो माइनस दो का स्क्वायर बटे दो, कि हमने एक चीज पढ़ी थी जिसका नाम था स्प्रिंग, ठीक है, और हमने बात पढ़ी थी कि स्प्रिंग की भैया एक होती है नेचुरल लेंथ, रिलैक्स लेंथ, ठीक, और जब स्प्रिंग की एक नेचुरल लेंथ होती है, अगर उसको नेचुरल लेंथ से मैं एक्स दबाऊं या एक्स खींचूं तो उस पर जो फोर्स लगता था, एफ स्प्रिंग फोर्स लगाता था, वो माइनस के एक्स की शक्ल का होता था। कोई बच्चा कह रहा है आपने कोई गलती कर दी, क्या गलती कर दी भाई? ले अब सही है, है? सही तो है, गलती कर दी क्या? क्या गलती करी राज सोन वाले, क्या गलती कर दी भाई? बोल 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 बोलो जल्दी से। एक ड्रेन कह रहा है सर डी एक्स वाई से भी तो कर सकते हैं पिछला क्वेश्चन। मेरे भाई डी एक्स वाई से करने जाएगा तो WORK डन की डेफिनेशन पे नहीं पहुंच पाएगा, करके देखना फंस जाएगा कहीं ना कहीं जाके, ठीक। चलो खैर आगे बढ़ता हूं मैं। Sir force in I minus I का डिस्प्लेसमेंट, हाँ एक मिनट एक मिनट, बहुत अच्छा डाउट एक बच्चे ने पूछा है कि सर ऐसा कैसे हो सकता है कि फोर्स तो माइनस आई कैप है और डिस्प्लेसमेंट आगे की तरफ है। मैंने कहा बिल्कुल हो सकता है यार, ठीक। मैंने कहा तू ये बता, इस क्वेश्चन में बता, इस क्वेश्चन में फ्रिक्शन फोर्स किधर था? माइनस आई कैप। बंदे का डिस्प्लेसमेंट किधर था? आगे की तरफ। बात समझ में आ रही है? तो मेरे भाई बिल्कुल हो सकता है। और इनफैक्ट मैं तुझे एक छोटा सा सवाल और दूं, ध्यान से देखना कि मैं तुझे ऐसा बोलूं, ध्यान से देख कि मैंने एक ब्लॉक को स्प्रिंग से बांधा और इसको साले को थप्पड़ मार दिया आगे की तरफ, ऐसा रैप्टा मार दिया साले को, ठीक, ताकि इसकी वेलोसिटी आगे की तरफ 100 मीटर पर सेकंड है और ये सपोज मेरे भाई नेचुरल लेंथ है, तो थोड़ी देर के बाद क्या ये कहीं यहां पर पहुंचेगा और जब स्प्रिंग खींचना स्टार्ट हो जाएगा तो स्प्रिंग पीछे की तरफ फोर्स लगाएगा। इस बंदे की वेलोसिटी आगे की तरफ है, सपोज इसकी वेलोसिटी 60 मीटर पर सेकंड है, तो देख फोर्स पीछे की तरफ लग रहा है लेकिन इसका डिस्प्लेसमेंट आगे की तरफ है। मैं पहले भी बोल चुका हूं, अभी भी बोल रहा हूं, ध्यान से सुन लो या कहीं पे लिख लो, पार्टिकल जाता उधर है जिधर उसकी वेलोसिटी होती है। बात समझ में आ रही है? और पार्टिकल का एक्सेलरेशन उधर होता है जिधर उस पर नेट फोर्स लगता है। पार्टिकल किधर जाएगा उसका लेना देना फोर्स से नहीं है। बात समझ में आ रही है? उसका लेना देना किससे है भाई साहब? उसका लेना देना है वेलोसिटी से। जिधर वेलोसिटी होगी उधर डिस्प्लेसमेंट आएगा, उधर पार्टिकल जाएगा। ऐसे तो सर्कुलर मोशन याद कर, पत्थर पत्थर ऐसे घुमाया था। सर्कुलर मोशन में जब भी तूने पढ़ा था सेंटर की तरफ जो फोर्स लगता था तो क्या पार्टिकल सेंटर की तरफ चला जाता था क्या? नहीं ना, पार्टिकल उधर जाता था जिधर उसकी वेलोसिटी होती थी। बहुत अच्छी लाइन बोला हूं मैं, चाहे तो नोट कर ले कि पार्टिकल जाता उधर है जिधर उसकी वेलोसिटी होती है और उस, उसका एक्सेलरेशन उधर होता है जिस पर, जिधर उस पर नेट फोर्स लगता है। बोलो जल्दी से, बोलो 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 बोलो, क्लियर है? ओके, नेक्स्ट आगे बढ़ता हूं मैं। तो अब यहां पर अगला जो आर्टिकल है वो है हमारा work done by spring force. ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। मैं ऐसा बोलूं कि सर देखो ये स्प्रिंग है और सपोज ये इसकी नेचुरल लेंथ है, आपने आगे की तरफ फोर्स लगाया एफ नॉट, मान के चलो किसी पल ये बंदा पहुंच गया यहां पर, आपने अभी भी आगे की तरफ फोर्स लगा रखा है एफ नॉट, ठीक। सपोज ये फोर्स है मेरे भाई कांस्टेंट, मैंने कहा ठीक है, और ये जो डिस्टेंस है सपोज नेचुरल लेंथ से बंदा जितना खिंच गया है वो है एक्स इनिशियल, इसका मतलब initial elongation in the spring is x initial. और आपने सपोज इसको आगे की तरफ और फोर्स लगाया और इसको यहां पे ले गए। ध्यान से देखना, सारी चीजें रिवाइज कर ले, कर लेंगे अपन लोग यहां पर। और यहां ले जाने के बाद इसकी जो है ये है एक्स फाइनल, बात समझ में आ रही है? ये है आपका इनिशियल और ये है आपका फाइनल।
अब मेरा प्रश्न है, ध्यान से सुनना, अच्छे लोग प्लीज जवाब देना, प्लीज जवाब देना, ठीक है। ये हटा था ले, वो नेचुरल लेंथ है, ठीक। मैं तुझसे पूछूँ what is work done by force F naught, क्या लिखोगे? जल्दी से बोलो, जल्दी से क्या लिखोगे? What is work done by F naught, जल्दी, मिनट से पहले। हाँ टाइप करना पड़ेगा भाई साहब, ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक है। बोलो, जहाँ कोई नई चीज होगी बेटा मैं स्लो जाऊँगा, जहाँ पुरानी चीज होगी मैं वो फास्ट जाऊँगा। एक बच्चे ने आंसर दिया हाफ के एक्स स्क्वायर, फिलजा ने आंसर दिया फिलजा हाफ के एक्स स्क्वायर, गलत है। और बताओ, और किसने आंसर दिया? प्रसाद सिंह ने आंसर दिया जीरो, गलत है। अब तुम कह रहे हो कि सर स्पीड बढ़ाओ, बता कैसे स्पीड बढ़ा दूँ यार, है कैसे काम कर रहा है तू? एक बंदे ने आंसर दिया F into X initial minus X final, गलत है। और बता, एक बंदे ने आंसर दिया के एक्स, के एक्स वाला तो अपने गाल पे मेरी तरफ से थप्पड़ मार ले, के एक्स तो एक फोर्स होता है यार, है work डन कैसे बोल सकता है? डायमेंशनली गलत आंसर दे रहा है तू। अर्पित भी यही आंसर दे रहा है। हाँ हाफ के एक्स, एक, एक बच्चे ने आंसर दिया हाफ के एक्स, गलत है। और बोलो। <laughs> बहुत मजा आ रहा है, है? हाँ, एक बच्चे ने कुछ और आंसर दिया, एक, एक तो भाई साहब अलग ही लेवल पे है, कह रहा है एमजी बराबर के एक्स, गधेड़े एमजी का नॉर्मल एक्स ने कैंसिल आउट कर दिया। और बोलो यार टीवी बंद हो गया, मैं टीवी ऑन कराता हूँ भैया, टीवी बंद हो गया, हाँ टीवी बंद हो गया, चला दो यार जल्दी से। बड़े ऐसे ऐसे आंसर दे रहे हैं ना ये लोग, आज तक मैंने अपनी जिंदगी में नहीं सुने। हाँ आगे sir change in kinetic energy, बहुत ही बढ़िया, एक बच्चे ने आंसर दिया sir this is equal to change in kinetic energy, शाबाश बेटा, बहुत ही शानदार। हट, गलत। और बोल, और बोल, और बोल, और बोल। Sir half M V square, throne, throne ने आंसर दिया है हाफ एम वी स्क्वायर, गलत। कहां पढ़े हो बे तुम फिर, है, है? बोल्ट निंजा कह रहा K X minus K X Q by three, गलत। आकाश ने आंसर दिया हाफ के एक्स स्क्वायर, विनायक ने आंसर दिया हाफ के एक्स स्क्वायर, आर्य ने आंसर दिया हाफ के एक्स स्क्वायर, हमजा ने आंसर दिया F naught into X final, Richa ने आंसर दिया हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। बेटा मैं सही बात बता रहा हूं, सारे ही गलत आंसर दे रहे हो तुम, छोटा सा। अब तुम मुझसे कह रहे हो स्पीड बढ़ा लो, कैसे स्पीड बढ़ा लो यार, है? कैसे स्पीड बढ़ा लो? इसका मतलब तुम ध्यान से लेक्चर देख नहीं रहे हो, है? बहुत गलत बात है यार। एक ने तो अलग ही डेफिनेशन बना दी, total work done minus initial work done. ओ नवाब है, दो पैसे की अकल लगा, इनिशियल WORK डन क्या होगा? कुछ सेंस बन रहा है साला, तूने नई फिजिकल क्वांटिटी पैदा कर दी। इनिशियल WORK डन क्या होता है? भाई इनिशियल वेलोसिटी होती है, इनिशियल एक्सेलरेशन होता है, है? इनिशियल WORK डन क्या होता है भाई? है? नालायक ले, अभी भी तुम हाफ के एक्स इंटीग्रेशन ऑफ, अच्छा टोलू की गेम में आंसर दिया है sir, integration of F into X, बहुत ही बढ़िया, integration of F into X. Tolu बेटा ये भी बता दे एफ क्या है? फ्रिक्शन है, स्प्रिंग है, क्या है? जो भी हो, ये भी गलत है भाई साहब। ओ भाई एक ने आंसर दिया है आलोक यादव ने, हाफ के डेल्टा एक्स का होल स्क्वायर, हाफ के डेल्टा एक्स का होल स्क्वायर, ये भी गलत है। बिल्कुल गरम लाना भैया, एक्सेस गरम, छिल जाए गला इतना, है ना? नहीं है, बहुत गरम, जबरदस्त गरम। हाँ क्या करोगे भाई, क्या गुंडा बनेगा रे तू, है? कांड से सर, अरे बहुत ही बढ़िया, जगदीप ने आंसर बोला कांड से, बिल्कुल नहीं, हम आंसर देंगे ना, अभी देखेंगे। नालायक हो, मैं तुमसे पूछता रहूँगा ना, तुम अलग अलग आंसर देते रहोगे। एक बात मुझे बता, क्या मैं यहाँ पर, ये थोड़ी देर पहले मैंने बोला था कि सर ये जो फोर्स है, मैंने थोड़ी देर पहले लिखा था कि ये कांस्टेंट फोर्स है, तो इसका WORK डन हो जाएगा, कांस्टेंट फोर्स का WORK डन होता है sir force into displacement, this is the answer. Electric flux, बहुत ही बढ़िया सर, आप ही बता दो सर। अब कांस्टेंट फोर्स का WORK डन होता है force into displacement, F dot D. कद्दू, अभी कद्दू नहीं आया, कद्दू बाद में आएगा। तो इतना सिंपल है कि सर यहाँ पर देखो कांस्टेंट फोर्स का WORK डन कितना हो जाएगा, एफ नॉट इंटू क्या, X final minus X initial, क्योंकि बंदा यहाँ पे था, अब बंदा वहाँ पे चला गया। खैर मेरा ये मोटिव नहीं है, मेरा मोटिव है कि मुझे बताओ work done by spring force क्या होगा। ठीक, तो तुम बोलोगे sir work done by spring force होगा integration of F spring dot dx. और सर एक बात बताओ, हमें यह पता है कि स्प्रिंग फोर्स जो होता है वो माइनस के एक्स की शक्ल का होता है, इनटू डॉट डीएक्स, और चुपचाप इसका इंटीग्रेशन कर दो, कहाँ से कहाँ तक सर आप जा रहे हो एक्स इनिशियल से एक्स फाइनल, तो that means this is equal to minus के बाहर निकल के आ जाएगा एक्स का integration x square by two, तो आप लिखोगे सर एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर बाई टू। मेरे सवाल का जवाब देना और सही जवाब देना, वही जवाब देना बेटा जो मैंने तेरे को सिखाया है। क्या ये स्प्रिंग फोर्स का WORK डन जो मैंने यहाँ पे लिखा है, क्या ये बिल्कुल करेक्ट लिखा है? क्या इसको एफ नोट से कुछ भी लेना देना है या नहीं? बस ये बता दे तू मुझे, बोलो जल्दी से।
सर मैंने भी तो, हाँ देखो काफी बच्चों ने ये आंसर दिया था, मैंने उनका आंसर इग्नोर कर दिया था क्योंकि मैं जानना चाह रहा था कौन-कौन अलग-अलग प्रकार के गलत आंसर दे रहा है। मैंने भी यही बोला था, बिल्कुल सही बात है वैभव, आपने भी ये बोला था, लक्ष्य ने भी यही बोला था, किंग ने भी यही बोला था, मुझे याद है आपने यही बोला था। अभी ये लौट के वापस आओ तो तुम ये बताओ क्या स्प्रिंग फोर्स को इस बात से लेना देना है कि ये फोर्स कितना लग रहा है, कैसे लग रहा है? नो सर, बहुत ही बढ़िया। क्यों नहीं, क्यों लेना देना नहीं है? हो, अगर, अगर तुमने सही जवाब दे दिया तो मैं समझ जाऊंगा तुम मेरी बात अच्छे से समझ रहे हो। क्यों, क्यों लेना देना नहीं है? जल्दी से देसी भाषा में कुछ सेंटेंस मैंने लिखा होगा थोड़ी देर पहले, कोपचे में चेक करो, बोलो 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 जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से। ये स्प्रिंग फोर्स को एफ नोट से क्यों लेना देना नहीं है? जल्दी से बोल। हाँ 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 सर मैंने भी ये बोला था, बहुत डिले चल रहा है भाई। एनएसपी बहुत बढ़िया, <coughs> हार्दिक गेमिंग ने जवाब दिया। अरे सर आपने तो बोला था एनएसपी नहीं करनी है, हार्दिक गेमिंग का पहला आंसर निकल के आ गया, बिल्कुल सही। सर एनएसपी नहीं करनी है सर, आप अगर स्प्रिंग फोर्स का WORK डन बोल रहे हो तो आप एफ नोट को भूल जाओ, आप एमजी को भूल जाओ, आप ताड़ा ताड़ी मत करो, आप केवल और केवल फोकस करो जिसका WORK डन पूछा जा रहा है। तो यहां से बेटा एक असली बढ़िया फॉर्मूला तेरे काम का निकल के आया जो हमेशा तुझे याद रखना पड़ेगा कि work done by spring force होता है माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। अगर माइनस को अंदर ले जाएगा तो एक फॉर्मूला कहीं कहीं आपने यह भी पढ़ा होगा एक्स इनिशियल का स्क्वायर माइनस एक्स फाइनल का स्क्वायर, और यहां पर एक्स इनिशियल होता है इनिशियल एलोंगेशन और कंप्रेशन इन द स्प्रिंग, और एक्स फाइनल होता है फाइनल एलोंगेशन और कंप्रेशन इन द स्प्रिंग। कुछ भी हो जाए ये फॉर्मूला गलती से भी मत भूलना। अब मैं बोलूंगा इसको अच्छे से रट्टा मान लो कि स्प्रिंग फोर्स का WORK डन होता है माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। बात समझ में आ रही है? इसमें जो के होता है वो स्प्रिंग कांस्टेंट होता है, एक्स फाइनल जो होता है वो फाइनल एलोंगेशन होता है, और एक्स इनिशियल जो होता है वो इनिशियल एलोंगेशन होता है। रिधि रंजन सर मैंने भी ये बोला था, हाँ काफी देखो सबने गलत आंसर नहीं दिया था, वो सबने गलत आंसर नहीं दिया था, काफी सारे बच्चों ने सही आंसर भी दिया था। बोलो क्या ये बात समझ में आई तुम्हें? रट्टा मार लिया, बहुत बढ़िया देवांश कुमार, जल्दी से रट्टा मार लो इसको। मैं चाह रहा हूं कम से कम इसको जो है ना मैं दस स्टार दे रहा हूं, दो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस दस दस। ये बिल्कुल भी तुझे भूलना नहीं है कि work done by spring force होता है माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। बिक्स थैंक यू दोस्त, बिक्स के लिए अच्छा याद दिला दिया तूने।
बोलो, क्या बात समझ में आई? खाली पेज। सर आपकी राइटिंग तो मेरे से भी खराब है। हाँ यार खराब है राइटिंग, मैं क्या करूं, कोई बात नहीं, राइटिंग खराब है, तुझे राइटिंग खराब दिख रही है, ये नहीं दिख रहा है कितने मस्त तरीके से लिखा है मैंने यहां पर, है राइटिंग खराब है, है? राइटिंग खराब है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। ठीक, तो नेक्स्ट यहां से मुझे जो बात काम काम की बात निकल के आई वो ये निकल के आई कि स्प्रिंग फोर्स का WORK डन होता है। ये जो पिछला सवाल दिया था ना, अब मैं यहां पर एक क्वेश्चन दे रहा हूं, ध्यान से देखना। सपोज ये थी नेचुरल लेंथ, आगे तूने फोर्स लगाया एफ नॉट बराबर 100 न्यूटन का, के की वैल्यू जो है 100 न्यूटन छोड़ 1000 न्यूटन का। ध्यान से देखना, यहां पर मैंने बोला कि सर के की जो वैल्यू है वो है 100 न्यूटन पर मीटर, और तूने क्या किया, इस ब्लॉक को रेस्ट से आगे की तरफ फोर्स लगाया और ये ब्लॉक को सपोज तू ले गया यहां पर। अब धीरे धीरे लेवल बढ़ता चला जाएगा भाई, ठीक। आगे की तरफ तूने फोर्स एफ नॉट लगा रखा है और सपोज तू आगे की तरफ लेके गया है सपोज 2 मीटर। मेरा पहला प्रश्न, अब सब आप अब जल्दी जवाब देना। और ये भाई साहब कांस्टेंट फोर्स, मैंने पूछा कि भैया work done by F naught बताओ कितना होगा, प्लीज आंसर। पिछली बार गलत दे रहे थे, अब लोग सही जवाब दो। अर्चित गुप्ता बहुत बढ़िया बेटा, बोलो जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से। स्तुति गौड़ बेटा आंसर दो, बोलो। WORK डन बाई फोर्स है 2000, बहुत ही बढ़िया। तू बोलेगा सर कांस्टेंट फोर्स है, सर कांस्टेंट फोर्स है तो मैं लिखूंगा 1000 इंटू टू, आगे की तरफ है फोर्स और डिस्प्लेसमेंट भी आगे की तरफ, तो प्लस 2000। मैं पूछूं WORK डन बाई नॉर्मल बताओ, आप बोलोगे सर नॉर्मल लग रहा है ऊपर की तरफ और डिस्प्लेसमेंट हुआ है आगे की तरफ, तो WORK done by normal zero. मैं पूछूं WORK डन बाई ग्रेविटी बताओ, आप बोलोगे जीरो, क्योंकि एमजी लग रहा है नीचे और डिस्प्लेसमेंट है आगे, दोनों के बीच का एंगल कितना हो गया 90 डिग्री। ठीक, मतलब फोर्स अगर डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर होगा तो उसका WORK डन मेरे भाई क्या होता है, जीरो होता है। नेक्स्ट, अब इसके बाद अगर मैं ऐसा बोलूं सर ठीक है sir WORk done by normal निकाल दिया, फोर्स निकाल दिया, मैं अगर ये पूछूं सर मुझे बताओ work done by spring force, बात समझ में आ रही है? तो अगर आप work done by spring force निकालोगे तो आप बोलोगे सर देखो सबसे पहले फॉर्मूला लिख लो, माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का square, just put the value minus half K, K कितना है 100 इंटू एक्स फाइनल कितना है सर 2 का स्क्वायर, और एक्स इनिशियल कितना है सर नेचुरल लेंथ पे था बंदा और नेचुरल लेंथ पे होता है जीरो, तो जीरो का स्क्वायर that means ये आ गया 400 बटे दो बराबर माइनस दो सौ। तो मैं अगर आपसे पूछूं कि भैया मुझे बताओ work done by all the force, तो आप बोलोगे sir work done by all the force equal to work done by external force F naught, work done by gravity, work done by normal और work done by spring force, that means it is equal to 1800। और मैं अगर ये भी सवाल पूछूं कि भैया मुझे बता दे इस वक्त इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या होगी, तो आप बोलोगे work done by all the force equal to change in kinetic energy बराबर एम वी फाइनल का स्क्वायर माइनस जीरो, मतलब 1800 बराबर हाफ। मास मैंने कितना बोला था भाई साहब, मास दिया ही नहीं है, मान ले मास 10 किलोग्राम दे दूं तो आप लिखोगे 10 इंटू वी फाइनल का होल स्क्वायर। क्या पैटर्न समझ में आया, किस तरह से सवाल पूछे जाते हैं? जल्दी से बोलो। 1800 करेक्ट, बिल्कुल सही बात है। आया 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 है, ठीक है, ओके। अब इसी सवाल का मैं एक्सटेंडेड वर्जन लेता हूं, एक बार ध्यान से देखना। सेम क्वेश्चन मैंने दिया, मैंने बोला कि सर देखो ये थी इसकी नेचुरल लेंथ, आगे आपने फोर्स लगाया 1000 न्यूटन का, ठीक, ये बंदा है रेस्ट पर और के की वैल्यू है 100। मेरा पहला प्रश्न, find maximum elongation in the spring. अब धीरे धीरे हम लोग अं-, अंदर एंट्री मारेंगे कि बताओ स्प्रिंग का मैक्सिमम एलोंगेशन कितना होगा। ठीक, सोचो कैसे निकालूं स्प्रिंग का मैक्सिमम एलोंगेशन कब आएगा, पहले तो एक बात बताओ तुम, बोलो सर आप आंसर क्यों नहीं देख रहे हो? सुरेंद्र यादव, देख बेटा मैं आंसर देख रहा हूं, ठीक है, मैं आंसर देख रहा हूं, ठीक है। सर 1800 कैसे आया शिवांग, 1800 कैसे आया ये बताना पड़ेगा क्या? अबे 2000 है ना ये, 2000, 2000 में से जब ये 200 घटाओगे तो 1800 आएगा। ओहो ओहो हो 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 भाई साहब देख, work डन बाई, मैंने पूछा ऑल द फोर्स बता दो, तो आप बोलोगे this is equal to work done by gravity, work done by normal, work done by spring force, work done by F naught. All the force का मतलब जितने फोर्सेस ने WORK डन किया है। अब बता, ग्रेविटी का WORk डन जीरो, नॉर्मल का work done zero, spring force, spring force का जो WORk डन आया है, के की वैल्यू ये रखी थी तो 400 बटे दो बराबर माइनस दो सौ आया था, तो ये हो गया माइनस दो सौ। और एफ नॉट का जो WORk डन था वो था 2000, और बेटा 2000 में से जब 200 घटाते हैं ना तो 1800 आता है, क्योंकि 20 में से जब 2 घटाते हैं तो 18 आता है, ठीक है ना। और 20 में से 2 कैसे घटता है, 20 डंडे खींचो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20, और इस 20 में से 2 डंडे घटा दे, तो बचपन में पढ़ते थे 2 डंडे काट दो, और फिर जोड़ो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, तो इसका मतलब ये जो अट्ठारह आया ना, तो वही बेसिकली ऐसे अट्ठारह सौ आ गया है। शर्म नहीं आ रही जरा सी भी पूछते हुए, है अट्ठारह सौ कैसे आ गया है? आ, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट। तो मैं अगर आपसे पूछूं what is the maximum elongation of the spring, क्या बोलोगे? मैक्सिमम एलोंगेशन जल्दी से बताओ, बोलो। कंसेप्ट नंबर वन, यह मैक्सिमम एलोंगेशन कब आएगा, कब मैक्सिमम एलोंगेशन आएगा? ठीक, क्या बहुत ही बढ़िया, कुछ बच्चों ने आंसर देना स्टार्ट कर दिया। क्या मैं ऐसा बोलूं सर, जब तक ये बंदा आगे भागता रहेगा तब तक स्प्रिंग खिंचता रहेगा, और जब इसका फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगा हम बोलेंगे इस बंदे का जो जब इसका जब ये ब्लॉक की जब फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी तब हम बोलेंगे कि भाई साहब अब जो भी आएगा एलोंगेशन विल बी मैक्सिमम। क्यों? क्यों सर? इसलिए क्योंकि अगर यहां पर फाइनल वेलोसिटी जीरो ना होती तो ये और आगे जाता, स्प्रिंग और खींचता। क्या बात समझ में आई? ठीक बेटा, अब स्पीड अप, मैं स्पीड अप बढ़ाने वाला हूं, अब धीरे धीरे, अब तू समझ जा, मैं भी हॉरिजॉन्टल के साथ खेल रहा हूं, थोड़ी देर के बाद वर्टिकल में आ जाऊंगा, फिर मैं उसके बाद जो है इंक्लाइन पे आ जाऊंगा, तो एकदम स्पीड बढ़ जाएगी। इसलिए जिन बच्चों को लगता है कि मैं स्लो हूं, हवा में मत उड़ना, क्योंकि विद इन दो मिनट में कहानी बदल देता हूं। पहली बात, बात समझ में आ रही है? जिन बच्चों को लग रहा है कि मैं फास्ट हूं, थोड़ा सा कॉप अप करने की कोशिश करूं, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पूछूं बताओ एक्स मैक्सिमम क्या होगा, तुम बोलोगे कि सर देखो मैक्सिमम एलोंगेशन तो तब होगा जब इसकी फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। तो सर फाइनल वेलोसिटी कैसे निकाले? मैंने कहा लगा दे work energy थ्योरम कि work done by all the forces equal to change in kinetic energy. All the forces का मतलब सब work done by gravity, work done by normal, work done by spring force और work done by F naught बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. ठीक सर, ग्रेविटी का work डन जीरो क्योंकि एमजी लगा नीचे, डिस्प्लेसमेंट है आगे। नॉर्मल का work done zero, spring force का work डन होता है माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। बात समझ में आ रही है? अच्छा, work done by F naught sir ये एक हजार है तो प्लस एक हजार इंटू एक्स मैक्सिमम, ठीक, equal to change in kinetic energy. Change in kinetic energy का मतलब final kinetic energy minus initial kinetic energy, initially भी रेस्ट पर फाइनली भी रेस्ट पर, जीरो माइनस जीरो, खत्म सवाल। क्या आप सॉल्व करके यहां से एक्स मैक्स निकाल सकते हो? एक्स मैक्स इधर चला गया, सॉल्व करके आंसर जो भी आएगा आप निकाल लोगे। बोलो क्या ये सवाल समझ में आया?
सर आपका मोड टू एक्स करो। अब टू एक्स करता हूं तो कुछ बोलते हैं धीरे बोलो, ठीक है, धीरे बोलता हूं तो कुछ लोग बोलते हैं तेज बोलो, ठीक है। तो अभी कोई बात नहीं, मैं बिल्कुल मीडियम रास्ता अपनाता हूं। जल्दी से सब लोग यहां पर, अ, टाइप करके आंसर दो, क्या आपको ये बात समझ में आई या नहीं। देख मुझे ना, मुझे सारे बेसिक क्लियर करने दे। देख बात समझ में आ रही है? स्प्रिंग फोर्स का क्लियर हो गया है, कांस्टेंट फोर्स का क्लियर हो गया है, वेरिएबल फोर्स का क्लियर हो गया है। थोड़ी देर के बाद मैं ग्रेविटी का क्लियर करूंगा, फ्रिक्शन का हो ही गया है, फिर इनको मर्ज करके फिर खेलेंगे, फिर आएगा मजा सवालों के साथ। समझ मेरी स्ट्रेटेजी समझ तू, क्लियर है? ओके ठीक। एक बच्चे ने जवाब पूछा, सवाल पूछा कि सर क्या ये इक्विलिब्रियम है? Is it equilibrium? आगे एफ नोट लग रहा है, क्या ये इक्विलिब्रियम है? भैया इक्विलिब्रियम तो नहीं है। क्यों नहीं है? एक बार चेक करके देख ले। बात समझ में आ रही है? तू ऐसे चेक करके देख ले, एक्स मैक्स अगर तू यहां से निकालेगा तो एक्स मैक्स निकल के आ जाएगा 2000 बटे के, 2000 बटे 100 बराबर निकल के आ जाएगा 20। ठीक, तो अगर इस जगह पे तुझसे एफ नेट पूछा जाएगा तो एफ नेट तू बोलेगा सर आगे वाला फोर्स माइनस पीछे वाला फोर्स। सर आगे वाला फोर्स है एफ नॉट जो कि 1000 है, पीछे वाला स्प्रिंग फोर्स है के एक्स, के की वैल्यू है 100 और एक्स की वैल्यू कितनी है सर 20। तो इसका मतलब ये है सर आगे सर 1000 में से 2000 गया माइनस 1000, इसका मतलब यहां पर जो नेट फोर्स है वो माइनस 1000 है, बंदे पे नेट फोर्स आ गया, इसका मतलब ये इक्विलिब्रियम पोजीशन नहीं है। समझ में आई बात? ये इक्विलिब्रियम पोजीशन नहीं है। तो इसका मतलब सर इसके पास तो एक्सेलरेशन है, मैंने कहा करेक्ट, और यहां वेलोसिटी क्या है? जीरो है, तो ये क्या ये रुका रहेगा पीछे भागेगा? तो कायदे में ये पीछे भागेगा, तो कायदे में ये ऐसे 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 ऑसिलेशन करता रहेगा, एक तरीके से एसएचएम करता रहेगा, जिसका टाइम पीरियड निकल के आता है तूने पढ़ा होगा सिंपल हार्मोनिक मोशन में टी बराबर two pi under root M by K. बात समझ में आ रही है? तो हमें अभी सिंपल हार्मोनिक मोशन पे नहीं जाना है, अभी हमको बात करना है, अभी हमको यही फील लेनी है, अभी हम हमको डिटेल में देखना है कि भैया एफ नॉट का WORK डन कितना होगा, स्प्रिंग फोर्स का WORK डन कितना होगा, नॉर्मल का WORK डन कितना होगा, एमजी का WORK डन कितना होगा। हमें बस अभी इनके साथ खेलना है एक तरीके, खेलो सवालों के साथ, पहले इसमें एक्सपर्ट हो जाओ, फिर अपन बाकी दूसरे उसमें चलेंगे। देवांश राजपूत, यस सर समझ गए, क्या ये बात समझ में आई? Sir repeat once again please, समझे, समझ में नहीं आया ये वाली चीज रिपीट कर दो, एक बार फिर से रिपीट कर दे। ये मैंने नहीं, ये आपने एक सवाल पूछा कि सर क्या जब इसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी तो क्या ये इक्विलिब्रियम में होगा इस वक्त? तो मैं ये बोलूंगा भैया हम तो ये जानते हैं कि इक्विलिब्रियम का मतलब होता है नेट फोर्स जीरो होना, ठीक। अगर ये इक्विलिब्रियम में है तो नेट फोर्स निकाल ले, अगर इक्विलिब्रियम में हुआ तो जीरो आ जाएगा नेट फोर्स, और इक्विलिब्रियम में नहीं हुआ तो नेट फोर्स नॉन जीरो आ जाएगा। तो मैं अगर इस जगह पर तुझसे पूछूं कि क्या ये इक्विलिब्रियम है, तो मैं तुझसे <coughs> पूछूंगा कि सर इस जगह पर एफ नेट बताओ, तो देख एमजी नॉर्मल कैंसिल आउट हो गए, आगे की तरफ फोर्स क्या लग रहा है, एफ नॉट, ये वाला जो आपने लगाया था, और स्प्रिंग खिंचा, खिंचा हुआ है, तो मैं ये लिख सकता हूँ कि आगे फोर्स लगा एफ नॉट और पीछे फोर्स लग रहा है स्प्रिंग फोर्स, जिसकी वैल्यू होगी के एक्स मैक्सिमम। ठीक, ठीक है सर। एफ नॉट की वैल्यू कितनी है सर, 1000 माइनस के कितना है 100, और एक्स मैक्स यहाँ से कितना निकल के आया था 20, तो जैसे ही मैं यहाँ पर 20 रखूँगा तो भैया 1000 माइनस 2000, भैया ये जीरो तो ना होता, इतना तो तुझे पता होगा कि माइनस एक हजार होता है, ये निकल के तेरा आ गया एफ नेट। तो ये जीरो थोड़ी ना आया, ये तो नॉन जीरो आ गया ना, इसका मतलब एफ नेट पीछे की तरफ आ गया, तो जाहिर सी बात है कि ये इक्विलिब्रियम नहीं है। बोलो ब्रेक हो जाएगा ठीक 8 बजे, सब ब्रेक कब होगा? ठीक 8 बजे ब्रेक हो जाएगा। बोलो भाई साहब। प्रिंस कुमार सर मैक्सिमम क्या बोला उसने, सर मैं एक्स मैक्स 20 कैसे आया, ये कैलकुलेट करके आया। मुझसे प्लीज इस बात पे, अ, जबरदस्ती पूरी क्लास का टाइम वेस्ट मत करवाओ कि यहाँ एक्स मैक्स कॉमन निकाल के उधर चला जाएगा और जब सॉल्व करोगे तो यहाँ से एक्स मैक्स की वैल्यू 20 आ जाएगी, के की वैल्यू तुम्हें 100 दे रखी है। अबे कोई भैया 7वीं 8वीं 9वीं 10वीं क्लास वाला कोई हो ना तो निकल जाओ यार यहाँ से, समझ में आ रही बात? सेवेंथ एट्थ नाइन्थ टेंथ का कोई बच्चा हो, ठीक है, तो बेटा निकल जाओ, अच्छा सा चैनल आता है पोगो देखो जाके, पोगो, ठीक है, छोटा भीम देखो, पोगो देखो, है ना बेटा तुम गलत जगह आ गए हो, यहाँ बड़ों बड़ों की बात बीच की बातें हो रही हैं, पहले थोड़ा सा सीख लो, गुणा भाग सीख लो, कैलकुलेशन सीख लो, उसके बाद आप आना यहाँ पर, ठीक है, वरना नेसेसरी फिर समझ जा तू, बच्चे तुम्हें स्पैमर समझ के पेल देंगे फिर, हाँ फिर रोगे कि हाँ भैया ने ऐसा बोल दिया है, हाँ। चलो भाई साहब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अब इसी सवाल को मैंने ऐसे दे दिया, मैंने बोला कि सर ये है इसकी नेचुरल लेंथ, ठीक है, और इसको यहाँ से ड्रॉप कर दिया, ठीक है, फाइंड मैक्सिमम एलोंगेशन, ठीक है, इन स्प्रिंग। हमेशा याद रखना पूरी फिजिक्स में जब भी तुझसे ओमेगा पूछे, वेलोसिटी पूछे, स्पीड पूछे, मैक्सिमम एलोंगेशन पूछे, जब भी कभी ये चीज पूछे तो हमेशा याद रखना work energy थ्योरम ही सबसे पहले मदद करती है। चाहे तो खोपचा बना के लिख दे कि जब भी कभी हमसे, लिख ले इस बात को, जब भी कभी हमसे जब भी कभी हमसे तेजस, तेजश्री कह रही है कि सर आप प्लीज हमारे क्लास में लाइव आ जाओ भैया, तेजश्री भैया जरूर आएँगे, थोड़ा वेट करो, जरूर आएँगे, आपके टेस्ट से पहले जरूर आएँगे एक बार। बहुत ही बढ़िया, लेजेंड आदित्य, लेजेंड ने आंसर सही दिया, आदित्य ने गलत दिया, आयुष ने सही दिया, किंग ने सही दिया, ठीक है, किम ने, अ, अ, कुछ लोग आंसर सही दे रहे हैं, कुछ लोग गलत दे रहे हैं, ठीक है। ध्यान से देखो, देख यहां पे दो तरह के सवाल होते हैं, समझ मेरी बात। पहला क्वेश्चन एनएलएम का, क्या सर ये स्प्रिंग है और यहां पे मास एम है और ये इसकी नेचुरल लेंथ है। मैंने बोला ठीक है, ध्यान से समझना, मैंने यहां पे हाथ रख दिया, ठीक है, हाथ रख के मैं इसका होले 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 इसको आने दिया, आने दिया, आने दिया, आने दिया। तो एक पल ऐसा जरूर आएगा जब ये कहीं यहां पे जाके रेस्ट पर आ जाएगा, ठीक है, ये रेस्ट पर भी आएगा और ये इक्विलिब्रियम पे भी आएगा, ठीक। तो अगर मैं तुमसे पूछूं कि भैया ये इक्विलिब्रियम पर आ गया है, ये इसकी इक्विलिब्रियम पोजीशन है, तो क्या कहानी होगी? तुम बोलोगे कि सर अगर ये बंदा नीचे एक्स आया, बात समझ में आ रही, अगर ये बंदा नीचे एक्स आया तो हम बोल सकते हैं कि सर इक्विलिब्रियम का मतलब है एक फोर्स नीचे mg, एक फोर्स ऊपर kx, that means kx बराबर mg, इसका मतलब x बराबर mg बाई k। तो इसकी जो इक्विलिब्रियम पोजीशन होगी मेरे दोस्त वो कहीं यहां पर हो जाएगी। यह सवाल आपने पढ़ा था एनएलएम में कि फाइंड द इक्विलिब्रियम पोजीशन। अब जो मैंने क्वेश्चन दिया है ये वाला सवाल ये है अलग। इसमें सवाल में आपने इसको यहां से छोड़ दिया और जैसे ही आप इसको यहां से छोड़ोगे ये नीचे की तरफ भागेगा, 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 और जैसे जैसे नीचे की तरफ भागेगा स्प्रिंग खिंचता चला जाएगा और एक पल ऐसा जरूर आएगा जब ये फाइनली रेस्ट पर आ जाएगा। दोनों में अंतर है, पिछले वाले सवाल में अंतर है, इस वाले सवाल में अंतर है। पिछले वाले सवाल में हाथ से आने दिया, होले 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 उसको छोड़ दिया तो इक्विलिब्रियम पोजीशन मिली रास्ते में जिसमें mg बराबर kx था। इसमें ऐसे हाथ लगाया और तुरंत हटा दिया, ये फटाक से नीचे भागेगा और ये ऐसे ऐसे कायदे में क्या करेगा, ऑसिलेशन करेगा, सिंपल हार्मोनिक मोशन करेगा, जिसका टाइम पीरियड होता है t बराबर 2 pi under root m by k. तो ये सवाल कायदे में ये है कि maximum elongation in the spring बता दो, तो बोलेगा सर इतना काहे लोड ले रहे हो, मान लो नीचे जाने से पहले सब मैक्सिमम एलोंगेशन तो तभी आएगी जब फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। यहां पर भी तभी आई थी, ठीक, तो सब मैक्सिमम एलोंगेशन अगर आप जानना चाहते हो तभी आएगी जब फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। मान लो बंदा नीचे की तरफ एक्स मैक्सिमम गया है, तो आप सीधी सच्ची बात बोलो सब work done by gravity, work done by spring force बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. अगर आपको मैक्सिमम एलोंगेशन चाहिए तो इसका मतलब फाइनल वेलोसिटी को जीरो पुट कर दो, और जैसे ही आप यहां पर वैल्यूज पुट करोगे work done by gravity, mg लग रहा है नीचे, बंदा नीचे आया नीचे, तो WORK ग्रेविटी का work done plus force into displacement. ठीक, मैं पूछूं बता दे भैया work done by spring force क्या होगा, तो बोलेगा work done by spring force will be minus half K X final का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का square equal to change in kinetic energy, मतलब final kinetic energy minus initial kinetic energy. और जब सॉल्व करेगा तो एक्स मैक्स कॉमन निकल के आ जाएगा, एक्स मैक्स बराबर निकल के आ जाएगा टू एम जी बाई के। बात समझ में आ रही है? तो यहां से निकल के कितना आ जाएगा भाई साहब, टू एम जी बाई के। इसका मतलब ये जो डिस्टेंस है वो टू एम जी बाई के आई है। बोलो, अबे ठंड नहीं लग रही है इसको, मैं सोलह पे करने पे लगा पड़ा हूं, ठंड कहां लग रही है, गर्मी लग रही है, चल जा भाई, एसी नहीं चल रहा है। हाँ ठीक, तो ध्यान से सुनो, जो लोग, जिन लोगों ने थोड़ा सा भी सिंपल हार्मोनिक मोशन अच्छे से पढ़ा है तो खुद सोच, यहां से ड्रॉप किया है तो मैं ये लिख सकता हूं, ध्यान से देखना सर, ड्रॉप किया है तो इसका मतलब यहां पर वेलोसिटी जीरो है, तो मैं बोल सकता हूं ये एक्सट्रीम पोजीशन है, और यहां पर भी बंदा रेस्ट पर आ गया है तो सर ये भी एक्सट्रीम पोजीशन है। सर दोनों, दोनों एक्सट्रीम पोजीशन के बीच के गैप को सिंपल हार्मोनिक मोशन में कहते थे टू ए, तो टू ए बराबर टू एम जी बाई के, तो इसका एम्पलीट्यूड आ जाएगा एम जी बाई के। और एक्सट्रीम पोजीशन और मीन पोजीशन के बीच के गैप को क्या बोलते थे हम लोग, एम्पलीट्यूड। तो इसका मतलब ऊपर से नीचे एम जी बाई के चलेगा तो वहां पर तो मीन पोजीशन पर आ जाएगा, और मीन पोजीशन ही तेरी इक्विलिब्रियम पोजीशन है। और थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था कि ये हमारी इक्विलिब्रियम पोजीशन आई थी और कितनी दूरी पर आई थी भाई साहब, एम जी बाई के पर आई थी। बहुत ही कम अल्फाज में, कम समय में मैंने बहुत कुछ बोल दिया। जिन लोगों ने सिंपल हार्मोनिक मोशन पढ़ा है बेटा वो लोग समझ गए होंगे, और जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है उनको सब बाउंसर निकल गया होगा। खैर खैर कोई बात नहीं। क्या ये बात समझ में आई तुम्हें, किस तरह मैक्सिमम एलोंगेशन हम लोग निकालते हैं? बोलो जल्दी से, बोलो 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 बोलो, बोलो, जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से, फटाक से।
बोलो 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 बोलो, बाउंसर, ठीक। अब देख, सिंपल हार्मोनिक मोशन तूने नहीं पढ़ा है तो मैं यहां पढ़ा नहीं पाऊंगा दोस्त, बात समझ में आ रही है। लेकिन एनएलएम की, सॉरी, यहां पर WORK POWER ENERGY वीएलएम मैं तुझसे पूछूं फाइनल एलोंगेशन बता दे कितना होगा, तो सीधा बोलते अरे सर जब फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी तब स्प्रिंग जितना खिंचेगा वो फाइनल एलोंगेशन है, चुपचाप WORK नहीं थ्योरम लगा तो सॉल्व करके आंसर निकालो, खत्म सवाल। सर ओपी फील आ रही है, बहुत ही बढ़िया। खैर खैर इसका ना एनिमेशन भी है, जब मैं ब्रेक दूंगा ना आपको ब्रेक, ठीक है, तब मैं उसका एनिमेशन से तुमको दिखा दूंगा इस चीज को भी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट अगला पार्ट। एक छोटा सा सवाल, मैं तुझे बोलूं ये फिक्स है, यहां से एक ब्लॉक को छोड़ दिया, ड्रॉप कर दिया, ये हाइट है मेरे भाई एच, ठीक, और ये जो डिस्टेंस है, सपोज ये डिस्टेंस मैंने कह दी एल, या ये एंगल तू कह दे थीटा, या तू ये भी लिख सकता है कि एल साइन थीटा बराबर एच। बहुत सिंपल सा सवाल मैं दे रहा हूं क्योंकि इसके आगे जरूरत पड़ेगी। तो अगर इसको छोड़ूंगा तो जाहिर सी बात है कि ये जो, ये जैसे तू उसको छोड़ेगा, जाहिर सी बात है कि ये ब्लॉक ऐसे आएगा, टिंग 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 टिंग, ठीक। तो मेरे कहने का मतलब है कि जब ये ब्लॉक पहुंचेगा भाई साहब यहां पर, तो इसकी फाइनल वेलोसिटी बताओ कितनी होगी। बहुत छोटा सा सवाल है, मैं करा देता हूं क्योंकि इसकी बहुत जरूरत पड़ेगी, ठीक। तू बोलेगा सर देखो आपको फाइनल वेलोसिटी चाहिए, ठीक है, मैंने कहा हां भैया चाहिए। तो बोले सर देखो जैसे ही ब्लॉक यहां कहीं पहुंचा होगा, इस पे इधर लग रहा होगा सर नॉर्मल रिएक्शन, नीचे लग रहा होगा सर एमजी। मैंने कहा हां, तो सर WORK ENERGY थ्योरम लगा लो, work done by gravity, work done by normal, work done by friction बराबर चेंज इन काइनेटिक ENERGY. मैंने कहा करेक्ट है सर। देखो work done by gravity, gravity लगी किधर? नीचे। फोर्स एमजी फोर्स किधर लगता है? नीचे। बंदा नीचे कितना आया? एच। आगे कितना गया? कोई लेना देना नहीं है। मैं क्या कहना चाह रहा हूं, फोर्स किधर लगा? नीचे। नीचे डिस्प्लेसमेंट कितना है? एच। तो work done by gravity plus MG H. मैंने यहां पे जो चीज लगाई है वो बेटा लगाई है ये वाली चीज, ये वाली चीज कि अगर आपको WORK डन की जरूरत पड़ेगी तो आप ये लिख सकते हो फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट का कंपोनेंट फोर्स की तरफ। बात समझ में आ रही है? कायदे में इस बंदे का जो डिस्प्लेसमेंट था वो नीचे भी है और आगे भी है। अबे रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा, रुक जा। कायदे में इस बंदे का कहां गया कहां गया, अबे यार ये भी साला नहीं रुकता, भगा ही चला जा रहा है। ओ हट, टाइम वेस्ट करा दिया इतना सारा। अरे यार आराम से आराम से आराम से, कहां गए कहां गए कहां गए कहां गए कहां गए, ये रहे। ठीक, तो सर एमजी किधर लग रहा है? सर नीचे। बंदे का डिस्प्लेसमेंट किधर है? नीचे। कितना है? एच। डिस्प्लेसमेंट नीचे की तरफ एच है, फोर्स नीचे एमजी की तरफ लग रहा है, तो अपन ये बोल सकते हैं कि WORK डन बाय ग्रेविटी हो जाएगा फोर्स इंटू नीचे की तरफ डिस्प्लेसमेंट जो कि एच है। मैं नहीं चाहता इसमें जरा सा भी कंफ्यूजन हो, मैं एक बार सेंटेंस फिर से रिपीट कर देता हूं। ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट नीचे भी है, ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट आगे भी है। बात समझ में आ रही है? मुझे चाहिए WORK डन बाय ग्रेविटी, ताड़ा ताड़ी नहीं करूंगा, ग्रेविटी नीचे लग रही है तो मैं नीचे की तरफ डिस्प्लेसमेंट देखूंगा जो कि एच आया है, इसलिए WORK डन बाय ग्रेविटी यहां पर क्या हो जाएगा? एमजीएच। और नॉर्मल जो है वो हमेशा ही परपेंडिकुलर है, तो नॉर्मल का WORK डन हो जाएगा जीरो, और फ्रिक्शन अगर नहीं है तो फ्रिक्शन हो जाएगा जीरो। और मान ले यहां पर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू दे दूं तो तुझे पता है कि फ्रिक्शन पीछे की तरफ लगेगा और फ्रिक्शन की वैल्यू होगी म्यू इंटू एन, क्योंकि काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा, फिसला फिसली हुई है वहां से यहां आने में, तो तू ये लिख देगा mu M G cos theta, क्योंकि नॉर्मल जो होता है एम जी कॉस थीटा के बराबर होता है यहां पर, तो आप लिखोगे सब WORk done by friction negative में। निगेटिव में क्यों? क्योंकि ब्लॉक गया है इधर, ठीक, ब्लॉक का डिस्प्लेसमेंट है इधर, फ्रिक्शन लग रहा है पीछे की तरफ, तो निगेटिव कितना लग जाएगा भाई साहब? फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, और इस तरफ डिस्प्लेसमेंट कितना है? एल, बराबर change in kinetic energy half m v final square minus zero. क्या WORK ENERGY थ्योरम लगाना सीखे आप? किस तरह से मैं यहां पे लगा रहा हूं, मैं थोड़ा किनारे हो जा रहा हूं, एक बार देख लो किस तर, किस तरीके से हम लोग यहां पे WORK ENERGY थ्योरम लगा रहे हैं। ब्रेक, ब्रेक के लिए बेटा बस पांच छह मिनट और रुक जा, ठीक है, आठ बजे ब्रेक दूंगा, ठीक आठ बजे, टेंशन ना ले, ब्रेक मिलेगा, डेफिनेटली मिलेगा। बोलो भाई साहब, मैं बस ये चाहता हूं कि नीचे अगर बंदा आ रहा है ना तो WORK डन, एक बात बता, अब मैं देसी भाषा में ऐसा बोल दूं, ऊपर से नीचे कैसे भी आए, नीचे अगर एच आया तो WORk done by gravity plus MGH, और नीचे से ऊपर गया तो WORk done by gravity minus MGH. चाहे तो खोपचे में लिख ले कि कैसे भी ऊपर से नीचे एच आया तो WORk done by gravity plus MGH, और नीचे से ऊपर गया तो WORk done by gravity minus MGH. बोलो जल्दी से, क्या ये चीज क्लियर हुई? देख मैं रिलैक्स होकर यहां से निकलना चाहता हूं मैं, ठीक है, मैं रिलैक्स होकर यहां से निकलना चाहता हूं एक बार, ठीक है, कि तुझे WORK डन बाय ग्रेविटी में कोई डाउट नहीं है, तो मुझे एक बार जल्दी से तू वो मुझे एक बार कंफर्मेशन दे दे कि सर आप निश्चिंत होकर निकल जाओ, WORK डन बाय ग्रेविटी हम समझ गए हैं कैसे कैसे निकालेंगे इस केस में। बोलो।
जल्दी से सर खोपचे में बता दो कि work energy थ्योरम कब लगानी है। देख जब भी कभी स्पीड पूछे, जब भी कभी ओमेगा पूछे, चाहे सर्कुलर मोशन में या, या रोटेशन में ओमेगा पूछे, ठीक है, या जब भी कभी तुझसे जो है, अ, अ, मैक्सिमम एलोंगेशन पूछे, इन केसेस के सवाल work energy थ्योरम से ही होते हैं। बात समझ में आ रही है? ओके सब पेंडुलम को स्विंग करा दो यार। देख बच्चों वाले आर्टिकल मैं नहीं कराता यार, देख मैं सीधी बात बता रहा हूँ। ठीक है, तुझे लग रहा है कि मैं ऐसे पेंडुलम लूं, बे, देख ये सिंपल पेंडुलम है ना, ये सब चीजें एट नाइन टेंथ क्लास बच्चों के लिए। Don't forget you are preparing for the JEE advance, ठीक है, जल्दी से बोल। सर आप की शायरी थर्मो वाली वायरल हो रही है, होने हो रही है तो भाई ठीक है, हो रही है तो लिख देना वहां पर, बोल देना कि हम सर के दोस्त हैं, ठीक है, बोल देना सर स्पैमर को पकड़ पकड़ के कूट देते हैं, हाँ बोल देना स्पैमर्स दूर रहो, ठीक है। बोलो क्या ये चीज क्लियर हुआ या नहीं हुआ, मुझे ये बता भाई जल्दी से। अगर हुआ सब फ्रिक्शन कैसे आया? अबे friction, coefficient of friction mu दे दिया ना। अगर मैं ऐसा बोलूं कि यहां पे कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है तो जाहिर सी बात है पीछे की तरफ फ्रिक्शन लगेगा ना, यहां पर एफ फ्रिक्शन ना होता तो नीचे भाग जाता, ठीक, और ये नीचे की तरफ भाग रहा है तो फ्रिक्शन कितना लगेगा, सब म्यू इंटू एन, और नॉर्मली एक्शन एमजी कॉस थीटा होता है। ये तो यार एनएलएम वाला पार्ट है दोस्त यार, ये तेरे को आना चाहिए, ये मैं तो क्या खैर एक्सप्लेन क्या ही करूं मैं। एनएलएम में एमएसटी सर पढ़ा चुके हैं सारी चीजें। क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? ओ, जल्दी बोल, क्या मैं आगे बढ़ जाऊं? जल्दी बोल बे, जल्दी बोल, जल्दी बोल, समय नहीं है भाई साहब, जल्दी बोल। ठीक है सर, नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ध्यान से देख। इस मास एम को छोड़ दिया, ये हाइट है एच, ये है स्प्रिंग, इसका कांस्टेंट है के। ये गया और जाके इस पे ऐसे चिपका, और फाइनली मैं जानना चाहता हूं maximum compression in the spring. ठीक है, मैक्सिमम कंप्रेशन का मतलब मैं जानना चाहता हूं, वाह सर शानदार, कि जब ये इसको ऊपर इस पे टकराएगा, इसको नीचे कंप्रेस करेगा, तो कभी तो ये सिचुएशन आ जाएगी। और जाहिर सी बात है जब मैक्सिमम कंप्रेशन तब आएगा जब बंदे की फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। जब तक वेलोसिटी जीरो नहीं होगी तब तक स्प्रिंग कंप्रेस होता रहेगा। तो सपोज ये है तेरा मैक्सिमम कंप्रेशन, मुझे चाहिए इसकी वैल्यू। प्लीज जल्दी से क्वेश्चन को ट्राई करो, जल्दी से बोलो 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 बोलो।
फटाक से कैसे करेंगे इसको? हाँ एचसीबी का सवाल, एचसीबी का सवाल भी करेंगे, टेंशन ना ले। बहुत बढ़िया सत्यम, सत्यम ने आंसर भी देना स्टार्ट कर दिया, शाबाश बेटा सत्यम। कृष्ण ने भी आंसर देना शुरू कर दिया, शाबाश। हाँ सर आप, सर आपसे मिलना है, कहां मिलोगे? मिल लेंगे, उसकी टेंशन मत ले, पहले ये सवाल कर अभी, ठीक है। देवांश राजपूत, बहुत बढ़िया, शाबाश बेटा देवांश, लास्ट में तूने छोटी सी गलती कर दी बस। समर्थ गलत आंसर है, समर्थ बेटा, समर्थ गलत आंसर दे रहा है, ठीक है। बोल, बोलो जल्दी से। कोई स्पैमर आ गया क्या? आ गया तो पकड़ कर कूटो। क्या नाम है इसका? पीयूष नाम है, पता नहीं क्या है, पीयूष सिंह ब्रेक ब्रेक कर रहा है। पीयूष कह रहा है सर पता नहीं क्या कह रहा है, जो भी कह रहा है बेटा, या तो मत कह या स्पैमर पकड़ के कूट देंगे तुझे, फिर रात भर नींद नहीं आएगी तुझे। बोलो जल्दी से, ब्रेक आठ बजे मिलेगा, उससे पहले नहीं। और पीयूष अटेंड काहे कर रहा है क्लास में? भाग यहां से, भाग, निकल क्लास। तू ब्रेक का वेट क्यों कर रहा है? तू जाना यहां से, निकल यहां से, बेवकूफ इंसान, भाग। हाँ बहुत बढ़िया, देख ध्यान से देख। सर आपने इसको छोड़ दिया, मैंने ठीक है सर, जैसे ही आपने इसको छोड़ा ये नीचे आया, नीचे आया, नीचे आया, टपाक से टकराया, और टकराने के बाद फिर ये इसको कंप्रेस करेगा और फाइनली ये किस पर आ जाएगा सर? ये रेस्ट पर आ जाएगा। जब तक ये फाइनली रेस्ट पर नहीं पहुंचेगा तब तक स्प्रिंग जो है आपका कंप्रेस होता रहेगा। तो आपको चाहिए sir compression in the spring, तो मैं ऐसा लिखूंगा, suppose compression in the spring X maximum है, हम लगाएंगे work energy theorem, work done by gravity, work done by spring force बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. मैं एक बार फिर से बोल देता हूं, work done by all the force equal to change in kinetic energy. All the forces का मतलब है जितने फोर्स लग रहे हैं। कौन कौन से फोर्स लग रहे हैं यहां पर? सर ग्रेविटी लग रहा है यहां पर, सर स्प्रिंग फोर्स लग रहा है यहां पर, और कोई फोर्स नहीं लग रहा है। अब चेक करके बता ये ऊपर से नीचे कितना आया, एच प्लस एक्स मैक्स। तो work done by gravity will be plus M G X plus H plus X maximum. Work done by spring force sir minus half K X final का स्क्वायर माइनस, क्योंकि ये स्प्रिंग अपनी नेचुरल लेंथ में था तो मैं बोल दूंगा एक्स इनिशियल का स्क्वायर बराबर final kinetic energy minus initial kinetic energy. इसके बाद सॉल्व करके क्वाड्रेटिक बनेगी, कुछ इंफॉर्मेशंस आपको ऐसे गिवन होंगे कि आप उस क्वाड्रेटिक्स के दो रूट निकाल पाओगे। बोलो क्या बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं यहां पर?
जल्दी से बोलो। नॉर्मल फोर्स, बेटा पहली बात तो अगर मैं इसको ऐसे बना देता हूं, अगर ज्यादा इससे ये तुझे परेशान कर रहा है तो ये ले, ले नॉर्मल की सारी कहानी हटा देता हूं मैं, ठीक है। और जो नॉर्मल फोर्स होता वही तो स्प्रिंग फोर्स है, तो थोड़ा दिमाग लगा, ये जैसे इसमें जैसे, जैसे ही इससे टकराएगा, ठीक है, जैसे इसको कंप्रेस करेगा, अगर तुझे यहां पे कॉन्टैक्ट फोर्स दिख रहा है कि सर स्प्रिंग मास पे फोर्स लगाएगा, कॉन्टैक्ट फोर्स नॉर्मल फोर्स, तो मेरे भाई वही तो स्प्रिंग फोर्स है ना एक तरह से। तो वो स्प्रिंग फोर्स का WORK लिख तो दिया हमने, ये स्प्रिंग फोर्स का जो WORK डन लिखा है ये वही नॉर्मल है, वही छुअन छुआई है जो तुझे यहां पे दिखाई दे रही है। बात समझ में आ रही है? तो ये मत समझना कि नॉर्मल अलग से हो गया है, मैं स्प्रिंग को पकड़ के खींच रहा हूं एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है, स्प्रिंग को पकड़ के मैं दबा रहा हूं, तो स्प्रिंग मेरे हाथ पे फोर्स लगा रहा होगा। अगर तू उसको नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स कहना चाह रहा है तो कह ले, लेकिन जो वो फोर्स लगा रहा होगा एक तरह से, वो फोर्स स्प्रिंग फोर्स ही तो है ना, कोई नया फोर्स थोड़ी ना है, वही फोर्स है वो। बात समझ में आ रही है? अगर रस्सी होती थी तो उसी को हम टेंशन बोल दिया करते थे, यहां पर स्प्रिंग है तो इसी को हम लोगों ने स्प्रिंग फोर्स बोल दिया है। क्लियर है सर? कंप्रेशन में निगेटिव होगा क्या? नहीं मेरे भाई, एक्स फाइनल एक्स इनिशियल में कंप्रेशन हो या एलोंगेशन हो, वैल्यू रखना है चुपचाप। और अगर तू यहां निगेटिव रखेगा भी तो निगेटिव का स्क्वायर पॉजिटिव बन जाएगा। So don't waste your time इस चीज में। बोलो क्या बात समझ में आ गई? पक्का पक्का? बहुत ही बढ़िया। तो एक काम करते हैं भाई, आठ बज गए हैं, ठीक है, मैं एक क्वेश्चन दे रहा हूं आपको, ठीक है, छोटा सा सवाल दे रहा हूं, अब आपको ब्रेक दे रहा हूं, यहां से हम लोग डिस्कशन करेंगे। दो सवाल दे रहा हूं, जिनको ब्रेक नहीं चाहिए वो ये क्वेश्चन ट्राई कीजिएगा कि सपोज एक स्प्रिंग यहां पर है, ये इसकी नेचुरल लेंथ है, और यहां से मैंने एक ब्लॉक को ड्रॉप कर दिया, ये डिस्टेंस एक्स नॉट है, ठीक है, ये एंगल है भाई साहब थीटा, फाइंड मैक्सिमम कंप्रेशन, पहला प्रश्न। और एक क्वेश्चन और मैं यहां पे दे रहा हूं, क्या कि मैंने बोला ये एक गोला है, यहां पर स्प्रिंग को फिक्स कर दिया है और एक मास को मैंने यहां फिक्स कर दिया है, लाइक this, ठीक है। ये वाला जो एंगल है मेरे भाई, ये वाला एंगल 90 डिग्री है, ठीक है, 90 डिग्री है, और इसको छोड़ दिया, यहां से ड्रॉप कर दिया। ये ड्रॉप ऐसे किया कि ये चला चला चला, यहां से इनिशियली चला है और फाइनली ये पहुंच गया भैया कहीं यहां पर, इस जगह पर। इसकी वेलोसिटी इधर फाइनल वेलोसिटी कितनी होगी? अगर ये इस जो छोटा सा ब्लॉक मैंने दिया है ये केवल इसी रास्ते पे चल सकता है, इसी रास्ते पे चल सकता है, चलते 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 यहां पहुंच गया है। मेरा कहना है कि फाइनल वेलोसिटी क्या होगी। मैं ये दो सवाल आपको दे रहा हूं और मैं यहां पर अभी लिख देता हूं ब्रेक, ठीक है। अभी बज रहा है पूरा आठ, आठ बज के पंद्रह मिनट तक ब्रेक है। बड़े ही आराम से आप जिसको सवाल ट्राई करना है वो क्वेश्चन ट्राई करो, ठीक है, जिसको हल्का फुल्का खाना है पीना है वो हल्का फुल्का खा लो पी लो। अब मैं तुझे एक बात बता दूं बेटा, जितने सिंपल लेवल के सवाल थे, सिंपल लेवल समझ रहा मैं क्या कहना चाह रहा हूं, बेसिक क्लियर करने वाले सवाल थे, स्प्रिंग फोर्स का बेसिक, एमजी का बेसिक, कांस्टेंट फोर्स का बेसिक, WORK डन का बेसिक, वो मैंने सारा क्लियर कर दिया है। अब अपन लेवल अगले सेशन में ठीक 15 मिनट के बाद अपन सीधा इस लेवल के क्वेश्चन करेंगे strictly for the JEE advance level के। तो जितने भी PYQs JEE advance का है वो सारे यहीं के यहीं हम लोग निपटा देंगे अगले थोड़ी देर के बाद। 15 मिनट का मैं आपको ब्रेक दे रहा हूं, आराम से आप जो है रिलैक्स हो जाओ, ठीक है, और ठीक अपन लोग 15 मिनट के बाद मिलते हैं। टेक केयर। मैं यहीं पर ही हूं, मैं कहीं नहीं जा रहा हूं। जिनको क्वेश्चन ट्राई करना है वो जल्दी से क्वेश्चन ट्राई करो फटाक से। स्प्रिंग कांस्टेंट इसमें के है और रेडियस इसकी आर है, ठीक है, इसकी रेडियस आर है, स्प्रिंग कांस्टेंट के है और ये नेचुरल लेंथ में है, ठीक है, ये नेचुरल लेंथ में। जस्ट ट्राई द क्वेश्चन, ठीक है। बाकी डाउट्स आपके थोड़ी देर के बाद उठाऊंगा, मैं भी ठीक 15 मिनट के बाद मिलता हूं आपको, ठीक है। मैं भी गर्म पानी पी लेता हूं।
भैया आवाज आ रही है? हो हो हो, आ रही है आवाज? अरे कोई नहीं, कोई बात नहीं, ब्रेक का फायदा ही मिलेगा, नुकसान नहीं मिलेगा, ठीक है। ओए आवाज आ रही है नहीं आ रही, आ रही, आ रही, आ रही, आ रही, आ रही है नहीं आ रही, आ रही है नहीं आ रही, आ रही, आ रही, आ रही, आ रही, आ रही। ले टॉपिक कहां पे? ब्रेक टिल लिखा है, टिल, टिल 8:15 तक का ब्रेक था। हाँ 8:15 का मतलब है आठ बज के पंद्रह मिनट फिफ्टी नाइन सेकेंड। बोलो आवाज आ रही है?
हाँ सर आ रही है। तो चलो आई होप तुम लोगों ने क्वेश्चन ट्राई किया होगा। बेसिकली मुझे लगता है क्वेश्चन तो ट्राई नहीं किया होगा, तुमने आपस में लड़ाई लड़ी होगी, ये बात पता है मुझे। बतियाना शुरू कर दिया होगा, तुम कहाँ से हो, हैं, तुम्हारी आईडी कौन सी है, हैं, है ना? हाँ चलो शुरू करते हैं भाई साहब। तो सपोज क्या बोला तो शायरी, शायरी सुनाएंगे, पहले दोनों क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। चल ध्यान से देख। तो मैं अगर ऐसा बोलूं कि ध्यान से देख, इसको यहां से छोड़ा, ये आएगा नीचे, और सपोज ये कंप्रेस हुआ एक्स मैक्सिमम, क्या यहीं पर ही लिख दूं दोनों या अलग-अलग करें, ये बता। है? अच्छा कल्लू को पेल रहे थे, कौन था कल्लू भाई, है स्पैमर था क्या? चलो ठीक है, जो भी है छोड़ो उसको, ठीक। तो ये दोनों क्वेश्चन मैं यहीं पे डिस्कस कर दूं क्या, इसी जगह पे? चला जाओ यहीं पे कर लेते हैं, ध्यान से देख। हो हो ये चल बे, ये शिफ्ट नहीं होगा क्या? हाँ हो गया, हो गया, ठीक है, ठीक है। ध्यान से देखो कि अगर हमने इस एम मास के ब्लॉक को यहां से छोड़ा, तो जैसे ही आप इसको छोड़ोगे ये नीचे फिसल के आएगा, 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 और सपोज आपने इसको कंप्रेस कर दिया एक्स मैक्सिमम, तो ये भाई साहब ये मान के चलो कि यहां से स्प्रिंग कंप्रेस हो गया एक्स मैक्सिमम। आपने बोला था मैक्सिमम कंप्रेशन तब तक होगा जब तक बंदे पे नेट फोर्स जीरो, सॉरी, जब तक बंदे की वेलोसिटी जीरो ना हो जाए, क्योंकि अगर इसकी वेलोसिटी जब तक रहेगी तब तक ये इसको कंप्रेस करता रहेगा, और जब फाइनली ये रेस्ट पर आ जाएगा तो हम ये बोल सकते हैं कि सर उस वक्त कंप्रेशन इन द स्प्रिंग क्या हो जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा। तो मैं लगा रहा हूं भाई साहब work energy थ्योरम, ध्यान से देखना, यहां से लेकर यहां तक आप लिखोगे work done by gravity plus work done by normal plus work done by spring force plus work done by friction बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. ठीक सर, ये आपने ऐसे क्यों लिख दिए? मैंने कहा जितने फोर्सेस लगेंगे भाई सारे फोर्सेस यहां पे लिख दे, तो तू लिख सकता है sir work done by gravity कैसे लिखोगे? मैंने कहा दे x naught plus x maximum, तो वर्टिकली बंदा कितना नीचे आएगा? तो बोलेगा सर वर्टिकली नीचे आया है x naught plus x maximum का साइन वाला कंपोनेंट, साइन थीटा। ठीक, सपोज ये लेंथ जो है एल होती तो ये एल साइन थीटा होता। सर आप नीचे क्यों बोल रहे हो, नीचे कितना आया? मैंने कहा मुझे work डन बाय ग्रेविटी भी तो लिखना है ना, work डन बाय ग्रेविटी हो जाएगा एम जी एच प्लस लगा के, तो आप लिखोगे यहां पर, ध्यान से देखना सब लोग यहां पर, क्या sir work done by gravity will be plus M g x naught plus x maximum into sine theta.
बात समझ में आई? ये आ गया work done by gravity. Work done by normal क्या हो जाएगा sir? Zero. Work done by spring force क्या हो जाएगा सर? माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। बात समझ में आ रही है? हाफ के एक्स फाइनल का माइनस एक्स इनिशियल क्यों? क्योंकि शुरू में किस पे था भाई साहब? नेचुरल लेंथ पे था, और जब नेचुरल लेंथ पे था ना दबा था, ना दबा हुआ था, ना खिंचा हुआ था। मैं एक बार फिर से बोल देता हूं, स्प्रिंग फोर्स का वर्क डन होता है माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। यहां एक्स फाइनल होता है फाइनल एलोंगेशन या final compression in the spring, और एक्स इनिशियल होता है इनिशियल एलोंगेशन या initial compression in the spring. ठीक, equal to change in kinetic energy. अच्छा, वर्क डन बाय फ्रिक्शन तू बोलेगा जीरो है, equal to change in kinetic energy, final kinetic energy zero minus initial kinetic energy zero, क्योंकि आपने इसको रेस्ट से छोड़ा था, रेस्ट से रेस्ट जाएगा तो जाहिर सी बात है जीरो माइनस जीरो। क्या सॉल्व करके क्वाड्रेटिक बनेगी, एक्स मैक्सिमम का एक फंक्शन निकल गया, तो क्या निकाल सकता है, हां या ना? बेटा कल्लू जो भी हो पढ़ने दे बेटा, आप इस तरीके से स्पैमिंग मत करो। कल्लू आपकी जो सोच है वो आप अपने तक रखें, आप ये सोच किसी के ऊपर थोप नहीं सकते। और हम लोग यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं बेटा, वहां पे पढ़ाई के दौरान इस तरह की गंदी गंदी बातें नहीं करते हैं। बात समझ में आ रही है कल्लू बेटा? प्यार से समझा रहा हूं, ठीक है? हाँ, वरना बाकी लोग पकड़ के कूट देंगे तुझे, ठीक है? प्यार से बता रहा हूं बेटा, इस तरह की बातें ना करो यहां पर, ठीक है? हाँ क्लियर है? हाँ बिल्कुल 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 ठीक है। मुझे लगा है क-, कल्लू जो है ये कोई दिल का जला हुआ इंसान है भाई साहब, ठीक है? कोई बेचारे का दिल जला होगा कभी, इसलिए इस तरह की बात कर रहा है, है ना? कुछ ऐसा हुआ होगा कि चमचम, वो चमचम करती आई और चमचम करती चली गई, ठीक है? ये कल्लू के लिए है, ये जो कल्लू टाइप कर रहा है ना इस तरह की बातें कि वो चमचम करती आई और चमचम करती चली गई और कल्लू सिंदूर लेके खड़ा रहा और वो राखी बांध के चली गई। इसको बोलते हैं स्पैमर्स को पेलना सही तरीके से। आ, आया समझ में? है? <laughs> कन्याओं आपकी तरफ से कल्लू को जवाब दे दिया है मैंने, ठीक है? आप एक काम कर सकते हो, सभी जितनी कन्याएं हैं टाइपिंग में वो जरूर ये टाइप करें कि कल्लू भैया कैसे हो, भगवान आपको खुशियां दे। खुशी दे मत लिखना, खुशी दे मत लिखना, खुशियां दे, ठीक है? और आपको थोड़ा सा दिमाग को सद्बुद्धि दे। आप सरी सभी कन्याएं ये टाइप कर दें एक बार कि कल्लू भैया, कल्लू भैया भगवान आपको सद्बुद्धि दे और आपको बहुत सारी खुशियां दे, ठीक है? हाँ। ओ, चलो भाई साहब, बेटा कल्लू, अब जो भी है, this is not the right time to say, जो आप कह रहे हो इसकी डिबेट आप घर पे करना, अपने दोस्तों से करना, but that is not the time to discuss all this things. वरना अब जितनी भी कन्याओं ने तुझे भैया बोला है तो अब अपनी बहनों का बेटा थोड़ा सा रेस्पेक्ट कर, उनका ध्यान कर, और वो पढ़ रही हैं तो उनको तो पढ़ने दे, ठीक है ना। इतनी सारी लड़कियों ने तुझे भैया बोल दिया है, इफ यू आर ए बहुत अच्छा ह्यूमन बीइंग, आप अगर सच में एक अच्छे इंसान हो तो अब आप यहाँ पे स्पैमिंग ना करो, प्यार से समझा रहे हैं, ठीक है, प्यार से समझा रहे हैं, समझ लो, वरना समझाने के दूसरे तरीके भी हैं हमारे पास, ठीक है। पिनपिना जाओगे फिर चार पांच दिन तक नींद नहीं आएगी आपको, चार बार पांच बार प्यार से समझा चुका हूं, ठीक है। चलो भाई साहब नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। क्या ये वाली चीज समझ में आई? अगर किसी को समझ में आई तो बता दो भाई फटाक से, अब उसको भाव मत दो कोई, ठीक है। हाँ बोलो, कन्याओं को बड़ा मजा आया होगा इस चीज में, है? ये चालाक ब्रो, बोलो जल्दी से बोलो। हाँ यार ये टाइम बढ़िया है भाई साहब। हम्म, हाँ चलो मुझे एक सवाल का जवाब दो, एक बार कंफर्मेशन दो, हार्ट बना के बताओ क्या ये चीज समझ में आई, क्योंकि मुझे थोड़ा स्पीड अप करना है, अच्छे अच्छे सवाल भी कराने। क्या ये चीज समझ में आई या नहीं आई? बोलो जल्दी से, बोलो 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 बोलो। है बहुत ही बढ़िया। अब अगर समझ में आई तो बस एक सवाल का जवाब दे दे कि मैं अगर ऐसा कह दूं भाई कि यहां पर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू है, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन मैंने दे दिया, सपोज म्यू है, फ्रिक्शन भी मौजूद है, तो बस बता क्या चीज चेंज हो जाती पूरे सवाल में। ये सब jee advanced लेवल चल रहा है बेटा, सब jee advanced लेवल चल रहा है। जब jee mains के क्वेश्चन करेंगे ना, मैं सही बात बता रहा हूं, तू हंसेगा, कहेगा सर jee mains में ऐसे ऐसे सवाल आते हैं सर, हमने तो क्लास में किस लेवल के सवाल कर लिए। ठीक, जल्दी से बताओ, क्या अगर मैं यहां पर कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू दे दूं तो जैसे जैसे ये नीचे की तरफ आएगा वैसे वैसे पीछे की तरफ फ्रिक्शन लगेगा और काइनेटिक फ्रिक्शन लगेगा, तो इसका मतलब मैं ऐसा बोल दूं कि सर फ्रिक्शन लगा पीछे और ये बंदा आया ऐसे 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 ऐसे, तो फ्रिक्शन का भी WORK डन आ जाएगा। और WORK डन क्या आएगा फ्रिक्शन का? सर निगेटिव आएगा, क्योंकि फ्रिक्शन पीछे डिस्प्लेसमेंट आगे, और क्योंकि फ्रिक्शन यहां पर कांस्टेंट है तो उसका WORK डन हो जाएगा minus mu m g cos theta, it is the force into displacement, कितना? X naught plus x maximum. बोलो बराबर फाइनल माइनस इनिशियल। बोलो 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 बोलो, क्लियर है? क्या ये बात समझ में आई या नहीं आई? जल्दी से देख के बताओ, बोलो फटाक से, बोलो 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 जल्दी से।
हाँ या ना? ओए भाई इधर उधर की बातें नहीं करो, अब सीधा मुद्दे पे आ जाओ, ठीक है, पढ़ाई के बारे में बात करो। और हाँ, मारी छोरियाँ छोरे से कम नहीं है बेटा, ठीक है। हाँ कन्याओं, बढ़िया रिजल्ट फोड़ना है आप लोगों को, ठीक है, शानदार रिजल्ट फोड़ना है। एज कंपेयर टू बॉयज, ये बात सच है, आप लोग ज्यादा सिंसियर रहते हो, ज्यादा पढ़ाई के प्रति डेडिकेटेड रहते हो, बहुत ज्यादा फोकस्ड रहते हो, ठीक है। और ये बात अच्छी भी, ये बात भी है कि आप लोग बड़ा अच्छा रिजल्ट निकाल के देते हो, ठीक है। तो अच्छे तरीके से जो है आप लोगों को जो है, अ, पढ़ाई करनी है और शानदार तरीके से आपको जो है मेहनत करनी है बेटा, ठीक है। अभी समाज हमारा धीरे धीरे डेवलप हो रहा है, पूरी तरह डेवलप नहीं हो पाया, उसको ब-, ब-, डेवलप होने में बीस पच्चीस साल और लगेंगे, ठीक है। और आप जैसे जितनी भी कन्याएँ हैं, आपको एक एग्जाम्पल सेट करना है अपने घर में, अपने परिवार में, अपने रिश्तेदारों में, अपने गाँव में, अपने विलेज में। बात समझ में आ रही है? ताकि आपको देख के और लड़कियाँ जो है आगे बढ़ें, पढ़ें और अच्छे अच्छे कॉलेज में पहुंचे, ठीक है। हाँ चलो खैर, क्या ये सवाल समझ में आया सब लोगों को यहां पर? हाँ गुरुजी बिल्कुल करेक्ट, यस ओके ठीक। तो ये बताओ अब, अब पढ़ाई की भी बात कर लो, हैं, हाँ पढ़ाई की भी बात कर लो, हैं, देखो कहां से कहां लेके जा रहे हो मुद्दे को, हैं, लौट के वापस इधर, ठीक। तो क्या यहां से मैं ये बोल लूं कि जो भी इंफॉर्मेशन आपको गिवन हो गई ये आप निकाल लोगे। ये सवाल आपका जो है एचसीबी में दे रखा है, क्वेश्चन वहां पे कर लीजिएगा। अब चलते हैं दूसरे सवाल पे, जो कि क्वेश्चन ये रहा। क्या मैं इस सवाल को यहीं करा दूं यार, यहीं पर ही बोलो, यहीं भी करा दूं सवाल को? अगर तुम लोग झेल जाओ तो तुम्हें ऐसे ना लगे कि सर बहुत कम जगह में आपने इतने सारे सवाल करा दिए। ये मैं इसको थोड़ा सा ऊपर ले जाता हूं जगह बचाने के लिए, ये ले, हाँ ठीक है, ये लो। ए, ये च-, जी, चांद सितारा कहां से आ गया भाई? चलो क्वेश्चन, ठीक है। तो सपोज मैं सवाल दूं कि भाई साहब इसको यहां से ड्रॉप कर दिया, स्प्रिंग नीचे आएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा, सॉरी स्प्रिंग ये मास नीचे आएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा, इसका मास थोड़ी देर के मान लें एम है, और जब ये नीचे पहुंचेगा इसकी वेलोसिटी पीछे की तरफ होगी। मैं आपसे जानना चाहता हूं फाइनल वेलोसिटी बता दो। सर आपने बोला था जब भी फाइनल वेलोसिटी बात करोगे हम लोग work energy थ्योरम की बात करेंगे, तो हम बोलेंगे कि sir work done by gravity plus work done by spring force plus work done by normal contact force, क्योंकि ये इस पे ऐसे चल के आ रहा होगा तो नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स भी लगेगा, equal to change in kinetic energy. बात समझ में आ रही है? और अगर मैं वैल्यूज पुट करूं, बेटा ध्यान से देखना, मजे आ जाएगा इस सवाल में। इनिशियल यहां पर है, बंदा फाइनल यहां पर है, तो इसका मतलब नीचे कितना आया? तुम बोलोगे सर नीचे आर आया, तो work डन बाय ग्रेविटी हो जाएगा प्लस एम जी आर।
बोलो जल्दी से। सर एक शायरी बेटा, पहले क्वेश्चन कर लेते हैं उसके बाद शायरी सुनते हैं मजे से, ठीक है, ध्यान से सुनो, बहुत अच्छा सवाल है। तो जैसे ही तू यहां से छोड़ेगा तो नीचे आएगा, और नीचे कितना है सर, आ रहा है, तो work done by gravity is MGR. हम बात कर रहे हैं work done by spring force की। स्प्रिंग फोर्स होता था सर माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल, क्योंकि ये नेचुरल लेंथ में है, एक्स इनिशियल का स्क्वायर इज जीरो, और नॉर्मल का work डन तो मेरे भाई जीरो ही होगा, क्योंकि नॉर्मल हमेशा डिस्प्लेसमेंट के परपेंडिकुलर ही होगा। जब भी ये कभी यहां आया होगा तब नॉर्मल मेरे भाई ऐसे लग रहा होगा, डिस्प्लेसमेंट इधर होगा, normal is perpendicular to the displacement, तो नॉर्मल का work डन जीरो हो गया, equal to change in kinetic energy, मतलब हाफ के change in kinetic, sorry change in kinetic energy, final kinetic energy half M V final का स्क्वायर माइनस जीरो। बस तुम इतना बता दो कि क्या अपन बोल सकते हैं कि यहां से तूने अगर एक्स फाइनल निकाल लिया तो we final निकल के आ जाएगा। बोलो हां या ना, बोलो जल्दी से हां या ना। ओ भाई तुम सारे लोग जो पढ़ने वाले लोग हैं, समझदार लोग हैं, ठीक है, पढ़ाई पे ध्यान दो बेटा, जो सवाल मैं पूछ रहा हूं उसका जवाब दो। क्या किनके चक्कर में पड़ रहे हो यार? मैं एक बात तुम्हें बता दूं, किसी की सोच आप नहीं बदल सकते। एक बहुत काम की बात बता रहा हूं बेटा, अगर किसी एक्स बंदे की सोच कुछ ऐसी है जो वो यहाँ पे टाइप कर रहा है, तो अगर आप उससे, अगर आप सोच रहे हो कि आप उसकी सोच बदल दोगे तो आपकी गलतफहमी है। आप उससे आर्गुमेंट कर सकते हो, आप उससे लड़ाई कर सकते हो, आप उससे मारपीट कर सकते हो, आप जो है कहीं ना कहीं अपना मूड खराब कर सकते हो, उसको पकड़ के, अ, प-, पेल सकते हो, कूट सकते हो, उसका मूड खराब कर सकते हो, लेकिन आप उसकी सोच नहीं बदल पाओगे। सोच तो बेटा तभी बदलती है जब भगवान की तरफ से कुछ ऐसा कुछ हो जाए कि जब उसको, अ, अकल ठिकाने आ जाए या उसको सही और गलत का ज्ञान हो जाए, तभी जो है जाके सोच बदलती है। आपके डिबेट से, आपके कुछ कहने से वो बदलने वाला नहीं है। सो, हम क्यों इस चीज में टाइम वेस्ट करें बेटा, हम पढ़ाई पे ध्यान देते हैं ना, वो जो कह रहा है उसको कहने दो, ठीक है, हम जानते हैं सारी चीजें क्या सच है क्या झूठ है, और इस पे अपन फोकस करते हैं जो लोग हम यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं। अगर मेरी बात समझ में आ गई है तो एक बार हार्ट बना दो, ठीक है, और जो इस तरह की सोच रख रहे हैं उनके लिए भी हार्ट बना दो कि भाई आप भी जो है एक तरीके से आ, आ, हाँ ठीक है, पॉजिटिविटी में जियो, ठीक है, सब लोग हार्ट बना दो भाई साहब। और कन्याएं तो खासकर, कन्याओं कहां हो तुम, हैं, तुम्हें दिख नहीं रहा इतने सारे लोंडे तुम्हारे लिए लड़ रहे हैं और तुम कहीं छुप के बैठ गई हो, हैं? हाँ तेजश्री दिखी, आयुष गुप्ता, अबे आयुष गुप्ता तो लड़का है। <laughs> तुम्हें पता नहीं है मैं अपनी ऑफलाइन की क्लास में सबसे ज्यादा रोस्ट छोरियों को करता हूं मैं। हाँ समझ में आ रही है बात, इसलिए जल्दी से रिस्पॉन्स करो, बंदा भी समझ जाना, फिर फिर मेरा दूसरा रूप निकल के आ जाएगा फिर। हाँ आप बहुत अच्छी हो, ठीक है, लेकिन कभी-कभी जब, जब मैं रोस्टिंग पे आता हूं तो मैं भी बोल देता हूं कि जली को आग कहते हैं, बुझी को राख कहते हैं, तुम्हारे अंदर जिस चीज की कमी है उसको दिमाग कहते हैं, ठीक है। <laughs> खैर नहीं, आप लोग बहुत इंटेलिजेंट हो, बहुत इंटेलिजेंट हो, ठीक। चल आजा शुरू करता हूं। तो मेरे हिसाब से सारी कहानी यहां पर फंस, फंस गई है, कहां पर? एक्स फाइनल पर, ठीक। कि सर फाइनल एलोंगेशन कितना होगा? एक्स फाइनल कितने लोगों का कहना है कि सर ये डिस्टेंस टू आर है तो टू आर हो जाएगा। हाउ मेनी ऑफ यू, बोलो जल्दी से। अच्छा, कुछ लोगों का कहना है नहीं मेरे भाई एक्स फाइनल टू आर नहीं होगा, एक्स फाइनल होता है final elongation in the spring, final elongation in the spring. तुम बोलोगे कि सर देखो यहां पर ये तो समझ में आ गया, इसकी जो नेचुरल लेंथ है ना आर और आर, ये सेंटर है, R R R root two है सर इसकी नेचुरल लेंथ। और अगर नेचुरल लेंथ मेरे भाई आर रूट टू है और अब ये नीचे टोटल खिंच के टू आर के बराबर हो गया है, तो अपन ये बोल सकते हैं कि जो एक्स फाइनल होगा मेरे भाई वो हो जाएगा two R minus R root two. This article is strictly for the JEE advance. JEE mains की औकात नहीं है कि वो यहां तक आपसे पूछ पाए, लेकिन आपको आना चाहिए, लेकिन आपको आना चाहिए। और मैं चाहता हूं कि आप इस लेवल का तो पढ़ो एटलीस्ट, क्योंकि फिजिक्स तो फिजिक्स है, क्या JEE Mains क्या jee advanced. बहुत बढ़िया, आयुष दुबे ने बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है। अब आयुष दुबे तो कुछ और, हाँ आठ, हाँ ठीक है, आयुष दुबे ने करेक्ट आंसर दिया है और सारी चीजें बच्चों ने, जहां तक मुझे लग रहा है अब शायद आपके दिमाग में सही आंसर जा रहा है। Girish Sehgal three R by two नहीं होगा मेरे भाई, गिरीश सहगल, ठीक है। Final elongation is two R, initial elongation is R root two. Clear है? बोलो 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 बोलो। सर आप लड़कियों के बारे में ऐसा सोचते हैं? हाँ मैं लड़कियों के बारे में बिल्कुल ये सोचता हूं कि बहुत इंटेलिजेंट होती है, मेहनती होती है, ठीक है। बहुत ही, अ, कायदे में बोले तो, अ, एज ए टीचर उनको समझाना बहुत आसान काम है, ठीक है। बट लड़के थोड़े से हरामीपन करते हैं, पढ़ाई लिखाई करना बंद कर देते हैं, पढ़ना लिखना बंद कर देते हैं, उनको खूब थोड़ा सा उनको खूब समझाना पड़ता है, पढ़ ले पढ़ ले पढ़ ले। अ, लड़कियां बस एक ही बार में चीजें समझ जाती हैं, ठीक है। वो अपनी घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी समझती हैं, फोकस्ड होती हैं पढ़ाई को लेके, ठीक है, एज कंपेयर टू बॉयज। ये मेरी सोच है, मैं गलत हो सकता हूं, ठीक है, लेकिन मैंने जो अपना एक्सपीरियंस पिछले आठ साल का देखा है वो यही देखा है कि एज कंपेयर टू बॉयज जो गर्ल्स होती हैं वो ज्यादा एक तरीके से सिंसियर होती है पढ़ने के मामले में और डेडिकेटेड होती है पढ़ाई को लेके। ये बात सच है। वो मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अगर ऑफलाइन क्लास में मैं सपोज दो सौ बच्चों की क्लास में मैंने अगर होमवर्क दिया, ठीक है, तो अगर मैं, अ, कभी भी होमवर्क चेक करता था तो गर्ल्स की तरफ से होमवर्क ऑलमोस्ट कंप्लीट मिलता था, बॉयज की तरफ से ही होमवर्क इनकम्प्लीट मिलता था। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं, ठीक है। ये तो होता ही है भाई, कन्याएं तो बहुत सिंसियर होती है भाई। क्या तूने देखा नहीं six eight six seven eight nine tenth class में हमको साला पता नहीं होता था कि टेस्ट में क्या आया होता है, और ये लोग पूरा पढ़ के बैठ जाते थे तीन तीन चार चार पांच पांच बार, इनका रिवीजन खत्म नहीं होता था, इतनी बार ये लोग पढ़ते थे और हमको पता ही नहीं चलता था कि साला कल टेस्ट भी है स्कूल लाइफ में, ठीक है। तो ये बात तो है यार, ये बात सच है, इसको हम डिनाई नहीं कर सकते, ठीक है। चलो, क्या ये आर्टिकल समाप्त, क्या समझ में आया? बोलो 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 बोलो।
आया? बड़े आगे? हाँ। या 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 या। बड़े आगे? टीयूपी वन, अबे टीयूपी वन का कौन आ गया? हम्म करेक्ट है। अगर आप यहां पर बिल्कुल आप लोगों को क्लियर हो गया है बेटा तो एक बार मुझे कंफर्मेशन दे दो, और कहीं आप अगर गलती कर रहे हो तो बता दो, मैं सवाल और ऐड कर दूंगा। सवालों की बेटा कमी नहीं है मेरे पास, ठीक है। अब ये मोड, हाँ सोलह हो जा भाई, हाँ बोलो। अबे कितने बच्चे हो, हमको उससे क्या लेन देना भाई। हाँ बिल्कुल पढ़ाओ सर, ठीक है सर। नेक्स्ट आगे बढ़ता हूं मैं। नेक्स्ट इसके बाद मुझे लग रहा है शायद तुम यहां पे थोड़ी सी गड़बड़ी कर रहे हो, तो इसमें एक क्वेश्चन और देता हूं मैं, ध्यान से देख। मैंने बोला कि एक रॉड है, ध्यान से देखना यहां पर ऐसे, ठीक, और एक स्प्रिंग को मैंने ऐसे बांध रखा है, यहां पर एक रिंग को फंसा दिया है, इसका मास एम है, ठीक है, और यह है भाई साहब पांच मीटर बड़ी, ये एंगल है थर्टी सेवन, इसका मतलब फाइव कॉस थर्टी सेवन ये हो जाएगा चार मीटर, ठीक है। जैसे ही तू इसको यहां से छोड़ेगा, इसको तूने रेस्ट से छोड़ दिया, ठीक, तो मैं यहां पे लिख देता हूं कि natural length of the spring, बहुत अच्छा सवाल है बेटा, नेचुरल लेंथ ऑफ स्प्रिंग मैंने बोल दिया कि सर सपोज है तीन मीटर, ठीक, इस पॉइंट को मैंने बोल दिया ए, इस पॉइंट को मैंने बोल दिया बी, ये आएगा इधर, और जैसे ही ये इधर आएगा इस तरफ दौड़ेगा, इस तरफ दौड़ेगा, और जैसे ही सपोज यहां पर पहुंचेगा ऐसे, तो इसकी वेलोसिटी आगे की तरफ हो जाएगी, ठीक। मैं जानना चाहता हूं कि वेलोसिटी ऑफ we कितना होगा। I hope question तुम्हें समझ में आया होगा। मैं एक बार फिर से सवाल समझाता हूं। इसको यहां से छोड़ दिया है, स्प्रिंग की नेचुरल लेंथ तीन मीटर है और यहां स्प्रिंग की टोटल लेंथ पांच मीटर है, इसका मतलब स्प्रिंग बेटा दो मीटर खिंचा हुआ है, तो इसमें इधर फोर्स लग रहा होगा के एक्स, इस फोर्स का एक कंपोनेंट आगे की तरफ आ जाएगा, वो आगे की तरफ जो कंपोनेंट आएगा इसको आगे लेके जाएगा, और एक कंपोनेंट नीचे की तरफ आ जाएगा जिसको नॉर्मल रिएक्शन कैंसिल आउट कर देगा। तो इधर वाला जो कंपोनेंट जाएगा वो उसको आगे घसीट के लेके जाएगा, और घसीटते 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 जब ये बी पॉइंट पर पहुंचेगा इसके पास कुछ ना कुछ स्पीड एक्वायर हो जाएगी। बात समझ में आ रही है? तो मेरा कहना है what will be the velocity at point B, B point पर वेलोसिटी क्या होगी? बोलो, क्या सवाल समझ में आया? एक बात और बता दूं, इस सवाल को ना अगर आप यहां से करने जाओगे ना, यहां से, इस जगह से, इस जगह से, जैसे ये सवाल हमने यहां से कर दिया था, एक्सेलरेशन निकाल के एक्सेलरेशन कांस्टेंट आया था तो we square बराबर u square plus two S लगा दिया था। तो बेटा ये सवाल अब यहां से नहीं हो पाएगा, इसलिए हमें WORK POWER ENERGY वाले चैप्टर की जरूरत पड़ी, क्योंकि यहां से अपन इसलिए नहीं कर पाएंगे क्योंकि अगर तू समझदार है और चीजें ध्यान से देख रहा है और बेसिक सी चीजें तुझे आती हैं तो तू, तू नींद में भी तो ये बात बता सकता है कि सर इस इंस्टेंट पर हम ये बोल सकते हैं कि अभी बंदा यहां पर है, थोड़ी देर के बाद जब बंदा यहां पर पहुंचेगा इस जगह पर, ठीक, तो जो स्प्रिंग फोर्स है उसकी वैल्यू कुछ और होगी। क्यों? स्प्रिंग में एलोंगेशन अलग-अलग जगह पे, स्प्रिंग फोर्स में एलोंगेशन अलग-अलग है। मैं बहुत आराम से निकल रहा हूं, ध्यान से सुनना। अलग-अलग जगह पे स्प्रिंग फोर्स में एलोंगेशन अलग-अलग है, तो अलग-अलग जगह पे स्प्रिंग फोर्स अलग-अलग है, तो अलग-अलग जगह पे एक्सेलरेशन अलग-अलग है, तो अलग-अलग जगह पे एक्सेलरेशन अलग-अलग होने का मतलब हो गया एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है। इसका मतलब we square बराबर u square plus two S तू लगा ही नहीं सकता। बात समझ में आ रही है? अगर तूने वो लगाया तो सवाल हो जाएगा गलत। क्लियर है? तो जाहिर सी बात है, इसलिए हमको यहां पे work energy थ्योरम लगानी है। बहुत शानदार प्यारा क्वेश्चन है, प्लीज ट्राई it, जल्दी से ट्राई करो सब लोग, जल्दी से। ओ बेटा यार पढ़ाई के बारे में बात करो अब, है ना। पीयूष सिंह सर एक शायरी मेरे नाम पे प्लीज, गुरुजी लव फ्रॉम बिहार। हाँ आ जाएगी, टेंशन ना ले, ठीक है। अभी थोड़ा सा कंटेंट मैं आगे, अ, डिलीवर कर दूं, अच्छा कंटेंट देख, अच्छे लेवल पे जा रहे हैं हम लोग, तुम लोग इधर सपोर्ट करो अब, ठीक है। हाँ कल्लू रोस्टेड, ठीक है, कल्लू को जितना रोस्ट करना था रोस्ट कर दिया, अब लोग यहां पर पढ़ो, ठीक है। कन्या है तो कुछ बोल नहीं रही थी, मुझे ही बोलना पड़ा कल्लू को लेके, है, है। पीयूष बेटा पढ़ाई करो बेटा, हाँ बोलो जल्दी से, जस्ट ट्राई इट, कोशिश करो। work energy थ्योरम लगाओ, लिखो WORK डन बाय ग्रेविटी। सब मूव कैसे करेगा? देख मूव ऐसे करेगा, स्प्रिंग फोर्स इधर लगेगा, स्प्रिंग खिंचा हुआ है, स्प्रिंग की ओरिजिनल लेंथ 3 मीटर है और अभी लेंथ 5 मीटर है, तो स्प्रिंग खिंचा हुआ है 2 मीटर, तो जब 2 मीटर खिंचा हुआ है तो इधर फोर्स लगाएगा, जब स्प्रिंग फोर्स इधर लगेगा तो उसका एक कंपोनेंट आगे की तरफ आ जाएगा एफ कॉस थीटा, तो वो उसको आगे लेके जाएगा, इसलिए वो आगे की तरफ मूव करेगा, क्योंकि ये हॉरिजॉन्टल रॉड है, इसका मतलब मैंने उसको फिक्स कर दिया कि भैया तू कहीं मत जा, तू हॉरिजॉन्टल रॉड में ही नाच। अरे साई की राम इजी 13 बहुत बढ़िया, याद है भाई साई की राम फुलेरी, बेटा तेरे बैच के बहुत सारे लोंडे आईआईटी पहुंच गए, तू यहाँ क्या कर रहा है, मेहनत कर बेटा। साई की राम, हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है। गोरखपुर वाली मैडम थी वो भी आईआईटी पहुंच गई है, आपके बैच में काफी सारे लोग आईआईटी पहुंचे बेटा, एक जना आईआईटी कानपुर पहुंचा है, ठीक है। मेहनत कर बेटा, मेहनत कर, ठीक है। हाँ हाँ याद रहता है, हाँ याद रहता है, जब प्रयास 2.0 के लोग पहुंचेंगे वो भी याद रहेगा मुझे। हम्म बोलो सर रिंग का मास नेग्लेक्ट करें, रिंग का मास एम मान ले, नेग्लेक्ट मत कर, मान ले रिंग का मास एम है, नेग्लेक्ट एक मिनट बता, नेग्लेक्ट करके कैसे कर लेगा तू बता। चेंज इन काइनेटिक ENERGY लिखेगा, final kinetic energy half M V square लिखेगा, तो जरूरत तो पड़ेगी ना वहां पर। विक्स यस थैंक यू दोस्त।
चलो क्वेश्चन देखो, स्टार्ट करते हैं। तो मैं यहां पे बोलूंगा कि सर देखो यहां से यहां हम लगाएंगे work energy theorem. Work done by gravity, work done by normal, work done by spring force बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. ठीक है sir. Work done by gravity, sir ये ऐसे चला, ऐसे ना ये नीचे गया ना ये ऊपर गया, ये हॉरिजॉन्टल में चला है, ग्रेविटी का WORK डन जीरो। नॉर्मल लगेगा ऊपर की तरफ और ये बंदा चल रहा है इधर, डिस्प्लेसमेंट है इधर, तो नॉर्मल का WORK डन जीरो। स्प्रिंग फोर्स का WORK डन आएगा, बड़े ही आराम से लिख रहा हूं मैं, ध्यान से देखना। स्प्रिंग फोर्स का WORk done minus half के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर बराबर final kinetic energy half M velocity at B का स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर। बात समझ में आ रही है? तो मैं यहां पर लिख सकता हूं, ध्यान से देखना, माइनस हाफ के एक्स फाइनल। जब बंदा यहां पहुंचेगा तो इस एक ही बार में बोलूंगा, एक ही बार में समझ जाना, दोबारा नहीं समझाऊंगा इस चीज को। जब ये ब्लॉक यहां पहुंचेगा तो स्प्रिंग की टोटल लेंथ चार मीटर है, स्प्रिंग की नेचुरल लेंथ तीन मीटर है। तीन मीटर के स्प्रिंग को तूने यहां पे चार मीटर बना दिया है, इसका मतलब स्प्रिंग एक मीटर खिंचा हुआ है, दैट मींस एक्स फाइनल की वैल्यू एक मीटर है। जब बंदा यहां पे था तो स्प्रिंग की इनिशियल लेंथ जो थी मेरे भाई वो पांच मीटर थी। इनिशियल लेंथ पांच मीटर है, नेचुरल लेंथ तीन मीटर है। मतलब नेचुरल का मतलब रिलैक्स लेंथ, जब कोई भी फोर्स नहीं लगाया था तो बंदे पे तीन मीटर की उसकी लेंथ थी और तूने उसको बढ़ा के पांच मीटर कर दिया, इसका मतलब तूने एडिशनली दो मीटर और खींच के रखा हुआ है। इसका मतलब यहां पर एक्स इनिशियल हो जाएगा दो मीटर। तुझे बस चुपचाप यहां पे वैल्यू पुट कर देनी है, एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. बोलो अगर समझ में आ गया हो एक हार्ट का साइन बना दो, मैं किनारे हो जाता हूं यहां पर इस तरफ। बोलो बोलो आया या नहीं आया? हार्ट का साइन बना दो, अगर समझ में आ गया सीधा बोल दो यस सर समझ में आ गया, इसलिए मैं किनारे हो जा रहा हूं जल्दी। अबे जेई हार्ट लिखना नहीं है, हार्ट का साइन बनाना है। हाँ करेक्ट है, बहुत ही बढ़िया। अब आना स्टार्ट हो गए। अब एक क्वेश्चन तुम मुझे और करके दिखा दो, उसके बाद फिर अपन दूसरे प्रोफाइल पे चलेंगे कि अगर इसी क्वेश्चन को मैं 90 डिग्री रोटेट कर देता ऐसे, ठीक है, और मैं कह देता भैया अगेन ये है पांच मीटर, ठीक है, और ये जो लेंथ है, ये वाली लेंथ जो है सपोज ये है तीन मीटर, सॉरी चार मीटर, क्योंकि ये जो एंगल है ये एंगल है 37 डिग्री, ठीक। इसको यहां से छोड़ दिया, इसका मास m है, ठीक, और इसकी जो नेचुरल लेंथ है वो 3 मीटर है। ये पॉइंट ए है। जब बंदा बी पॉइंट पर पहुंचेगा भाई साहब तो इसकी कुछ ना कुछ नीचे वेलोसिटी होगी। मैं जानना चाहता हूं कि जब बी पर पहुंचेगा तो अब वेलोसिटी कितनी होगी। इस सवाल में और इस सवाल में क्या अंतर है, क्या चेंजेस आ गया, बस तुम इतनी सी बात बता दो। बहुत ही बढ़िया अश्वनी सोनी, बिल्कुल आंसर सही जवाब दिया आपने। सर अब ग्रेविटी का WORK डन भी आ जाएगा, करेक्ट। सर इंटीग्रेशन नहीं मेरे भाई सुन मेरी बात, सर स्प्रिंग के लिए इंटीग्रेशन की आवश्यकता नहीं है, स्प्रिंग फोर्स का इंटीग्रेशन करके ही हमने फॉर्मूला निकाला था, माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। सर एमजी एक्ट करेगा, बिल्कुल करेगा। पहले एमजी को नॉर्मल ने बैलेंस कर दिया था, इस बार एमजी एक्ट करेगा। हमने यहां पर रॉड में इसको मजबूर कर दिया है कि बस तू सीधा नीचे या और कहीं मत जा। क्या आप ये क्वेश्चन ट्राई करना चाहेंगे? जस्ट प्लीज प्लीज ट्राई करो। और जब आप स्टेटमेंट लिख लो ना तो एक हार्ट का साइन, एक आग फायर का साइन बना देना, मैं समझ जाऊंगा कि आपने स्टेटमेंट लिख लिया है। सही है गलत है मुझे नहीं पता, जब हम डिस्कस करेंगे तब देखेंगे। अभी के लिए बनाओ जल्दी से, मिनट से पहले। सर टेंशन नहीं लगेगा, वो टेंशन ही स्प्रिंग फोर्स है बेटा। सर एमजी ऐड हो जाएगा तो करना, तू कर ऐड भाई। Sir thermal properties of matter कब पढ़ाओगे? मुझे नहीं पता, मैनेजमेंट की तरफ से जब स्केड्यूल आएगा तब सोचा जाएगा। अभी के लिए तो जो पढ़ा रहा हूं वो पढ़ा, बार बार नहीं बोलो वरना एक साथ एक साथ दो दो तीन तीन चैप्टर पढ़ाना सीख गया हूं अब मैं। हम्म, मैं एक सांस में भी तीन नहीं पांच पांच चैप्टर पढ़ाना शुरू कर दूंगा। तुम्हें पता है लास्ट टाइम पे क्या हुआ था? अरे यार ये आलतू फालतू मैसेज मत करो ना प्लीज। ये कोई लोड नाम का लड़का है जो लगातार, बहुत बढ़िया तेजस्वी, बहुत बढ़िया विनव, शुभम राणा, शाबाश बेटा, आग लगाते रहो, लगाते रहो, आग लगाते रहो। आप आग लगाओगे स्पैमर की सुलगेगी, ठीक है, आग। हम्म, क्या अब आपको यह तो नहीं लग रहा है कि सर बहुत चोमू या सिंपल सवाल करा रहे हैं, लल्लू लल्लू फर्जी फर्जी, बहुत आसान सवाल। अगर तुझे आसान लग रहा है तो तेरा लेवल यकीन मान बहुत राइज कर चुका है।
power कब पढ़ाएंगे, इससे अगला power ही है बेटा। कंपोनेंट ऑफ स्प्रिंग फोर्स, बहुत बढ़िया। एक बच्चे ने डाउट पूछा सर आप कंपोनेंट स्प्रिंग फोर्स नहीं लोगे क्या? जो मैंने स्प्रिंग फोर्स का WORK डन निकाला ना वो नेट आ गया है, उसमें कंपोनेंट की आवश्यकता नहीं है, वो डायरेक्ट वही आंसर देगा आपको, ठीक है। हम्म, तो सॉल्व करके देखना वही आंसर आएगा, कंपोनेंट करके भी करेगा तो भी वही आंसर आएगा। हम्म, और अगर तुम्हें ये सिंपल और फर्जी लग रहा है तो jee advanced तो और सिंपल और आसान लगेगा। देख अभी कराएंगे jee advanced के सवाल में चोमू सवाल, तो भाई मजा ही आ गया फिर तो। jee advanced के सवाल अभी अभी करेगा तोड़ेगा तो तबीयत से, और jee main में तो तू हंसेगा है। चल बता क्या लिखेगा sir. WORK done by gravity M G H, क्योंकि ये डिस्टेंस हो जाएगी 3 मीटर, इसको छोड़ोगे नीचे आएगा, नीचे आएगा तो नीचे 3 मीटर आया, WORK done by gravity M G H. Normal का WORK done sir 0, spring force का WORK done minus half के, एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर, एक्स फाइनल अगेन यहां पर 1 मीटर है, एक्स इनिशियल अगेन यहां पे 2 मीटर है। बात समझ में आ रही है? Equal to change in kinetic energy half M B V square minus 0 का स्क्वायर। बोलो क्या समझ में आगे सारी बात? पक्का पक्का टैग यार, अब तो मजा ही आ जाएगा बेटा, मजा तो आने वाला है, बस तू देखता रहे। बोलो जल्दी से। और ये कौन सा कार्टून वाला है भैया? कार्टून जो भी है, इस तरह की बातें मत कर बेटा, कार्टून वर्ल्ड, ठीक है, वरना स्पैमिंग हो जाएगी तेरी भी। इस तरह की कोई बातें ना करो, यहां पर पढ़ाई लिखाई के बारे में बात हो रही है, ठीक है। हाँ बिल्कुल। और स्पैमिंग और ये लॉर्ड पुनीत दो लोग हैं, पता नहीं कुछ भी लिख रहे हैं, ठीक है, ठीक है भाई साहब, ये मत करो बेटा, गलत चीज है। सही चीज सही जगह अच्छी लगती है। हम सब लोग यहाँ पे पढ़ाई कर रहे हैं, आप लोग अगर यहाँ पे स्पैमिंग करोगे तो फिर मैं बोल दूंगा सब लोगों को पकड़ के कूट दें तुम्हें फिर, सही बात बता रहा हूं मैं, ठीक है। हाँ बहुत ही बढ़िया। तो एक काम करो भाई, मैं नाम ले रहा हूं, ठीक है, बाकी बैच वाले लोडो पकड़ के कूटो साले को, ठीक है। एक तो है भाग्य साला, भाग्य भाग्य भाग्य, हाँ हाँ ये अभी आया था, ये जो ग्रीन ग्रीन हार्ट बना रहा है, सबसे पहले तो इसको कूटो पकड़ के आप, ठीक है। कार्टून अकबर जो भी है, पता नहीं क्या जो भी है, ठीक है, सब लोग बोलो इसको स्पैमर छू, भाग जाए यहां से। जैसे स्पैमिंग कर सकते हो करो उसकी, भगाओ यहां से इसको। पढ़ाई की बातें बातें हो रही बेटा, ये सब नहीं चलेगा यार, मत करो ये चीज, ठीक है। आप इस तरह बोल के ना उनका नाम खराब कर रहे हो एक तरह से, सीधी बात ये है। हाँ चलो खैर नेक्स्ट आगे बढ़ता हूं मैं। तो भैया इसके बाद अब बहुत हो गया यहां पर, अब मैं एक बार सबको जो है वाइंड अप कर देता हूं, ध्यान से देखना। हमने देखा WORK done by force F होता है integration of F dot DS.
ठीक है, ठीक है सर। दूसरा ये हमको पता है कि सर वेलोसिटी जो होती है ना वो होती है सर dx बाई dt। मैंने कहा ठीक है भाई साहब, तो अगर मैं dx की वैल्यू यहां पर पुट कर दूं, या मैं अगर सपोज बोलूं f डॉट dx लिख देता हूं थोड़ी देर के लिए, ठीक, अगर पार्टिकल ओनली x में चल रहा है तो, तो ध्यान से देख, कभी अगर जरूरत पड़ी थी आप WORK डन ये भी लिख सकते हो, WORK डन बराबर integration of F dot B into dt। इस बात का भी ध्यान रखना, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट को जो है हम लोग v dt लिख सकते हैं। सर इस पे सवाल कैसे आता है? मैंने कहा देख, इस पे सवाल ऐसे पूछा जा सकता है कि मैं तुझे बोल दूं यार वेलोसिटी बराबर टू टी स्क्वायर है, ठीक है, तो मास बराबर दो किलोग्राम है। छोटा सा सवाल हम लोग लेते हैं, ध्यान से देखना। मैं जानना चाहता हूं टी बराबर जीरो से टी बराबर दो सेकंड तक work done by all the forces बता दो कितना होगा। पहला मेथड ध्यान से देखना, मेथड नंबर वन, तू बोलेगा सर टी बराबर जीरो पर वेलोसिटी जो है वो जीरो है, ठीक सर टी बराबर दो सेकंड पर अगर आप वेलोसिटी निकालना चाहते हो तो टी की वैल्यू दो पुट कर दे, दो दूनी चार दूनी आठ, तो यहां पर वेलोसिटी आठ आ जाएगी। तो इसका मतलब आप लिख सकते हो कि सर काइनेटिक ENERGY इनिशियल है जीरो और काइनेटिक ENERGY फाइनल है मेरे भाई हाफ एम वी स्क्वायर बराबर आ जाएगा चौसठ। बात समझ में आ रही है? और अगर सपोज ये चौसठ आ गया तो मैं तुझसे पूछूं कि WORK डन कितना होगा, तुम बोलोगे work done by all the force बराबर change in kinetic energy, final kinetic energy minus initial kinetic energy. सबसे बढ़िया रिलैक्सिंग मेथड तो यही होता है कि आप इनिशियल स्पीड निकाल लो, फाइनल स्पीड निकाल लो, वैल्यू पुट करो, चेंज इन काइनेटिक ENERGY निकालो, that will be the work done by all the forces. और कुछ बच्चे ऐसे भी करते हैं कि सर देखो हम तो इसको ऐसे लिखेंगे, WORK डन बराबर integration of F dot V dot D T. Sir F की वैल्यू होती है एम इंटू ए और वी को वी रहने दो इंटू डी टी। अगर अपन यहां पर वैल्यूज पुट करें तो ध्यान से देख, मास कितना है दो kilogram, acceleration velocity two T square है, इसको डिफरेंशिएट करेगा तो एक्सेलरेशन आ जाएगा फोर टी और वेलोसिटी की वैल्यू टू टी स्क्वायर लिख दो इंटू डी टी। सर चुपचाप आपने वैल्यू पुट कर दी और यहां पर इसको कर दो इंटीग्रेशन फ्रॉम जीरो टू टू। अगर तू यहां से इंटीग्रेट करेगा तो चार दूनी आठ दूनी सोलह बाहर निकल के आ गया T square into T, T Q, T Q का integration T Q by four, limit रखेगा टू की power फोर बाई फोर, जो कि अगेन निकल के आ गया चौसठ। मैंने बहुत पेशेंसली ये सवाल कराया है, वो इसलिए कराया है क्योंकि यहां पे तो लिख सकता है jee 2023। सवाल बहुत सिंपल है, लेकिन कम से कम, कम से कम छह सात बार ये आ चुका है पिछले दो तीन सालों में, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि यहां पर ये छोटा सा सवाल आपसे गलत नहीं होना चाहिए। मैं इतनी देर यहां पढ़ाने लग गया यार, तुम लोग फिर से स्पैमिंग करने लग गए। ओ भाई क्लास के समझदार लोगों, पढ़ाकू लोगों, पेलो ना पकड़ के कोई यहां पर अगर इस तरह की हरकत कर रहा है तो फ्रीडम है मेरी तरफ से पूरी। हाँ बिल्कुल स्तुति गौड़ बहुत बढ़िया, हाँ बिल्कुल पेलो, ठीक है, बिल्कुल बेटा भगवान जी का नाम एक बार लो, ठीक है, स्टार्ट काम शुरू करने से पहले, और फिर अपना इनपुट दो बेटा, ठीक है। मेहनत नहीं करोगे तो भगवान जी मदद नहीं करेंगे, सीधी सच्ची बात है, हाँ ठीक है। और इस तरीके से सबसे बड़ी बात, आप इस तरह स्पैमिंग करके अगर बच्चे को, जो पढ़ने वाले बच्चों को अगर परेशान करोगे तो भगवान जी तो पहले ही बोल देंगे साले तेरा सिलेक्शन होगा भी तो फिर भी ना होने दूँगा मैं। हाँ बात समझ में आ रही है? या तो आप लोग सच में भगवान को नहीं मानते हो, सीधी बात यह है, सच में नहीं मानते हो, ठीक है। और अगर आप मानते हो तो जो यहाँ पर बच्चे पढ़ रहे हैं, हजार, डेढ़ हजार, दो हजार जितने भी पढ़ रहे हैं, तो उनको पढ़ने दो ना बेटा, फिर उनको क्यों परेशान कर रहे हो, ठीक है। आप अपनी साधना कहीं और जाके करो, या पढ़ने दो, ठीक है, हाँ। और बाकी जो अच्छे बच्चे हैं पेलो सालों को जो भी इस तरह के आते हैं, इनफैक्ट आपको तो हमारा प्रोटेक्टर बनना चाहिए, ठीक है। वो दोनों लोग जो थे, तीन चार लोग जो कर रहे हो, आप अगर सच में गॉड में बिलीव करते हो ना, तो यहाँ इतने सारे बच्चे पढ़ रहे हैं, आपको वहाँ पे बैठ जाना चाहिए लठिया लेके कि कोई स्पैमिंग करेगा तो हम उसको पेलेंगे, आप सारे बच्चे पढ़ो। आपको तो ये रोल अदा करना चाहिए, ठीक है। चलो हम आपको एक मौका देते हैं, पूरी क्लास, और हम आपको एक मौका देते हैं कि क्लास में कोई भी स्पैमर्स आएगा तो आप लोग जो है, आप जो भी चार पाँच लोग जो, अ, अ, जो है भगवान को इतना मानते हो, तो आप उनको पकड़ के कूटना, ताकि हम सब लोग अच्छे से पढ़ सके। और फिर जब हमारा सिलेक्शन हो जाएगा ना, तो हम आपको बहुत दुआ देंगे, हम भगवान से प्रार्थना करेंगे कि आपको खुशियाँ ही खुशियाँ मिले। आप हमारा ये काम कर दो, हम फिर ये काम कर देंगे, ठीक है। हाँ, मेरा बस चले तो मैं स्पैमर कोई जो है <laughs> कोई बात नहीं, ठीक। चल पहली चीज होगी। दूसरी एक बच रही है यहाँ पर सर power, ध्यान से देखना power, इसको भी खत्म करते हैं और फिर PYQs लगाएँगे हम लोग, ठीक। बेसिकली होता यह है, ध्यान से देख कि मैं अगर बोलूं कि एक ब्लॉक यहाँ पे था एम मास का, ठीक, और एच हाइट ऊपर मैं इसको लेके गया, लेके गया, लेके गया, लेके गया और मैंने यहाँ पे ले जाके रख दिया, ठीक है। मैंने जानना चाहा यार, मैंने सपोज ये, ये, ये यहाँ पे था, इसको उठा के मैंने यहाँ ले जाके रख दिया, तो मैंने कितना WORK डन किया। मेरा प्रश्न ये है, ये पहले यहाँ पे रखा हुआ था, एच हाइट ऊपर लेके गया तो मैंने कितना WORK डन किया। तो आप बोलोगे sir work done by gravity plus work done by me बराबर चेंज इन काइनेटिक ENERGY. आप ऊपर लेके गए हो एच, तो work done by gravity is minus M G H, sorry हाँ minus M G H, work done by me पता नहीं कितना है, चेंज इन काइनेटिक ENERGY रख दिया, मतलब final velocity zero, initial velocity zero, तो ये जीरो, तो WORK डन बाय मी निकल के आ गया एम जी एच। ठीक है सर, मतलब अरे भाई कार्टून वर्ल्ड मत कर यार, कार्टून वर्ल्ड यार ऐसा मत कर, तू बहुत परेशान कर रहा है जो भी तू है, अच्छी बात नहीं है बेटा, अच्छी बात नहीं है।
ठीक है, सब लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं और तू यहाँ पर आके डिस्टर्ब कर रहा है। तेरे माँ बाप ने क्या तुझे इतना भी नहीं सिखाया क्या? है क्या तेरे माँ बाप ने इतना भी नहीं सिखाया तेरे को? है लग रहा है तुझे पैदाइशी, तुझे ज्ञान, तुझे जो, जो संस्कार मिलने चाहिए थे वो तुझे मिल नहीं पाए हैं। चुपचाप निकल जा, वरना यहाँ पे मिल जाएँगे तभी ऐसे संस्कार। हाँ सर, इस चैप्टर का वेटेज क्या है बेटा? बहुत वेटेज है, बहुत सवाल आते हैं इससे, 15-20 सवाल आ जाते हैं। पिछले साल 20 सवाल आए हैं टोटल, बीस नहीं 40 सवाल आए हैं पिछले साल टोटल, टोटल। ठीक है, चलो लौट के वापस आ, पढ़ाने नहीं दे रहा यार, अच्छा खासा टाइम यहां पर वो करवा। ए, इधर आओ, इधर, सब लोग इधर आओ, ध्यान से देख, ध्यान से देख। केस नंबर 1, ठीक है, ये ब्लॉक यहां पे रखा हुआ है, मैं इसको एच हाइट ऊपर लेके गया, यहां पे मैंने कितना WORK डन किया, प्लीज टाइप, सब लोग आंसर टाइप करो, मैंने कितना WORK डन किया, प्लस एमजीएच। ठीक है, केस नंबर 2, एक बार तो मैं इसको लेके गया आराम आराम से, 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 ठीक। तो मैंने एमजीएच WORK डन तो किया, लेकिन ये एमजीएच WORK डन करने में सपोज मैंने 20 सेकंड लगा दिए, और 20 सेकंड में मैंने बोला भाई साहब एमजीएच WORK डन किया, सपोज एमजीएच की वैल्यू मैं 100 मान लेता हूं, केस नंबर 1। दूसरा केस, मैंने इसको एच हाइट ऊपर ले जाने में बहुत स्पीड से ले गया और 5 सेकंड में लेके चला गया मैं। अब मैं तुझसे बोलूं कि अब 5 सेकंड में अगर एच हाइट ऊपर लेके गया हूं तो मैंने अब कितना WORK डन किया है, तो अभी भी आप आंसर बोलोगे एमजीएच। बोलो क्या बात समझ में आई? ठीक, मैं फिर से बोल देता हूं, एक केस में तुम आराम आराम से, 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 आराम आराम से लेके जा रहे हो, और एक केस में आप थोड़ा स्पीड से लेके जा रहे हो, तो दोनों ही केस में लेके तो एच ही गए हो ना, दोनों ही केस में WORK डन बाई जो आपने WORK डन किया है वो तो मेरे भाई एमजीएच ही है, परंतु दोनों में अंतर है। इसमें आपने जो काम किया है बहुत देर में किया है और इसमें वही काम आपने बहुत जल्दी कर दिया है। तो बेसिकली सारा खेल तेरा यहीं पर है कि सेम WORK डन किस रेट से कर रहे हो वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो बोलते हैं ना कि भाई साहब एक जो है सपोज एक, अ, कमजोर लड़का है, ठीक है, और एक जो है हट्टा कट्टा लड़का है। एक कमजोर लड़कों को हमने भैया 50 किलो का कट्टा दे दिया, बोले जा छत पे रख के आ जा, ठीक, वो लेके गया, उसने छत पे ले जाके रख दिया, ठीक। सपोज उसने WORK डन किया एमजीएच, फिर हमने क्या किया, एक तगड़े बंदे को बोला, मैंने कहा जा भाई जा जल्दी लेके रख, रख के आ जा तो इस पूरे कट्टे को 50 किलो को, उसने उठाया, दौड़ा दौड़ा गया और एकदम रख के आ गया। तो अगर हम ये बात करें किसने ज्यादा WORK डन किया, तुम बोलोगे सर WORK डन तो दोनों ने सेम ही किया है एमजीएच, लेकिन अगर मैं ये बोलूं कि सर जो तगड़ा बंदा था, जो ताकतवर था, सर उसने तो एमजीएच वाला WORK डन तो बहुत जल्दी कर दिया ना, तो इसका मतलब तो जाहिर सी बात है वो तो हमारे लिए अच्छा है, तो आप ऐसा क्यों बोल रहे हो कि सर सेम WORK डन किया? तो मैंने कहा देख WORK डन तो सेम ही है, वो टैलेंटेड है, वो ताकतवर है, क्योंकि उसने सेम WORK डन को बहुत कम समय में एक तरीके करके दे दिया। तो इस बात को एक तरीके से समझने के लिए हमने फिर एक नया टर्म निकाला जिसका नाम था power. power होता क्या है? power होता है rate of being WORK done, मतलब D W by D T. सीधी सच्ची बात यह है, ठीक। आपने WORK डन किया है, किस रेट से किया है, उसको हम लोग बोलेंगे power. और ध्यान से देख के बताना, dw को मैं ऐसे लिख सकता हूं सर, ये हो जाएगा F dot D S by D T. बोलो हां या ना, या देसी भाषा में समझते हैं तो थोड़ा सॉरी सॉरी मैं थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड कर दिया कि सर P बराबर dw by D T, मतलब छोटे से टाइम ने आपने कितना छोटा सा WORK डन किया। और ये जो dw है, क्या dw को मैं f डॉट ds भी लिख सकता हूं बाई dt? चेक करके देखो, ds by dt will become velocity, तो power निकल के आ गया तेरा f डॉट v। तो बेसिकली ये सारी कहानी छोड़ो, यहां पे power की बेसिकली जो कहानी है, power क्या होता है, सीधा एक फॉर्मूला तुझे याद रखना है, power is F dot V. यहां पर मैंने कौन सा डेफिनेशन इस्तेमाल किया, dw बराबर F डॉट ds। तो मुझे एक बात बताओ, power बराबर F डॉट D में F क्या होना चाहिए, कांस्टेंट होना चाहिए या वेरिएबल होना चाहिए? प्लीज ट्राई इट, बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से, टाइप करो सारे लोग। अब एक कौन है, लग गई लग गई है, फिर से स्पैमिंग करने आ गया है, हैं? आज सच बताऊं मैं, मैं ऑनलाइन क्लास में, अ, मैं, अ, जो है, अ, क्लास लेने के बाद मुझे सच में एहसास हुआ कि इस तरह की जनता भी एग्जिस्ट करती है, ठीक है, कि हम लोग यहाँ पे पढ़ रहे हैं और वो, वो कुछ भी टाइप किए जा रहा है, ठीक है। बहुत बढ़िया, बच्चों ने सवाल देना जवाब दे दिया। सर फोर्स कांस्टेंट होना चाहिए, तो मैं बोलूं कांस्टेंट हो तो भी चलेगा, वेरिएबल हो तो भी चलेगा। ये सबसे ज्यादा बच्चों को डाउट रहता है कि power बराबर एफ डॉट बी ये हम लोग कब लगाएंगे, कांस्टेंट फोर्स के लिए या हमेशा? तो याद रखना कि power बराबर एफ डॉट बी आप हमेशा लगाओगे, हमेशा लगाओगे, चाहे कांस्टेंट हो चाहे वेरिएबल हो। सर क्यों हमेशा लगाओगे? क्योंकि मैंने कहा ये दे सर डी डब्ल्यू बराबर एफ डॉट डी एस, ये कब होता है? ये तो हमेशा होता है, ठीक। dw बराबर एफ डॉट डी एस तो हमेशा ही होता है ना। हां, अगर मैं बोलूं कि एफ कांस्टेंट है, तब आप बोलोगे ना कि सर फोर्स कांस्टेंट हो गया है, तो dw बराबर एफ डॉट ds में अगर अपन दोनों तरफ इंटीग्रेट करें तब ये फोर्स बाहर निकल के आता था और एफ डॉट डी बन जाता था WORK डन, तब तुम्हारा नेट आता था। मैं तो भैया छोटा सा WORK डन बोल रहा हूं dw, तो dw बराबर एफ डॉट ds ये तो हमेशा ही है, ठीक, तो जब डी डब्ल्यू बराबर एफ डॉट डी एस हमेशा है, तो यहां डी डब्ल्यू की जगह वैल्यू पुट कर F dot D S by D T, तो चेक करके दे, तो यहां पर हल्का फुल्का तुझे आइडिया लग गया होगा कि D S by D T is velocity. तो इसका मतलब यहां पर जब भी कभी तुझसे पूछा जाएगा कि सर power बता दो, तो सीधा सच्चा आंसर देगा power will be F dot B. बोलो क्या ये बात समझ में आई? जल्दी मिनट से पहले आई या नहीं आई? आ गई हो तो हार्ट का साइन बना दो प्लीज सब लोग जल्दी से। थोड़ा मैं स्पीड बढ़ा रहा हूं भाई, हम थोड़ा पीछे चल रहे हैं टाइम के हिसाब से। मेरा टारगेट है साढ़े दस ग्यारह तक लेक्चर खत्म हो जाना चाहिए पूरा। बोलो जल्दी से, ठीक है, टाइप करो आप लोग, सब हार्ट, सब लोग हार्ट टाइप करते रहो, स्पैमर अपने दिखेंगे ही नहीं। बहुत ही बढ़िया, ठीक। तो अब यहां पर तू बोलेगा सर power बढ़ा, अब जैसे क्वेश्चंस में कहते क्वेश्चन ये देखना, मैं तुझसे ये वाला सवाल ले ले, ये वाला, ठीक है, ये वाला सवाल क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है, कहां गया, कहां गया, कहां गया, कहां गया, कहां गया, ये वाला। मैं बोलूं कि जब ये बंदा यहां पहुंचा था तो इसकी फाइनल वेलोसिटी 120 थी, तो बताओ इस इंस्टेंट पर power supply by the F naught कितना होगा? तू बोलेगा sir power supply F naught, sir आगे की तरफ फोर्स, फोर्स लगा 100, सर 100 आगे और वेलोसिटी भी आगे, 100 इंटू रूट एक सौ बीस। This is the power supply by the force. ये है बेसिकली कहानी। एक सवाल कर ही लेते हैं हम लोग यहां पर, तो power भी हम लोग यहां पर, भैया एक ग्लास एक कप और ले आइएगा, ठंडा हो गया था, मुझे ध्यान नहीं रहा था पढ़ाते पढ़ाते, ठीक। सपोज मैं यहां पर एक क्वेश्चन दूं, मैं तुझे बोलूं सर ये है 10 किलोग्राम और आगे सपोज आपने फोर्स लगा दिया इस पे, सपोज एग्जांपल के तौर पे 100 न्यूटन का, फ्रिक्शन कोएफिशिएंट म्यू बराबर 0.2 है, ठीक है, या 0.4, पुराना ले लेते हैं, पुरानी कहानी। मैं जानना चाहता हूं कि टी बराबर 0 पे power by friction, power supply by F naught कितना होगा, आप ये बताओ, ठीक है। तो power पॉजिटिव भी हो सकता है बेटा, निगेटिव भी हो सकता है, क्योंकि ये क्या है एक तरीके से ये डॉट प्रोडक्ट है, ठीक। यार आप ना पढ़ाने नहीं दे रहे हो यार, क्या करें, हैं? आईआईटी नमन, ठीक है, और जो भी लोग हों इस तरह के और भी हैं, ठीक है, और नहीं ब्लॉक नहीं कर सकते, ठीक है, हाँ, ये जो भी लोग हैं जो यहाँ पर पढ़ाई को डिस्टर्ब कर रहे हैं, आ, सच में अगर गॉड इज रियली एग्जिस्ट, भगवान अगर सच में एग्जिस्ट करते हैं, तो हम सब लोग ही उनसे प्रार्थना करते हैं, if you really exist तो इनके साथ ज़रूर कुछ ऐसा हो जाए दस दिन, पंद्रह दिन, बीस दिन के अंदर कि इनको समझ में आ जाए कि ये लोग इतने सारे बच्चों के साथ बहुत गलत कर रहे हैं। और अगर इनके साथ ऐसा नहीं होता है that means फिर ये सब फालतू की बातें हैं, ठीक है। मैं तो ये बोलूँगा सच में, सच में जितने लोग अच्छे बच्चे यहाँ पर पढ़ रहे हैं, ठीक है, आप सभी जो है आप अब जो है प्रार्थना कीजिएगा। अब इनके लिए दिल से अच्छी बातें नहीं निकलती है, अब इनके लिए दिल से बुरी बातें निकलती है, ठीक है। We all are human beings, हम कोई यहाँ पर इतने बड़े लोग नहीं है कि आप हमें कंटिन्यूसली डेढ़ घंटे से परेशान किए जा रहे हो, परेशान किए जा रहे हो, परेशान किए जा रहे हो, पढ़ा पढ़ने देने ही नहीं दे रहे हो, ठीक है। कोई बच्चा डाउट पूछना चाह रहा है तो वो डाउट हम तक आने ही नहीं दे रहे हो, ठीक है। तो और आपको हम कम से कम बीस बार बोल चुके हैं इस बात को लेके कि आपको जो करना है आप बाहर जाके करो, आप यहाँ पे आके हमारा पढ़ाई का माहौल क्यों ख़राब कर रहे हो, ठीक है। यहाँ एक तरफ तो लड़कियों को बहन बोलते हो, दूसरी तरफ जो है उस तरह की बातें कर रहे हो आप, ठीक है। और वो बैठ के अगर यहाँ पर पढ़ रही हैं तो आपको उसमें भी तकलीफ हो रही है, ठीक है। आप बहुत दोगले इंसान हो, आप किसी के सगे नहीं हो सकते। आप जब जिन भगवान का नाम लेके यहाँ पर स्पैमिंग कर रहे हो, ठीक है, जब आप उनके सगे नहीं हो, जाहिर सी बात है, ठीक है, आप बहुत ही अच्छी बात नहीं है ये, अच्छी बात बिल्कुल नहीं है। तुम्हारे लिए मजाक हो सकता है, उस बच्चे से पूछ जिस बच्चे का दस दिन के बाद पेपर है, तुम्हारे लिए मजाक हो सकता है ये, क्योंकि तुम्हारा ये बिजनेस है और आप इस बिजनेस को चलाने के लिए एक भोला भाला यहाँ पर प्लेटफॉर्म मिला आपको, तो आप यहाँ पर आ गए हो क्योंकि आपको पता है कि यहाँ पर बहुत सारे बच्चे लाइव पढ़ रहे हैं, ठीक है। आपको अपना बिजनेस करना है, आप करो, कहीं दूसरी जगह जाके करो, ठीक है। आप अपने लेवल के बंदों से बात करो ना, तुम्हारी औकात है तो तुम फिजिक्स में बात करो ना हमसे, तुम्हारी औकात है तो फिजिक्स में बात करो ना हमसे। आपका जेनर अगर पॉलिटिक्स है तो आप वहाँ बात करो ना कि जहाँ आपको आपके जैसे लोग मिले। बात समझ में आ रही है? आप वहाँ जाके बात करो, ठीक है। यहाँ फिजिक्स के बारे में बात करो ना, या पढ़ाई के बारे में बात हो रही है, इतने ब-, ब-, सारे बच्चे बेचारे शांति से पढ़ रहे हैं, टाइप कर रहे हैं चीज़ें, क्वेश्चन डाउट पूछने की कोशिश कर रहे हैं, आप उनका डाउट हम तक नहीं आने दे रहे हो, हैं? गलत बात है, बहुत गलत बात है। ये रॉन्ग नंबर है, ये रॉन्ग नंबर है, कोई इनकी फिरकी ले रहा है, ठीक है, सच में रॉन्ग नंबर है। हाँ।
हॉर्स power क्या होता है बेटा, अभी बताऊंगा हॉर्स power क्या होता है। हम्म। और अगर आप किसी दूसरी कोचिंग इंस्टीट्यूट से भेजे गए हो, ऐसा भी सुना है मैंने, मुझे नहीं पता, ठीक है, मैं इस फील्ड में नया नया हूँ, लेकिन मुझे मेरे दोस्तों ने बताया है कि PW प्लेटफॉर्म पे जब एक साथ लाइव इतने बच्चे पढ़ रहे होते हैं, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार, पाँच सौ, आठ सौ, सात सौ, तो बाकी इंस्टीट्यूट की को अच्छा नहीं लगता है, या इंस्टीट्यूट को तो अच्छा लगता है, लेकिन जो बच्चे उस इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे होते हैं उनको ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है, क्योंकि हर बच्चा अपने इंस्टीट्यूट से अटैच हो जाता है, मैं इस चीज़ को समझता हूँ, तो इसलिए वो लोग जाके पढ़ाई ख़राब करने आ जाते हैं। इन बोथ द केसेस ये चीज़ अच्छी नहीं है, ठीक है। अगर आपको कंपटीशन करना है तो आप हेल्दी कंपटीशन करो बेटा। आपको पढ़ने पे फिजिक्स में आए तो फिजिक्स में पूछो ना डाउट। मैं तो तब मानूं कि आप मुझसे यहाँ ऐसा डाउट पूछ लो कि जो मैं बता ही ना पाऊँ। आप ऐसा डाउट पूछ लो कि जो यहाँ पर जितने बच्चे पढ़ रहे हैं उन सबको सारा डाउट उनको क्लियर हो जाए, उनको सच में फील आ जाए। आप ऐसा डाउट पूछो जो साला आज तक किसी ने पूछा ही ना हो किसी से। आप ऐसा डाउट पूछो जो पूरे चैप्टर को कवर कर दे, देन मैं पूछूं, तब मैं मानूंगा ना कि हम आप सच में एक क्लास के हिसाब से चल रहे हो, है ना। अच्छी बात नहीं है, ठीक है। ये power पता है पाँच मिनट का आर्टिकल है, पाँच मिनट का, ठीक है, उसको तुमने पच्चीस मिनट करवा दिया इतनी देर में, इतना टाइम थोड़ा ना लगता है। अब मुझे समझ में आ रहा है क्यों राजवंश सर ने बोला होगा, क्यों वो गुस्सा हुए होंगे, क्योंकि राइट नाउ मेरा मेंटल स्टेट भी यही कह रहा है कि जा यार, जा सलीम, ये यहाँ पर गलत जगह पढ़ा रहा है तू। और इस केस में मैं बता रहा हूँ, ठीक है, सबसे पहला फर्ज बेटा आप लोगों का बनता है जो अच्छे बच्चे हैं। पीपीटी आपको दे दी जाएगी, आप लोग वहां पर ऐसा कोई आए पकड़ के कूट दो उसको। कंट्रोल भी अगर वो दबा सकता है तो कंट्रोल भी आप भी दबा सकते हो। आप भी एक हार्ट वाला कोई मैसेज भेज के ton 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 कर सकते हो, सुनते रहो टन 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 टन, सुनते रहो टन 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 टन, सुनते रहो टन टन। जब भी स्पैमर्स आए आप ये चीज करो, ठीक है। हाँ, ये बातें यहाँ अच्छी नहीं लगती हैं, इस प्लेटफॉर्म पे ये बातें अच्छी नहीं लगती हैं, ठीक है। हाँ, मेरे लिए सब बॉयज बराबर हैं, मेरे लिए सब लड़कियां बराबर हैं। एक टीचर के लिए उनका जो स्टूडेंट होता है उसमें वो ना ही कोई उसकी जो है अमीरी गरीबी जात पात जेंडर वो कुछ नहीं देखता है, उसके लिए सब बराबर है। उसके लिए बस वो उसका फेवरेट होता है जो टीचर की बात मानता है। जो बच्चा सिंसियरली टीचर की बात मानता है वो उसका फेवरेट होता है, चाहे उसके मार्क्स ज़्यादा आए या कम आए, दैट्स अ डिफरेंट थिंग।
यस, हाँ, मेरा काम पढ़ाना है, यही मेरी पूजा है बेटा। बचपन में पढ़ते थे ना, कर्म ही पूजा है, ठीक है। हम यहाँ पर अपनी प्रेयर कर रहे हैं, आपका काम पढ़ने का है, आप यहाँ पे पढ़ रहे हो। और जो बाकी लोग हैं जिनको स्पैमिंग करनी थी, क्या आपकी ये पूजा है कि आप जाके स्पैमिंग करोगे? I don't think होनी चाहिए। हम सब लोग अपना काम कर रहे हैं बेटा, मत करो ऐसा, ठीक है। इस तरह की बातें अच्छी नहीं लगती, ठीक है ना। चलो पढ़ने यहां से स्टार्ट करते हैं, ठीक। तो मैं अगर यहां से पूछूं कि भैया power बता दो, तो देख power ना दो तरह से पूछी जाती है, एक होता है इंस्टेंटेनियस power, एक होता है एवरेज power. अगर मैं बात करूंगा इंस्टेंटेनियस power तो उसकी वैल्यू होती है एफ डॉट पी। कभी-कभी हम लोग एवरेज power भी पूछ लेते हैं, उसकी वैल्यू होती है पी डॉट डी टी बटे इंटीग्रेशन ऑफ डी टी। ये एवरेज का फॉर्मूला बेटा तूने हर जगह पढ़ा होगा, जैसे एवरेज करंट हम लोग पढ़ते हैं integration of I D T बटे इंटीग्रेशन ऑफ डी टी, उसी तरीके से जैसे एवरेज वेलोसिटी पढ़ते थे सेम है, जैसे आप लोग मैथमेटिक्स में पढ़ते थे कि integration of Y D X बटे इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स, वही कहानी यहां पर है। एक बच्चे ने पूछा सर हॉर्स power क्या होता है, तो मैं बता देता हूं, वन हॉर्स power की वैल्यू आपको याद होनी चाहिए, वो होती है सेवन फोर्टी सिक्स वाट। उसने बड़ा अच्छा डाउट पूछा कि कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपने power तो निकाल ली हो और आंसर वाट में निकाला हो और आपको यह नहीं पता हो कि सर वन एचपी का वाट के साथ कन्वर्जन क्या होता है, तो अच्छा खासा सवाल वहां पे निपट जाता है। JEE Advanced में जब भी कभी सवाल आएगा, JEE Advanced एक गिवन करके देती है, लेकिन JEE Mains कभी पीठ पीछे बाहर कर देती है इस बात को लेके, ठीक। खैर लौट के वापस आते हैं। तो अब भी अगर सपोज आपसे पूछा जाए इस सवाल में कि सर टी बराबर दो सेकंड पर आप बता दो कि power supply by the, sorry power vector नहीं स्केलर है, power supply by the F naught बता दो कितना होगा, ठीक। आप चुपचाप बोलोगे sir power will be F naught का डॉट प्रोडक्ट वेलोसिटी के साथ। अब एफ नॉट कितना है हंड्रेड, तो मुझे दो सेकंड पर वेलोसिटी निकालनी पड़ेगी। उसके लिए सर पीछे की तरफ फ्रिक्शन कितना है, पीछे की तरफ फ्रिक्शन है सर चालीस, तो इसका एक्सेलरेशन आगे की तरफ हो जाएगा सौ माइनस चालीस साठ, तो आगे की तरफ एक्सेलरेशन हो जाएगा छह, तो मैं बोल सकता हूं एक सेकंड में वेलोसिटी छह बढ़ेगी तो दो सेकंड में वेलोसिटी बारह हो जाएगी क्योंकि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, तो तू लिख देगा सौ गुणा बारह। वहीं अगर मैं power बाई फ्रिक्शन पूछूंगा तो फ्रिक्शन मेरे भाई पीछे की तरफ है, वेलोसिटी आगे की तरफ आ जाएगी दो सेकंड के बाद, तो मैं बोल सकता हूं सर चालीस और वेलोसिटी आगे की तरफ है और आगे की तरफ वेलोसिटी कितनी है सर बारह है, और यहां पे साइन आप लगा दोगे कौन सा, माइनस साइन, खत्म कहानी। मतलब power जो पॉजिटिव भी आ सकती है निगेटिव भी आ सकती है, वो डिपेंड्स कि आप जो है कहां पर किस वक्त पूछ रहे हो। कि जैसे आपको याद है ना ताड़ा ताड़ी नहीं करते थे, पहला सेंटेंस जिस फोर्स का WORK डन पूछा है आप उसी पे एक तरीके से, जिस फोर्स का WORK डन आपने पूछा उसी पे फोकस करते थे, बिल्कुल उसी प्रकार यहां पर भी आप वही काम करोगे कि जिस, ठीक है, जिस फोर्स की power पूछी है आप केवल उसी पे फोकस करोगे, बाकी फोर्सेस को क्या कर जाओगे भाई साहब, भूल जाओगे। क्लियर है यार? ये फिर शुरू हो गया ना ये, <laughs> चलो आप कूटो तुम लोग, बहुत बढ़िया, शाबाश। बाकी लोग हार्ट बना के उसको पेल रहे हैं, बिल्कुल पेलो पेलो, जबरदस्त तरीके से पेलो, ठीक है। हाँ बिल्कुल। क्या power की चीज क्लियर हुई? power का मतलब बेसिकली यही होगा, मैं एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देता हूं, ध्यान से सुन। बेसिकली power पूरी फिजिक्स में छह सात जगह जाती है, मैं एक एक जगह बोल देता हूं। मैकेनिक्स में हम लोग power बोलते हैं rate of being work done, किस रेट से WORK डन हो रहा है, ठीक। तो यहां पे स्टाइल मार्कर में यह भी लिख सकता हूं, ध्यान से देखना, सब P बराबर D W by D T, इसका मतलब डी डब्ल्यू बराबर पी डी टी, ठीक। तो WORK डन अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप बोलोगे integration of P D T और work done by all the force equal to क्या होता है, चेंज इन काइनेटिक ENERGY. मेरे भाई इस पे भी सवाल पूछा गया है कि यहां पर दे दिया जाएगा power और यहां पर दे दिया जाएगा टाइम, और इसका जो एरिया होगा, एरिया, वो एरिया चेक करके देखो, integration of P D T, integration of P D T क्या दे देगा भाई साहब, यहां पर इसका जो एरिया निकल के आएगा वो दे देगा work done by all the force, या वो आपको दे देगा change in kinetic energy. Clear है? ओके, बहुत ही बढ़िया, शाबाश भाई, अरे बहुत ही बढ़िया, ऐसे हार्ट बनाते रहो, ठीक है, ऐसे ही हार्ट बनाते रहो, ऐसे ही हार्ट बना। बात सच है यार, जो यहां पर इतनी देर से अल्लाह अकबर टाइप कर रहा है वो वो गॉड को मान ही नहीं सकता यार, वो कायदे में वो सच्चा इंसान है ही नहीं, वो एक तरीके से यहां पर स्पैमिंग करने आ गया है, ठीक है। हाँ वो वो हिंदुस्तान, मैं तो बोलूंगा हिंदुस्तान का तो होगा ही नहीं साला, वो किसी दूसरे देश से आ गया है, ठीक है। और तुम्हें तो पता ही है दूसरे देश वालों के लिए हमें कितना पकड़ के कूटते हैं हम लोग, पेलो साले को उसको, तबीयत से पेलो उसको, ठीक है, ये जो भी है गलत बात है बेटा, ऐसी बात फिर से वो टाइप करने में, अभी अब तू देख रहा है बेशर्मी की हद देख, इतना समझाने के बाद भी वो अभी तक वो टाइपिंग रोक नहीं रहा है। हाँ बहुत बढ़िया, तुम लोग हाथ चालू रखो टपाश, हाथ चालू रखो टपाश, हाथ चालू रखो टपाश, हाथ चालू रखो टपाश, बिल्कुल। चलो अगर ये बात समझ में आ गई है, ठीक है, I hope तो यहां पे समझ गया है P डॉट डी टी, ये इधर है power, इधर टी है, तो यहां पे दो बातें तो याद रखनी है, प्रेशर, सॉरी प्रेशर निकल रहा है जवान से, power और टाइम का ग्राफ जो एरिया अंडर कर्व देगा वो तुझे WORK डन बाई जो है फोर्स देगा या चेंज इन काइनेटिक ENERGY देगा, ठीक। अगर तुम लोग यहां पर थोड़ा सा सपोर्ट करो तो क्या power पूरी मैकेनिक्स के अलावा पूरी फिजिक्स की power को मैं एक बार रिलेट करने की कोशिश करूं, क्योंकि power ऐसा चैप्टर है जो तुझे हर जगह देखने के लिए मिलेगा। बोलो जल्दी से, क्योंकि ये चीज तुझे जाहिर सी बात है किसी बुक में नहीं मिलने वाली बेटा, सबको मैं इकट्ठा करके तेरे सामने एक्सप्लेन कर सकता हूं अगर तू यहां पर मुझे सपोर्ट करे तो। बोले हाँ सर आप बोल दो जल्दी से, बोलो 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 बोलो, है? यस सर। देख सुन, मैकेनिक्स में power आती है एक यहां पर, ठीक, WORK power ENERGY में। इसका मतलब होता है किस रेट से काम हो रहा है या किस रेट से जो है यहां पर work is being is done, किस फोर्स, जिस फोर्स के बारे में आप बात कर रहे हो वो फोर्स किस रेट से WORK डन कर रहा है या किस रेट से वो ENERGY का ट्रांसफर कर रहा है। बेसिकली power का मतलब हम बेसिकली आप ये बोल सकते हैं it is a kind of rate of flow of energy, ऐसे भी बोल सकते हैं, हर जगह तो नहीं लेकिन कहीं कहीं जगह। जैसे कि मैं अगला एग्जांपल लेता हूं, तुमने ये भी पढ़ा होगा सर रेजिस्टेंस होता है, रेजिस्टेंस के रेजिस्टेंस के थ्रू अगर करंट आई फ्लो कर रहा है तो उसके अक्रॉस जो हीट लॉस होता है वहां भी power लॉस होता था। वहां power लॉस का फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा था आई स्क्वायर इंटू आर। वो जो power लॉस होता है वहां पर ध्यान से सुनना, तो देख power का मतलब ये नहीं है कि power लॉस ही होगी या ENERGY हमेशा ही मिलेगी। ENERGY मिल भी सकती है, ENERGY खो भी सकती है, ENERGY जा भी सकती है, ENERGY आ भी सकती है। किस रेट से ENERGY जा रही है? power. किस रेट से ENERGY आ रही है? एक तरह से power. किस रेट से ENERGY खो रही है? power लॉस। किस रेट से ENERGY गेन हो रही है? power गेन। तो इस तरह की फिजिकल क्वांटिटीज हम लोग डील करते हैं। जैसे सबसे पहले रेजिस्टेंस में हम लोग करंट फ्लो कराते थे आई, और रेजिस्टेंस होता था आर, तो हम लोग power लॉस निकाले थे आई स्क्वायर इंटू आर। इसका मतलब यह है किसी रेजिस्टेंस से करंट आई फ्लो कराओगे, उसके थ्रू जिस रेट से ENERGY लॉस हो रही होगी in the form of heat, वो हम लोग बोलेंगे power I square into R. पहला हम लोग वहां पर पढ़ते थे बैटरी, बैटरी का ईएमएफ ई है और बड़े डंडे से करंट आई निकला तो WORK डन बाय बैटरी होता था E into I, sorry power supply by the battery होता था ई इंटू आई, और WORK डन बाय बैटरी होता था E EMF of the battery into charge flow. तो अगर मैं power के बारे में बात करूं तो power आया था V into आई, तो वहां उसका मतलब यह था कि बड़े डंडे से अगर इस तरफ करंट निकल रहा है तो हम ये बोलेंगे कि power supply by the battery is E into I, जहां ई होता था ईएमएफ ऑफ द बैटरी। तो इस लाइन का यह मतलब निकला कि सर यहां पर बैटरी ENERGY सप्लाई कर रही है, लगातार ENERGY सप्लाई कर रही है, किस रेट से लगातार ENERGY सप्लाई कर रही है उसको हमने बोल दिया था वहां पे power. मतलब वहां पर power सप्लाई हो रहा था, रेजिस्टेंस के लॉस, रेजिस्टेंस के अक्रॉस power का लॉस हो रहा था। तो ये गेम होता है सारा का सारा, बेसिकली ENERGY का लॉस होता है। जब तुम मॉडर्न फिजिक्स पढ़ता है तो मॉडर्न फिजिक्स में भी आ जाता है कि भाई साहब power of source is P. तो इसका मतलब जब वहां से, अ, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जा रही होती है, जब वहां पर रोशनी जा रही होती है, या सोर्स की power पी है, सपोज 100 वाट है, तो उसका मतलब यह हो गया कि एक सेकंड में 100 जूल ENERGY जा रही है चारों तरफ के लिए। अगर मैं कह दूं कि पॉइंट सोर्स है तो सिलेंड्रिकल सोर्स के लिए हम क्या बोलते थे सर, सिलेंड्रिकल शेप में ऐसे ऐसे अगर सपोज उसकी power 100 वाट है तो एक सेकंड में 100 जूल ENERGY जा रही है। तो ये सेम केस हम लोगों ने पढ़ा था कहां पे, मॉडर्न फिजिक्स में। मॉडर्न फिजिक्स फिर हम लोग ये भी निकालते थे कि एक सेकंड में कितने फोटोन जा रहे हैं, पी बटे एच सी बाई लैम्डा। तो ये power आ गई थी तेरी कहां पर, मॉडर्न फिजिक्स में। तो ये है कायदे में। हम जो यहां पर मैकेनिक्स में पढ़ रहे हैं, हम क्योंकि मैकेनिक्स में मेरे भाई WORK POWER ENERGY में हम WORK डन पढ़ रहे हैं, तो किस रेट से WORK डन किया जा रहा है हम उसको बोल देंगे भाई साहब power सप्लाई या power by that force. Clear हुआ तो बता दे सारी चीजें। एक साथ में बोला मैंने, साथ में नहीं लिया, सांस ले लेता हूं मैं अब। क्लियर है? अरे बहुत ही बढ़िया, अरे तो तुमने तो दिल जीत लिया भाई, हार्ट बना बना के, बहुत ही बढ़िया। मतलब तुम समझ गए। अबे तुम एक काम करो, तुम ना कंट्रोल पे रख दो एक छोटा सा पेन या कोई वो रख दो कंट्रोल पे, और पढ़ते पढ़ते ना देख कैसे टपाश टपाश टपाश, ठीक है, हार्ट बना दो बहुत सारा टपाश, जब तक इस पे मन रहे टपाश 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 टपाश, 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 ठीक, ये सब चीजें करते रहो। तो I hope तुम्हें ये सारी चीज समझ में आ गई होगी। अब चलते हैं भाई साहब क्वेश्चन क्वेश्चन की तरफ। सब लोग स्टार्ट।
ध्यान से देखो, क्वेश्चन पढ़ना है आपको, ट्राई करना है। अगले 20 सवाल मैं चाहता हूं 20 मिनट में हो, और फिर अपन जो है छोटा सा ब्रेक लेंगे हल्का सा। ध्यान से देखो जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 1 तुम्हारे सामने ये रहा। पहला, A particle of mass m moves with a velocity इतना, a is a constant, total work done by all the forces during the displacement 0 से d। जब भी कभी ऐसे सवाल मिले सर v बराबर a रूट x है, इसका मतलब सर x बराबर 0 पर वेलोसिटी है 0, और सर x बराबर d पर अगर अपन वेलोसिटी निकालेंगे तो यहां पर निकल जाएगा, निकल के आ जाएगा a रूट d। और अगर अपन इसको सॉल्व करें तो ध्यान से देखना, तुम बोलोगे सर इनिशियली जो काइनेटिक ENERGY है मेरे भाई वो जीरो है, और फाइनल जो काइनेटिक ENERGY है मेरे भाई वो हाफ एम वी स्क्वायर है, half m v square, velocity हो जाएगा sir a square into d. तो ये जो चेंज इन काइनेटिक ENERGY आई है यही आपका हो जाएगा WORK डन बाय फोर्स। समझ में आया तो फायर का साइन बना देना। बोलो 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 जल्दी से। <coughs> आया? बोलो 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 जल्दी से। अब एक काम करो, पेन कॉपी उठा लो भैया, मैं नहीं करूंगा सवाल यार, तुम्हें भी करने मेरे भाई सवाल। बहुत ही बढ़िया, 100%। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, शक्ल देख के बता। उसने बोला पार्टिकल को ऐसे रख दिया, ए पॉइंट पर फ्रिक्शनल ट्रैक है, ए को पुश कर दिया है, find the speed when it reaches at the point B. जब वो यहां पहुंचेगा तो इसकी स्पीड बता दो, यहां से इसको ड्रॉप कर दिया है। तुम बोलोगे जब वो यहां पहुंचेगा स्पीड बता दो, तो हम बोलेंगे सब WORK done by gravity, WORK done by normal बराबर चेंज इन काइनेटिक ENERGY. ठीक, WORK डन बाय ग्रेविटी सर ये 1 मीटर, ये आधा मीटर, एम जी एच नॉर्मल का WORK डन 0 बराबर हाफ एम वी स्क्वायर। कर लोगे सवाल? हाँ या ना, जल्दी बोलो। बहुत ही बढ़िया, शाबाश। फायर बना देना, कर लोगे तो फायर बना देना। यस सर। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन जल्दी से। उसने बोला कि भैया x बराबर t square plus two t है, तो बता दो क्या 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 WORK done by all the forces during इतना। आपको मैं टाइम दे रहा हूं 20 सेकंड का। x दे दिया है, डिफरेंशिएट करके वेलोसिटी निकालो, फटाक से initial kinetic final kinetic energy निकालो, कोशिश करो सॉल्व करने की जल्दी से सब लोग, जल्दी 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 जल्दी, दूसरे ब्रेक का टाइम हो जाएगा फिर। हाँ कोलिजन बेटा सेंटर ऑफ मास में पढ़ा दिया आदित्य आनंद सर ने, हो गया रूट टेन, शाबाश। कैसे निकाला सर? एक्स को डिफरेंशिएट करो वेलोसिटी आ जाएगी sir two t plus two, ठीक है सर। टी बराबर जीरो पर जो वेलोसिटी है वो 2 है, और सर टी बराबर 2 सेकेंड पर जो वेलोसिटी 2 3 4 तो 6 है। सर इनिशियल काइनेटिक ENERGY निकाल लो, फाइनल काइनेटिक ENERGY निकाल लो, सॉल्व करके आंसर निकाल लो, आंसर आएगा इसका 8, करेक्ट है। विनोद, अरे विनोद ने आंसर निकाल दिया सही है, देख रहा है विनोद कैसे आंसर निकाला जा रहा है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन ध्यान से देखो, ये रहा, बहुत अच्छा सवाल है, प्लीज जल्दी से इसको ट्राई करो। यहां पर यह बोला गया है कि एक ब्लॉक है, ठीक है, उस पर दो फोर्स लगे, आगे की तरफ लगा है F1 और F2 लगा है मेरे भाई इस तरफ। Net work done by F1 and F2 पूछा है, और F2 कितने एंगल पे लगा भाई साहब, 30 डिग्री पे लगा हुआ है। और बंदा कहां से कहां गया है, बंदा गया हुआ है कहां से कहां गया है, ओरिजिन से x बराबर 4 पर, मतलब 0,0 से x बराबर 4 का मतलब यह हुआ जैसी x की वैल्यू 4 पुट करेगा y भी 4 आ जाएगा, मतलब 4,4 तक। Work done by F1 and F2 पूछा है। मुझे लगता है बड़ी आसानी से आप यहां पे क्वेश्चन को कर सकते हैं। कर लोगे? बोलो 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 जल्दी से। हाँ, कुछ लोग क्वेश्चन ट्राई करो, कुछ लोग स्पैमर्स को पेलते रहो, ठीक है, पेलते रहो पेलते रहो पेलते रहो पेलते रहो पेलते रहो। हाँ जल्दी से फटाक से सॉल्व करो मिनट से पहले एकदम। Find the work done by F1 and F2। Yup, अबे हार्ट कमा रहे हैं बे, हार्ट बनाओ। 67.7, बड़े चालाक हो भाई साहब, यहां आंसर देख के 67.7 आपने टाइप करना शुरू कर दिया। ठीक है, अच्छी बात है, ध्यान से देखो सर, मैं ये बोलूंगा अगर कभी ऐसा सवाल तुम्हें देखने के लिए मिले, F1 बराबर कितना है भाई साहब, 6, 6 आई कैप, ठीक, बंदा यहां से यहां गया, ये कांस्टेंट फोर्स है, डिस्प्लेसमेंट बराबर 4 I cap plus 4 J cap, तो sir work done by F1 निकल के आ जाएगा, इसका डॉट प्रोडक्ट will be 24। ठीक, अगर मैं बात कर रहा हूं F2 की, तो F2 बराबर हो जाएगा भाई साहब, ध्यान से देखना सर, इधर F2 है, F2 की वैल्यू कितनी है भाई साहब, 8 न्यूटन, इधर 8 है तो इधर हो जाएगा 8 कॉस 30, ऊपर हो जाएगा 8 साइन 30, 8 कॉस 30 कितना हो जाएगा 8 into root three by two, four root three I cap plus four J cap, और डिस्प्लेसमेंट जो है मेरे भाई वो 4 I cap plus 4 J cap है, और दोनों को अगर आप सॉल्व करोगे, डॉट प्रोडक्ट निकालोगे तो WORK डन निकल के आ जाएगा F2 का डॉट प्रोडक्ट डिस्प्लेसमेंट के साथ। जैसी तो डिस्प्लेसमेंट निकालेगा मेरे हिसाब से बड़े आसानी से यहां पे डिस्प्लेसमेंट निकाल सकता है। सॉल्व कर लेना, ये आ गया, ये आ गया, नेट WORK डन पूछा है, दोनों को ऐड कर देना। कर लोगे जल्दी से? बोलो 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 जल्दी से, हार्ट का साइन बनाओ सारे लोग फटाक से। बहुत ही बढ़िया। अब एक काम करते हैं यार, ये बहुत हो गया, PYQs पे चलते हैं थोड़ा सा, ठीक है। ये क्वेश्चन तो हम लोग कर चुके हैं काफी हद तक, ठीक है, ये सारे सवाल तुम कर ही लोगे। जैसे देखिए वाला क्वेश्चन था, ये मैंने क्वेश्चन तेरे को करवाई दिया दूसरे फॉर्म में, मैं पीपीटी में ऐड कर दूँगा, आप इसको ट्राई कर लीजिएगा। यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि जब वो नीचे पहुँच जाएगा तो बता दो भाई साहब वेलोसिटी जीरो हो गई है तो फोर्थ कांस्टेंट बता दो, मतलब फाइनल वेलोसिटी इसने जीरो दे दी है, उसने के पूछ लिया है। ठीक, सेम सवाल है, मैंने तुझे दूसरे फॉर्म में करवा दिया है। उसी प्रकार ये वाला क्वेश्चन है, ये भी क्वेश्चन मैं तुझे करवा चुका हूँ कि मैंने यहाँ पर एक वर्टिकल रॉड दे दी थी, ये two R three R by two है, मैंने डाटा कुछ और मान लिया था, मैंने सेम चीज पूछी है work done by the spring, हमने ये निकाल दिया था, velocity of the ring at reaches the ground, ये सारी चीजें हम लोग पढ़ चुके हैं। ये मैं जो, अ, पीपीटी जाएगी बेटा, पीपीटी में क्वेश्चंस में रख दूँगा, आप इन क्वेश्चंस को जरूर ट्राई कर लीजिएगा बाद में। अच्छे सवाल है, सवाल जल्दी से होते नहीं है किसी से। तो अब एक काम करो, सीधा हम चलते हैं PYQ पे। 2003 JEE Mains, body is move along a straight line by a machine delivering a constant power, मतलब power जो है मेरे भाई वो कांस्टेंट है। ठीक, उसने बोला है कि डिस्टेंस बता दो टाइम के हिसाब से कैसे चेंज होगी। सिंपल सा सवाल। सर power आपने बोला था सर F इंटू we होता है, that means it is a constant term. Sir force की जगह मास इंटू एक्सेलरेशन लिख सकते हो, सर ये निकल के आ गया कांस्टेंट। सर हमें खेलना है डिस्टेंस और टाइम के साथ, ठीक, तो मास तो हटाओ एक तरीके से, एक्सेलरेशन की जगह लिख दो sir dv by dt into v बराबर कोई कांस्टेंट मान के चल के है, सर dt उधर ले जाओ, v इंटू डीवी बराबर k इंटू dt। अगर अपन दोनों साथ इंटीग्रेट कर दें, क्वेश्चन देख केवल टाइम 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 खेलना चाह रहा है वो, वो आपसे बिल्कुल नहीं जानना चाहता यहाँ पर कि सर इस जगह पर क्या कांस्टेंट होगा, वो जानना चाह रहा है कि बस केवल डिपेंडेंसी बता दो। तो v का integration is v square by two बराबर k इंटू टी। यहाँ से साफ साफ पता चल गया कि v square is directly proportional to t, that means v is proportional to root t। V की जगह तू रख दे यहाँ पर dx by dt is directly proportional to root t, मान के चल k डैश इंटू टी की power हाफ है, इसको उधर लेके चला जा, dx बराबर k डैश इंटू टी की power हाफ इंटू dt, और भैया दोनों तरफ कर दे इंटीग्रेट, तो ये पता चल जाएगा t की power हाफ का इंटीग्रेशन क्या होगा, t की power हाफ प्लस वन मतलब t की power थ्री बाई टू, इसका मतलब answer will be B option. एक बार जरा एक बार ये देख लेते हैं बेटा JEE Mains में क्वेश्चन कैसे पूछे गए हैं, क्योंकि 10-15 दिन के बाद आपका JEE Mains है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन। चलो और सवाल देख लेते हैं, कुछ और अच्छे अच्छे सवाल देख लेते हैं। जैसे चलिए वाला सवाल देख लेते हैं। उसने बोला 2011 में आया हुआ सवाल है क्या कि sir at t equal to zero particle start moving along the x axis, ठीक है, if its kinetic energy increases uniformly with time t, kinetic energy uniformly increase कर रहा है, इसका मतलब काइनेटिक ENERGY का जो डिफरेंशिएशन है टाइम के हिसाब से वो तेरा कांस्टेंट आ गया है। तब वो कहना चाह रहा है कि नेट फोर्स बता दो। नेट फोर्स का मतलब है एक्सेलरेशन के साथ गेम खेलना चाह रहा है, ठीक, तो वो कहना चाह रहा है टाइम या काइनेटिक ENERGY इंक्रीजिंग यूनिफॉर्मली, इसका मतलब dk बाई dt बराबर कांस्टेंट है।
ठीक भाई, ये सवाल JEE Advanced में भी आ चुका है, एक बार आ गया था पिछले दो तीन साल पहले ही आया था JEE Advanced में। सेम पैटर्न पे तू आगे चलना। सर काइनेटिक ENERGY को लिख सकते हो half M B square by D T बराबर कांस्टेंट, यहां से हाफ एम बाहर कॉमन निकाल लेना, बी स्क्वायर का differentiation two B into V का डिफरेंशिएशन एक्सेलरेशन बराबर कांस्टेंट। तो यहां से तू बड़ी आराम से चीजें आगे जो भी है मैथ से सॉल्व कर सकता है। दो से दो कट गया, मास इज ए कांस्टेंट, यहां पर एक की जगह डीवी बाई डी टी रख देना बराबर कांस्टेंट, तो यहां पर v इंटू डीवी बराबर कोई भी कांस्टेंट इंटू dt, दोनों साइड इंटीग्रेट कर देना, सॉल्व करके पता चल जाएगा। Velocity as a function of time आ जाएगा, उसको डिफरेंशिएट मार देना, acceleration as a function of time आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? ठीक है भाई साहब, ओके चलो नेक्स्ट आगे चलते हैं। इस तरह के सवाल आप बाद में देख लेना। अब क्वेश्चन नंबर तीस देखो जल्दी से, सब लोग ट्राई करो यहां पर फटाक से, सब लोग हार्ट का साइन बनाते रहो भाई। ये सवाल JEE Main में आया हुआ है, देख ले यार, बहुत ज्यादा डिले हो रहा है, तीस सेकंड का डिले आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट ध्यान से देख, when a rubber band is stretched under the distance x, it exerts a restoring force of magnitude F बराबर ax plus bx square, ठीक। अब उसने बोला है a and b are the constant, work done by stretching। उन्होंने बोला भैया फोर्स बता दे कितना WORK डन लिखेगा, तो सीधा बोलेगा सर WORK डन बराबर f डॉट dx का इंटीग्रेशन, f की जगह तू लिख ले ax plus b x square into d x और चुपचाप इसको इंटीग्रेट कर दे जीरो से लेके एल तक। ये तेरा JEE Mains के क्वेश्चन है जो आए हुए हैं, बहुत ही सिंपल सवाल है। इसको इंटीग्रेट करेगा a into x का integration L square by two plus b L cube by three. तो जहां तक मुझे लग रहा है जो भी ऑप्शन मैच करेगा तो यहां से आंसर निकाल सकता है, शायद ए आंसर जा रहा है इसका A L square by two plus B L cube by three. Question समझ में आता जाए तो हार्ट का साइन बना देना, ए साइन, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन और देख लेते हैं भाई साहब, दो चार सवाल जरा। अब ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से कुछ और देख लेते हैं, समय तो भाई उतना नहीं है अब अपने पास सारे सवाल कर पाए अपन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, ठीक सर, टाइम डिपेंडेंट फोर्स ऐसा लग रहा है पार्टिकल रेस्ट पर है, work done by this force during the first one second, ठीक। तो बता दो भाई साहब एक सेकंड में कितना WORK डन होगा। सेम सवाल उसी पैटर्न पे फिर से आ गया है कि सर WORK डन हमको पता था, आपने बोला है एक सेकंड में कितना, तो सर बहुत सारे तरीके हैं, या तो फोर्स दे रखा है, ठीक है, इसका एक्सेलरेशन निकाल लो, एक्सेलरेशन कितना हो जाएगा सर, मास एक किलोग्राम है तो एक्सेलरेशन बराबर सिक्सटी, और एक्सेलरेशन निकल के आ गया, इसको इंटीग्रेट कर दे तो वेलोसिटी निकल के आ जाएगा six into T square by two, क्योंकि उसने ऐसा बोला है कि स्टार्ट फ्रॉम रेस्ट। वेलोसिटी निकल के आ गई है, बस खत्म बात। टी बराबर वन सेकंड पुट कर देना, इनिशियल वेलोसिटी आ जाएगी, टी बराबर, सॉरी टी बराबर जीरो पुट कर देना, इनिशियल वेलोसिटी दे रखा है उसने रेस्ट पर है, और टी बराबर जो है वन सेकंड पुट कर देना, फाइनल वेलोसिटी आ जाएगी। इनिशियल काइनेटिक ENERGY आ गई, फाइनल काइनेटिक ENERGY आ गई, दोनों को घटा देना, चेंज इन काइनेटिक ENERGY आ जाएगी, तेरा वहां से WORK डन निकल के आ जाएगा, ठीक। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, ये JEE Advanced के क्वेश्चंस बेटा अभी हम इसको लास्ट में करेंगे, अभी नहीं करेंगे, ठीक है। क्लास का माहौल मुझे ऐसा लग नहीं रहा है कि आप लोग यहां पर जो है ये क्वेश्चंस वगैरह कर पाओ, ठीक है। थोड़ा माहौल अभी स्पैमिंग टाइप का ज्यादा है, तो उनको पकड़ के कूटो आप, ठीक। तब तक जो JEE Mains में आए हुए क्वेश्चंस हैं वो बेटा हम लोग देख लेते हैं, एक बार देख लेते हैं कि हम पढ़ते क्या है और JEE Mains में आता क्या है, ठीक। जैसे a force act on 2 kilogram object so that its position is given by इतना, work done by this force in 5 second। जैसा मैंने थोड़ी देर पहले बोला था कि ऐसे क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जाते हैं, सिंपल सवाल है, x दे दिया है, डिफरेंशिएट कर देना, वेलोसिटी आ जाएगा, और वेलोसिटी आ गया, t की वैल्यूज पुट कर देना, इनिशियल वेलोसिटी आ जाएगी, फाइनल वेलोसिटी आ जाएगी, तो भाई साहब इनिशियल काइनेटिक ENERGY आ जाएगा, फाइनल काइनेटिक ENERGY आ जाएगा। इन that case आप WORK डन निकाल लोगे। ये वही क्वेश्चन है जो मैंने थोड़ी देर पहले कराया था, ठीक। अब तू ये देख ले, ये JEE Mains 2019 है। ये क्या है भाई साहब, ये JEE Mains क्या है भाई साहब, 2019 है। ओके ओके कर लोगे, हार्ट का साइन बना देना भाई साहब। यार ये क्या कितने घटिया लोग हैं यार, क्या करें बताओ, ये सच में इंसान तो है ही नहीं, ठीक है, कितने घटिया लोग हैं। इतने बोलने के बाद भी बेटा तेरी बहन दिलवा देता हूं ना मैं, बोल, हैं, शर्म नहीं आती बोलते हुए, हैं, क्यों कर रहे हो यार, क्यों परेशान कर रहे हो? मैं क्लास कैंसिल करा दूं क्या? अब समझ में आया राजवंश सर ने क्यों कैंसिल किया, मैं कैंसिल करा देता हूं यार क्लास। अपनी बहन के साथ भी ऐसी बात करता है तू, अपनी मां के साथ भी ऐसी बात करता है तू, हैं हैं, बोल, औकात है तो बोलना। अपनी बहन के साथ भी ऐसी बात करता है, हैं, माताजी के साथ भी ऐसी बात करता है अपनी, हैं, बोल, शर्म नहीं आती है बिल्कुल भी, कुछ भी बोलते चले जा रहा है, है? बड़े बदनसीब है तेरे मां बाप की तेरे जैसी औलाद पैदा हो गई है। खैर उन बेचारों को तो पता भी नहीं होगा, ठीक है। और अगर तू पेड स्पैमर है तो ये कमाई बेटा खलेगी नहीं तुझे, ठीक है। कुछ ना कुछ ऐसा एक्सीडेंट हो जाएगा साले, जितना कमाया सब लुट जाएगा एक ही बार में। If you are a paid spammers, ठीक है, अगर आप पेड स्पैमर्स हो, आपको इस काम के लिए पैसे दिए जाते हैं, तो सालो देखना, ठीक है, ये अच्छे खासे भोले वाले बच्चे पढ़ रहे हैं, उनको तुम परेशान कर रहे हो, हैं? ठीक है, इस तरह की साले बीमारी होगी ना तेरे को, ठीक, पूरा जमीन जायदाद सब बिक जाएगा। हाँ, और ये हम प्रार्थना करते हैं भगवान से कि तेरे साथ ऐसा हो, सच में तेरे साथ ऐसा हो, तेरे साथ इतना बुरा होना चाहिए, इतना बुरा होना चाहिए तेरे साथ, ठीक है, कि तू जो भी तू कमाए वो सब लुट जाए। अगर आप पेड स्पैमर हो, अच्छा काम नहीं कर रहे हो आप यहां पर, औकात तो खुद की है नहीं कि पढ़ाई कर सकें, तो यहां पर आके इस तरह की हरकतें कर रहे हो आप लोग, हैं।
कितने मतलब कितने नीच और घटिया लोग भी हो सकते हैं, ये मैंने क्लास में आके देखा है। इतने नीच और घटिया लोग भी हो सकते हैं। हैं? बट अभी टीचर हूँ, अगर एक बार टीचर वाली ये यूनिफॉर्म अगर चेंज कर दी ना मैंने, जिसपे pw लिखा हुआ है, बस इसी की रेस्पेक्ट कर रहा हूँ जो मैं शांति से बोल रहा हूँ अभी, ठीक है ना। गालियाँ तो बेटा ऐसे ऐसे जो तू बोल रहा है ना, उसका जवाब मैं ऐसा दे दूँ कि तू तो क्या, तेरे आने वाली सात पुश्ते भी वो गालियाँ सुनेंगी ना तो उनकी रूह कांप जाएगी कि ऐसी गाली दी थी। <laughs> हाँ। बेटा क्या है बेटा, समझ में आ रही बात? रेस्पेक्ट टीचर, तुमको लग रहा है वो, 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 वो डिसरेस्पेक्ट नहीं कर रहा है, वो हमें डिस्टर्ब कर रहा है। हम पढ़ रहे हैं, वो हम लोगों को डिस्टर्ब वो कर रहा है, हम सब लोगों को कर रहा है, ठीक है। और मुझे लग रहा है ऐसे एक नहीं चार पाँच लोग आ गए, ठीक है। हाँ, समझ में नहीं आता यार, मतलब इतनी हराम की कमाई कैसे खा लेते हो आप लोग कि यहाँ पर आके इस तरह सबको परेशान करने में लगे पड़े हो, ठीक है। करेक्ट, स्पैमर्स हरामी है, परफेक्ट हरामी है, ये मुझे वर्ड्स नहीं बोलने चाहिए, लेकिन हाँ वो मजबूर कर रहे हैं, वो उससे भी गए गुजरे हैं बेटा, उससे भी गए गुजरे हैं, ठीक है, उससे भी गए गुजरे हैं। अबे नहीं पढ़ना है तो जाना, तू यहाँ जबरदस्ती क्यों आ रहा है भाई? है? सुलग रही है क्या तेरी? इतने बच्चे कैसे पढ़ रहे हैं? है? You can block them sir. अरे यार नहीं ब्लॉक कर सकता मैं, बड़ा ब्लॉक करूँगा तो पढ़ाएँगे कैसे? ठीक है, ब्लॉक का ऑप्शन मुझे पता नहीं है। हाँ, अगर pw के एप्लीकेशन पे होते तो अब तक तो ब्लॉक करा दिया होता परमानेंटली, साढ़े तीन हजार का चूना लग गया होता उनको, कैंसिल करा दिया होता पूरा, ठीक है भैया। इन that case जो पढ़ने वाले बच्चे हैं ना, मैं आपको बोलूँगा ऐसा, अबे हाँ करो ना, तुम्हें जो गाली देनी है दो ना उनको यार, जो अच्छे बच्चे हैं दो गाली दो भाई उनको, क्या मैं ही अकेला दूँगा क्या गाली? है, है? हम सब एक हैं बेटा। हाँ बिक्स थैंक यू यार दोस्त, बिक्स आपने याद दिला दी। हम सब एक हैं, ये पूरी क्लास हमारी एक है, पढ़ने वाले बच्चे, we are like a family, ठीक है। मैं तभी पढ़ा पाऊँगा, मैं पता सच में बता रहा हूँ, पिछले 20 मिनट से 25 मिनट से जो है मैं दिमाग, हाँ ठीक है, यस ये बोलो कि सर आप मस्त होके पढ़ाओ, स्पैमर्स को हम पेलेंगे, चाहे वो कहीं से भी हो, ठीक है। स्पैमर्स मतलब पढ़ाई के अलावा कोई अगर बात कर रहा है किसी और मुद्दे की, जबरदस्ती, कंट्रोल भी, कंट्रोल भी, कंट्रोल भी, कंट्रोल भी, चाहे वो पॉलिटिक्स से रिलेटेड हो, चाहे वो जेंडर से रिलेटेड हो, चाहे वो गर्ल्स से रिलेटेड हो, चाहे वो गर्ल्स पे कमेंट कर रहा है, उन सबको पकड़ के खींचो, चाहे वो रिलीजन से रिलेटेड हो, ठीक है। कोई भी अगर जबरदस्ती कर रहा है ना, पेलो साले को, मैं तो बोल रहा हूँ ना, पेलो ना, कुछ ऐसा बोलो कि वो दोबारा ना जाए किसी की क्लास में, हाँ मुझे पता है ये बात कि हर, शायद अब ऑनलाइन का माहौल ये हो गया है कि टीचर्स लोग जो है थोड़ा सा, क्योंकि वो नहीं चाहते हैं हार्श लैंग्वेज यूज करना, ठीक है, और वो चाहते हैं कि भैया एक, अ, सॉफ्ट कॉर्नर वाला कि भाई आराम से, अ, जो है प्यार मोहब्बत से पढ़ा के निकल जाओ, ठीक है। तो बेटा मैं ऐसा टीचर नहीं हूँ, मैं, मैं, मैं सही बात बताऊँ, पेल देता हूँ मैं तबीयत से, ठीक है। मेरी क्लास में चाहे 500 बच्चे रहें या 50 बच्चे रहें, मुझे फर्क नहीं पड़ता इस बात का, ठीक है। मुझे वो ही चाहिए जो पढ़ने वाले हैं, सीधी बात ये है। ये लोलो पोपो करना, ठीक है, मक्खनबाजी करना, ये चीजें नहीं। हाँ ठीक है, चैट ऑफ कर दो। हाँ ये अच्छा आइडिया दिया तूने चैट ऑफ करने का, ठीक है, चैट ऑफ करने का बढ़िया। कितना टाइम हो गया भाई? ब्रेक का टाइम हो रहा है। मैं 20 मिनट एक क्वेश्चन दिखाऊंगा, उसके बाद 15-20 मिनट का ब्रेक लूंगा, ठीक है। और उसके बाद, अ, जो है, अ, फिर आप लोग उस ब्रेक, ब्रेक, उस ब्रेक में ना स्पैमर्स को पकड़ के कूटना तुम लोग तबीयत से, ठीक है। फिर ब्रेक के बाद फिर अपन जो है, अ, क्या बोलते हैं, अ, vertical circular motion, potential energy, ये दोनों टर्म समाप्त कर लेंगे। कोशिश करेंगे कि ये एक सवा घंटे में, डेढ़ घंटे में समाप्त हो जाए। उसके बाद फिर अपन क्वेश्चंस, हो सकता है होपफुली 10 बजे तक मैं सोच के आया था कि 10 बजे तक मैं क्लास आज समाप्त कर दूंगा, मुझे लग रहा है शायद 11 बजे तक क्लास जाएगी वो, ठीक है। तो चलो फिर इग्नोर कर रहा हूं मैं। अब जो अच्छे बच्चे हैं बेटा तुम लोग ध्यान दो इन बच्चों का, ठीक है, जो अच्छे बच्चे हैं, ठीक है, वो एक हार्ट का साइन बना लो, फटाक से कंट्रोल भी कंट्रोल भी करते रहो। क्या तुम लोग ये ध्यान दो यहां पर कि x बराबर three t square plus four, मैं बस इतना कहना चाह रहा हूं, बहुत सिंपल सा सवाल है, jee mains में आया हुआ सवाल है, ऐसे क्वेश्चंस आपको मिस नहीं करने हैं। जैसे और क्वेश्चन देख, नेक्स्ट क्वेश्चन, उसने बोला block of mass m is kept on a platform. अब ऐसा ऐसा बोला, उसने बोला find the work done by normal reaction on the block in time t, भाई टी टाइम में बता दो WORK डन कितना होगा। तो क्यों ना मैं एक बात बोलूं सर, नॉर्मल तो लग रहा है सर ऊपर की तरफ, एमजी लग रहा होगा नीचे की तरफ, इसका एक्सेलरेशन ऊपर जी बाई टू है। सपोज ये बंदा ऊपर जो है गया एच है, तो मैं लिख सकता हूं कि work done by normal reaction हो जाएगा सर फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट, ठीक। फोर्स ऊपर की तरफ लगा है, नॉर्मल रिएक्शन, डिस्प्लेसमेंट ऊपर की तरफ है, तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। और अगर मैं निकालूं, अब मुझे फोर्स निकालना पड़ेगा इसके लिए, फोर्स कैसे निकालोगे सर? ऊपर वाला फोर्स माइनस नीचे वाला फोर्स बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन। ए की वैल्यू जी बाई टू है, तो नॉर्मल निकल के आ जाएगा थ्री एम जी बाई टू। अभी सवाल खत्म नहीं हुआ क्योंकि अभी एच निकालना बाकी है, क्योंकि एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो मैं बोल सकता हूं कि सर एच बराबर UT plus half A T square. Acceleration G by two platform का है तो इस मास का एक्सेलरेशन भी ऊपर की तरफ जी बाई टू हो जाएगा, तो एस बराबर यूटी प्लस हाफ ए इसका जब आप लगाओगे तो एच निकल के आ जाएगा। इस एच की वैल्यू को आप यहां पर पुट कर दीजिएगा, नॉर्मल का WORK डन डायरेक्टली निकल के आ जाएगा। मेक श्योर आंसर जीरो मत दे देना, जरूरी नहीं है कि आंसर हमेशा जीरो हो। यहां पे नॉर्मल का WORK डन जीरो नहीं होगा, क्यों? क्योंकि नॉर्मल लग रहा है ऊपर और बंदे का डिस्प्लेसमेंट भी है ऊपर, इसलिए यहां पर नॉर्मल का WORK डन अगर मैं पूछूं ब्लॉक पर सुनना मेरी बात को, नॉर्मल का WORK डन ब्लॉक पर नॉन जीरो, नॉर्मल का WORK डन प्लेटफॉर्म पर नॉन जीरो, नॉर्मल का WORK डन ब्लॉक पर पॉजिटिव, नॉर्मल का WORK डन प्लेटफॉर्म पर निगेटिव, नॉर्मल का नेट WORK डन जीरो। याद रखना मेरी बात, नॉर्मल का नेट WORK डन जीरो, नॉर्मल का नेट WORK डन जीरो। जितना WORK डन वो इस ब्लॉक पे करेगा पॉजिटिव में, उतना ही WORK डन वो प्लेटफॉर्म पे करेगा, क्योंकि अगर आप प्लेटफॉर्म की एफबीडी बनाओगे तो प्लेटफॉर्म पे मेरे भाई नॉर्मल नीचे की तरफ लगेगा, ठीक। तो अगर मैं तुझसे पूछता ना, इतना सवाल देता कि फाइंड, इतना क्वेश्चन देता ना, find the WORK done by normal reaction, अगर इतना क्वेश्चन दे देता कि भैया इतना बता दो what is the WORK done by normal reaction, तो हम लोग नेट आंसर देते, तब आप जीरो बोल देते। सारा खेल पलट गया यहां पर जब उसने बात बोली कि find the WORK done by normal reaction on block, block पे पूछा तो इतना WORK डन आया सॉल्व करके, प्लेटफॉर्म पे पूछता तो माइनस इतना आ जाता। क्यों माइनस इतना आ जाता? क्योंकि फोर्स तो उतना ही लगता और इसका डिस्प्लेसमेंट ऊपर की तरफ एच हो जाता। ये है बेसिकली यहां पे कहानी। क्लियर है? I hope आपको ये बात समझ में आई होगी। अच्छा सवाल था डिस्कस करने के लिए। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, एक क्वेश्चन उसी प्रकार ये रहा, देखो, a particle which is experience a force given by इतना अंडरगो ए डिस्प्लेसमेंट ऑफ इतना। अब देख कितना लल्लू सवाल है ये, बस मुझे कराते हुए भी शर्म आ रही है, लेकिन क्या करें, JEE Main के आए हुए सवाल हैं। मैं एक बार आपको इन सवालों से गो थ्रू करवाना चाह रहा हूं। If a particle had the kinetic energy at the beginning, मतलब उसने बोला इनिशियल काइनेटिक ENERGY जो है वो तीन है। अब उसने बोला है beginning of the display, what is the end of the displacement. भैया काइनेटिक ENERGY फाइनल बता दो कितना होगा। सोच कितना लल्लू सवाल है, ठीक। ये force displacement WORK done, WORK done कितना निकल कर आ जाएगा सर? फोर्स का डॉट प्रोडक्ट फोर्स कांस्टेंट है, कांस्टेंट फोर्स का WORK डन होता है एफ डॉट टी, सीधा मार चार तिया बारह, सर ये बारह WORK डन आ गया है, बारह बारह बराबर kinetic energy final minus kinetic energy initial जो कि तीन है, और जब आप सॉल्व करोगे तो डी पंद्रह। यस, ऐसे सवाल भी आते हैं, जरूरी नहीं आप हाई फाई लेवल के सवाल ही करो, ऐसे सिंपल सिंपल सवाल भी आते हैं। और JEE Main में तो बेटा यही आ रहा है आजकल, यही मार्केट चल रहा है JEE Main का, तो इसलिए मैं कह रहा हूं ऐसे सवाल की प्रैक्टिस कर लेना आप, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे ही सब particle moves one dimension from the rest under the influence of force vary with the distance as the tell by ऐसे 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 काइनेटिक ENERGY तीन मीटर ले बता, तो तुझे पता है सब फोर्स वर्सेस डिस्टेंस, मतलब एक ही डायरेक्शन है तो ये डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा। सर इसका जो एरिया होगा ना, एरिया एरिया दे देगा WORK done by force which is equal to change in kinetic energy, खत्म सवाल। ले मजाक चल रहा है, मतलब area will be the answer. Next अगला क्वेश्चन, JEE Main 2020, ये सवाल हर कोचिंग इंस्टीट्यूट के मटेरियल में गिवन होता है जो कि एज इट इज रिपीट हो गया था। क्या किसी particle release as a point O, find its kinetic energy at point P. अब उन्होंने बोला ले भैया ये दो मीटर है और ये एक मीटर है, तो बताओ यहां पर काइनेटिक ENERGY कितनी होगी। आप समझ रहे हो, एक ही पैटर्न के सवाल बार बार पूछे जा रहे हैं। आप सीधा बोलोगे sir WORK done by gravity M G H, नीचे कितना आया सर ये दो मीटर ये एक मीटर, तो नीचे आया एक मीटर बराबर change in kinetic energy half M V final का स्क्वायर माइनस इनिशियल का स्क्वायर।
खत्म सवाल। ठीक, इतने सिंपल सिंपल सवाल मेरे भाई पूछे जाते हैं यहां पर। बहुत ही बढ़िया, शाबाश शाबाश, यही हार्ट बनाते रहो आप लोग, यही हार्ट बनाते रहो। ठीक, ओके। लर्न विद हर्ष सर, आपको बोलने की तमीज नहीं है बेटा, तू निकल, ठीक है, बड़ों से ऐसे बात नहीं करते, ठीक है, ठीक है। पहले आप जाओ और अपने घर जाके जो है ना मम्मी पापा से सीख के आओ कि टीचर से, और जब पढ़ रहे हैं क्लास में बहुत सारे बच्चे, ठीक है, तो वहां पर बोलना चाहिए या नहीं बोलना चाहिए, ठीक है ना। पहले आप उनसे ये चीज सीख के आओ, उसके बाद आकर आप आके यहां पे इस तरह के मैसेजेस आके ज्ञान दो, ठीक है। जोर से दहाड़ना नहीं बेटा, ठीक है। क्लास के अच्छे बच्चे जाग गए हैं, पकड़ के ऐसा पेल देंगे ना तबीयत से, तो समझ जा मैंने पूरी फ्रीडम दे रखी है, कुछ भी टाइप करो तुम लोग, ठीक है। एक बच्चा तो ये टाइप कर रहा था, मुझे कुछ दिन के पहले याद है कि भैया सर मेरा मन कर रहा है मैं डंडे पे मिर्ची लगा दूं। मैंने कहा फिर? बोले सर अब आप समझ जाओ उसके बाद मैं क्या चाह रहा हूं उस पेपर के साथ। मैंने कहा ये भी सही है भाई, ठीक। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। उसके बाद particle moves from point A to point B along the line shown the diagram, ठीक है भाई साहब। उसने बोला फोर्स ऐसा दे दिया, determine the work done on the particle, ध्यान से देखना, by the F moving in the particle from A to B. देख यहां से यहां बंदा गया है, बड़ा अच्छा सवाल है, सवाल ही तेरे को बाद में करना है, खुद से कर लेना एक बार, ठीक। यहां से यहां गया है, फोर्स तेरे को दे दिया है। ये वही क्वेश्चन है जो मैंने तुझे बताया था कि सर फोर्स बराबर X I cap plus Y J cap है, तो आप सीधा लिखोगे सर WORK डन बराबर F X dot D X, X into D X plus Y into D Y का इंटीग्रेशन, खत्म कहानी। लल्लू सवाल है, इतना सिंपल सवाल है, ठीक है। चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन। उसके बाद यह भी एक बहुत अच्छा सवाल है, मैं एक बार इसको एक्सप्लेन कर देता हूं, ध्यान से देखना। उसने बोला small block start slipping down from a point B on inclined plane A B which is mark an angle theta with horizontal section BC is smooth. इसका मतलब यहां पर जो है वो मेरे भाई फ्रिक्शन जीरो है, और and the remaining section C is rough. इसका मतलब यहां पर जो है यहां पर फ्रिक्शन मौजूद है। अब उसने बोला coefficient of friction mu, it is found that block comes to at rest at the reaches the bottom. यहां से छोड़ा तो बंदा यहां पर आ गया और इसकी फाइनल वेलोसिटी मेरे भाई जीरो हो गई। अब उसने बोला है कि भैया बीसी बराबर टू एसी है, तो कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बता दो, ये है तो क्या, बस value of the K, simple work energy theorem. मैं इतना बोलूंगा कि बीसी बराबर टू एसी है, इसका मतलब एसी को अगर मैं एक्स मान लूं तो बीसी बराबर टू एक्स है। ऐसे समझो, कभी ऐसा सवाल है तो ऐसे ट्रैक करो। तो मैं यहां से लेकर यहां तक work energy थ्योरम लगा रहा हूं, work done by gravity plus work done by normal plus work done by friction बराबर चेंज इन काइनेटिक ENERGY. ये टोटल डिस्टेंस चेक करके देख, एसी एक्स है, बीसी टू एक्स है, ये टू एक्स ये एक्स, तो टोटल कितना हो गया थ्री एक्स। तो WORK डन बाय ग्रेविटी हो जाएगा three, sorry M G into three X sine theta.
ठीक है, कराया सवाल थोड़ी देर पहले मैंने यहां पर जब ब्रेक आपको दिया था। दूसरा नॉर्मल का WORK डन जीरो। तीसरा जो फ्रिक्शन होगा, फ्रिक्शन भाई साहब लग रहा होगा पीछे की तरफ, यहां पे तो लगेगा नहीं, मेरी बात सुन, यहां से यहां तक तो नहीं लगेगा, यहां से यहां फ्रिक्शन लगेगा। तो आप फ्रिक्शन का WORK डन बोलोगे तो क्या बोलेगा, minus mu m g cos theta into ये, ये वाली डिस्टेंस एसी, और एसी कितना है एक्स, बराबर final kinetic energy minus initial kinetic energy, क्योंकि रेस्ट से रेस्ट पर गया है तो ध्यान से दे, यहां पे जो एक्स वाला टर्म है वो कॉमन निकल के अपने घर चला जाएगा, और जब चीजें सॉल्व करेगा तो यहां पर म्यू बराबर के टाइन थीटा, मेरे हिसाब से के की वैल्यू तीन निकल के आ रही है, सीधा के की वैल्यू तीन निकल के आ जाएगी। पीपीटी बैच जागो बेटा जागो, हाँ क्लियर है, चलो नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन खत्म हो गया क्या? अब अभी ऐसे कैसे खत्म हो जाएगा? सवाल तो बहुत सारे थे, जैसे ही देख ले, body of mass दो kilogram driving on the engine driven constant power इतना। बहुत अच्छा सवाल मिला बहुत देर से, क्योंकि कांस्टेंट power पे काफी सारे सवाल आ रहे हैं, चेक करके देख लो। उसने बोला power कांस्टेंट है वन है, ये क्वेश्चन वही था जो थोड़ी देर पहले मैंने आपको कराया था। और उसने बोला start from rest and moves in straight line, now second के बाद बता दो कितना डिस्टेंस चलेगा। सिंपल सा सवाल है, ठीक। power की जगह रख दे F dot B, F B बराबर वन, एफ की जगह mass into acceleration, this is one, mass कितना है दो किलोग्राम, ए बी बराबर टू ए बी बराबर वन। आपको कहां जाना है भाई साहब? आपको जाना है डिस्टेंस के साथ नौ सेकंड पर। ए की जगह, अब तो मैं क्या ही बताऊं, मैथमेटिक्स है, ए की जगह डीबी बाई डी टी, ठीक है, इंटू बी बराबर वन, तो v इंटू डीवी बराबर हाफ इंटू डी टी, और भैया दोनों तरफ कर दो इंटीग्रेट। सर t बराबर जीरो पर वेलोसिटी है जीरो, उसने बोला है रेस्ट पर है, तो सर किसी t टाइम पर आप वेलोसिटी निकाल लो, that means b square by two बराबर हाफ इंटू टी, हाफ से हाफ कैंसिल आउट हो गया, बी स्क्वायर बराबर टी, ठीक, बी स्क्वायर बराबर टी आ गया तो बी बराबर मेरे भाई आ गया रूट टी। अब वी की जगह इंटीग्रेट कर देना, dx बाई dt कर देना, बस खत्म। वही सवाल है, repeat and repeat, repeat and repeat, एक ही प्रोफाइल के क्वेश्चंस आपसे बार बार पूछे जा रहे हैं और ये आ रहे हैं एक सवाल, ठीक है। इसके लिए आपको हाई फाई एरोडोप लेवल के क्वेश्चन नहीं करने होते हैं बेटा, इसके लिए आपको बस बेसिक कंसेप्ट अप्लाई करो, थोड़ा सा मैथमेटिक्स का ध्यान रखो और सवाल कर लो। ये सारे क्वेश्चन जो है ना, ये सब इसी शक्ल के हैं, सारे ऐसे ही हैं। देख ले, body of mass one kilogram drop from height S reaches the ground with speed of इतना। ये भी अच्छा सवाल है, find the value of work by the air friction. ध्यान से देख, ये JEE Main 2021 का आया हुआ सवाल है कि यहां से पार्टिकल को ड्रॉप कर दिया और जब वो यहां पहुंचा तो इसकी वेलोसिटी दे दी भाई, ठीक। तो work done by air friction पूछा है तो, तो सीधा बोलेगा सर हम तो मानते थे एयर फ्रिक्शन है ही नहीं, अगर वो कह रहा है तो चलो मान लेते हैं, WORK नहीं थ्योरम लगा लो। Work done by gravity plus work done by friction बराबर चेंज इन काइनेटिक ENERGY.
ठीक, अगर वो नीचे एच आया तो work done by gravity plus mgh, work done by friction हमको पता नहीं, चेंज इन काइनेटिक ENERGY का मतलब final kinetic energy minus initial kinetic energy, final kinetic energy उसने दे दी है सर इतनी है स्पीड, तो क्या लिखोगे half m v square point six four into g H. Solve कर लेना, WORK डन बाय फ्रिक्शन निकल के आ जाएगा एक ही लाइन में। ठीक, तो डायरेक्टली जो <coughs> डायरेक्टली जो है सवाल यहां पर जो है WORK डन बाय फ्रिक्शन वगैरह जो है डायरेक्टली work ENERGY थ्योरम से तुम्हारे क्वेश्चन निकल के आ जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला question, next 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 next, और सवाल और देख ले। छोटे छोटे सवाल ऐसे भी आते हैं कि सर जो काइनेटिक ENERGY होती है वो हाफ एम we square होती है, ये बताना भी मुझे जरूरी है, और और मास से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दूं तो P square by two M होती है। इस पे भी खूब लल्लू पल्लू सवाल आए हैं, जैसे कि मास दे दिया है, मोमेंटम इक्वल दे दिया है, मतलब इक्वल मोमेंटम है, और रेशियो ऑफ काइनेटिक ENERGY कहना चाह रहा है, ले देख ले, खत्म। मोमेंटम सेम, मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल, सॉल्व करके आंसर निकाल दोगे। ठीक, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला ऐसे सवाल भी आए मेरे भाई। अगला क्वेश्चन, टू पार्टिकल मास 4 ग्राम और 16 gram moving with equal kinetic energy, ratio magnitude linear momentum. अबे यार काइनेटिक ENERGY बराबर P square by two M, यहां से चेक करके बता सकता है कि काइनेटिक ENERGY तो सेम है, इसका मतलब P square is directly proportional to M. ठीक, तो पी जो आएगा वो रूट एम के प्रोपोर्शनल आ जाएगा। सॉल्व करके आंसर निकाल लेना, 4/16 कह रहा है, इसका मतलब जैसे भी कहना चाह रहा है वो कर सकता है, फॉर्मूला बेस्ड सवाल। ठीक, सवाल कराने का मकसद मेरे भाई यही है कि जस्ट ऐसे क्वेश्चंस कभी मेरे भाई एग्जाम में आए तो गलत नहीं होने चाहिए, वो ये गलत नहीं होना चाहिए, वरना बहुत खलेगा अगर ऐसा सवाल तुझसे गलत हो गया तो। ठीक, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन और देख ले। Sir kinetic energy of the moving particle become 4 times when initial kinetic energy. अरे यार हद है सर, काइनेटिक ENERGY कितना होगा sir, P square by two M. तो वो ये कहना चाह रहा है सवाल में कि ये बता दो कि काइनेटिक ENERGY 4 गुना हो गई, ये भाई साहब 4 टाइम्स हो गई, तो इसका मतलब मोमेंटम क्या डबल हो गया होगा, मोमेंटम दुगना होगा, 2 का स्क्वायर 4 होता है तो इसका डबल हो गया होगा। उसने पूछ लिया कि सर बता दो परसेंटेज चेंज इन मोमेंटम, इसका मतलब कोई चीज डबल हो गई। ठीक है, आज तूने अकाउंट में 1000 रुपए डाले और कल वो डबल हो गए तो 2000 हो गए, तो that means कितने परसेंट का कितने परसेंट इंक्रीज हो गए, 100%। इसका मतलब आंसर will be ए। तेरे अकाउंट में 100 रुपए थे और कल अगर 150 हो जाते तो 50% बढ़ गए। तेरे अकाउंट में 100 रुपए थे, कल अगर साठ, अ, 160 रुपए हो गए तो 60% बढ़ गए। तेरे पास 100 रुपए थे और अगले दिन 200 रुपए हो गए, डबल हो गए, that means 100% क्या हो गए तेरे, बढ़ गए। बढ़े आगे भाई साहब।
पक्का? नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। अगला एक छोटा सवाल ये भी है, देख लो, a automobile of mass m accelerate starting from the origin initially at rest, ठीक है भैया, इनिशियली रेस्ट पर है, व्हाइल द इंजन सप्लाई, अब यार हद हो गई है कांस्टेंट power की, समझ रहा है कितनी बार सवाल पूछ लिया, power की जगह m into A into B बराबर कांस्टेंट। समझ मेरी बात, ये सवाल मैं चौथी बार करा रहा हूं, JEE Main में एक ही प्रोफाइल का सवाल चार बार आ चुका है। जितने अच्छे बच्चे पढ़ रहे हैं वो इस सवाल को जरूर लगा लेना घर पे जाके, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले लगाया था। चार बार तो मैंने तुझे बता दिया है और दो तीन बार की स्लाइड मैंने कट कर दी है, ठीक है। कांस्टेंट power देके बहुत सारी चीजें पूछ रहा है, बस कांस्टेंट power एफ की जगह रख देना, पी की जगह एफ इंटू बी बराबर कांस्टेंट, और एफ की जगह रख देना भैया एम इंटू ए, और फिर उसके बाद इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन। फिर से देख, सेम सवाल फिर से रिपीट हो रहा है, सेम सवाल, ठीक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन ले ले, फिर से आ गया, हद है यार, ये JEE Main फिर 21, मतलब मजाक चल रहा है। Sir constant power delivering machine the torque was which is initially at rest along the horizontal straight line distance move by the, अभी तो किया था सवाल ये, ये टी की power थ्री बाई टू थोड़ी देर पहले किया था। सेम सवाल JEE Main में आया हुआ था, तूने देखा था ए आई ट्रिपल ई 2003 में, सेम सवाल तेरा JEE Main 2021 में आया है। इस टाइप के जो क्वेश्चन है रिपीटेडली रिपीट हो रहे हैं, तो जो पढ़ने वाले बच्चे हैं बेटा जरूर लगा लेना, जरूर लगा लेना। मैं साइन कर रहा हूं, ये साइन दे रहा हूं, स्क्रीनशॉट ले ले फटाक से, ये ले, ठीक। इस स्क्रीनशॉट का मतलब है इस क्वेश्चन को जरूर लगाना है, जरूर लगाना है ऐसे सवालों को, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, और भी मिल जाएगा मुझे लग रहा है। ले फिर से ऐसे सवाल आ गया, बॉडी ऑफ मास इतना दे दिया, travel with straight line with velocity इतना, net work done by the force during the display, x बराबर 0 से x बराबर 2 पे WORK डन बता दे, x बराबर जैसी 0 पुट करेगा b बराबर 4 हो जाएगा, और x बराबर 2 जैसे पुट करेगा तो 2 दूनी 4 तिया बारह छह, बारह चार, सही तो लिख रहा हूं मैं, 2 दिन 4 तिया बारह चार सोलह हो जाएगा। इनिशियल वेलोसिटी आ गई, फाइनल वेलोसिटी आ गई, चेंज इन काइनेटिक ENERGY निकाल दे, सॉल्व करके आंसर निकाल दे, खत्म, ठीक। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, अगला सॉल्व करके जो भी आंसर आएगा, लल्लू बल्लू सवाल अब तो कर ही लेगा तो उसमें। अगला question, bag of the sand of mass it is suspended by a rope, bullet of इतना travelling with speed इतना कहते हैं embedded loss in kinetic energy. हाँ, इस टाइप के सवाल बेसिकली कोलिजन वाले सवाल है, परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन है। आप यहां पर जो है यहां पर देख के बता सकते हो भैया उसका मास दे दिया है और बुलेट का भी मास दे दिया, उसकी स्पीड भी दे दी है, वो गया एम्बेडेड हो गया है। इनिशियल काइनेटिक ENERGY निकाल लो, फाइनल काइनेटिक ENERGY निकाल लो, चेंज इन काइनेटिक ENERGY निकाल लो, खत्म सवाल। सिंपल सिंपल से सवाल है ये, कैलकुलेशन बस गलती मत कर लेना, इसमें अपन बाद में बात करेंगे इस सवाल के बारे में। बॉडी ऑफ मास 8 kilogram, another mass 2 kilogram, moving with equal kinetic energy, ratio of their respective momentum, बता, हद है, P square by two M. पहली बार इस लेवल पे गिर के मुझे पढ़ाना पड़ा है इतने डाउन लेवल पे, बस आपको दिखाने के लिए। एरोडोप के हाई फाई लेवल सवाल बाद में, पहले ही छोटे छोटे सवाल ये सीखो करना, ठीक है। नेक्स्ट, ये सवाल भी तो देख रहा है कई बार रिपीट हो रहा है, ऐसे कितने सवाल हो रहे हैं यार, यू नो, हद कर दी भाई। अगला sir, block of mass M moving with kinetic energy E, compress spring through distance इतना, स्पीड आधा हो गया, वैल्यू ऑफ स्प्रिंग कांस्टेंट, ले भाई साहब 25 सेंटीमीटर चलने के बाद जो वेलोसिटी थी वो आधी हो गई है, ठीक, work energy थ्योरम लगाते हैं, work done by gravity zero, work done by friction zero क्योंकि स्मूथ सरफेस है, work done by spring force minus half के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर बराबर change in kinetic energy. Change in kinetic energy कितनी भैया? उन्होंने बोला स्पीड आधी हो गई है, इसका मतलब स्पीड आधी का मतलब काइनेटिक ENERGY वन बाई फोर हो गया, तो final kinetic energy K by four, initial kinetic energy K, solve कर लेना इसके बाद खत्म। ठीक है भाई, नेक्स्ट इसके टर्म में देख लेना कैसे वो एन ई के टर्म में पूछ रहा है, ई के टर्म में कह रहा है तो यहां लिख देना final kinetic energy E by four, initial kinetic energy E. Next speed up चलता रहेगा, मैं स्पीड नहीं रोकूंगा। Momentum of the body increase by 20%, kinetic energy increase by, फिर से अगेन काइनेटिक ENERGY बराबर P square by two M. थोड़ी देर के लिए मान ले पी शुरू में 100 था, 100 के बाद पी जो है 20% बढ़ गया तो मतलब 120 हो गया। जब 120 यहां रखेगा 120 का स्क्वायर हो जाएगा 144। इसका मतलब जाहिर सी बात है जब सॉल्व करेगा 144 तो इसका मतलब अगर पहले काइनेटिक ENERGY जितनी आती वो उसकी 1.44 टाइम्स हो जाएगी। बिना सॉल्व किए तू बता सकता है कि 44% will be the increase in the kinetic energy. खत्म। नेक्स्ट अगला question, block of mass 10 kilogram start sliding on a surface with initial velocity of इतना, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन सरफेस इतना दे दिया, distance cover the block before coming to rest. Same सवाल अभी जो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने दिया था, सेम सवाल है कि एक ब्लॉक है यहां से रखा है, block of mass start sliding on a surface with initial, अबे इंक्लाइन भी नहीं है यार, ये तो हो, अरे यार ये तो और आसान है, बताओ यार। JEE Main ने इतना लेवल गिरा दिया है पिछले 3-7 सालों में, इतना लेवल गिरा दिया है, ठीक है, मैं क्या ही बताऊं कितना लेवल गिरा दिया है। ब्लॉक का मास भैया 10 केजी है, ठीक, sliding on a surface, initial velocity दे दी है 9.8 मीटर पर सेकेंड, कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन म्यू बराबर दे दिया है 0.5, जी की वैल्यू मानना पड़ेगा 9.8। उसने बोला रेस्ट पे आने से पहले मान ले ये बंदा आगे एक्स गया और फाइनली ये भैया बंदा आ गया रेस्ट पर, ठीक, तो आप सीधा बोलोगे sir work done by gravity zero, work done by normal zero, work done by friction, sir mu M G is a value of friction into x बराबर final kinetic energy minus initial kinetic energy, खत्म। वैल्यूज पुट कर देना, सॉल्व करके एक्स निकाल लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, उसके बाद सेम सवाल फिर से आ गया है, ये याद कर, अभी सवाल कराया था मैंने, ये जे कैप है, फोर्स दे दिया है, एक्स वाई प्लेन में चल रहा है, पार्टिकल यहां से यहां गया हुआ है, काइनेटिक ENERGY चेंजेस बाई, इसका मतलब WORK डन निकाल लेना, WORK डन बराबर चेंज इन काइनेटिक ENERGY, खत्म सवाल। अगेन सेम पैटर्न पे सवाल 2021 का। आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन अभी अभी करा दिया है तुमको इस टाइप का सवाल, क्या कंप्रेशन एलोंगेशन सब तू निकाल सकता है, सवाल में कोई दम नहीं है। जिन बच्चों ने सेशन अटेंड किया है वो सवाल इस सवाल को कर सकते हैं, ये सवाल एज इट इज रिपीट हो गया था। अगला question, stone of mass m tied to a string being the build in a vertical circular with uniform speed, tension in the string is, ये वाला पार्ट जो है हम लोग अभी यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन है थोड़ी देर के बाद पढ़ेंगे, लेकिन शायद ये बात तुझे पता होगी कि अगर अपन यहां पर सपोज वर्टिकल सर्कुलर मोशन कराते हैं तो जैसे जैसे बंदा ऊपर जाता है वैसे वैसे टेंशन कम होती चली जाती है, स्पीड भी कम होती चली जाती है। क्यों टेंशन कम, क्यों स्पीड कम, ये हम लोग वर्टिकल सर्कुलर मोशन थोड़ी देर के बाद पढ़ेंगे, तब अपन देख लेंगे। तो ये बोल देगा minimum at the highest position of the circular path. Next आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, 0.5 kilogram block moving with speed of 12 metre per second, compress spring through a distance इतना centimetre when speed is half spring quotient. ये सवाल सेम वही आ गया है जो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने कराया था कि यहां से एक ब्लॉक है, इधर फेंक के मार दिया वी वेलोसिटी के साथ, यहां पर स्प्रिंग है, स्प्रिंग कंप्रेस हो गया, work energy थ्योरम लगा देना, work done by gravity, work done by charge, जो भी लगा हुआ है, सीधा work energy थ्योरम एक ही लाइन में सॉल्व करके आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट पोटेंशियल ENERGY। तो मैं एक काम करता हूं भाई, कितना टाइम हो रहा है, 10 बज रहे हैं, ठीक है, दस बज के पंद्रह मिनट तक आपका ब्रेक है, ठीक है, ब्रेक टिल दस बज के पंद्रह मिनट में मिलेंगे, ठीक है। बाकी सारे बच्चे जो हैं अच्छे बच्चे हैं, अब तुम्हें फ्रीडम दे रहा हूं, स्पैमर्स को पकड़ के कूटो, जो करना है वो करो, ठीक है, जिनको खाना पीना खाना है खा लो। इसके बाद मैं बता दूं, मैं वर्टिकल सर्कुलर मोशन और पोटेंशियल ENERGY ये दोनों पढ़ा के निकलूंगा, और मैं नहीं चाहता कि मुझे कुछ छुड़वाना पड़े, ठीक है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है, आप अच्छा माहौल दोगे मैं सारी बातें पढ़ाऊं, ठीक है, आप अच्छा माहौल दोगे तो मैं सुबह तक पढ़ा सकता हूं, बहुत ENERGY हमारे अंदर, ठीक है। लेकिन आप अगर इस तरीके से वो, अ, इनको स्पैमर्स को अगर, अ, हावी होने दोगे तो मैं जल्दी से खत्म करके निकल जाऊंगा भैया, और हो सकता है आगे की माइंड मैप सीरीज ना लूं, ऐसा भी हो सकता है। नाउ आई रियलाइज क्यों राजवंश सर ने मना किया होगा, मैं सही बात बता रहा हूं, मैं मना कर सकता हूं, मेरा मन अभी आजकल अभी हो नहीं रहा है, तो मैं 15 मिनट का जो है ब्रेक दे रहा हूं, सुकून से देखो, दस बज के पंद्रह मिनट में अपन मिलते हैं, टेक केयर।
हाँ भाई आवाज आ रही है? आ रही है, आ रही है, आ रही है, जल्दी बोलो भाई साहब।
बोलो लेट ओपी, हाँ बेटा लेट हो गया, सॉरी, थोड़ा सा कुछ लोगों पे सर्जिकल स्ट्राइक यहां से pw के ऑफिशियल चैनल से कर दी गई है, ठीक है। कम से कम 15 से 20 अकाउंट ब्लॉक कर दिए गए हैं, ठीक है। उनका अब मैं दिखाई तो दे रहा हूं स्क्रीन पे, कहीं नहीं आ रहे हैं भाई, क्या डिले ज्यादा हो गया क्या? हाँ दिख रहा हूं, ओके हाँ। तो भैया कम से कम 15 से 20 अकाउंट ब्लॉक कर दिए गए हैं, ठीक है। और इन that के जितने भी स्पैमर्स थे, ठीक है, उनको जब ऐसी मैं एक बार चेक किया, पुराने उनका चैनल जैसी हल्का फुल्का देखा, तो वहां से पता चला उनका काम ही यही होता है, ठीक है। वो सब जगह यही जाके यही काम करते हैं। तो उन सबको, सबको तो नहीं, ठीक है, लेकिन काफी हद तक सारे लोगों को, जितने भी पंद्रह बीस, बीस पच्चीस अकाउंट तो मेरे सामने ब्लॉक हो गए, ठीक है। बाकी अभी एक बंदा वहां पर मैंने बैठा दिया है जिनका काम यही होगा कि जो इस तरह की हरकतें करेगा, स्पैमिंग करेगा, उसको सीधा ब्लॉक, ठीक है। चलो अच्छा हुआ ये हमने ब्लॉक यहाँ पर हम लोगों ने जो है एक तरीके से ब्रेक बीच में ले लिया, ठीक है। इससे थोड़ा सा स्पैमर की क्या रही, एक तरीके से उन पे सर्जिकल स्ट्राइक कर दी गई है pw सिस्टम के द्वारा, ठीक है। चल भाई अब मैं स्टार्ट करता हूं नेक्स्ट अगला आर्टिकल। तो जैसे कि फोर्सेस के बारे में मेरे भाई हमने, हमने देख लिया, WORK डन के बारे में हम लोगों ने देख लिया, चेंज इन काइनेटिक ENERGY के बारे में हम लोगों ने देख लिया, work energy थ्योरम के बारे में हम लोगों ने देख लिया, और जितने क्वेश्चंस अभी तक JEE Mains पे आए हैं, काफी हद तक जो क्वेश्चंस उन्हें देखा है वो work energy थ्योरम पे ही बेस्ड है, ठीक है। Majority of the questions are from the work energy theorem, वहीं से है। ये मैं पीपीटी सेंड कर दूंगा, प्लीज इन क्वेश्चंस को आप जरूर लगा लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन सच में आ रहे हैं बार बार। जैसे कांस्टेंट POWER है, कांस्टेंट POWER वाला सवाल बार बार रिपीटेडली हो रहा है, तो आप एक बार जरूर करके देख लीजिएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग अगले आर्टिकल की तरफ, जिसका नाम है वर्टिकल सर्कुलर मोशन, ठीक है। चलो ध्यान से देखो, वर्टिकल सर्कुलर मोशन का मतलब jee advanced के 7-8 सवाल भी हैं यार जो मुझे कराने थे, मैं अभी नहीं करा रहा हूं, उसको मैं लास्ट में देखूंगा, पहले एक बार पढ़ा दूं, थ्योरी पूरी करा दूं, उसके बाद फिर अपन आप लोगों के रिस्पॉन्स के हिसाब से फिर मैं ये पढ़ाऊंगा किस तरीके से, अ, वो क्वेश्चंस करने हैं। पीपीटी लेके आया हूं मैं, चाहता, चाहता तो मैं यही हूं कि jee advanced के जितने क्वेश्चंस अभी तक आए हैं मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चन हम लोग कर लें। करने में हमको ज्यादा वक्त नहीं लगेगा, मैक्सिमम 15 से 20 मिनट में हो जाएंगे, लेकिन अपन बाद में करेंगे। पहले वर्टिकल सर्कुलर मोशन और फिर पोटेंशियल ENERGY वाली जो चीज है वो अपन समाप्त कर देते हैं, ठीक। तो वर्टिकल सर्कुलर मोशन का मतलब ये है, मैं तुझसे एक छोटा सा सवाल पूछूं क्या कि एक रस्सी है ओ पॉइंट पर भैया बांध दी गई, यहां पे पार्टिकल का मास m है और मैंने ये पॉइंट ए दिया सपोज, और मैंने बोला भैया what should be the velocity of A so that, ठीक है, एक रस्सी है, मास बांधा, ऐसे फेंक के मार दिया, जैसे ऐसे फेंक के मारोगे ये मास जाएगा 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 ऊपर की तरफ जाएगा। मैं ये कहना चाहता हूं कि भैया बता दो कितनी वेलोसिटी दे कि बी पॉइंट पर जब पार्टिकल पहुंचे तो फाइनल वेलोसिटी एट बी उस पार्टिकल की जीरो हो जाए, ठीक है, ऐसे।
ठीक, इन शॉर्ट मैं तुमसे ही कहना चाहता हूं, क्या क्वेश्चन है कि find minimum value of velocity at A so that particle reaches at point B. ठीक है, आप ए पर मिनिमम वेलोसिटी बता दो कि पार्टिकल जब ए पर पहुंचे, ठीक है, जब पार्टिकल, अ, ए पर पार्टिकल की वेलोसिटी बता दो कि जब वो बी पर पहुंचे तो भाई साहब उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाए। ये सवाल ये पूछ सकता है, या ये भी पूछ सकता है कि भैया बता दे ए पे कितनी वेलोसिटी के साथ फेंक के मारेगा कि जो है यहां पर जो पार्टिकल है वो कहां पे पहुंच जाए, बी पर पहुंच जाए। क्वेश्चन नंबर वन में एक चीज बता दूं, यहां पर ये क्या है, रस्सी है, ये स्ट्रिंग है। ठीक, मुझे यहां तक पहुंचाना है तो बोलेगा अरे सर बहुत ही सिंपल सवाल है, आप कहना चाह रहे हो कि यहां कितनी वेलोसिटी देने की वो जाए और यहां पे जाके रुक जाए। अगर किसी को आंसर पता है, बहुत बढ़िया Sumit, under root two G H, सब लोगों ने आंसर दे दिया, बिल्कुल करेक्ट है, आंसर इसका आ जाएगा under root two G L. बहुत ही बढ़िया। ठीक, अगर कोई बोलेगा कैसे आया, मैं बोलूंगा भैया यहां से लेके यहां तक work energy थ्योरम लगा दे। work energy थ्योरम का मतलब work done by gravity plus work done by tension बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. आप बोलोगे सर ये ऊपर कितना गया एल, तो work done by gravity MGL, tension का work डन जीरो क्योंकि टेंशन डिस्प्लेसमेंट के हमेशा परपेंडिकुलर है, that is equal to final kinetic energy zero, initial kinetic energy half M V A square. इसका मतलब वेलोसिटी एट ए बराबर निकल के आ जाएगा under root two G L. तो यार बात यहां से समझ में आई कि अगर मैं नीचे under root two G L velocity दूंगा, ठीक है, तो यह जाएगा हॉरिजॉन्टली, इसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी और फिर ये लौट के आ जाएगा। मैंने कहा ठीक है, तो पार्टिकल एक तरह से ऑसिलेशन करेगा। ऑसिलेशन का मतलब इसका जो मोशन रहेगा वो कुछ ऐसा रहेगा, ध्यान से देखना, गया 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 गया, यहां पहुंचा, फिर यहां आएगा, फिर यहां जाएगा, फिर यहां आएगा, फिर यहां जाएगा, फिर यहां आएगा, फिर यहां जाएगा, और इस तरीके से क्या करता रहेगा, ऑसिलेशन करता रहेगा। यहां पर जैसे हम लोग सिंपल पेंडुलम पढ़ा करते थे बिल्कुल उसके जैसा। ठीक, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। तो लेकिन अगर मैं ऐसा बोलूं इस सवाल में ए पर आपने वेलोसिटी दी under root two G L, A पर आपने कितनी वेलोसिटी दी भाई साहब, under root two G L, तो वो गया बी तक पहुंचा, बी पे रेस्ट पर आया, फिर लौट के वापस आया। अगर under root two G L से कम वेलोसिटी दूंगा, ठीक, तो अगर under root two G L velocity दी तो बी पे पहुंच के रेस्ट पर आ गया, ठीक, और फिर वापस आ गया। और अगर under root two G L से कम वेलोसिटी दूंगा तो जाहिर सी बात है अब वो बी तक नहीं पहुंचेगा। तो ऐसा क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। मैं यहां पे <coughs> लिख देता हूं कि भैया ये पॉइंट ए है, आगे की तरफ वेलोसिटी सपोज आपने दे दी अंडर रूट जी एल, ठीक, और मैं ओ पॉइंट मैंने कह दिया भाई साहब ये हमारा पॉइंट फिक्स है, और मैं यहां पर बोलना चाहता हूं, पूछना चाहता हूं कि भैया ये बता दो find maximum deflection of string, कि भैया ये बता दो स्ट्रिंग का मैक्सिमम डिफ्लेक्शन कितना होगा अगर इतनी वेलोसिटी के साथ फेंक के मार दिया। तो तुम्हें यहां पे साफ साफ समझ में आ रहा है कि सर अगर अंडर रूट टू जीएल से फेंक के मारते तो हॉरिजॉन्टल तक जाती, आपने अंडर रूट टू जीएल से कम वेलोसिटी से फेंक के मारा है, इसका मतलब सर ये बी तक तो किसी हाल में ना पहुंचेगा, यहां तक तो पहुंचने वाला है ही नहीं किसी भी कंडीशन में। ठीक, तो सर बी तक नहीं पहुंचेगा तो फिर क्या होगा? मैंने कहा बी तक नहीं पहुंचेगा, इसके बीच में कहीं रास्ते में जाएगा और यहां जाएगा और टहल टाल के भैया वापस आ जाएगा। पहले यहां से यहां जाएगा और उसके बाद फिर यहां से यहां वापस आ जाएगा और उसके बाद फिर वो इधर चला जाएगा और फिर वो इधर आ जाएगा। तो इस तरीके से ये ऑसिलेशन करेगा। मैंने कहा ठीक है, तो आप ये बताओ कि कितना ऊपर तक गया, थीटा मैक्सिमम कितना हुआ? तो तुम बोलोगे कि सर देखो मान के चलो ये एंगल थीटा है, जब तक इसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो नहीं हो जाएगी तब तक ये ऊपर की तरफ जाएगा और थीटा आपका बढ़ता चला जाएगा। तो अगर आपसे पूछा गया है कि what is the maximum deflection of the string, तो आप बोलोगे सर आपने इधर वेलोसिटी दिए, गया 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 और यहां फाइनली रेस्ट पर आ गया है। अगर ये एंगल थीटा है तो मैं जानना चाहता हूं कि थीटा की वैल्यू क्या होगी। बात समझ में आ रही है? तो इन that case आप बोलोगे कि सर यहां से लेकर यहां तक मैं लगा दूं work energy थ्योरम, ठीक, यहां से लेकर यहां तक मैं लगा दूं अगर work energy थ्योरम, तो आप बोलोगे कि सर देखो यहां से लेकर यहां तक सीधा लिखो work done by gravity plus work done by tension बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. ठीक, ठीक है सर, ओके। अब चेक करके बता, जैसे ही यहां से यहां जा रहा है तो sir work done by gravity कितना होगा? अगर ये लेंथ एल है, ठीक, तो जो ये वाली लेंथ होगी ये लेंथ हो जाएगी एल कॉस थीटा। ये लेंथ एल है तो लेंथ कितनी हो जाएगी भाई साहब, एल कॉस थीटा। तो ये वाली जो लेंथ है ना, ये वाली लेंथ, ये वाली, ठीक, ये टोटल एल, ये एल कॉस थीटा, तो ये कितनी हो जाएगी, L minus L cos theta. बात समझ में आ रही है भाई साहब? ठीक, L minus L cos theta. तो इसका मतलब आप बड़े प्यार से आप यहां पर बोलोगे, सवाल में आपको दम नहीं बचा है सर, हमको work energy थ्योरम लगानी है, आप चाहो तो यहां पर work energy थ्योरम लगा दो। ध्यान से देखो कैसे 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 आप बोलोगे कि sir work done by gravity, बंदा ऊपर कितना गया, L minus L cos theta, तो work डन बाय ग्रेविटी हो जाएगी minus M G L minus L cos theta. Tension का work done zero, change in kinetic energy, सब final kinetic energy zero, initial kinetic energy half m v square. जब आप इसको सॉल्व करोगे तो चेक करोगे, देख m g m g cancel out, minus minus cancel out, L by two, यहां से एल एल कॉमन निकल गया, वन माइनस कॉस थीटा बराबर माइनस हाफ, तो इसका मतलब कॉस थीटा बराबर one minus half, one minus half is half, तो कॉस थीटा बराबर सॉल्व करोगे तो निकल के आ जाएगा हाफ, कॉस थीटा हाफ आएगा तो सिक्सटी डिग्री यहां पर थीटा निकल के आ जाएगा। क्लियर है भाई साहब? समझ में आया तो हार्ट बनाते रहो भाई सारे लोग एक तरीके से, ठीक, ओके। अब यार ये कितना बोलो जल्दी से, हार्ट बनाते रहो जल्दी सब लोग। बिक्स खा लो सर, थैंक यू दोस्त, बिक्स खा लेता हूं यार। ठीक, तो इस टाइप के सवाल आपसे पूछे जाएंगे जहां आपको क्या करना है, केवल work energy थ्योरम बनाना है। क्लियर है? हाँ बेटा, भगवान जी के बारे में ऐसे नहीं बोलते हैं, बहुत गलत बोल रहा है तू, ठीक है, ऐसे नहीं बोलते हैं बेटा, तो जो भी है मत कर ये सब चीजें, फिर से स्टार्ट कर रहा है तू, ठीक है, हाँ बहुत गलत बोल रहा है तू, बहुत गलत बोल रहा है तू, जो भी है, क्या नाम है इसका, जो भी, इस तरह के अल्फाज नहीं निकालते बेटा, हाँ ठीक है, बिल्कुल ठीक है, चलो शुरू करते हैं भाई। ठीक, तो बेसिकली यहां से इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो मुझे सब लोग टाइप करके बताओ, अगर ए पॉइंट पर velocity under root two G L बोली तो वह बी तक जाएगा और बी पे जाके रेस्ट पर आएगा, वापस आ जाएगा। ठीक है, मेरा दूसरा प्रश्न, अगर अंडर रूट टू जी एल से कम वेलोसिटी दोगे तो सब लोग टाइप करके बताओ क्या होगा, जल्दी से बोलो, जल्दी से फटाक से बोलो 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 बोलो। हाँ, पीपीटी फैमिली कूटो स्पैमर्स को, बहुत ही बढ़िया। इसमें तो एक जो है ना, मतलब बेटा श्री कृष्ण जी हम सबके हैं, ठीक है, आप उनके बारे में ऐसे तुम्हारे औकात नहीं है, तुम इस तरीके से बोल रहे हो और तू साले कंट्रोल भी कंट्रोल भी किए जा रहे हैं। बोलने से पहले एक बार सोच ले क्या बोल रहा है, उनकी बातों को फॉलो कर बेटा, अच्छा इंसान बन जाएगा, ठीक है। और जो है बाकी क्यों कर रहे हो यार ऐसे, हद है यार। क्लास कैंसिल ही कर देता हूं मैं, क्लास कैंसिल। हम्म, एक मिनट रुको, एक मिनट होल्ड करो, मैं बोल के आता हूँ, दो चार अकाउंट ब्लॉक करने।
चलो भाई ठीक, तो बेसिकली ये हुआ फाइंड द मैक्सिमम डिफ्लेक्शन का सवाल यहां से। तो यहां से मैं ये जानना चाहता हूं कि नीचे कितनी भी वेलोसिटी मैं दे दूं, ये तो अभी अंडर रूट जीएल दिया था मैंने, सपोज अंडर रूट जीएल की बजाय मैं कुछ और दे देता तो यहां पर आप वो वैल्यू पुट कर देते और सॉल्व करके आंसर निकाल लेते। पहला प्रश्न, ठीक है सर, इन लोगों पे ध्यान मत दीजिए। हाँ बेटा मैं ध्यान नहीं दे रहा हूं, ठीक है, अब मैं कमेंट पढ़ूंगा ही नहीं, ठीक है। मैं एक बार जरा एक, क्योंकि मुझे ये बात भी पता है कि आप में से काफी बच्चे ऐसे होंगे जिनका नेट चला गया होगा और इंटरनेट चला जाएगा तो फिर वो बाद में पढ़ने के लिए आएंगे, ठीक है, कल पढ़ेंगे परसों पढ़ेंगे, तो उनके लिए कंटेंट रहना चाहिए यहाँ पर कि वो पढ़ें तो पढ़ने के बाद एटलीस्ट उनको समझ में आ जाए, ठीक है। चलो मैं आपको, मैं कमेंट पढ़ ही नहीं रहा हूं, आप लोग बस हार्ट का साइन बनाते रहना, मैं हार्ट से समझ जाऊंगा कि आप लोग जिंदा हैं, तैयार हैं, बिल्कुल तैयार है। हार्ट बस, केवल मुझे अब हार्ट और फायर दो चीजें दिखेंगी और कुछ चीजें नहीं दिखेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन कि यार मैंने बोला कि ए पॉइंट पर मैंने आगे वेलोसिटी फेंक के मारी ए, ठीक, इसको इधर फेंक के मारा, ये गया ऊपर ऊपर। मेरा क्वेश्चन है कि find minimum velocity at point A so that vertical circular motion complete, vertical circular motion complete. एक बहुत ही स्टैंडर्ड सवाल है, शायद आप सबको पता होगा, ठीक है। वो स्टैंडर्ड सवाल ये है कि sir under root five G R, अगर इसकी सपोज मैं लेंथ एल बोल दूं या इसकी रेडियस आर बोल दूं तो under root five G L is the answer, correct है, सब लोगों को याद होता है। लेकिन एक बार अपन एक बार देख लेते हैं भैया कैसे under root five G L आया है। काफी हद तक काफी सारी चीजें यहाँ पे सीखने के लिए मिलेंगी। तो भैया ये बोला गया है कि रस्सी है, रस्सी को फिक्स करके नीचे ए पॉइंट पर आगे उसको फेंक के मार दिया है, ये जाएगी भैया ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी, ऊपर जाएगी। हम ये चाहते हैं कि कितनी वेलोसिटी दे दें कि वर्टिकल सर्कुलर मोशन यहां पे कंप्लीट हो जाए, ठीक। तो सवाल बेसिकली ये रहेगा कि सर देखो किसी टाइम पर मान लो कि ये यहां पर आ गया, ये लो, मैंने कहा ठीक है भैया यहां पर आ गया, तो सर अपन ये बोल सकते हैं, ध्यान से देखना कि अगर ये एंगल थीटा है, ठीक, और इस वक्त सपोज इसकी वेलोसिटी v है, अगर ये एंगल थीटा है उस वक्त इसकी वेलोसिटी कितनी है भाई साहब, v है, तो अपन ये लिख सकते हैं कि सर देखो ये L है, ये L, तो ये L cos theta, तो थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा था ये आ गया था L minus L cos theta.
मैंने बोला करेक्ट है, ठीक ठीक है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। मेरा प्रश्न है कि क्या ये पार्टिकल जो है ओ के अबाउट सर्कुलर मोशन कर रहा है? हाँ सर, बिल्कुल सर्कुलर मोशन कर रहा है। और अगर ओ के अबाउट सर्कुलर मोशन कर रहा है तो सर्कुलर मोशन का बेसिक कंसेप्ट क्या था कि तुम्हें याद हो सर्कुलर मोशन कोई करता है नहीं करता है, तो इसको, इसकी एनालिसिस उसको कैसे एज्यूम किया करते थे? सबसे पहले तो हम फाइंड आउट किया करते थे सेंटर, कि सेंटर कहां है। भैया ये सेंटर है। उसके बाद फिर हम लोग बनाते थे एफबीडी और सारे फोर्सेस को सेंटर की तरफ और सेंटर के परपेंडिकुलर तोड़ लिया करते थे। तो यहां पर तुम बोल सकते हो कि सर अगर अपन एफबीडी बनाएं तो हम ये लिख सकते हैं कि सर एफबीडी बनाओगे तो नीचे लग रहा होगा एमजी और इधर लग रहा होगा टेंशन। मैंने कहा ठीक है, नीचे एमजी उधर क्या लग रहा होगा टेंशन। अगर ये एंगल थीटा है तो ये एंगल भी क्या हो जाएगा थीटा। सर्कुलर मोशन में आप लोगों ने बात पढ़ी होगी कि सर्कुलर मोशन में जब भी कभी हमें एनालिसिस करनी होती थी हम लोग सेंटर पता करते थे और सेंटर पता करने के बाद सारे फोर्सेस को सेंटर की तरफ और सेंटर के परपेंडिकुलर तोड़ लिया करते थे और फिर सेंटर की तरफ हम लोग लिख दे, लिख दिया करते थे कि एफ नेट बराबर M into A, basically acceleration होता है we square by are, जिसको हम लोग बोलते थे सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। कुल मिलाकर एफ नेट बराबर M V square by R. ठीक, तो यहां पर टेंशन ऑलरेडी सेंटर की तरफ है, इसको तोड़ने की जरूरत नहीं है। इधर एमजी है तो इधर कौन लगेगा भाई साहब, एमजी कॉस थीटा, और इस तरफ कौन लगेगा भाई साहब, एमजी साइन थीटा। ठीक, तो अगर इसकी वेलोसिटी मेरे भाई यहां पर v है तो क्या मैं ऐसा लिख दूं, ध्यान से देखना, T minus mg cos theta, this is the net force acting towards the centre, sum of all the forces acting towards the center is called centripetal force, जो कि इसकी वैल्यू बराबर आ जाएगी किसके, mv square by r के। तो भैया मुद्दे की बात यह है कि टेंशन निकल के आ गया sir mg cos theta plus mv square by r। ठीक है सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आप एनालिसिस क्यों करा रहे हो? मैंने कहा भाई पता नहीं कहां जरूरत पड़ जाए इसलिए मैं एनालिसिस करा रहा हूं। तो यहां पर, यहां से एक चीज हमको सीखने के लिए मिली, क्या कि सर जैसे जैसे पार्टिकल ऊपर की तरफ जाएगा WORK डन बाय ग्रेविटी होगी, और अगर ग्रेविटी का WORK डन आएगा तो जैसे जैसे पार्टिकल ऊपर की तरफ जाएगा तो ग्रेविटी का WORK डन निगेटिव होगा, क्योंकि ग्रेविटी तो नीचे की तरफ लग रही है। इसका मतलब जैसे जैसे ऊपर जाएगा बंदे की जो वेलोसिटी है वो लगातार कम होती चली आएगी। जैसे जैसे ऊपर जाएगा वैसे वैसे ये थीटा भी बढ़ता चला जाएगा, और अगर मेरे भाई थीटा बढ़ेगा तो कॉस थीटा क्या होता चला जाएगा, कम होता चला जाएगा। तो इसका मतलब ये है कि ऊपर जाने पे वी भी कम होता चला जा रहा है, कॉस थीटा भी कम होता चला जा रहा है, that means ऊपर जाने पर टेंशन भी कम होता चला जाएगा। समझ मारी बात? और अगर ऊपर जाने पे मेरे भाई टेंशन भी कम होता चला जा रहा है तो मैं यहां पर बोल सकता हूं कि धीरे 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 जैसे जैसे पार्टिकल ऊपर की तरफ जाएगा टेंशन लगातार क्या होता चला जाएगा, कम होता चला जाएगा। तो मेरा पहला प्रश्न यह है कि सवाल में टेंशन मिनिमम होगी तो कहां पर होगी? तो तुम बोलोगे एट हाईएस्ट पॉइंट।
क्योंकि हमको दिख गया कि जैसे जैसे ऊपर जाएगा वैसे वैसे पार्टिकल की स्पीड भी कम होते चली आ रही है और कॉस थीटा वाला टर्म भी कम होता चला जा रहा है। ये दोनों टर्म कम हो रहे हैं तो इसका मतलब टेंशन क्या होती चली आएगी, कम होती चली आएगी। करेक्ट। सर मुद्दा तो ये था ही नहीं ना, आप टेंशन की तरफ क्यों जा रहे हो? मुद्दा तो ये था कि मिनिमम वेलोसिटी बता दो कि वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट हो जाए। मिनिमम वेलोसिटी बता दो कि वर्टिकल सर्कुलर मोशन क्या हो जाए भाई साहब, कंप्लीट हो जाए। मैंने कहा हाँ। बोले सर तो इसका मतलब मुद्दा है कि हमें सर्कुलर मोशन कराना है। तो मैंने कहा तो एक बात बताओ, यहां पर सेंट्रीपिटल फोर्स देने में कौन मदद कर रहे हैं? सर टेंशन और एमजी कॉस थीटा। करेक्ट, ठीक। मैंने कहा अगर तू चाहता है कि कभी भी सर्कुलर मोशन ना टूटे, अगर तू चाहता है कभी भी वर्टिकल सर्कुलर मोशन ना टूटे, तू चाहता है कि सर्कुलर मोशन होता रहे, तो इसका मतलब टेंशन कहीं भी जीरो नहीं होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर टेंशन जीरो हो गई तो सेंटर की तरफ लगने वाला फोर्स ही खत्म हो गया, तो सेंटीमीटर फोर्स कैसे मिलेगा? सर्कुलर मोशन टूट जाएगा वहां पर। तो तू चाहता है कि तेरा वर्टिकल सर्कुलर मोशन होता रहे, तो इसका मतलब टेंशन कहीं भी जीरो नहीं होनी चाहिए। टेंशन मिनिमम कहां पर है? सर हाईएस्ट पॉइंट पर है। तो इसका मतलब क्या मैं ऐसा बोल दूं कि अगर हाईएस्ट पॉइंट पर टेंशन जीरो नहीं हुई तो इसका मतलब कहीं भी नहीं जीरो होगी, क्योंकि सबसे मिनिमम टेंशन तो हाईएस्ट पॉइंट पर है। ठीक, हाईएस्ट पॉइंट पर मिनिमम टेंशन है, अगर साला वही जीरो नहीं हुआ तो इसका मतलब किसी भी जगह पे टेंशन जीरो नहीं होगी, जाहिर सी बात है। मैंने कहा बिल्कुल करेक्ट बात है। तो इसका मतलब अपन ये बोल सकते हैं कि सर किसी भी केस में टेंशन जीरो ना हो का मतलब हाईएस्ट पॉइंट पे, सपोज ये हाईएस्ट पॉइंट है सर, यहां पर भी टेंशन जीरो ना हो तो अच्छा है, ना हो तो अच्छा है। ये पॉइंट मैंने बी माना था, इस पॉइंट को मैं कह देता हूं सी। ठीक है सर। सर अगर हो गई तो, मैंने कहा यार ये बात भी सही है, टेंशन ना, टेंशन कहीं जीरो अगर नहीं हुई तो सर्कुलर मोशन तो होता ही रहेगा। तो सर अगर हो गई तो, मैंने कहा लिमिटिंग केस में यह भी डिस्कस कर लेते हैं, जब पार्टिकल ऊपर हाईएस्ट पॉइंट पर पहुंचेगा यहां पर, तो भैया नीचे की तरफ फोर्स लग रहा होगा एमजी और एक नीचे की तरफ लग रही होगी टेंशन, इन दोनों ने मिलकर सेंटीमीटर फोर्स दिया होगा, मतलब tension at C plus MG बराबर M VC square by R. ठीक, तो टेंशन जो है जाहिर सी बात है ऊपर जाते टाइम कम होती चली आएगी, मिनिमम हाईएस्ट पॉइंट पे जीरो होगी। हम चाहते हैं कि भैया कहीं भी जीरो ना हो, लेकिन सपोज हाईएस्ट पॉइंट पर मैं ऐसा बोल दिया कि यार मान लो हाईएस्ट पॉइंट पर टेंशन जस्ट जीरो हुई है, जीरो का मतलब या तो जीरो बोल दे या फिर तू ये बोल दे zero point zero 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 one. ठीक, अगर सपोज ऐसा हो गया तो क्या होगा? तो ध्यान से दे, जैसे ये जीरो होगा mg बराबर mvc square by r, तो वेलोसिटी एट सी निकल के आ जाएगा अंडर रूट जी आर। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अब कायदे में तो टेंशन जीरो कहीं नहीं होनी चाहिए, ठीक, हाईएस्ट पॉइंट पे भी नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर हाईएस्ट पॉइंट पे जीरो हो गई तो क्या एमजी ने एक तरह से रेस्पॉन्सिबिलिटी संभाल ली? जैसे इस क्लास में पीपीटी बैच के बच्चे हैं वो रेस्पॉन्सिबिलिटी संभाल लेते हैं हमेशा, जब भी कभी भी ऐसा कोई भी स्पैमर्स आते हैं या और जो बच्चे हैं अच्छे बच्चे हैं वो एक तरीके से चीजें संभाल लेते हैं। बिल्कुल उसी प्रकार जब हाईएस्ट पॉइंट पर पार्टिकल पहुँचा, मान के चलो सपोज मान लो टेंशन जीरो हो गई, तो एमजी ने वहाँ पर रेस्पॉन्सिबिलिटी संभाल ली और एमजी ने रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करवा दिया, जिसके हिसाब से वेलोसिटी एट सी कितना निकल के आ गया, अंडर रूट आर जी। बात समझ में आ रही है? तो इसका मतलब यहाँ पर सर्कुलर मोशन टूटा भी नहीं है, टेंशन जीरो हो गई, ठीक है, लेकिन एमजी ने रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाल ली, एमजी ने संभाल लिया, पीपीटी बैच वालों ने संभाल लिया, और संभालने के बाद फिर पता चला कि हाईएस्ट पॉइंट पर इतनी वेलोसिटी उसकी रहेगी, तो भी वर्टिकल सर्कुलर मोशन क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? इसको अदर वे में देखा जाए तो मैं तुमसे बोलूं कि यार वीसी की मिनिमम वैल्यू क्या होगी कि सर्किल कंप्लीट हो। वीसी की इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी कि वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट हो। तो तुम बोलोगे sir vertical circular motion complete होने का मतलब ये इक्वेशन वैलिड होनी चाहिए। सर ये इक्वेशन वैलिड तो तब हो सकती है सर, वीसी की मिनिमम वैल्यू तो तब होगी जब टेंशन एट सी क्या निकल के आ जाए, जीरो, क्योंकि टेंशन नेगेटिव नहीं हो सकती, टेंशन कम से कम कितनी हो सकती है, जीरो हो सकती है। तो अगर टेंशन जीरो हो गई तो वीसी की मिनिमम वैल्यू कितनी निकल के आ गई, अंडर रूट आरजी निकल के आ गई। इसका मतलब अगर हाईएस्ट पॉइंट पर, अगर हाईएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी अंडर रूट आरजी है तो वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट हो रहा होगा, वर्टिकल सर्कुलर मोशन कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगी, लेकिन हाईएस्ट पॉइंट पर टेंशन हमारी क्या हो गई होगी, जीरो हो गई होगी। क्लियर है? अगर समझ में आ गया हो तो सब लोग हार्ट का साइन बनाते जाओ, सब लोग हार्ट बना के सर। बहुत बढ़िया विनीत राजभर, इसको मैं ऑफलाइन क्लास में बोलता हूँ कि ये इज्जत वाला सर्किल है, करेक्ट, बहुत ही बढ़िया, ठीक। तो इसका मतलब यह है, ध्यान से देखो कि सर यहाँ पर हमें निष्कर्ष ये निकला कि सी पॉइंट पर एट सी अगर मैं आपसे बात करूँ कि velocity of C under root G R है, ठीक, तो ए पॉइंट पर वेलोसिटी कितनी होगी, ठीक, तुम बोलोगे सर ए से लेके सी work energy थ्योरम लगा दो। अगर अपन ए से लेके सी work energy थ्योरम लगा दें तो आप बोलोगे, ध्यान से देखना कि सर ए से लेके सी work energy थ्योरम लगा रहे हो, ये एल ये एल, तो इसका मतलब work done by gravity is minus M G H, H की वैल्यू टू एल हो जाएगी, टेंशन का WORK डन जीरो है, बराबर final kinetic energy minus initial kinetic energy. मैं ये निकालना चाह रहा हूँ कि हाईएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी अगर अंडर रूट जी आर होगी तो ए पॉइंट पर कितनी होगी, तो हमने बस वैल्यू पुट कर दी, सॉल्व करके देख क्या निकल कर आ रहा है भाई साहब, minus two M G L बराबर half M velocity at C कितना है, अंडर रूट जी आर को मैं अंडर रूट जी एल लिख लेता हूँ, तो ये हो जाएगा G into L minus half M V A square. Solve करो, माइनस से मल्टीप्लाई कर दो तो वेलोसिटी एट ए निकल के आता है under root five G L.
मतलब क्या है? बहुत स्पीड से मैंने, स्पीड से तो नहीं निकला हूं बेटा, चीजें मैंने हर एक चीज एक्सप्लेन कर देती है, कर दी है। मतलब यह है कि सर, मतलब यहां से यह निकल के आया है कि यह है इसका सेंटर, ठीक है सर। मेरा प्रश्न था कि ए पर कितनी वेलोसिटी दे दें कि वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट हो जाए। तुमने बोला ये ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ऐसे जाएगा, ये रहा हाईएस्ट पॉइंट। मैंने कहा ठीक है, आप चाहते हो वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट रहे, इसका मतलब कहीं भी टेंशन जीरो नहीं होनी चाहिए। ऊपर जाते वक्त टेंशन कम होती चली आ रही है, टेंशन मिनिमम हाईएस्ट पॉइंट पर है, कहीं भी जीरो नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब हाईएस्ट पॉइंट पर भी जीरो ना हो तो अच्छा है। लेकिन अगर हाईएस्ट पॉइंट पर हम लोगों ने टेंशन को जीरो कर दिया, सपोज कि सर हाईएस्ट पॉइंट पर मान लो टेंशन जीरो हो गई, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है और ये पॉइंट सी है, तब आप बोलोगे कि सर अगर हाईएस्ट पॉइंट पर टेंशन जीरो हो गई तो हम ये कर सकते हैं सर इक्वेशन के हिसाब से एमजी भी नीचे टीसी भी नीचे, तो टीसी प्लस एमजी बराबर एमबी स्क्वायर बाई are. ठीक, अगर हाईएस्ट पॉइंट पर हमने टेंशन जीरो कर दी तो इसका मतलब वीसी निकल के आ गया अंडर रूट आर जी, और अगर velocity at C under root R G है तो इसके पीछे की बेटा कहानी तुझे पता होनी चाहिए। पहली कहानी हाईएस्ट पॉइंट पर टेंशन जीरो हो गई है, दूसरी कहानी एमजी ने रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाल ली है, एमजी ने रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर दिया है, तीसरी कहानी velocity at C under root G R निकल के आ गई है। और अगर velocity at C under root G R निकल के आ गई तो velocity at A under root five G R आ गई। ये कैसे निकाला हम लोगों ने? work energy थ्योरम से। इसका मतलब यहां पर कितनी वेलोसिटी दे दें कि vertical circular motion just complete हो जाए, तो आप बोलेंगे under root five G R. कम से कम इतनी वेलोसिटी आपको देनी पड़ेगी। अगर आप under root five G R velocity दोगे तो हाईएस्ट पॉइंट पर जो है टेंशन जीरो हो जाएगी और एमजी जो है वहां पर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी संभाल के आपके वर्टिकल सर्कुलर मोशन को टूटने नहीं देगा। कुछ बच्चों को इसमें डाउट आता है कि सर हाईएस्ट पॉइंट पर हम लोग वेलोसिटी जीरो क्यों नहीं कर रहे, टेंशन जीरो क्यों कर रहे हैं? तो हाईएस्ट पॉइंट पर अगर आपने वेलोसिटी जीरो कर दी तो पटाख से नीचे गिर जाएगा, सर्कुल तो पूरा हुआ ही नहीं, फिर तो ऐसे गया यहां पहुंचा फटाक से नीचे गिर गया। हमें वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट करना है, इसका मतलब कहीं भी टेंशन जीरो नहीं होनी चाहिए। अगर हाईएस्ट पॉइंट पर जीरो हुई तो एमजी ने उसको रिस्पॉन्स, एमजी ने उसकी इज्जत एक तरीके से बचा ली है। तो that is the whole reason इसके पीछे जो हम लोग पढ़ते हैं कि under root five G R velocity आएगी। उसी प्रकार अगर मैं वेलोसिटी एट बी पूछूंगा, अगर मैं आपसे जानना चाहूं कि वेलोसिटी एट बी बता दो कितना होगा, तो आप बड़े ही आसानी, बड़े ही, बड़े ही आसानी से आप बता सकते हो कि वेलोसिटी एट बी अगर आप निकालना चाहते हो तो कुछ नहीं करो सर, चाहो तो ए से बी work energy थ्योरम लगा दो, ठीक, ए से भी work energy थ्योरम लगा दो, यहां से यहां जब पहुंचेगा बंदा तो उसकी वेलोसिटी इधर हो जाएगी। जब आप यहां से यहां work energy थ्योरम लगाओगे तो आप बोलोगे sir work done by gravity minus M G R, tension का work डन जीरो बराबर half M B V square minus half M velocity at A का स्क्वायर, मतलब under root five G R का स्क्वायर। जब सॉल्व करोगे तो वेलोसिटी ऑफ बी निकल के आ गया थ्री जी आर का अंडर रूट। बात समझ में आ रही है? ये एक स्टैंडर्ड सवाल है बेटा, सबको आपको आना चाहिए। यहां पर कोई भी आपसे जो है कोई भी चीज पूछी जा सकती है, यहां पर कुछ भी पूछा जा सकता है यहां पर, तो उसके लिए आप बी प्रिपेयर्ड कि under root five G R पे क्या होगा। हाईएस्ट पॉइंट पे velocity under root G R, B point पे velocity under root three G R, lowest point पे velocity under root five G R, highest point पर टेंशन जीरो। अच्छा हाँ, यह भी पूछ सकता है बी पॉइंट पर टेंशन बता दो कितनी होगी, तो इन that case आप बोलोगे सर एफबीडी बना लो, यहां पर ये लो एफबीडी बना लो, इधर लग रही होगी टेंशन, टेंशन ही सेंटर की तरफ है तो टेंशन ने ही M B square by R दे दिया होगा। जैसी वैल्यू पुट करोगे तो ये निकल के आ जाएगा थ्री एम जी। क्लियर है? अगर क्लियर है तो सब लोग हार्ट का साइन बना दो, क्योंकि इससे ज्यादा वक्त मैं दे नहीं सकता इसमें। सब लोग हार्ट का साइन बना दो। बिक्स thank you दोस्त, बिक्स खा खा के क्लास चल रही है। I hope ये मेरी आज आखिरी क्लास होगी, मंजिल सीरीज मेरा मन है नहीं नेक्स्ट क्लास में लेने का, ठीक है। हाँ बोलो, लिख लिया? ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो अब निष्कर्ष क्या निकला? मैंने कहा देख, निष्कर्ष ये निकला कि ये था भाई साहब ओ, ये पॉइंट था ए, आगे वेलोसिटी है सपोज बी है, ठीक है, ध्यान से सुन। अगर मैंने velocity at A under root two G R के बराबर रखी, ठीक है, तो पार्टिकल बी तक पहुंचा और बी तक पहुंच के उसकी वेलोसिटी बी पे क्या हो गई? जीरो। रस्सी हॉरिजॉन्टल हुई, बी तक पहुंचा और लौट के वापस आ गया। अगर मैं velocity of A under root two G R से कम करूं, ठीक, टू जी आर से मैंने कम दी वेलोसिटी एट ए, इसका मतलब बी तक नहीं पहुंचेगा, तो बिफोर बी कहीं पर वेलोसिटी जीरो हो जाएगी और पार्टिकल जाएगा आएगा, मतलब ऐसा होगा गया आया गया आया गया आया, ठीक, ठीक है सर। अगर हमने ऐसा बोला कि velocity at A under root five G R रखा, फिर क्या होगा? तो फिर वो पूरी कहानी इतनी देर से पढ़ रहे हैं कि अगर velocity at A under root five G R होगा तो velocity at C under root G R और टेंशन एट सी जीरो हो जाएगा और सारी इज्जत जो है हमारी एमजी ने बचा ली होगी। एमजी ने प्रोवाइड कर दिया होगा सेंट्रीपिटल फोर्स, एमजी बराबर एमबी स्क्वायर बाई are. ठीक है सर। अगर मैं ऐसा बोलूं कि velocity at A under root five G R से ज्यादा हुआ तब क्या होगा?
ठीक, तो sir under root five G R के बराबर होगा तो भैया बाल बाल बच गया सर्कुलर मोशन टूटने से, सर्कुलर मोशन कंप्लीट हुआ और चमचम मतलब ठीक है, ठीक ठाक हो गया है, मतलब बाल बाल बच गया under root five G R पे। अगर आपने under root five G R से ज्यादा वेलोसिटी दे दी, इसका मतलब तो मजा ही आ जाएगा। अब तो तुम बोलोगे चमचमाता हुआ वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट होगा, चमचमाता हुआ। बात समझ में आ रही है? मतलब मस्त वाला कंप्लीट होगा, फिर तो कोई टेंशन वाली बात ही नहीं है। हाईएस्ट पॉइंट पे टेंशन भी आएगी, बी पर भी आएगी, सब जगह पर आएगी। मैंने कहा करेक्ट है। और लेकिन अगर मैं बोलूं कि वेलोसिटी एट ए जो है under root five G R से कम है, तब क्या होगा? बोले सर अगर under root five G R देते ना तो, तो वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट होता, आपने under root five G R से कम दी है, इसका मतलब वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट तो नहीं होगा। हां, अगर मैं ऐसा कह दूं कि under root two G R से ज्यादा है, ठीक, तो under root two G R से ज्यादा है तो बी को तो क्रॉस कर जाएगा, लेकिन वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट नहीं होगा। वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट नहीं होगा का मतलब टेंशन साथ छोड़ चुकी है, टेंशन की वैल्यू जीरो हो चुकी है। तो आप बोल दोगे यहां पर कि sir somewhere between B and C tension zero हो जाएगी। ये बेसिकली कहानी है, ये आपको सीधा याद होना चाहिए बेटा, क्योंकि अगर याद होगा ना तो आपको स-, पहले से ही पता होगा कि कहानी में क्या घटना घटने वाली है। जैसे कि मैं क्वेश्चन दूं यहां पर कि सर सपोज ये मैंने ऐसे डायग्राम बना दिया और मैंने बोला ये पॉइंट ओ है, ए पॉइंट पर हमने आगे वेलोसिटी दे दी under root seven G R, इसकी रेडियस are है, ठीक। और अपन जानना चाह रहे हैं कि सर अब बता दो क्या होगा, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये पॉइंट सी है और ये पॉइंट डी है। बी सी डी पॉइंट्स पर आप वेलोसिटी बता दो, टेंशन बता दो, कैसे निकालोगे? मैंने कहा सिंपल सी बात है भैया, वेलोसिटी एट ए जो है वो under root five G R से ज्यादा है, तो इसका मतलब मैं ये बोल सकता हूं कि सर ये seven G R under root five G R से ज्यादा है तो वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट होगा, चमचमाता हुआ कंप्लीट होगा। क्लियर है? तो इसका मैं आपको शॉर्टकट तरीका बता रहा हूं। अगर आप यहां पर सोचोगे कि सर कैसे निकालेंगे ए से बी, सपोज आपसे जानना चाह रहे हो कि वेलोसिटी एट बी कितना होगा या वेलोसिटी एट सी कितना होगा, सपोज आप ये जानना चाहते हो, तो स्टैंडर्ड तरीका तो यही है कि आप work energy थ्योरम लगा दो। ठीक, अगर मुझे बी पे चाहिए तो आप ए से बी work energy थ्योरम लगाओगे। ठीक है, जब ए से बी work energy थ्योरम लगाओगे तो work done by gravity minus M G R, tension का work done zero, final kinetic energy half M B B square, initial kinetic energy half seven M G R, जैसी वैल्यूज यहां पे पुट करोगे, जब आप इसको सॉल्व करोगे तो मैं सीधा बता देता हूं आंसर आ जाएगा under root five G R.
ठीक, बिल्कुल उसी प्रकार अगर मैं ऐसे पूछता कि भैया सी पर बता दो क्या होगी वेलोसिटी, तो आप ए से लेके सी के लिए work energy थ्योरम लगा दोगे। आप बोलोगे कि sir work done by gravity mg into two R, tension का work डन जीरो बराबर final kinetic energy at C half M V C square minus half M V A square, जो कि सेवन जी आर. और जब आप ये आप ये सॉल्व कर तो करोगे तो निकल के आ जाएगा under root three जी आर. शायद आपको ये लग रहा होगा कि सर आप इतनी जल्दी जल्दी कैलकुलेशन कैसे कर दे रहे हो, तो बेसिकली मैं कैलकुलेशन कर नहीं रहा हूं, इसका एक बड़ा प्यारा सा शॉर्टकट तरीका है। मैं चाहता हूं कि तुम सब लोग वो शॉर्टकट तरीका देख लो एक बार। बहुत शॉर्टकट तरीका मेरे भाई ये है कि अगर यहां पर पांच है ना, तो इस जगह पर देख तीन आ गया, तीन आ गया, ठीक, और इस जगह पे देख रूट जी आर वन आ गया, ठीक। मतलब यहां से यहां जाने में ये जो संख्या है दो कम कर दे, ठीक है। ये शॉर्ट ट्रिक भी होती है अगर आप कैलकुलेशन से बचना चाह रहे हो तो। जो यहां से यहां जा रहे हो आप पांच में से दो कम करते तीन आ गया, तीन में से दो कम करते एक आ गया। तो यही चीज ये फॉलो होती है मैथमेटिकली। ये चीज तो यहां पर भी फॉलो कर सकता है कि सर ये बताओ यहां वेलोसिटी कितनी है, under root seven G R, तो सर यहां वेलोसिटी अगर तू सॉल्व करेगा ना तो under root five G R हो जाएगी, सात में से दो गया पांच बचा। उसी प्रकार यहां पर वेलोसिटी सब पांच में से दो गया under root three G R हो जाएगी। समझ में आ रही है बात? ये शॉर्टकट तरीका है, बहुत काम आता है। जैसे एक सवाल और कर लेते हैं शॉर्टकट तरीके पे, इस पे मैं ऐसा बोल दूं कि सर यहां पर इस बार मैंने ऐसा बोला कि ए पॉइंट पर वेलोसिटी एट ए मैंने under root six G R दे दिया, ठीक। तो बताओ जब ये बंदा यहां पहुंच जाएगा बी पॉइंट पर तो इसकी वेलोसिटी कितनी होगी? तो आप बोलोगे सर ये छह है, छह में से दो कम कर दो, under root four G R. जब ये पहुंचेगा सी पॉइंट पर तो बता दो यार वेलोसिटी कितनी होगी, चार है, चार में से दो कम कर दे टू जी आर. और जैसी भाई साहब आपने निकाल लिया, अब आपसे जो पूछा जाए वो सब निकाल सकता है। आपसे अगर पूछा जाएगा कि सर बताओ टेंशन एट ए कितना होगा, तो ये सर्कुलर मोशन कर रहा है, सर्कुलर मोशन कर रहा है तो टेंशन निकालने के लिए F equal to M A लगाओ चुपचाप, सेंटीमीटर फोर्स वगैरह। आप जैसे ही एफबीडी बनाओगे ऊपर लगेगा टेंशन, नीचे लगेगा मेरे भाई एमजी। आप लिखोगे टेंशन एट ए, ऊपर वाला फोर्स माइनस नीचे वाला फोर्स बराबर M V square by R, M velocity at A का स्क्वायर बाई आर. ये वैल्यू यहां पुट कर देना तो टेंशन एट ए बराबर निकल के आ जाएगा सेवन एम जी। खत्म सवाल, ठीक। अच्छा, उसी प्रकार अगर मैं सी पे पूछूंगा तो आप बोलोगे सर टेंशन एट सी नीचे की तरफ और नीचे की तरफ एमजी लग रहा होगा, तो आप बोलोगे tension at C plus MG बराबर M V C square by R. चुपचाप वैल्यू पुट कर देना, सॉल्व करके आंसर निकाल लेना। क्लियर है? तो इस तरह से अलग-अलग पॉइंट पर आपसे टेंशन पूछी जा सकती है। क्लियर है?
पक्का पक्का बढ़े आगे। नेक्स्ट, उसके बाद अगला प्रश्न, ये रहा आपका वर्टिकल सर्कुलर मोशन, ठीक है। बेसिकली हार्ट यही है, पढ़ाने का मन तो मेरा बहुत ज्यादा था बेटा, बहुत ज्यादा मैं कराना चाह रहा था, लेकिन क्या करें, कुछ लोग चाहते नहीं है कि अपन पढ़ें, लेकिन समझदार बच्चे समझ गए होंगे, that is more than sufficient. फिर भी मैं इसको छोड़ नहीं रहा हूं, कुछ अलग-अलग प्रोफाइल के क्वेश्चंस भी आते हैं इस पे, जैसे कि मैं एक अच्छा जैसे क्वेश्चन दे, क्वेश्चन के प्रोफाइल दे, मैं छुड़वा नहीं रहा हूं, मैं करा दे रहा हूं, ध्यान से देख कि मैं ऐसा बोलूं कि ये हाइट एच है और यहां से आपने एक पार्टिकल को ड्रॉप कर दिया, ठीक है, और यहां पे आपने एक छोटा सा रास्ता बना दिया है, ऐसे गोला बना दिया है, ठीक है, ऐसे गोला बना दिया है, ये ले भाई, ये ले, ठीक। मेरा प्रश्न ये है, ध्यान से देखना, ये पॉइंट ओ है कि what should be the minimum value of H so that vertical circular motion complete. H की कम से कम कितनी वैल्यू दे दें कि वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट हो जाए। इन शॉर्ट भैया मुद्दे की बात यह है कि मान लो कि ये पॉइंट ए है, हम ये कहना चाह रहे हैं कि भैया velocity at A should be कितना होना चाहिए, under root five G R होना चाहिए, खत्म कहानी। Under root five G R होगा तो वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट हो जाएगा। इसको आपने यहां से ड्रॉप किया है, जैसे ही ड्रॉप करोगे ये नीचे आएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा, नीचे आएगा, और जब ये यहां पहुंचेगा तो इसकी जो वेलोसिटी है वो अंडर रूट कितनी हो जानी चाहिए भाई साहब, under root five G R कम से कम इतनी तो हो जानी चाहिए। अगर इतनी वेलोसिटी दोगे तो फिर ये अपना हरा वाला वर्टिकल सर्कुलर मोशन कंप्लीट कर लेगा। क्लियर है? तो यहां से लेके यहां तक फटाक से लगा दे work energy थ्योरम, तो बोलेगा सब work done by gravity, work done by normal बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. तो आप बोलोगे सब work done by gravity is mgh, normal का work डन इज जीरो बराबर half m v square minus zero. खत्म सवाल। ठीक, तो इस तरीके के प्रोफाइल्स के वर्टिकल सर्कुलर मोशंस पे आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिलते हैं। कभी-कभी सवाल तक ये भी मिल जाते हैं, ध्यान से देख, वो ऐसा कह देगा कि यहां पर मिनिमम टेंशन और मैक्सिमम टेंशन का रेशियो बता दो। ये strictly for the JEE advance है, JEE Advanced में ऐसे सवाल आते रहते हैं कि minimum tension maximum JEE Mains में भी आए हैं, ठीक, का रेशियो बता दो। तो आप बोलोगे सर देखो, हमें आपने इतनी देर से एक चीज कम से कम 50 बार बता दी है कि जैसे जैसे ऊपर जाएगा टेंशन कम होती चली आएगी, इसका मतलब टेंशन जो मिनिमम होगी वो सी पर होगी और टेंशन जो मैक्सिमम होगी वो ए पर होगी। इसका मतलब आप ये रेशियो जानना चाहते हो, टीसी अपॉन टीए, यहां से टीए निकाल दो, यहां से टीसी निकाल दो, टीसी निकालिए कितना जाएगा भाई, बीसी कितना था यहां पर चेक करके देखिए, रूट टू जी आर, तो ये जाएगा, मुझे लग रहा है ये एमजी आ जाएगा, वैल्यू पुट करके सॉल्व करके आंसर निकाल देना।
क्लियर है भाई साहब? ठीक, तो इस तरीके से जो है यहाँ पे देख क्वेश्चंस की कोई लिमिट नहीं है, हमारे पास समय उतना नहीं है, लेकिन इस पर भर भर के सवाल बनाए जा सकते हैं। Under root seven G R, under root eight G R, अलग अलग टाइप ऑफ क्वेश्चन यहाँ पे बनाए जा सकते हैं। किसी भी टाइम पे वेलोसिटी पूछी जा सकती है, किसी टाइम पे काइनेटिक ENERGY पूछी जा सकती है, किसी भी टाइम पे टेंशन पूछी जा सकती है, और भी फिजिकल क्वांटिटी जो है पूछी यहाँ पे जा सकती है। क्लियर है भाई साहब? क्लियर है? बहुत ही बढ़िया Himanshu sir, I was your student in पुराने इंस्टीट्यूट में और तू आईआईटी खड़गपुर पहुंच गया है। शाबाश बेटा हिमांशु, मजे लेना बेटा। एक बार फिर से टाइप कर हिमांशु, मैसेज देख लिया मैंने तेरा। हाँ बहुत ही बढ़िया, आईआईटी खड़गपुर पहुंच गया। कौन सी ब्रांच है तेरी? अबे चल ब्रांच का तो पता नहीं है, कोई बात नहीं। अच्छा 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 अच्छा, ओके, कोई दिक्कत नहीं। तो बेटा अपना जो एक वादा टी आर वन ताड़ी बैच का है तू, ठीक है, पहचान गया मैं, ताड़ी बैच का है तू, ठीक है। तो बेटा जब तू पहुंच गया है आईआईटी खड़गपुर में तो बड़े भाई को जल्दी से खुशखबरी भी दे दे, ठीक है। अब अच्छा नहीं लगता है, अब तो इस तरीके से सिंगल अच्छा नहीं है, जल्दी से कुछ बहुत बढ़िया से खुशखबरी दे। और मेरा व्हाट्सअप नंबर तेरे पास होगा, पर्सनल व्हाट्सअप नंबर, मैसेज करना जल्दी से, खुशखबरी देना वहां पे तू, ठीक है। और हाँ, बाकी बच्चे जो यहाँ पर क्लास अटेंड कर रहे हैं, मैं आपसे भी यही बोलूंगा कि देखो जो एक लौंडा भी आया है, हाँ ये मेरा स्टूडेंट है, मैं इसको पहचान गया, ठीक है। और ऐसा कुछ नहीं है कि इसको मैंने कुछ खास अलग से कोई चीजें पढ़ाई है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये वो बच्चे हैं जो कंटिन्यूसली जिन्होंने मेहनत की है, ठीक है, और पूरे साल मेहनत की है, बहुत बुरा फेज भी देखा है, अप डाउन भी देखे हैं। कभी सवाल इनसे दस में से दो ही सवाल बनते थे, कभी इनसे दस में से आठ सवाल बन जाते थे, कभी ऐसा भी होता था इनके पांच परसेंट मार्क्स आता था एग्जाम में, फिर भी ये लोग टिके रहे। और उसके बाद यही बात मैं आप लोगों से ही बोलता हूं कि टिके रहो, टिके रहना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बहुत अच्छी बात है, वन ऑफ द एग्जाम्पल हमको यहाँ पर मिल गया हिमांशु का। ये ओनली हिमांशु के लिए नहीं, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो आईआईटी पहुंचे हैं, उन सबके साथ ये हुआ था कि भाई साहब किसी के कभी दस परसेंट मार्क्स आ रहे हैं, कभी बीस परसेंट मार्क्स आ रहे हैं, कभी पंद्रह परसेंट मार्क्स आ रहे हैं, कभी पचास परसेंट मार्क्स आ रहे हैं, बस वो लोग टिके रहे, ठीक है। अगर मैं हिमांशु के बारे में बात करूं तो इनका सिलेबस जो है वो जनवरी में, दिसंबर, सॉरी दिसंबर, नवंबर दिसंबर के हेरफेर में समाप्त हो गया था। फिर इन लोगों ने जो है खूब जी तोड़ के पेल के मेहनत करी इन्होंने पांच छह महीने, और इसके साथी जितने थे, मैं दस बारह लोगों को तो कम से कम जानता ही हूं, जो वो सारे के सारे आईआईटी पहुंच गए थे, लेकिन खूब मेहनत करी उन्होंने फिर, ठीक। ऐसा नहीं है कि भाई साहब ऐसे ही रह गए हो, नोट्स को बार बार उन्होंने रिवाइज किया और जो है छोटी छोटे जो भी है अपनी गलतियों को सुधार किया और वो फिर आईआईटी पहुंचे हैं। तो yes, these are the example for you all. जितने बच्चे यहां पर हैं ये एग्जाम्पल है आपके लिए, आप पढ़ोगे तो I wish आप लोग भी आईआईटी पहुंचोगे। क्लियर है? तो बेसिकली बहुत रिलैक्सिंग माहौल रहेगा, अगर आप अच्छे कॉलेज में पहुंच जाते हो तो एक टेंशन हमारी जो होती है वो खत्म हो जाती है। ठीक है भाई साहब? तो भाई साहब हिमांशु बेटा, थोड़ा सा बड़े भाई का जो है तूने हम तुम लोगों ने जो प्रॉमिस किया था बेटा वही पूरा करना है, ठीक है। जल्दी से खुशखबरी दे, ठीक है। पर्सनल नंबर में मुझे व्हाट्सअप करना, बाकी बातें हम लोग फोन पे करेंगे, ठीक। नेक्स्ट आगे बढ़े, ठीक है। तो बेसिकली जो क्वेश्चंस है यहां पर इस टाइप के सवाल यहां पर पूछे जाते हैं। अब इसमें एक अगली प्रोफाइल का क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं, ध्यान से देखना। वो ये है कि मैंने बोला कि भाई साहब ध्यान से देखना, ये एक स्फीयर है ऐसा, ठीक है, यहां से इसको फिक्स कर दिया, ये स्फीयर फिक्स है, यहां से एक छोटे से पार्टिकल को मैंने ड्रॉप कर दिया। क्या कर दिया भाई साहब, छोटे से पार्टिकल को यहां से ड्रॉप कर दिया। तो अब क्या होगा, जैसे ही ड्रॉप कर दिया फूंक मार दिया ऐसे, तो जैसे ही तू यहां पर इसको ड्रॉप करेगा तो ये पार्टिकल जो था देख ऐसे चलेगा, चलो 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 चलो, और फिर उसके बाद फटाक से कहीं ऐसे जाके गिर जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो मेरा प्रश्न ये है कि जैसे ही हमने इसको यहां से ड्रॉप किया या ऐसे फूंक मार दिया हल्का सा, ठीक, तो बता दो भाई साहब ये कहां कांटेक्ट छोड़ेगा अगर ये पॉइंट ओ है तो, where particle will lose contact. पहला प्रश्न। दूसरा, जब ये कांटेक्ट छोड़ेगा तब इसकी वेलोसिटी बता दो। ऐसे क्वेश्चंस भी बेटा पूछे जाते हैं कि मैंने उसको ऐसे छोड़ दिया है, ये नीचे आया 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 आया, एक बार फिर से चला लेते हैं इसको। जैसे ही तू इसको छोड़ के यहाँ पे हल्का सा ड्रॉप मारेगा, ये जाएगा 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 जाएगा, और फिर ये ऐसे जाके गिर गया, देख ऐसे भाग जाएगा वहां पर, ठीक। तो इन शॉर्ट मुद्दे की बात यह है कि सपोज इसने कॉन्टेक्ट छोड़ा है यहां पर, इस जगह पर, और यहां तक आते आते बंदा थीटा घूम गया है, तो हमें पता करना है कि भाई साहब ये वेलोसिटी कितनी होगी। बात समझ में आ रही है? बहुत ही बढ़िया, जीनियस ने आंसर दे दिया कॉस थीटा बराबर टू बाई थ्री। कुछ बच्चे इसका आंसर भी याद कर लेते हैं, अच्छी बात है अगर आप आंसर याद कर लेते हो तो, ठीक, लेकिन कंसेप्ट पता होना बेटा बहुत जरूरी है, क्योंकि इसके बाद मैं आपको एक क्वेश्चन दूंगा जो आप ट्राई करोगे, उसमें आपको यही फंडा अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक। क्या कि सर देखो यहां से अगर आप बात कर रहे हो तो सर ये आर है तो ये डिस्टेंस हो जाएगा सर आर कॉस थीटा, तो हम ये बोल सकते हैं, ध्यान से देखना सर ये है आर तो ये आर कॉस थीटा, तो ये बंदा नीचे निकल के आया है R minus R cos theta. आपको चाहिए यहां से लेके यहां तक, तो यहां पर वेलोसिटी आपसे पूछी है तो आप यहां से लेके यहां तक लगा दो work energy थ्योरम। आप बोलोगे sir work done by normal plus work done by gravity बराबर change in kinetic energy. Normal का WORK डन जीरो, ग्रेविटी का work done M G R minus R cos theta बराबर final kinetic energy minus initial kinetic energy half M V square minus zero. बात समझ में आ रही है? जब इसको सॉल्व करेंगे तो भैया v निकल के आ जाएगा, चेक करके देखो। अभी कहानी सॉल्व नहीं हुई यार, अभी कहानी बेसिकली फंस गई है। क्यों फंस गई है सर? मैंने कहा देख, फंस इसलिए गई है क्योंकि हमारे पास दो दो वेरिएबल है, एक तो थीटा और एक v। तो कहां से करें, कहां से हम लोग निकालें, ठीक। तो याद रखना, जैसे सेंटर ऑफ मास में हम कुछ क्वेश्चंस लगाया करते थे, सेंटर ऑफ मास में क्या होता था कि अक्सर दो इक्वेशन बनती थी, एक बनती थी जो थी मोमेंटम कंजर्वेशन की, और एक जो है वहां पर बना करती थी work energy थ्योरम टाइप की। बिल्कुल उसी प्रकार यहां पर भी, यहां पर भी वर्टिकल सर्कुलर मोशन में कसम खा लेना दो इक्वेशन तो बननी बननी है। ठीक, किस किस की दो इक्वेशन मैं यहां पे बनाई तो पीछे सर, एक तो बनेगी वर्टिकल सर्कुलर मोशन की और एक बनेगी हमारी work energy थ्योरम की। मैक्सिमम सवाल तेरे यहीं से टूट जाएंगे, यकीन ना हो तो चेक करके देख ले। पीछे हमने जो पढ़ा था देख, यहां पर भी यही पढ़ा था, कभी हम जो है वर्टिकल सर्कुलर मोशन की इक्वेशन लिख रहे हैं और कभी जो है हम लोग यहां पर जो है work energy थ्योरम की लिख रहे हैं। मतलब वर्टिकल सर्कुलर मोशन में ये दो चीज तो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, वर्टिकल सर्कुलर मोशन की इक्वेशन और दूसरी work energy थ्योरम की इक्वेशन। तो अगर अपन यहां बात करें, कहां पर भाई साहब, कहां पर, कहां पर, कहां गया, कहां गया, कहां गया, यहां बात करें तो ये हमने सर work energy थ्योरम तो लिख दिया। ठीक, अब हमें लगानी है वर्टिकल सर्कुलर मोशन की इक्वेशन। तो आप बोलोगे sir vertical circular motion equation कैसे लिखेंगे? मैंने कहा यहां तक तो particle okay about circular motion कर रहा था ना, अगर यहां तक पार्टिकल वर्टिकल सर्कुलर मोशन कर रहा था तो इसकी एफबीडी बना लो। सर नीचे क्या लग रहा होगा, एमजी, और सर इधर क्या लग रहा होगा, नॉर्मल। मैंने कहा ठीक है सर, ये थीटा तो ये भी थीटा, नीचे एमजी लग रहा है तो इधर कौन सा फोर्स लगेगा, एमजी कॉस थीटा। सारे फोर्सेस को सेंटर की तरफ और सेंटर के परपेंडिकुलर तोड़ लो, तो आप बोलोगे कि sir mg cos theta minus normal बराबर एमवी स्क्वायर बाई are. और मजे की बात यह है कि यहां पे नॉर्मल रिएक्शन क्या हो गया है, जीरो हो गया है। हमने वर्टिकल सर्कुलर मोशन की इक्वेशन लिखी है जस्ट कॉन्टेक्ट टूटने से पहले। जो अच्छा बच्चा है मैं उसके लिए बोल देता हूं, तुम बोलोगे सर कॉन्टेक्ट तो टूट गया, सर्कुलर मोशन तो टूट गया, फिर आप क्यों लिख रहे हो? मैंने कहा मैं उससे पहले लिख रहा हूं, जस्ट पहले, तब नॉर्मल की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली जीरो हो गई होगी, लेकिन सर्कुलर मोशन तो तेरा हो रहा होगा। ठीक, तो अब सवाल तेरा सॉल्व हो गया यहां से। मतलब यहां पे दो इक्वेशन बन गई है, पहली M B square by R बराबर एम बी कॉस थीटा, इसका मतलब एम बी स्क्वायर बराबर निकल कर आ जाएगा M G R cos theta. ये वैल्यू उठाकर यहां पुट कर देगा, सॉल्व कर ले भैया, क्या निकल के आ रहा है देखिए, M G R one minus cos theta बराबर half M B square, half M B square मैं यहां से लिख देता हूं M G R cos theta. काटा पीटी करोगे तो M G R M G R cancel out हो गया, हाफ कॉस थीटा बराबर वन माइनस कॉस थीटा, इसका मतलब वन बराबर three by two cos theta, तो कॉस थीटा बराबर निकल के आ जाएगा टू बाई थ्री। ठीक, जिस बच्चे ने यहां पर बोला था आंसर टू बाई थ्री, जिन जिन बच्चों ने यहां पर बोला था बहुत अच्छी बात है, आपको पता होना चाहिए, लेकिन सवाल में चेंजेस भी आ जाते हैं। कैसे चेंजेस आते हैं जल्दी से उसके लिए आप ये क्वेश्चन करके दिखाओ जरा, ये वाला ये क्वेश्चन करके दिखाओ फटाक से, ध्यान से देखो। उसने बोला small block slide with velocity इतना under root five on a horizontal frictionless surface, block leave the surface at point C, calculate the theta in the diagram, calculate the theta in the diagram. ये ले भाई, ये बेसिकली सवाल है।
ये ले, ठीक है। तो बेसिकली अब तो ये बोलेगा सर उस सवाल में इस सवाल में अंतर ये है कि जब ये बंदा यहां पहुंचेगा तो इसके पास आगे की तरफ वेलोसिटी होगी under root point five G R, ये ठीक। कंसेप्ट वही है जो हम लोगों ने पहले किया था, ठीक है। अब जो है सर जी इफेक्टिव की शॉर्ट ट्रिक बता दीजिए, यहां कोई जी इफेक्टिव की शॉर्ट ट्रिक नहीं है बेटा आशुतोष मिश्रा, यहां पे कोई भी नहीं है, ठीक है, ठीक है। तो जैसे यहां पर, यहां पर तूने बोला कि सर एक ब्लॉक था, इसकी वेलोसिटी इधर पॉइंट फाइव जी आर थी, तो भैया वो पहुंचा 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 पहुंचा। अब जैसे वो यहां पहुंचेगा तो मुझे उम्मीद है कि तू बोल सकता है यहां पे देख के कि सर ये जो भाई नहीं कर नहीं कर नहीं कर नहीं कर, कि सर यहां बना लेता हूं मैं, ये जो चार्ज पार्टिकल है, क्या हो रहा है, हाँ ठीक, ये जो चार्ज सॉरी चार्ज पार्टिकल, ये जो पार्टिकल है ये जाएगा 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 और कहीं इसके बाद ऐसे क्या होगा, इसका कांटेक्ट क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। तो हमसे पूछा गया है कि बता दो ये एंगल कितना होगा, ये एंगल कितना होगा। सेम पैटर्न का सवाल है, मैं इसको डिस्कस नहीं कर रहा हूं। एक इक्वेशन लगाना work energy थ्योरम की, एक इक्वेशन आप लोग यहां पे लगा देना किसकी, एक work energy थ्योरम की और एक लगा देना वर्टिकल सर्कुलर मोशन की। सेम सवाल है, बस अंतर मेरे भाई इतना रहेगा, कितना रहेगा, कितना रहेगा, कितना रहेगा, कहां गया भाई, <coughs> अंतर इतना रहेगा कि, कि अबे किधर गए ये रे, कि यहां आपने इसको ड्रॉप किया था तो आपने इनिशियल काइनेटिक ENERGY यहां पे जीरो कर दी थी। अगर यहां पर initial velocity under root something दे दोगे ना तो वो वेलोसिटी की वैल्यू बस आप यहां पुट कर देना, आपकी मैथमेटिक्स चेंज हो जाएगी, फिजिक्स आपकी वही की वही रहेगी। समझ में आ रही बात? तो ये बेसिकली इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। इसका एक वर्जन और है, सॉरी अच्छा हुआ मुझे याद आ गया, एक वर्जन और है सवाल के पूछने का कि सर सवाल को यहां से आपने ड्रॉप किया तो, तो सर समझ में आ गया इस जगह से, ठीक है, आपने पार्टिकल को यहां से छोड़ा तो, तो हम समझ गए सर ये जाएगा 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 और फिर ये ऐसे चला जाएगा, ठीक। सपोज अगर अपन इस सवाल को पार्टिकल को यहां से छोड़ते अब क्या होता, यहां से मैंने कहा अब भी सेम सिचुएशन होती, थोड़ी सी मैथ्स बढ़ जाती। तूने अगर पार्टिकल को यहां से ड्रॉप किया है, ठीक, तो अब ये जाता और जाने के बाद भैया यहां पहुंचते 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 यहां कॉन्टेक्ट टूट जाता और फटाक से वहां चला जाता। इसका मतलब तुझे अब work energy थ्योरम इसके और इसके बीच में लगानी पड़ती ऐसे कि सपोज ये एंगल थीटा वन है और ये पूरा एंगल थीटा टू है, तो तुझे यहां पर ये निकालना पड़ता कि सर अगर इसको ऐसे कनेक्ट करूं, ये आर है तो ये वाले, <laughs> ये वाली डिस्टेंस हो जाएगी आर कॉस थीटा वन और ये थीटा टू एंगल है तो ये डिस्टेंस हो जाएगी आर कॉस थीटा टू। अगर आप यहां से छोड़ते तो सपोज कॉन्टेक्ट यहां पे टूटा तो आप लिखते सब work done by gravity M G R cos theta one minus R cos theta two.
ये आपका WORK डन बाय ग्रेविटी हो जाता, equal to change in kinetic energy, half M V V square minus zero, खत्म। ठीक, पहली क्वेश्चन। दूसरी क्वेश्चन यहां पर WORK ENERGY उसकी लगा देते, नॉर्मल उसकी सर्कुलर मोशन की, कि mg cos theta minus normal बराबर mv square by r, normal की वैल्यू जीरो पुट कर देते, थीटा की वैल्यू थीटा टू रख देते, गिवन इंफॉर्मेशन के हिसाब से सॉल्व करके आगे बढ़ जाते। This question strictly based on the JEE advance, mains वाला तो नहीं पूछेगा, JEE Advanced वाला पूछ सकता है। क्लियर है क्या? ये सारी चीजें क्लियर हो गई भाई साहब? जल्दी बता दो। बिक्स थैंक यू दोस्त, thank you thank you thank you. बोलो, अगर क्लियर हो गया तो भाई मैं आगे बढ़ू भाई। Sir Rajwant sir left MANZIL, ऐसा भी हो सकता है Salim sir also left MANZIL हो सकता है भाई, क्योंकि आप लोग अच्छे लोग भी चुपचाप शांति से बैठ के तमाशा देखते हो। ठीक है, हम्म, बोलो। अरे यार ये एक मिनट रुकना भाई। हम्म, क्लियर है भाई साहब? वर्टिकल सर्कुलर मोशन पढ़ जाऊं आगे मैं, इस पे चार पांच सवाल देख लेते हैं जल्दी से, देख ले भाई कहां है क्वेश्चन इस पे बेस्ड। जैसे एक सवाल ये रहा, Stone of mass 1 kilogram tied to a light string of length इतना, गोल गोल घुमा रहे हैं वर्टिकल प्लेन पे, मैक्सिमम टू मिनिमम टेंशन की उसने जो है रेशियो दे दिया है। अब उसने बोला speed at the lowest and the highest point बता दो, जैसा कि मैं थोड़ी देर पहले बोला। ठीक, हाईएस्ट पॉइंट पर टेंशन लिखो, ठीक है, लोएस्ट पॉइंट पर टेंशन लिखो, रेशियो हाईएस्ट पॉइंट पर मिनिमम होती है, लोएस्ट पॉइंट पर मैक्सिमम होती है, आप उनका रेशियो ले लो और रेशियो लेके उनको सॉल्व कर लो। सेम सवाल है, देख फिजिक्स के फंडामेंटल ये बता दिया है और उसके बाद बाकी कुछ सवाल में कोई दम बचा नहीं है। नेक्स्ट, अगला प्रश्न, अगला प्रश्न जैसे ही सवाल है ये, सॉरी बहुत अच्छा सवाल है, मैं एक बार ये डिस्कस कर देता हूं कि एक, अ, जो है बंदा है जो कि रेस्ट से यहां से चलता है, ये बहुत अच्छा सवाल है, ध्यान से देखना। रेस्ट से यहां से चलता है, अब वो क्या हुआ, मजेदार मजा करते हुए नीचे आया और नीचे आने के बाद क्या हुआ कि सेकंड हिल पे जब पहुंचा तो उसकी जो रेडियस थी वो 36 मीटर है, ठीक है। अब जब उसने देखा neglect air friction, what must be the height बता दो कितना हो कि वो कांटेक्ट लूज ना करे। बहुत अच्छा सवाल है कि जब बंदा यहां पहुंचे तो कांटेक्ट लूज ना करे, ठीक। सवाल को करने का तरीका क्या होगा कि सर मान लो जब बंदा यहां पहुंचा है, कांटेक्ट लूज ना करेगा मतलब okay about circular motion complete कर रहा है, तो अगर आप एफबीडी बनाओगे तो नीचे लग रहा होगा एमजी, इस बंदे पे ऊपर लग रहा होगा नॉर्मल रिएक्शन, और मान के चलो इसकी वेलोसिटी आगे है वी।
तो ये बंदा जो भी है इसके अबाउट तो सर्कुलर मोशन कर रहा है, तो तू लिखेगा सर नीचे वाला फोर्स माइनस ऊपर वाला फोर्स बराबर M B square by R. Sir normal की वैल्यू यहां पे चिपका देना जीरो, जैसी नॉर्मल की वैल्यू चिपकाएगा सॉल्व करके वी निकल के आ जाएगा, और यहां से यहां फिर लगा देना vertical circular motion, sorry work energy theorem. जैसे तू यहां सॉल्व करेगा तो देख v बराबर एम बी स्क्वायर बराबर निकल के आ जाएगा एम जी आर। ये हमने इक्वेशन लिखी है सर्कुलर मोशन की। मैंने जैसा थोड़ी देर पहले बोला था कि दो तरह की इक्वेशंस की आवश्यकता होती है, एक वर्टिकल सर्कुलर मोशन और एक work energy थ्योरम। तूने यहां पर वर्टिकल सर्कुलर मोशन की इक्वेशन तो लिख दी है इस जगह पे, अब यहां से यहां work energy थ्योरम और लगा दे, work done by gravity is MGH, ठीक है, equal to change in kinetic energy, final kinetic energy half MV square, initial kinetic energy zero, तो बी स्क्वायर बराबर आ जाएगा M G into H, sorry V square नहीं, हम तो सीधा एम बी स्क्वायर निकालेंगे ना, एम बी स्क्वायर की वैल्यू निकल के आ जाएगी टू एम जी एच। ये M B square M G R बराबर टू एम जी एच, इसका मतलब आर बराबर टू एच, आर की वैल्यू है छत्तीस, थर्टी सिक्स बराबर टू एच, तो एच बराबर थर्टी सिक्स बाई टू बराबर एटीन। इन शॉर्ट खोपचे में जो लाइन मैंने बताई है ना बेटा, बहुत काम की है। क्या दो इक्वेशन बननी है, एक वर्टिकल सर्कुलर मोशन की और दूसरी work energy थ्योरम की, बस इन्हीं को सॉल्व करना है। इसी इसी से तेरे जो है क्वेश्चन जितने बनने वाले सवाल है सारे के सवाल तेरे इसी से ही बन जाएंगे। क्लियर है? चलो एक आध सवाल और देख लेते हैं, कुछ अच्छा सवाल मिल जाए तो। ये सवाल जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले तुम्हें समझाया था कि एक पार्टिकल को भैया यहां से छोड़ दिया है और यहां पे वो एक तरह से ड्रॉप हो गया है। That means यहां पे जो नॉर्मल होगा आप उसको जीरो पुट कर दोगे। सेम क्वेश्चन जो मैंने थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया था कि बस यहां पर होना कुछ नहीं है, आप चेक करना कि ये बंदा नीचे कितना आया mathematically, R cos theta two minus R cos theta one. Work energy theorem लगाओ, वर्टिकल सर्कुलर मोशन के इक्वेशन लगाओ, दोनों को सॉल्व कर लेना, आंसर मैच करा लीजिएगा। इसका आंसर मैं चेक कर चुका हूं, ये सी ऑप्शन निकल के आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी एक बहुत अच्छा सवाल है, हो सके तो आप लोग इसको ट्राई करो, ठीक है, सब लोग इसको इस क्वेश्चन को ट्राई करना भाई साहब जल्दी से। देखो sir, a ball can move in a vertical plane along the semicircular radius r without the friction. At what speed is the ball to launch from point A so that its acceleration is 3g at point B? जब वो B पर पहुंचेगा तो उसका एक्सेलरेशन 3g होना चाहिए। तो भाई मजे की बात यह है, ध्यान से देख, जब वो B पर पहुंचेगा, अगर तू एफबीडी बनाएगा तो नॉर्मल भी तेरा जो है ओ से पास करेगा, जाहिर सी बात है, और एमजी भी तेरा ओ से पास करेगा। इसका मतलब इसका जो है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन तो जीरो होगा, ओनली सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा जिसकी वैल्यू होगी थ्री जी।
क्यों सर? टेंजेंशियल एक्सेलरेशन होता था component of acceleration along the velocity. जब ये नीचे पहुंचेगा ना तो इस बंदे की जो वेलोसिटी होगी ना वो आगे की तरफ होगी, ठीक। तो सर नॉर्मल भी ऊपर लग रहा है, सर एमजी भी नीचे लग रहा है, सर दोनों फोर्सेस जो हैं वो वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है। वेलोसिटी की तरफ तो कोई फोर्स ही नहीं है, और जब वेलोसिटी की तरफ कोई फोर्स नहीं है तो वेलोसिटी की तरफ कोई भी जाहिर सी बात एक्सेलरेशन नहीं आएगा। तो वेलोसिटी की तरफ जो एक्सेलरेशन होता है उसको हम टेंजेंशियल एक्सेलरेशन बोलते हैं। तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन यहां पे हो जाएगा जीरो। तो इसका मतलब ये जो भी एक्सेलरेशन दे रखा है ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन दे रखा है, और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू होती है वी स्क्वायर बाई आर। इसका मतलब वी स्क्वायर बराबर आ गया थ्री जी आर, या वी बराबर निकल के आ गया under root three G R. इसका मतलब आपको यहां पर वेलोसिटी पता चल गई under root three G R है। बात समझ में आ रही है? खत्म कहानी। उसने क्या बोला है कि sir what should be the speed, A point पर स्पीड बता दो कितनी होगी। अब तो सवाल में कोई दम ही नहीं बचा, वो कहना चाह रहा है ए पे स्पीड बता दो कितनी हो, यहां से लेके यहां तक आप लगा देना work energy थ्योरम। खत्म सवाल। नहीं नहीं, क्लास दस घंटे तक नहीं चलेगी बेटा, बस एक घंटे के अंदर समाप्त होने वाली है, मैक्सिमम एक घंटा, ठीक है। हाँ एक घंटे में समाप्त हो जाएगा, टेंशन ना ले, ठीक है। Small ball can move in the vertical, बस इसके बाद कुछ नहीं है, बस उन्हीं सवालों को आप चाहो तो सॉल्व कर लेना तनतनाते हुए, सवाल में कोई दम यहाँ पे बचा नहीं। और तुम पता है तुम चाहो तो डायरेक्ट भी कर सकते हो, देख कैसे सर, यहां under root three G R velocity है, ठीक है। ये जो पार्टिकल था, ठीक है, अबे भैया काहे परेशान कर रहा है, मान जाना, तुझे भी स्पैमिंग का भूत चढ़ रहा है क्या? देख यहां से छोड़ा, आया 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 आया, under root three G R, ठीक, जाएगा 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 जाएगा। जब ये यहां पहुंचेगा तो इसका शॉर्टकट तरीका बताया मैंने, तीन में से दो कम कर दे, जब ये बंदा यहां पहुंचेगा तो इसकी velocity under root G R हो जाएगी, और जितनी वेलोसिटी इसकी यहां होगी उतनी भी वेलोसिटी इसकी यहां होगी। इसका मतलब answer will be under root G R. आप एक लाइन में भी लगा सकते हो। बात समझ में आ रही है सर? अगर आप सारे टीचर लोग, अ, इस तरह चले जाओगे तो हमारा क्या होगा? तो बेटा ये पेड क्लास तो है नहीं, ठीक है, क्योंकि पेड क्लास में क्या होता है, सिस्टम के पास पूरा डाटा होता है, ठीक है, वो उनका सब्सक्रिप्शन कैंसिल कर सकते हैं जो स्पैमर्स होते हैं, है ना, उनको अच्छे तरीके से एक तरीके से वो किया, किया जा सकता है। यूट्यूब पे क्लास एक अच्छी सोच और अच्छी नीयत के साथ लगाई गई है, तो इसमें अगर स्पैमर्स लोग आते हैं तो इसमें अब आप, अब इसमें आपका भी फर्ज बनता है। पहला फर्ज तो आपका ये बनता है कि जितने स्पैमर्स लोग हैं उनको दिल से भगवान से प्रार्थना करो कि उनके साथ जरूर कुछ ऐसा हो कि वो आगे से कभी आपके जो आने वाले जूनियर्स हैं अगले साल, आपके जो आने वाले छोटे भाई बहनें हैं, उनके साथ इतना बुरा ना हो पाए।
ठीक है ना। तो इसके लिए भगवान से प्रार्थना करो, सुबह शाम उनसे दुआ मांगो कि जो है ऐसे स्पैमर्स को जो है या तो सद्बुद्धि दे या फिर उनके साथ कुछ ऐसा हो जाए कि भैया वो यहाँ पर इस तरह की हरकतें ना करें जिस तरह की हरकतें वो कर रहे हैं। ठीक है, आप सच में प्रेयर करो। बात समझ में आ रही है? दूसरी प्रेयर, आप थोड़ा सा आप जो है शस्त्र उठाओ। ठीक है, जब एक शरीफ आदमी जो है जब चुपचाप बैठा रहता है तभी जो है डिसबैलेंस होता है। ठीक है, आप तुम्हारा शस्त्र यही है कि आप टाइपिंग में एक बार हार्ट का साइन तैयार रखो। ठीक है, शस्त्र का मतलब ये नहीं है कि मारकाट करना है, हार्ट का साइन तैयार रखो, कोई स्पैमर्स आए तो भैया उसका जवाब हार्ट से दो। सब लोग हार्ट टाइप करो अच्छे तरीके से, जब सब लोग हार्ट टाइप करोगे तो वो अपने आप ही चला जाएगा। ठीक है, वो अपने आप ही चला जाएगा। दूसरा, अगर वो लिमिट क्रॉस कर रहा है तो भैया ठीक है ना, तुम्हारा मुंह नहीं है क्या बोलने के लिए? तुम्हारा भी तो मुंह है ना, तुम्हारी उंगली नहीं है क्या टाइप करने के लिए? तुम्हें रोका किसने? तुम्हें कोई लिमिट, जब स्पैमर्स को कुछ भी टाइप करने के लिए वो कुछ भी बोल सकता है तो आप तो अच्छे इंसान हो भाई, तू भी तो टाइप कर ले, A B C D E F G H जितनी गाली आती है वो सब लगा, कौन मना कर रहा है तुझे? ऐसी ऐसी गालियां दे साला कि अगली बार किसी दूसरी क्लास में जाने से पहले वो सौ बार सोचे स्पैमर्स। ठीक, सौ बार सोचे। ठीक, तो ये ये आपका फर्ज बनता है ना बेटा, मैं तो नहीं करूंगा ना यहां पे टाइप, मैं तो नहीं करूंगा टाइप यहां पर। ठीक, तो ये कहानी है, तो ये ये आपका फर्ज बनता है। आप अगर अपना फर्ज अच्छे से अपना फॉलो करो तो शायद ये चीजें प्रॉब्लम्स नहीं आए, सीधी सी बात है। अगर कोई प्रॉब्लम्स आई है तो उसका मिलजुल के सोल्यूशन निकालना होता है ना, सारा सोल्यूशन टीचर ही निकाले ऐसा थोड़ी ना हो सकता है, सारा सोल्यूशन मैनेजमेंट ही निकाले ऐसा थोड़ी ना होता है, आपका भी फर्ज बनता है। हमारी बात ऑब्वियसली मैं तो प्रैक्टिकली बात कर रहा हूं, मैं प्रैक्टिकली बात कर रहा हूं, मैं कोई हवा हवा बात नहीं कर रहा हूं। ठीक है, हाँ, आई एम नॉट, कायदे में जो टीचर आप ढूंढना चाहते हो, ठीक है, जो स्पैमर ढूंढना चाहते हैं वो शायद मैं नहीं हूं। ठीक है, मैं अल्फाज, ठीक है, मैं थोड़ा सा अग्रेसिव नेचर का हूं, ठीक है, लड़कपन ज्यादा है मेरे अंदर। यही हर घर ये अगर घटना अगर क्लास में अगर किसी ने की होती तो मैं सूद देता, पकड़ के रख देता उसको। जो मेरे बैच के बच्चे हैं वो जानते हैं कि सर कब जॉन सीना बन जाते हैं। ठीक है, मैं तो पकड़ पकड़ के कॉलर पकड़ पकड़ घसीट के निकाला हूँ ऐसे घटिया बच्चों को, तब मैं ये नहीं देखता हूँ कि कौन है वो। ठीक है, भले ही वो कितने बड़े कलेक्टर का बेटा हो, कितने बड़े जज का बेटा हो, किया है मैंने भाई ये सब, ये सब किया है। ठीक है, उस स्टेज उस स्टेज में मेरे सामने ये नहीं होता है कि मैं ये सोचूं भैया ये टीचर ये बच्चे हैं और मैं जो है मुझे इनसे लोलो पोपो करनी है, प्यार से बात करना है, ये सब नेचर नहीं है मेरा। मुझे कोई ऐसा दिखता है ऑफलाइन क्लास में जो इस तरह का माहौल ख़राब कर रहा है तो मैं उसको तबीयत से, चाहे वो कोई भी हो, कोई भी हो, तबीयत से रोस्ट करके उसको कॉलर पकड़ पकड़ के घसीट के बाहर निकाला मैंने अपनी क्लास में पिछले आठ सालों में।
इस मामले में शॉर्ट टेम्पर्ड हूँ मैं, क्योंकि मुझे दिखाई दे रहे होते हैं वो बच्चे जो पढ़ रहे होते हैं, ठीक है, जो पढ़ रहे होते हैं, तो वो ऑफलाइन क्लास तो मेरे कंट्रोल में होती है ना यार, मैं ऑनलाइन वाला मास्टर नहीं हूँ ना, ठीक है, तो वो मेरे कंट्रोल में होती है। ये ऑनलाइन क्लास ये तुम्हारे कंट्रोल में है, तो ये आप संभालो, ठीक है, इसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है भाई संभालना, ठीक है। चलो भाई चलो, आई होप तुम्हें यहाँ पर वर्टिकल सर्कुलर मोशन के अच्छे सारे सवाल मैंने करा दिए यार, मजे मजे में। चलो एक काम करते हैं, एक बढ़िया सा सवाल करते हैं jee advanced का। देखना तू हंसेगा सवाल देख के। पैराग्राफ आया था 2013 में, इसमें दो क्वेश्चन पूछे गए थे। सवाल देख, small block of mass m is release from rest at the top of a rough track, track is a circular arc of radius इतना, भैया आर दे दिया है, ठीक है। Block slide down along the track without toppling and the frictional force act in the direction opposite to the instantaneous velocity. इसका मतलब फ्रिक्शन भी दे दे, अबे दे दे, हमें क्या फर्क पड़ रहा है। Work done on the overcoming the friction up to the point Q as shown in the diagram is 150। भैया कितनी अच्छी बात है, इसने यहाँ से लेके यहाँ तक work डन बाय फ्रिक्शन दे दिया है। अब उसने पूछा है कि भैया पहले तो नॉर्मल रिएक्शन बता दो यहाँ पर कितना होगा, ठीक है, और सेकंड पार्ट में उसने पूछा है कि भैया क्यू पॉइंट पे जब पहुंचेगा तो बता दो उसकी स्पीड क्या होगी। 3 नंबर का सवाल, दो क्वेश्चन, 6 मार्क्स फोकट के jee advanced में। समझ में आ रहा है क्या है सवाल में? मैं एक बार देसी भाषा में समझा देता हूँ। सवाल में उसने ये बोला है कि यहाँ से एक पार्टिकल को ड्रॉप कर दिया, ठीक है भाई। जो अच्छे बच्चे हैं वो हंसेंगे सवाल देख के, बोले सर ऐसे सवाल भी आते हैं क्या jee advanced में? मैंने कहा ऐसे भी आते हैं, यही तो करने होते हैं। यही सवाल अगर तूने कर लिया तो jee advanced तेरा हो गया, jee advanced हो गया, मेंस तो भैया हलवा ही लगेगा तुझे। सर जैसे ही आपने इसको छोड़ा, ये आया आया आया, सपोज जब ये यहाँ पहुंचेगा इस जगह पर, ठीक, तो उसने ऐसा बोला है कि सर ये वाला जो एंगल है ये एंगल 30 डिग्री है, करेक्ट, ठीक है सर। तो मुझे एक बात बता यार, यहाँ पर वर्टिकल सर्कुलर मोशन में सर ने बोला था दो इक्वेशन बनेगी, इतनी देर से 10 बार सर बोल चुके हैं, कौन सी? एक तो वर्टिकल सर्कुलर मोशन की इक्वेशन और एक work energy थ्योरम की इक्वेशन। तो सर यहाँ से लेकर यहाँ तक आप जो है बस ये काम कर लो, बस मान लो यहाँ पर वेलोसिटी v है, मान लो यहाँ पर वेलोसिटी क्या है, v है, तो ये r है, तो सर ये हो जाएगा r sin 30। मैंने कहा ठीक है सर, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लगा दो work energy थ्योरम, और work energy थ्योरम का मतलब क्या हुआ, work done by gravity plus work done by normal plus work done by friction बराबर चेंज इन काइनेटिक energy. ठीक सर, ग्रेविटी का work done M G R cos thirty, sorry M G R sine thirty, M G R sine thirty.
अब मैं थोड़ा अच्छे बच्चों के लिए पढ़ाऊंगा, अगले 20 से 25 मिनट के अंदर पूरी कोशिश रहेगी मेरी, अ, WORK POWER ENERGY के सारे सवाल हो जाए jee advanced के। नॉर्मल का WORK डन जीरो, फ्रिक्शन का WORK डन उसने खुद कह दिया भैया माइनस डेढ़ सौ है, बराबर final kinetic energy half M V square, और ड्रॉप किया था तो मेरे भाई इनिशियल काइनेटिक ENERGY जीरो। मुझे लगता है एक ही लाइन में वेलोसिटी निकल के आ गई। ये jee advanced का सवाल है, ठीक। उसने पूछ लिया सर यहां पर आप जो है नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स बताओ, तो भैया एफबीडी बना, इधर लग रहा होगा नॉर्मल, नीचे लग रहा होगा एमजी। तुझे बस ये बताना है कि सर वर्टिकल सर्कुलर मोशन की इक्वेशन कैसे लिखोगे। सर ये एंगल 30 डिग्री है तो ये एंगल मान लो थीटा है थोड़ी देर के लिए, इधर एमजी तो इधर लगेगा एमजी कॉस थीटा, आप लिखोगे normal minus MG cos theta बराबर M V square by R. Velocity आप यहां पे निकाल चुके हो, थीटा आप बड़े आराम से निकाल लेना। थीटा कितना आएगा मैं ही निकाल देता हूं, ये 30 है तो ये भी 30, तो ये 60, तो ये 30, तो ये निकल के आ जाएगा 60। चुपचाप थीटा की वैल्यू 60 पुट करते ना, सॉल्व करके नॉर्मल निकल के आ जाएगा। jee advanced का सवाल तेरा हो गया ऐसे ही, 6 नंबर तेरे फोकट के हो गए। बात समझ में आ रही है? jee advanced के और सवाल देख, मैं लेके तो आया था, ध्यान से देख। जो लोग सिंसियर तरीके से पढ़ रहे हैं उनको तो मजा ही आ जाएगा, वो कहेंगे सर इतना सिंपल सवाल है, ठीक है। हाँ, आज का सेशन जिन्होंने कंप्लीटली अच्छे से अटेंड किया होगा, ठीक है, वो लोग कर लेंगे सारे क्वेश्चंस। ध्यान से देखना jee advanced के, एक एक करके स्टार्ट करता हूं मैं। सवाल देख के हंसोगे आप। पहला सवाल, सर एक लाइक स्ट्रिंग है, ऐसे ऐसे दे रखा है, दो ब्लॉक है, एक का मास अगर m है तो दूसरे का मास 2m है, ये m मान ले तो ये 2m मान ले, ठीक। टेकिंग जी इतना, find the work done by string on the block of mass m during the first second. ले मजाक चल रहा है, ठीक। उसने बोला है कि तू जैसे इसको छोड़ेगा इसका एक्सेलरेशन नीचे ए तो इसका एक्सेलरेशन ऊपर ए। एनएलएम में एमएसटी सर ने पढ़ा दिया होगा, एक्सेलरेशन तू डायरेक्ट लिख सकता है, खींचने वाला फोर्स माइनस रोकने वाला फोर्स बटे टोटल मास, मतलब निकल के आ जाएगा जी बाई थ्री। तो एक्सेलरेशन अगर जी बाई थ्री आ गया तो मैं तुझसे पूछूं टेंशन की वैल्यू बता दो, आप बोलोगे टेंशन माइनस एम जी बराबर एम इंटू ए, तो टेंशन निकल के आ जाएगा M G plus M G by two बराबर three M G by two. Sir आप टेंशन क्यों निकाल रहे हो भाई, इतना बता, अगर तेरे को WORK डन बाई टेंशन निकालना है, ठीक, तो टेंशन फोर्स तो निकालना ही पड़ेगा ना। अगर WORK डन बाई टेंशन निकालना, टेंशन फोर्स तो निकाल। मैंने कहा अब, मैंने कहा अब लिख ले भैया, WORK डन बराबर tension constant I three M G by two into displacement. ये बंदा ऊपर कितना जाएगा एक सेकंड में, सर रेस्ट से छोड़ा है, एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, एस बराबर UT plus half A T square, सीधा पटक दे सर, एच बराबर UT plus half A T square, खत्म। एक्सेलरेशन की वैल्यू पुट कर देना, सॉल्व करके टेंशन निकल के आ जाएगा।
बात समझ में आ रही है? टेंशन का जो WORK डन होगा इस पे पॉजिटिव होगा, इस पे क्या हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। लेकिन नेट WORK डन अगर तू टेंशन का निकालेगा तो वो जीरो हो जाएगा, क्योंकि अगर ये ऊपर एच जाएगा तो ये नीचे एच जाएगा। ये कंसेप्ट भी आपको पता होना चाहिए। मैं एक बार रिवाइज करा देता हूं कि टेंशन का नेट WORK डन जीरो होता है और नॉर्मल का भी जो नेट WORK डन होता है वो जीरो होता है। बात समझ में आ रही है? जी बाई थ्री, हाँ सॉरी यार, सॉरी, थोड़ा मेरा दिमाग ठीक नहीं चल रहा ना इस टाइम पे, तो मैंने गलती कर दी। ये जी बाई थ्री होगा और ये भी जी बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। ये सब हटाओ, ठीक है, सही लिख रहे हैं ना यहां पर, ठीक है। तो ये आंसर चेंज हो जाएगा, ये आंसर कितना हो जाएगा, फोर एम जी बाई थ्री हो जाएगा। इसका मतलब आप WORK डन सीधा लिख दोगे टेंशन इंटू एच, और टेंशन की वैल्यू आप लिख दीजिएगा, एच की वैल्यू क्या लिख दोगे, half A into T square. खत्म सवाल, ठीक है। तो इस टाइप के सवाल आप जो है कर सकते हो। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन देखते हैं jee advanced का। एक सवाल ये रहा jee advanced का, उसने बोला ब्लॉक का मास दे दिया है एम, ठीक है सर। स्प्रिंग में फोर्स कांस्टेंट दे दिया, ठीक है सर। कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन भी दे दिया, ठीक है सर। म्यू दे दिया पॉइंट वन, ठीक है सर। इनिशियली ब्लॉक को रेस्ट पे दे दिया, ठीक है सर। और एक थप्पड़ मार दिया उसको, इंपल्स इज गिवन, ताकि ब्लॉक गया और पॉइंट सिक्स मीटर जाके रेस्ट पर आ गया। उसने बोला थप्पड़ के बाद वेलोसिटी कितनी होगी। क्या मजाक है, थप्पड़ मारा, मान ले इसकी वेलोसिटी v है जस्ट थप्पड़ के बाद, तो उसने बोला कि ये x चल के रेस्ट पर आ गया, ये, ये ब्लॉक आगे x चला और ब्लॉक आगे चल के किस पर आ गया भाई साहब, रेस्ट पर आ गया, तो v की वैल्यू बता दो। तो बोलेगा सब work energy थ्योरम लगा दो, सब work done by gravity, work done by normal, work done by spring force, work done by friction बराबर change in kinetic energy. Gravity का WORK डन जीरो, नॉर्मल का WORK डन जीरो, स्प्रिंग का WORK डन माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर, फ्रिक्शन का work done mu M G, friction force कितना लगेगा, म्यू एम जी इंटू आगे कितना चला है, एक्स लगा है, बराबर final kinetic energy minus initial kinetic energy. खत्म। इसके बाद आप सॉल्व कर लीजिएगा, यहां पर चेक करके देख लो, एक्स की वैल्यू गिवन कर दी है, के की वैल्यू गिवन कर दी है, मास दे दिया, म्यू दे दिया, सब कुछ दे दिया, आपसे बी पूछा गया है। This is a very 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 simple सवाल जो कि JEE Advanced के आए हुए सवाल है। बात समझ में आ रही है? कोई सिंसियर तरीके से बेटा अगर पढ़े ना, सही बात बता रहा हूं, अब JEE Advanced में सिलेक्शन लेना मुश्किल काम नहीं है, बस सिंसियरिटी की आवश्यकता होती है। ठीक, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, जैसे अगला सवाल ये रहा कि WORK done on the particle, उसने बोला भैया फोर्स बता दो, अगर सॉरी उसने बोला सर फोर्स जो है ना ये इतना लग रहा है के एक्स बटे X square plus Y square की power three by two into I cap plus Y बटे X square plus Y square की power three by two into J cap. कि सर एक फोर्स ऐसा लग रहा है तो अगर हम किसी पार्टिकल को यहाँ से यहाँ लेके गए हैं सर्कुलर पाथ में तो work done by this force बता दो। सवाल करने के बहुत सारे तरीके हैं। पहला तरीका, सर एफ बराबर something I cap something J cap. Work done निकालने का क्या तरीका होता था? F X dot D X plus F Y dot D Y. तो सर आप सीधा लिख दो ना इसको, ये मिटाओ यहां लिख दो डी एक्स, ठीक, ये मिटाओ यहां लिख दो डी वाई। मैंने कहा ठीक है, और सर इंटीग्रेट कर दो। मैंने कहा कहां से कहां इंटीग्रेट करना है? बोले सर एक्स कोऑर्डिनेट तो ए से लेके जीरो तक गया है और वाई कोऑर्डिनेट आपका जीरो से लेके ए तक गया है। और अगर आप ध्यान से देखो, मैथ्स आपकी अगर स्ट्रांग है तो आप देखते ही बता सकते हो कि ये दोनों फंक्शन वाइज एक ही है, ज्यादा अंतर नहीं है, बस लिमिट ए से जीरो है तो जीरो से ए है। अगर आप ये सॉल्व करोगे तो फटाक से क्या निकल के आंसर आ जाएगा, यहां पर जीरो निकल के आ जाएगा, साफ साफ दिख रहा है यहां पर। बात समझ में आ रही है? ठीक, ये है। और भी तरीके हैं बहुत सारे। कभी कभी देख एक तरीका और मुझे याद आया, सर एक बार बताओ, पार्टिकल ए कोमा जीरो से, मतलब आप ये कहना चाह रहे हो अगर अपन यह सर्किल बना ले, मैंने कहा बना ले, तो सर पार्टिकल यहां से ऐसे चल के यहां पहुंचा है। मैंने कहा हां सर, यहां पर उसका कोऑर्डिनेट है ए कोमा जीरो, यहां पर कोऑर्डिनेट है zero comma A. Sir circular path में घूम रहा है, वही तो कह रहा है ए कोमा जीरो से जीरो कोमा ए, इसका मतलब इसकी रेडियस ए है। मैंने कहा ठीक है, तो सर इसको ऐसे लिख लो ना, X square plus Y square बराबर ए स्क्वायर। मैंने कहा करेक्ट है। अब बोले सर अगर मैं इसको डिफरेंशिएट मार दूं तो two X into D X plus two Y into D Y बराबर जीरो, इसका मतलब X D X plus Y D Y बराबर जीरो। मैंने कहा कहना क्या चाह रहा है? अरे सर ये देखो ना यहीं पे X D X Y D Y, अगर तू शायद ये चीज देख पा रहा हो, देख पा रहा हो, ठीक, क्योंकि नीचे वाला जो टर्म है X square plus Y square बराबर आर स्क्वायर है, ठीक, एक्स वाई स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर है, सर्किल का रेडियस, तो ये तो कायदे में क्या बन गया तेरा, एक तरीके से आर क्यू बन गया, ये भी तेरा आर क्यू बन गया, ठीक। तो इसी चीज को तू ऐसे लिख सकता है K by R Q into X D X का integration plus Y D Y का इंटीग्रेशन। अगर तू इस, इसका इस्तेमाल यहां पर करेगा तो भी तुझे दिख जाएगा, जैसे प्रॉपर लिमिट्स वगैरह तू रखेगा तो भी तो यहां पे चमक जाएगा कि फाइनल आंसर जी। बहुत सारे तरीके हैं, अचानक से मुझे क्लिक किया ये आंसर, हो सकता है तुझे सोल्यूशन कहीं देखने के लिए ना मिले, लेकिन बेसिकली, आ, बहुत सारे तरीके हैं करने के लिए कि यहां पर WORK डन क्या निकल के आ जाएगा, जीरो। मैं इसको मिटा देता हूं, ठीक है, ये चीज आप बाद में कर लीजिएगा जैसा आपको ठीक लगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभी थोड़ा jee advanced का मजा लेते हैं। अगला क्वेश्चन, पार्टिकल का मास दे दिया, moving with one dimension under a force that, अरे ले कांस्टेंट power, देख फिर से आ गया, power बराबर half constant. Initial speed zero है, स्पीड बता दो पांच सेकंड में कितनी होगी। पांच बार JEE Main में सवाल आ चुका है पिछले साल, ठीक है। ये वही क्वेश्चंस है जिसको मैंने भी दो तीन बार करा दिया है। ऐसे सवाल बेटा छोड़ने नहीं है किसी भी केस में तुझे। Again repeat and repeat question मैं यहां पर लिख देता हूं, ये क्वेश्चन बिल्कुल रिपीटेड टाइप के हैं। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन, बहुत प्यारा सवाल है, ध्यान से देखो। Consider elliptical shape rail PQ in a vertical plane with OP बराबर तीन मीटर, ये भाई साहब तीन मीटर है, एंड OQ बराबर चार मीटर, ठीक है। ब्लॉक ऑफ मास वन किलोग्राम को खींचा गया है P से Q और एक फोर्स लगा दिया अठारह न्यूटन का, which is always parallel to line PQ, मतलब इसके पैरेलल में हम लोगों ने फोर्स लगाया है, कोई दिक्कत नहीं है। उसने बोला है, इसका मतलब ये कांस्टेंट फोर्स हो गया, सीधी बात ये है, फोर्स का मैग्नीट्यूड भी कांस्टेंट है, ठीक है, फोर्स की डायरेक्शन भी कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट फोर्स हो गया, ठीक है। और उसने बोला कि नो फ्रिक्शनल लॉसेस, इसका मतलब फ्रिक्शन की वैल्यू जीरो है। काइनेटिक ENERGY बता दो जब वो क्यू पर पहुंचेगा। क्या मजाक सवाल चल रहा है। अच्छा जी दे रखा है क्या, ले जी भी दे दिया, ले यहां से लेके यहां work energy थ्योरम लगा दे तो सीधा बोलेगा सब work done by gravity, work done by normal, work done by friction, work done by force F बराबर change in kinetic energy. Sir gravity का WORK डन ऊपर लेके गया है चार मीटर, एम एम मास कितना भाई, मास दे रखा है क्या, मास दे रखा है क्या, one kilogram, M G H minus लगा के, क्योंकि ऊपर गया है। Work done by normal zero, friction का WORK डन जीरो, उसने खुद कह दिया no frictional losses. Work done by F naught कि सर जो फोर्स लगा है वो फोर्स यहां पे लगा है कितने का, अट्ठारह न्यूटन का, और इस तरफ डिस्प्लेसमेंट कितना है सर, ये चार और तीन, तो फोर्स की तरफ डिस्प्लेसमेंट कितना है पांच, बराबर final kinetic energy minus initial kinetic energy. Initial kinetic energy दे रखा है क्या, कुछ भी दे रखा है क्या उसने, कुछ नहीं दे रखा है, तो इसका मतलब जीरो, तो अट्ठारह पंजे नब्बे और ये चालीस, नब्बे में से चालीस गया पचास, तो काइनेटिक ENERGY फाइनल बराबर कितनी आ गई पचास। उसने पूछा है कि सर n इंटू टेन की वैल्यू बता दो, this is equal to n into ten, तो भैया n की वैल्यू निकल के कितनी आ जाएगी पांच। सिंपल सवाल, जस्ट work energy थ्योरम का। हम तो बहुत डिटेल में जाके पढ़ चुके हैं आज की केस, ये तो बहुत ही आसान है, ठीक। बस एक्यूरेसी चाहिए, कोई गलती ऐसा नहीं है मुझे जो है यहां पर, जो ये सही बात बता रहा हूं, क्लास अगर तू पढ़ेगा, क्लास से क्लास के नोट्स अच्छे से पढ़ लेगा, सिंसियर तरीके से सारी चीजें पढ़ लेगा, बहुत आसान है। कोई ऐसा नहीं है मुझे रटे हुए हैं, ऐसा नहीं है, ठीक है। जो लोग प्रयास टू पॉइंट ओ में पढ़े हैं वो बच्चे जानते हैं, इनमें से किसी सवाल को मैं कोई फोर्स भूल जाता हूं तो उसका WORK डन लिखना भी भूल जाता हूं, ठीक है। मैं शायद यहां पर मुझे नहीं पता था कि भाई साहब ये क्या कहानी है, तो सवाल बदलता रहता है, ठीक। तो कंसेप्ट पता होना चाहिए कि भाई साहब ऐसे सवाल को करना है। क्लियर है?
और मुझे लगता है इतना काफी है सवाल में। अब जैसे ये सवाल है सब तू खुद भी कर सकता है। Particle of mass m linearly at rest origin, subject to force start moving along x axis, kinetic energy, उसने बोला kinetic energy d K by D T बराबर गामा टी है, ठीक है। अब वो कहना चाह रहा है गामा कांस्टेंट है, सारी दुनिया भर की सारी बात बता दो, ठीक। काइनेटिक ENERGY के तो काइनेटिक ENERGY की जगह तो यहां पर लिख देगा sir half M V square, half M V square बराबर गामा टी, इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन करो, वही सवाल है जो हम लोग पहले भी थोड़ी देर पहले देख एक तरीके से देख चुके हैं। तो खैर अभी इससे ज्यादा वक्त नहीं है बेटा, साढ़े ग्यारह हो गए हैं, आठ बज के ग्यारह बज के चालीस मिनट हो गए हैं। तो मैं एक काम करता हूं, ठीक है, ग्यारह बज के पचास मिनट तक का एक ब्रेक लेते हैं, ठीक है, ठीक। उसके बाद क्लास ज्यादा नहीं चलेगी, मुझे बस केवल पोटेंशियल ENERGY पढ़ाना है, होपफुली वो तीस से पैंतीस मिनट के अंदर हो जाएगा। तो उसके बाद जो है आई होप सवा बारह बजे तक मैं क्लास छोड़ दूंगा, ठीक है। मैं थोड़ा तब तक विक्स वगैरह खा लेता हूँ, गर्म पानी वगैरह पी लेता हूँ यहाँ पर। तो आपको मैं ब्रेक दे रहा हूँ मात्र दस मिनट का, कोई स्पैमर वगैरह दिखे तो आप उनको पकड़ के कूटिएगा, ठीक है। चलो आप लोग भी जिसको खाना पीना खाना है दस से बारह मिनट के अंदर आप खा लीजिएगा। मैं बैटरी बदल लेता हूँ इसकी, माइक की, इसकी बैटरी भी जा रही है।
बैटरी चेंज हो गई है, फुल बैटरी है। चलो चलो भाई आगे फाइनली। हम्म, हो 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 हो, कितना टाइम हो गया? 11:53 हो गया है। मेरी कोशिश रहेगी 12:30 तक कोशिश रहेगी क्वेश्चन इस आर्टिकल को समाप्त करने की। बस एक आर्टिकल बचा हुआ है पोटेंशियल ENERGY वाला, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। तो कहानी बेसिकली बहुत आराम से उठाऊँगा मैं यहां पर। हुआ ये कि हमारे सामने बहुत सारे फोर्सेस थे, ठीक है। हमने फोर्सेस को एक तरीके से एनालाइज किया, अलग-अलग टाइप्स ऑफ फोर्सेस के हम लोगों ने WORK डन निकाले, ठीक। तो सपोज मैं ऐसा बोलूं कि सर एक पॉइंट ए यहां पर है, एक पॉइंट बी यहां पर है। मैंने कहा ठीक है। आपने क्या किया, किसी एक पार्टिकल को लिया और उस पर जो भी कोई फोर्स लग रहा होगा तो उसको ए से लेके बी तक आप इस गुलाबी वाले रास्ते से, सॉरी येलो वाले रास्ते से आप लेके गए, ठीक है। आपने देखा कि सपोज रैंडम डायरेक्शन, आपने हम, हम मान लेते हैं कि सपोज एक इस पे फोर्स लगा है, एग्जाम्पल के तौर पे फोर्स एफ लगा है और पार्टिकल को तुम ऐसे ऐसे लेके गए हो, तो जब हमने उस फोर्स का WORK डन देखा तो कुछ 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 आया।
ए से बी आपने एक पार्टिकल्स को मूव कराया, कोई एक फोर्स लग रहा होगा, हो सकता है बहुत सारे फोर्सेस लग रहे हो, जरूरी नहीं एक ही फोर्स लग रहा हो, जो कि हम देख रहे थे, ताड़ाताड़ी नहीं करना है। आपने किसी पर्टिकुलर फोर्स को पकड़ा, उसका WORK डन निकाला, सपोज वो WORK डन निकल के आया डब्ल्यू एफ वन। फिर आपने क्या किया कि ए से बी जाने के लिए आपने रास्ता बदल लिया, और जब आपने कोई दूसरे रास्ते से उस फोर्स का WORK डन निकाला तो पता चला कि उसका WORK डन अभी भी सेम ही आया जितना पहले आया था। सपोज पहले 100 आया था तो अभी भी 100 आया। आप किसी तीसरे रास्ते से लेके गए तो भी उतना ही आया, आप किसी चौथे से लेके गए तो भी उतना ही आया। आप भैया घुमा घुमा के घुमा घुमा के घुमा घुमा के नचाते रहे दुनिया भर उसको, और फिर ले जाके आपने रख दिया तो भी उसका सेम ही आया। तो बड़ी अलग बात दिखी यार, ये फोर्स ऐसा है जिसका WORK डन किसी भी रास्ते से लेके जाओ वो सेम आ रहा है, मतलब रास्ते पे इंडिपेंडेंट है। इसका बढ़िया एग्जाम्पल मिलता है जैसे एमजी फोर्स। मैं तुझे ऐसा बोलूं कि सर एक बात बताओ कि एग्जाम्पल के तौर पे ये है, इनिशियल लोकेशन पार्टिकल की यहां पर है, आपने इसको छोड़ दिया, ये नीचे आया तो WORK डन बाय ग्रेविटी कितना हुआ सर, एमजीएच हुआ। वहीं अगर मैं इसको पकड़ के यूं यूं नचाता रहूं नचाता रहूं नचाता रहूं नचाता रहूं और फिर मैं यहां पे ले आके रख दूं, अब मैं तुझसे पूछूं कि WORK डन बाय एमजी कितना होगा, तो बोलेगा सर एमजीएच होगा। मतलब सर इस रास्ते में भी एमजीएच होगा, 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 इसको ऊपर फेंक के मार, ये ऊपर गया लौट के यहां आया तो अभी भी एमजी होगा। इसका मतलब सर एमजी ऐसा फोर्स हमको दिख गया जिसका WORK डन पाथ पे इंडिपेंडेंट है। पाथ पे क्या है भाई साहब, इंडिपेंडेंट है, जिसका WORK डन पाथ पे बिल्कुल इंडिपेंडेंट हमको दिख रहा है, किसी भी रास्ते से जाओ WORK डन सेम मिल रहा है। ऐसे फोर्सेस को हमने बोला कंजर्वेटिव फोर्सेस। ऐसे फोर्सेस को हमने क्या बोला भाई साहब, कंजर्वेटिव फोर्सेस। कंजर्वेटिव फोर्सेस के अंदर और बहुत सारी बातें हैं कि सर पहली बात तो यह हुई कि सर एक जगह से दूसरी जगह तक पहुंचने में, इनिशियल और फाइनल पॉइंट के बीच पहुंचने में जो भी WORk done by this forces आए हैं वो पाथ पे इंडिपेंडेंट आए हैं। मैं यहां पे लिख देता हूं कि WORK डन जो आया है वो क्या आया है भाई साहब, पाथ इंडिपेंडेंट आया है, पहली चीज। दूसरी चीज, जब हम लोगों ने एक क्लोज लूप बनाया, ठीक, सपोज मैं ऐसा बोलूं ये मार्कर है मेरे हाथ पे यहां रखा हुआ है, मैंने यहां से उठाया, ऐसे ऐसे नचाया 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 और फिर यहीं ले जाके रख दिया, तो हम लोगों ने देखा कि क्लोज लूप में इनका जो WORK डन आया है, क्लोज लूप में इनका जो WORK डन आया है वो कितना निकल के आया है, जीरो निकल के आया है। तो ऐसे फोर्सेस को हमने बोला कंजर्वेटिव फोर्सेस। तो बेसिकली कहानी ये हुई कि हमने फोर्सेस को दो कैटेगरी में तोड़ा, एक होता है कंजर्वेटिव फोर्स, उसी प्रकार एक होता है नॉन कंजर्वेटिव फोर्स। ठीक, दोनों में क्या अंतर है, मैं एक बार फिर से लिख रहा हूं। प्राइमरी जो अंतर है वो ये है कि कंजर्वेटिव फोर्सेस का जो WORK डन होता है वो पाथ पे इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट होता है, वो इनिशियल और फाइनल पॉइंट पे डिपेंड करता है, पहला। और क्लोज लूप में जब हम लोगों ने उनका WORK डन निकाला तो भाई साहब निकल के आया जीरो। नॉन कंजर्वेटिव फोर्स का मतलब बिल्कुल ऐसे ही जैसे, अच्छा जैसे इसका एग्जाम्पल पूछे तो आप लिख सकते हो सर एग्जाम्पल एक तो हो गया सर एमजी फोर्स, Gravitational force. Twelfth class में जो आप इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स पढ़ते हो तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स भी जो होता है वो कंजर्वेटिव इन नेचर ही होता है, ठीक। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स हम लोगों ने पढ़ा था, कंजर्वेटिव इन नेचर होता है, और भी बहुत सारे फोर्सेस हैं, ठीक। तो बेसिकली हम जो यहां पर काम की चीजें जो हमको जिन फोर्सेस के साथ हमको डील करना पड़ता है वो यही फोर्सेस है। तो एमजी जैसा हो गया कि मैं उसको घुमा फिरा के कहीं भी यहां पर ले आकर रख दूं, एमजी का work done independent on the path है। उसी प्रकार इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी होता है, तो इनको हमने बोला कंजर्वेटिव फोर्स। उसी प्रकार एक होता है non conservative force. Non conservative force का मतलब हो गया इनका जो WORK डन होता है वो पाथ पे डिपेंड करता है। जैसे कि एग्जाम्पल मैं बोलूं फ्रिक्शन। क्यों फ्रिक्शन? सर ऐसे मान के चलो ये फोर्स है, सॉरी ये मार्कर है, मैं इसको ऐसे नचा रहा हूं, ऐसे, अबे सॉरी यार, ठीक। सपोज यहां पर एक पार्टिकल है, मैं उसको ऐसे ऐसे नचा रहा हूं, नचा रहा हूं, नचा रहा हूं, नचा रहा हूं, तो एक कॉइन ले ले, कॉइन सबसे बढ़िया एग्जांपल लेता हूं। कॉइन को दीवार पे रख, ठीक है, और दीवार पर रख के ऐसे ऐसे नचाता रहे, नचाता रहे, नचाता रहे, नचाता रहे, नचाता रहे, ठीक, घिसता रहे, घिसता रहे, घिसता रहे, घिसता रहे, और घिस के फाइनली वहीं लाके रख दे जहां से तूने स्टार्ट किया था। तो देन यू विल रियलाइज कि कॉइन गर्म हो जाता है, जाहिर सी बात है, ठीक। तो इन दैट केस शायद तुझे बात पता हो कि उस केस में जो फ्रिक्शन आएगा, फ्रिक्शन का जो WORK डन होगा वो कुछ ना कुछ तो WORK डन निकल के आएगा, वो WORK डन जीरो नहीं आएगा। मतलब क्लोज लूप में अगर हम बात करें तो भैया क्लोज लूप में इनका जो WORK डन आता है वो नॉन जीरो आता है। बात समझ में आ रही है? क्लोज लूप में जो इनका WORK डन आता है वो क्या निकल के आता है भाई साहब? नॉन जीरो निकल के आता है। और बाकी जो WORK डन होता है अलग अलग रास्ते से इनका WORK डन क्या होता है? अलग अलग होता है। क्लियर है? आई होप ये बात तू समझ रहा होगा कि मैं तुझसे बोलूं सर ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। सपोज मैं यहां पर बोलूं एक ब्लॉक यहां रखा हुआ है, ठीक, इस ब्लॉक को अगर मैं इस ऐसे लेके जाऊं, ऐसे इस रास्ते, अबे बन जा भाई, ओए, नहीं बनना, अभी बनेगा देख, ये पॉइंट है ए, तुम बोलोगे सर देखो इस ब्लॉक को, पॉइंट को मैं ऐसे लेके गया तो फ्रिक्शन का कुछ ना कुछ WORK डन आएगा। अगर इसी ब्लॉक को मैं ऐसे ऐसे रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के यहां लेके जाता तो जाहिर सी बात है ज्यादा हीट लॉस होता, वो ज्यादा गर्म हो जाता। या इन शॉर्ट सीधी बात बोली, या फ्रिक्शन पीछे की तरफ लग रहा है और जाहिर सी बात है छोटा छोटा डिस्प्लेसमेंट अगर अपन देखेंगे तो छोटा छोटा WORK डन निगेटिव है। इन दैट केस शायद आप ये बात समझ रहे हो कि फ्रिक्शन का WORK डन अलग अलग रास्ते पे क्या आएगा, अलग अलग आएगा। तो ऐसे फोर्सेस को हम लोगों ने क्या बोला है, नॉन कंजर्वेटिव। बात समझ में आ रही है? तो ये दो छोटे छोटे से टर्म है, एक कंजर्वेटिव और दूसरा क्या भाई साहब, non conservative. Good morning, good morning. बारह बज गए क्या? ओ हो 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 हो, बारह बज गए क्या है? एक मिनट रुक जाओ, बिक्स खा लेता हूं यार। आह, जस्ट वेट, ठीक है, ठीक। तो यह बेसिकली यहाँ पे कहानी होगी कंजर्वेटिव फोर्सेस की और नॉन कंजर्वेटिव फोर्सेस की, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अगर कोई पूछे कि सर कोई फोर्स कंजर्वेटिव है या नहीं है, ये हम कैसे पता लगाएँ, तो जैसा कि अपन बोलें कि सर हम लोग जो पढ़ते हैं, एक तो पढ़ते हैं ग्रेविटेशनल वाला फोर्स कंजर्वेटिव इन नेचर होता है, ठीक है, हम लोग पढ़ते हैं यहाँ पर, और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स वो भी कंजर्वेटिव इन नेचर होता है, ये मैं तुझे बता दे रहा हूँ। सेंट्रल फोर्स जो होते हैं वो भी कंजर्वेटिव इन नेचर होते हैं, ठीक, electrostatic force conservative in nature होता है, ये फोर्सेज जो होते हैं कंजर्वेटिव होते हैं। लेकिन मान के चल तेरे सामने कोई उटपटांग फोर्स आ जाए कि हम something I cap, something J cap, something K cap दे दे रहे हैं, बताओ ये कंजर्वेटिव है नहीं है, तो उसके निकालने का एक तरीका होता है कि सपोज कोई तुझे फोर्स ऐसे दे दे F X I cap plus F Y J cap plus F Z K cap, although ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहां पर कभी-कभी सवाल देखने के लिए मिल जाते हैं, बुक्स में मिल जाएंगे, एग्जाम में तो नहीं आया सवाल इस पर आज तक कभी तो, लेकिन याद रखना sir in that course, in that case I cap J cap K cap, ठीक है, यहां पर तो लिख सकता है partial differentiation with respect to X, partial differentiation with respect to Y, partial differentiation with respect to Z, यहां पे लिख दे F X F Y F Z. अगर इनका डिटरमिनेंट जीरो आता है तो, तो हम बोलेंगे कि भाई साहब फोर्स कंजर्वेटिव है, वरना कंजर्वेटिव नहीं है। आपको क्या करना है, ये F X F Y F Z की वैल्यू आपको कर लेनी है, डिटरमिनेंट को सॉल्व कर लेना है। डिटरमिनेंट मैं तुझे नहीं सिखाऊंगा सॉल्व करना, ये उम्मीद है कि ये आपको आता होगा। अंजलि शर्मा ब्रेक, अंजलि शर्मा अभी ब्रेक दिया तो था मैंने दस मिनट पहले। पहली बात, एक बच्चा बोल रहा है सर वी आर टायर्ड, तो मैं क्या करूं, छोड़ दूं लेक्चर को? बोलो, मैं छोड़ देता हूं यहीं पर और मैनेजमेंट को बोल दूंगा कि मैं अब दोबारा नहीं पढ़ाऊंगा और ये लेक्चर दोबारा भी ना पढ़ाया जाए। बोलो जल्दी से, बोलो जल्दी से, बोलो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है भाई, बारह बज गए, मैं भी घर जाऊंगा, अपने परिवार के साथ मूवीज वगैरह देखूंगा, कैरम वगैरह खेलूंगा, एंजॉय करूंगा। मैं क्यों यहाँ पर, अ, खामोखा जो है ऐसे बच्चों के लिए ENERGY वो कर रहा हूँ, वेस्ट कर रहा हूँ, जिनका ये कहना है कि छोड़ दो सब थक गए। बोलो जल्दी से, मुझे कोई दिक्कत नहीं है भाई, मैं बिंदास छोड़ दूंगा क्ला-, क्लास, मैं बिंदास छोड़ दूंगा और मैं ऊपर बोल दूंगा भैया जितना था पढ़ा दिया मैंने, इससे ज्यादा मैं नहीं पढ़ा रहा, आप किसी और टीचर से पढ़वा लो, ठीक है। पढ़ाना है तो इनफैक्ट पढ़ाने की जरूरत भी नहीं है, ऑल्दो बहुत मटेरियल आपको दिया जा चुका है। बता दो। नो सर, नो सर। तो अगर ऐसा है तो अब अगर कोई ये, ये एक भी बच्चा अगर ये टाइप करता पकड़ा गया, ठीक है सर टायर्ड, तो आप उसको पकड़ के पेल दो कि तू जा यहां से, तेरे को नहीं देखना तो तू जा। कोई भी एक बच्चा कह के बोलेगा सर ब्रेक, तो अभी थोड़ी देर पहले ब्रेक दे दिया है बेटा, अब ब्रेक का स्पेस बिल्कुल नहीं है। कोई भी बच्चा ये कहते हुए मिल गया कि सर छोड़ दो, तो आप उसको बोलो बिंदास कि बेटा तू लेक्चर छोड़ दे और तू लेक्चर कल देख लेना, कल देखना चाहे तो, सीधी सी बात है, ठीक है। लेकिन ये फालतू की बकर नहीं कटेगी, ठीक है, सीधी बात यह है कि सर थक गए हैं क्या? मैं यहाँ पे बोल रहा हूं मैं नहीं थकाऊंगा क्या? है मैं तो आज ऐसा थोड़ी ना, आज तो मैं सुबह से क्लास ले रहा हूं, मेरी क्लास तो सुबह से चल रही भाई, आज धनाधन क्लास चल रही है। ठीक, हाँ पहली क्लास सुबह आठ बजे थी, आप में से तुम्हें कौन कौन सा बैच था? थर्टी वन था, थर्टी फाइव था, उनकी क्लास आठ बजे थी आज, तब से क्लास चल रही है मेरी, अब बारह बज चुके हैं। हम्म, चलो शुरू करते हैं। ठीक, तो कभी कंजर्वेटिव फोर्सेस के बारे में पूछा जाएगा, जस्ट यहाँ पे डिटरमिनेंट में वैल्यू पुट कर देना, सॉल्व करके आप लोग यहाँ पे आंसर निकाल लेना। ठीक है सर, अब जो आर्टिकल है हमारा बेसिकली, अब हम उस पर चलते हैं, बहुत आराम से चलेंगे, आधे घंटे में आर्टिकल समाप्त हो जाएगा, टेंशन ना ले। ठीक है, क्या सर, एक पार्टिकल को ऊपर सपोज वी वेलोसिटी के साथ फेंक के मारा, ठीक है सर, जैसे ही आप वी वेलोसिटी के साथ फेंक के मारोगे ये ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, ऊपर जाएगा, इसकी फाइनल वेलोसिटी हो जाएगी जीरो। मैंने बोला करेक्ट। मेरा प्रश्न है, अगर काश आप लोग यहां पे टिके रहते, ठीक है, हो सके तो टाइप करना। मेरा प्रश्न है कि मैंने पार्टिकल को ऊपर फेंक के मारा, ऐसे फेंक के मारा, हाईएस्ट पॉइंट पर वेलोसिटी जीरो हो गई, तो हाईएस्ट पॉइंट पर काइनेटिक ENERGY जीरो हो गई। ठीक, यहां काइनेटिक ENERGY थी मेरे भाई half M V square, highest point पर काइनेटिक ENERGY हो गई जीरो। तो मैं तुझसे पूछूं यार ये काइनेटिक ENERGY गई कहां? ठीक है, मेरा प्रश्न ये है कि यार ये काइनेटिक ENERGY कहां गई? यहां पर तो हाफ एमवी स्क्वायर थी। एग्जाम्पल के तौर पर मैं तुझसे कह दूं भाई साहब दो किलोग्राम का पार्टिकल है और बी बराबर मैं कह दूं तुझसे दस है, तो यहां पर जो काइनेटिक ENERGY होगी हाफ एमवी स्क्वायर के हिसाब से सौ हो जाएगी। ठीक, और हाईएस्ट पॉइंट पर काइनेटिक ENERGY कितनी हो जाएगी भाई साहब? जीरो हो जाएगी। तो मैं तुझसे पूछूं यार इनिशियल काइनेटिक ENERGY सौ है, फाइनल काइनेटिक ENERGY जीरो हो गई, ये गई कहां? ठीक, बहुत ही बढ़िया। कुछ बच्चों ने आंसर देना शुरू कर दिया एमजीएच एमजीएच। मेरे हिसाब से अभी आप शायद ही आंसर दोगे कि सर देखो जैसे जैसे ऊपर गया है नीचे लगा है एमजी, एमजी का WORK डन निगेटिव है, work done by all the forces equal to change in kinetic energy, कोई चेंज इन काइनेटिक ENERGY है, और एमजी का WORK डन निगेटिव है, तो इसका मतलब एमजी का जो नेगेटिव WORK डन है, तो सर work ENERGY थ्योरम के हिसाब से work done by all the force equal to change in kinetic energy, तो वहां से हो गया है। मैंने कहा चल ठीक है ओके, और सोच के बता। तो कुछ बच्चे शायद ये बात भी बोलेंगे कि सर देखो आपने ऊपर फेंक के मारा, मैंने कहा ठीक है सर, एमजी लगा नीचे, उसकी वजह से एक्सेलरेशन आया नीचे, वेलोसिटी ऊपर एक्सेलरेशन नीचे, तो particle will speed down, particle speed down होगा, स्पीड डाउन होते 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 तो उसकी फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, इसलिए काइनेटिक ENERGY यहां पर जीरो हो गई है। मैंने कहा this is also a satisfactory answer, लेकिन मैं जानना चाह रहा हूं कि काइनेटिक ENERGY गई कहां? ठीक, क्या ये यहीं पर हवा में रुका रहेगा या थोड़ी देर के बाद ये नीचे वापस आ जाएगा। आप बोलोगे सब बिल्कुल नीचे वापस आ जाएगा, तो मैं कह अगर मैं एयर रेजिस्टेंस कंसीडर ना करूं तो वी से ऊपर फेंक के मारा तो ये वी से नीचे भी वापस आ जाएगा। तो इसका मतलब ये काइनेटिक ENERGY कहीं गई तो थी लेकिन वापस भी आ गई थी। बात समझ में आ रही है? काइनेटिक ENERGY कहीं गई तो थी लेकिन वापस भी आ गई है कहीं पर। सर अगर यहां पर काइनेटिक ENERGY 100 है, यहां काइनेटिक ENERGY 0 है, इसका मतलब यहां पर काइनेटिक ENERGY हो सकता है 60 हो, यहां पर काइनेटिक ENERGY हो सकता है 50 हो, यहां पर काइनेटिक ENERGY हो सकता है 40 हो। तो ये काइनेटिक ENERGY लगातार कम होती चली जा रही है, लेकिन जब वो नीचे आ रहा है तब लगातार बढ़ती चली जा रही है। तो इसका मतलब ये काइनेटिक ENERGY कहीं टहलने गई है, या तो ऐसे बोल ले भैया एक जगह से दूसरी जगह कहीं गई होगी एक तरीके से। तो हमने फिजिक्स को समझने का नजरिया बदला, हमने सोचा कि क्यों ना हम एक काम करें, इस चीज को कुछ इस तरीके से पढ़ें कि यार जितनी काइनेटिक ENERGY कम हुई है वो सारी एक नई फॉर्म ऑफ ENERGY में चली गई है, और जो कि ईमानदार है, बहुत ईमानदार है कि भाई साहब फिक्स्ड डिपॉजिट की तरीके से है कि अगर वो सपोज इतनी काइनेटिक ENERGY दूसरे फॉर्म में चली गई है तो वहां से हमको वापस भी मिल गई है, तो उस दूसरे फॉर्म ऑफ ENERGY को हमने बोल दिया पोटेंशियल ENERGY. तो हमने इसी फिजिक्स को बढ़ाते हुए हमने फिर ये बात बोल दिया कि सर देखो यहां पर आप ये समझो कि जितनी काइनेटिक ENERGY कम होती चली गई है वो चली गई है पोटेंशियल ENERGY के अंदर। यही सवाल जब यहां पे दिया गया कि सर यहां पे देखो इसको वेलोसिटी v दे दिया है, यहां पर स्प्रिंग है, मैंने कहा ठीक है, तो सर एक टाइम ऐसा आएगा जब फाइनली ये जो ब्लॉक होगा ये फाइनली भैया रेस्ट पर आ जाएगा। ठीक, मेरा फिर से सवाल, kinetic energy half M V square, अब जीरो, तो हाफ एम we square कहां चली गई? तुमने उसी प्रकार फिर से समझाया कि सर ये सारी की सारी काइनेटिक चली, काइनेटिक ENERGY चली गई स्प्रिंग के पेट में, और इसका मतलब हमने फिर इस तरीके से बोला कि सर ये काइनेटिक ENERGY जो है एक नई फॉर्म ऑफ ENERGY में चली गई है, जिसको हम लोग बोल देते हैं यहां पर potential energy in the spring. उसी प्रकार एक क्वेश्चन और दिया मैंने, मैंने बोला सपोज यहां पर एक प्लस क्यू चार्ज था, इसको मैंने फिक्स कर दिया, और यहां पर एक सपोज एग्जांपल के तौर पे माइनस क्यू चार्ज को मैंने आगे we velocity के साथ फेंक के मार दिया। ठीक, ये इसको अट्रैक्ट कर रहा होगा, और जब अट्रैक्ट कर रहा होगा तो ये आगे गया, आगे गया, आगे गया, आगे गया, और ये माइनस क्यू कभी ना कभी तो रेस्ट पर आ जाएगा। सेम सवाल मैंने फिर से पूछा कि भैया वी वेलोसिटी के साथ इधर फेंक के मारा है, initial kinetic energy half M V square है, अब जीरो होगी तो कहां गई? तो तुमने अगेन सेम आंसर दिया। इसका मतलब बेसिकली अब हमें समझ में आ गया कि यार हम एक नई फिजिकल क्वांटिटी को यहां पर इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, उसका नाम हमने रखा पोटेंशियल ENERGY. जब हम लोगों ने यहां बात करी तो ये यहां क्योंकि इस पर फोर्स लग रहा था ग्रेविटेशन वाला, तो हमने बोला कि जितनी काइनेटिक ENERGY कम हुई है वो चली गई है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल ENERGY में, जितनी काइनेटिक ENERGY यहां कम हुई है वो चली गई है स्प्रिंग पोटेंशियल ENERGY में, और क्योंकि ये चैप्टर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का है तो यहां जितनी काइनेटिक ENERGY कम हुई है वो चली गई है इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल ENERGY में।
बात समझ में आ रही है? तो यहां से एक पोटेंशियल ENERGY वाला टर्म स्टार्ट हुआ, तो वो हम लोगों ने खूब फिर सोचा और सोच के फिर डिफाइन किया कि sir change in potential energy is defined as negative of work done by internal conservative forces. मैं थोड़ा नेक्स्ट पेज पे लिख लेता हूं यहां पर क्या कि sir change in potential energy is defined as negative of work done by internal conservative forces. और यहां से जो चीज हमने देखी वो चीज देखी कि यार ये जो काइनेटिक ENERGY पोटेंशियल ENERGY में चली गई, ये ओनली एंड ओनली, केवल और केवल ये जो है हमें कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए देखने के लिए मिल रहा है। ठीक, एग्जाम्पल के तौर पे मैं एक पार्टिकल को we velocity के साथ ऊपर फेंक के मारूं, ये ऊपर जा रहा है, हाईएस्ट पॉइंट पे जीरो हो रहा है, और जब लौट के नीचे आ रहा है तो भैया we velocity के साथ ही आ रहा है। इसका मतलब जो भी आपने यहां पर इसको रुपए दिए, जो भी आपने इसको काइनेटिक ENERGY दी, वो एज इट इज आपको वापस मिल गई। लेकिन अगर ऐसा बोलें कि सर एम मास के बंदे को आगे वेलोसिटी we दे दो और यहां पे कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन दे दो सपोज 0.4, तो आप बोलोगे सर ये आगे जाएगा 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 और फाइनली ये कभी ना कभी तो सर रेस्ट पर आ जाएगा, लेकिन ये वापस नहीं आएगा। इसका मतलब ये जो फ्रिक्शन फोर्स था ये साला बेईमान है, सारी की सारी ENERGY डकार गया, ये ENERGY लौटा के नहीं दे रहा है, ये नॉन कंजर्वेटिव इन नेचर है। तो यहां पर काइनेटिक ENERGY आपको वापस नहीं मिल रही है, यहां पर मिल जा रही है। तो इसका मतलब पोटेंशियल ENERGY का टर्म हम लोग यहां पे डिफाइन करें अच्छा है, यहां पे डिफाइन करें तो अच्छी बात नहीं है। तो इसलिए फिर यहां से बात समझ में आई कि पोटेंशियल ENERGY टर्म, पोटेंशियल ENERGY का जो टर्म है वो डिफाइन करो तो कंजर्वेटिव फोर्सेस के लिए करो, that is a valid point. बात समझ में आई? फिर सारी चीजें हम लोगों ने जब अच्छे से डिटेल में पढ़ी जाके तो भैया पता चला कि सर रिजल्ट ये निकल के आया कि सर हम लोग, हम लोग बेसिकली पोटेंशियल ENERGY नहीं निकालते, हम लोग चेंज इन पोटेंशियल ENERGY निकालते हैं। तो चेंज इन पोटेंशियल ENERGY हम लोगों ने डिफाइन की negative of work done by internal conservative forces. ठीक, अब इसमें क्या इंटरनल है क्या कंजर्वेटिव फोर्स है वो आराम आराम से उस पर चलते हैं। जैसे कि मैं एक छोटा सा सवाल उठाऊं कि मैंने बोला भैया यहां से एक पार्टिकल को ऊपर we velocity के साथ फेंक के मारा, ये ऊपर गया ऊपर गया ऊपर गया, और यहां पर फाइनल वेलोसिटी इसकी क्या हो गई, जीरो। मैंने कहा ठीक है भाई, मैं तुझसे बोलूं भैया ये हाइट एच है, ठीक, बताए काइनेटिक ENERGY कहां गई, तो तुम बोलोगे सर ये डेफिनेशन लगा दो, सर डीयू बराबर negative of work done by internal conservative forces. Sir अगर मैं अर्थ को और पत्थर को सिस्टम मानूं तो उनके बीच में जो इंटरेक्शन है वो ड्यू टू ग्रेविटी हो रहा है एक तरीके से, वो ग्रेविटी ही एक तरीके से इंटरेक्ट, ग्रेविटी ही एक तरीके से दोनों को, अ, रिलेट कर रही है। तो मैं बोल सकता हूं कि दोनों के बीच में जो फोर्स लग रहा है वो है mg। तो आप यहां पर लिख सकते हो work done by gravitational force.
मैंने कहा ठीक है भाई साहब, तो अच्छा डीयू बराबर negative of work by internal conservative force, या डीयू बोलते हैं या डेल्टा यू बोलते हैं, दैट इज और अच्छा रहेगा भाई साहब। डेल्टा यू मतलब पूरे एक जगह से दूसरी जगह के लिए लिख दे रहा तो यहां पर छोटे से टर्म के लिए डीयू बोल सकते हैं, ठीक है सर। अब सर अगर अपन इसको देखें negative of work done by gravity, अगर ये ब्लॉक ऊपर, ये छोटा सा मास ऊपर एच गया है तो work डन बाय ग्रेविटी हो गया माइनस एमजीएच। तो यहां से हमें पता चला कि सर डेल्टा यू बराबर आ गया एमजीएच, मतलब U final minus U initial बराबर निकल के क्या आ गया एमजीएच। सर मतलब, मैंने कहा मतलब ये है कि ग्राउंड पर, ग्राउंड पर अगर अपन ये बात बोल दें कि यहां पर you initial जीरो है, मैं यहां पे लिख देता हूं if at ground U initial में जीरो बोल दूं तो तू बोल सकता है कि ग्राउंड पर you initial अगर जीरो रख दें तो एच आई टू पर you final हो जाएगा एमजीएच। मतलब अगर ग्राउंड पर you initial जीरो है मेरे भाई तो एच आई टू पर आप यहां पर you final बराबर कितना लिख दोगे एमजीएच। अगर कोई ऐसा बोले कि भैया मैं तो यहां पर ग्राउंड पे you initial बराबर दस मानूंगा, that means आप यहां पर you final अब आप कितना बोलोगे एमजीएच प्लस टेन। तो मजे की बात यह थी कि एक ही जगह पर पोटेंशियल ENERGY अलग-अलग आ सकती है, एक ही जगह पर पोटेंशियल ENERGY अलग आ सकती है, वो डिपेंड करेगा कि आपने जीरो यहां माना है या जीरो कहीं नीचे माना है। तो इसलिए बोलते हैं potential energy at a point it depends on the reference line. आपने जीरो कहां पर माना है इस बात पे डिपेंड करेगा किसी जगह की पोटेंशियल ENERGY क्या लिख रहे हैं। लेकिन अगर मैं इनके बीच में डेल्टा यू अगर आपसे पूछूं डेल्टा यू, तो आप बोलोगे सर ये एमजीएच ये जीरो, तो चेंज इन पोटेंशियल ENERGY है एमजीएच। बिल्कुल इसी प्रकार यहां पर अगर डेल्टा यू देखेंगे तो चेंज इन पोटेंशियल ENERGY यहां पर भी कितनी है एमजीएच। क्यों? एमजीएच प्लस टेन और नीचे है टेन, दोनों का डिफरेंस लोगे तो एमजीएच। तो यहां से दो बात समझ में आई बेटा, दोनों बहुत सारी बात समझ में आई, मैं सारी बात रिकॉल कर रहा हूं, अच्छे बच्चे प्लीज नोट कर लेना क्योंकि मेरे पास लिखने का वक्त नहीं है। पहली बात सर मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं, ठीक है सर। हम लोग ना चेंज इन पोटेंशियल ENERGY के बारे में बात करते हैं, पहला पॉइंट, ठीक है। पोटेंशियल कायदे में चेंज इन पोटेंशियल ENERGY के बारे में बात करते हैं। वो अलग बात है कि आपने रेफरेंस लाइन पर एक जगह जीरो मान लिया तो दूसरी जगह आपने पोटेंशियल ENERGY बोल दी, ठीक। दूसरी बात, it is only defined for conservative forces, क्योंकि ये ईमानदार फोर्स है, नॉन कंजर्वेटिव तो साला बेईमान था, जैसे फ्रिक्शन था वो खा जाता है। दूसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट, जो potential energy at any point it depends on reference line.
जैसे थोड़ी देर पहले हम लोगों ने देखा जमीन पे जीरो मानोगे तो एच आई टू पर एम जी एच, जमीन पे दस मानेगा तो एच आई टू पर एम जी एच प्लस दस। तीसरा पॉइंट जो हम लोगों ने डेल्टा यू देखा, तो ये इंडिपेंडेंट होता है ऑन रेफरेंस लाइन। और डेल्टा यू का एक बात और है, मेरे पास वक्त नहीं है वरना, अ, इसको भी मैं प्रूफ करा था कि डेल्टा यू फ्रेम इंडिपेंडेंट भी होता है, किसी भी फ्रेम से हम लोग डेल्टा यू निकालते हैं तो वो सेम आता है। ठीक, ये बहुत सारी बातें हम लोगों ने यहां पे देखी यहां पर। और तीसरी बात, इंट्रैक्शन होना बहुत जरूरी है। अगर इंट्रैक्शन ही नहीं होगा तो पोटेंशियल ENERGY का कुछ सेंस नहीं बन रहा। एग्जाम्पल के तौर पे मैं तुझसे कहता हूं, इस पत्थर को मैंने ऊपर फेंक के मारा, ठीक है, और जी ना होती, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी अगर ना होता तो ये ऊपर ही भागता, इंफिनिटी तक पहुंच जाता। ठीक, तो यहां तो पोटेंशियल ENERGY का टर्म ही डिफाइन करना बेकार हो गया। ठीक, तो या तो इस बात को ऐसे बोलते सर आप एमजीएच कह रहे हो तो एमजीएच में जी जीरो हो गया, मैंने कहा या तो तू इस तरह बोल या फिर तू देसी भाषा में बोल, अरे सर जब ग्रेविटी के साथ, जब अर्थ के साथ इंटरेक्ट ही नहीं कर रहा है, ठीक है, अर्थ उसको पुल ही नहीं कर रही है, जब इंटरेक्शन ही नहीं हो रहा है तो सर क्यों पोटेंशियल ENERGY के टर्म के बारे में बात करना, तो सर जब फोर्स ही नहीं है तो क्यों बात कर रहे हो आप यहां पर। तो इंटरेक्शन होना बहुत जरूरी है यहां पर, इसलिए बोलते हैं ना पॉइंट चार्ज है, पॉइंट चार्ज की, सिंगल पॉइंट चार्ज की आप सेल्फ पोटेंशियल ENERGY क्या बोलोगे, आप जब इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में पढ़ते हैं तो हम लोग बोलते थे जीरो, क्योंकि पॉइंट चार्ज है वो थोड़ी ना किसी से इंटरेक्ट कर रहा है। तो अगर मैं बोलूं एक सिंगल चार्ज पार्टिकल है, single charge particle potential energy क्या बोलोगे, बोलोगे बकवास सवाल है सर, पहले इंटरेक्ट तो कराओ आप किसी को, जब आप इंटरेक्ट कराओगे तभी तो बात करोगे ना। तो इंटरेक्शन होना बहुत जरूरी है। और दूसरी बात, हम ये सिस्टम ऑफ पार्टिकल के लिए लगाते हैं। सिस्टम ऑफ पार्टिकल का मतलब तू इलेक्ट्रोस्टैटिक्स में भी याद कर ले कि अगर मैं क्यू चार्ज रख दूंगा, मैं बोलूंगा पोटेंशियल ENERGY बता दे कितनी होगी, बकवास सवाल, कुछ नहीं। लेकिन अगर मैं ऐसा बोल दूं कि यहां पर एक चार्ज और क्यू रख दूं, अब बता कितनी होगी, तो K Q one Q two by R हुई थी। मैंने अगर यहां पर एक और क्यू रख दिया, बता अब कितनी होगी, तो याद कर K Q one Q two by K Q one Q two by R plus K Q one Q two by R plus K Q two Q one Q two by R. ठीक, तो ये किसी सिंगल चार्ज पार्टिकल के लिए हम डिफाइन नहीं करते हैं, ये हम किसी सिस्टम ऑफ चार्ज पार्टिकल के हम लोग डिफाइन करते हैं। अगर बात समझ में आ गई है तो भैया हार्ट का साइन बना दो भाई साहब, क्योंकि नॉन स्टॉप क्लास चल रही है, कमेंट्स पे मैं ज्यादा ध्यान दे नहीं रहा हूं, मैं ओनली हार्ट्स पे ध्यान दे रहा हूं। और जो बच्चे आज है भैया बारह बज गए, ठीक है, thank you भैया गर्म पानी के लिए। जो बच्चे, एक मिनट को गर्म पानी पी लेता हूं मैं, thank you. कभी कभी ऐसा भी होता है कि जो है लेक्चर तो देख यूट्यूब पे चला जाएगा, है ना, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कल लेक्चर देखेंगे, परसों लेक्चर देखेंगे, चार दिन के बाद देखेंगे। तो मैं आप लोगों से यही बोलूँगा कि it's not only about me, या जितने सर लोग आपको क्लास में आके, अ, यहाँ पे क्ला-, क्लास का लेक्चर लेके पढ़ाते हैं, तो डोंट जज देम।
हमको, आप उनको इस बात को लेकर जज मत कीजिएगा कि आपने सर इतने कम समय या आपने इतनी जल्दी पढ़ा दिया, ठीक है, या आपने थोड़ा सा ठीक से नहीं पढ़ाया। मेरे हिसाब से तुमको जज नहीं करना चाहिए इन that case, चाहे वो कोई से भी सर हो। रीजन is that पाँच छः घंटे से क्लास चल रही है और स्पैमिंग जबरदस्त हो रही है। अगर ये रिकॉर्डिंग क्लास हो रही होती तो मैं सुकून से रिकॉर्ड कर रहा होता, लेकिन यहाँ थोड़ा सा स्पैमिंग भी चल रही है, लोग आलतू फालतू बात भी कर रहे हैं, तो इस मेंटल स्टेट में कंटिन्यूसली सात आठ घंटे पढ़ाना एक छोटे से रूम में जिसके अंदर, अ, प्रेशर भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, इस सच में एक बहुत डिफिकल्ट टास्क होता है, ठीक है। तो इन that case जो बच्चे, अ, कल परसों तरसों बाद में लेक्चर देख रहे हो तो वो आप ये ना सोचें कि सर की नेचुरल टीचिंग ऐसी है क्या, नहीं। <laughs> नेचुरल टीचिंग तो इससे दस गुना ज़्यादा अच्छी है, जो शायद किसी लाइव क्लास में या फिर सुकून से पढ़ाने में हैप्पी माइंड से आती है। अभी थोड़े से बच्चे स्पैमिंग जो कर रहे होते हैं तो वहाँ से थोड़ा सा टीचर का मूड स्पॉइल हो जाता है। It's not only about me, सबके साथ होता है। आप लोगों ने बोला कि राजवंश सर ने बोला है कि अब वो, अ, क-, मंजिल क्लास नहीं लेंगे, हो सकता है मैं भी बोल दूँ कल परसों में, ठीक है, मैं भी नहीं लूँगा, ठीक। तो तब इन that case आपका जो मेन मोटिव है बेटा वो ये होना चाहिए कि सर WORK POWER ENERGY बारह लेक्चर का आर्टिकल होता है, है ना, डेढ़ घंटे की क्लास होती है, इसका मतलब अट्ठारह से बीस घंटे का होता है। उस अट्ठारह से बीस घंटे को हम छः घंटे में या साढ़े छः घंटे में हम उसको कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसका मतलब हम जो मेन काम काम की बात है सर उस पर फोकस करेंगे कि हमारा रिवीजन भी हो जाए और इस पर बेस्ड जो सवाल आ रहा है JEE Mains में, jee advanced में, वो भी हमारा सवाल बन जाए। तो ये आपका एटीट्यूड होना चाहिए, कुछ गेन करना, बात समझ में आ रही है, कुछ सीखने का एटीट्यूड प्लीज आप यहां पे रखिएगा हर चीज को लेके। चलो खैर मैं आगे बढ़ता हूं मैं। तो ये बात हमें समझ में आई कि एच हाइट ऊपर जाओगे तो ग्रेविटेशनल जो पोटेंशियल ENERGY हो जाएगी वो हो जाएगी एमजीएच। बिल्कुल उसी प्रकार जब हम लोगों ने बात करी किसकी, स्प्रिंग वाली, कि सर सपोज एग्जांपल के तौर पे इसको we velocity दिया और ये स्प्रिंग सपोज कंप्रेस हो गया, ठीक, ये स्प्रिंग कंप्रेस हो गया सपोज एक्स, ठीक, तो बताओ स्प्रिंग पोटेंशियल ENERGY कितनी होगी। तो इन that case मैं बोलूंगा भैया इसको सिस्टम मान लो, तो आप लिखोगे चेंज इन पोटेंशियल ENERGY बराबर negative of work done by internal conservative forces. तो स्प्रिंग फोर्स जो होता है वो भी कंजर्वेटिव होता है, तो आप यहां पे लिख दोगे work done by spring force. और ये बात आपको पता होगी work done by spring force क्या होगा भाई साहब, ये आपको पता है सर, वो हो जाएगा F spring dot D X का इंटीग्रेशन। खैर मैं ये क्यों लिख रहा हूं, ये तो सीधा फॉर्मूला ही आपको याद है ना। Work done by spring force क्या होता है, माइनस हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। तो अगर इस सिचुएशन में मान के चलूं कि सर ये नेचुरल लेंथ में था और एक्स इनिशियल की वैल्यू जीरो में मान लो थोड़ी देर के लिए, तो डेल्टा यू बराबर U final minus U initial निकल के आ जाएगा हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर माइनस एक्स इनिशियल का स्क्वायर। तो अगर मैं ऐसा बोलूं कि सर एक्स इनिशियल पे you initial zero है, तो जैसे ही आप इसको जीरो रखोगे ये जीरो है, इसका मतलब you final निकल के आ गया हाफ के एक्स फाइनल का स्क्वायर। मुद्दे की बात क्या है, मुद्दे की बात यह है कि अगर स्प्रिंग एक्स कंप्रेस हुआ, अगर स्प्रिंग एक्स कंप्रेस हुआ तो उसके पेट में हाफ के एक्स स्क्वायर ENERGY होगी। इसी को बोल देते हैं स्प्रिंग पोटेंशियल ENERGY. ठीक है, क्लियर है? मैं एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं। अगर स्प्रिंग एक्स कंप्रेस हुआ तो उसके पेट में जो ENERGY होगी उसको बोलेंगे हाफ के एक्स स्क्वायर। और ये बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे हम लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक कैपेसिटर में पढ़ते थे, अगर कैपेसिटर पे चार्ज क्यू हुआ तो उसके पेट में half Q square by C energy होती थी। ठीक है, जो उसके पेट में half Q square by C energy होती थी उसी को हम लोग बोल दिया करते थे कि सर ये जो है ये इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल ENERGY है। बिल्कुल इसी प्रकार the potential energy stored in the spring will be half K X square. अगर स्प्रिंग या तो एक्स कंप्रेस है या एक्स खिंचा हुआ है, दोनों ही केस में आंसर सेम आएगा। ठीक है, सपोज मैं क्वेश्चन दे दूं यहां पर, ध्यान से देखना, आपको याद होगा एक सवाल मैंने ये कराया था कि सर आपने यहां पे ब्लॉक को यहां पे ड्रॉप कर दिया। ठीक है, जैसे ही आप इसको ड्रॉप करोगे ये सर नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे जाएगा, नीचे जाएगा और सब फाइनल वेलोसिटी जीरो हो जाएगी। और ये जो डिस्टेंस आई थी निकल के वो टू एम जी बाई के आई थी। मैंने कहा हाँ टू एम जी बाई के आई थी। तो मैं तुझसे पूछूं कि बता इसके पेट में स्प्रिंग खिंच गया है, इसके पेट में ENERGY है, ठीक, स्प्रिंग पोटेंशियल ENERGY। मैं बोलूं इसकी वैल्यू बता कितनी होगी, तुम बोलोगे सर इसकी वैल्यू जो होगी वो होगी हाफ के एक्स स्क्वायर, मतलब हाफ के एक्स स्क्वायर का मतलब टू एम जी बाई के का होल स्क्वायर। ऐसे सवाल यहां पे पूछे जाते हैं। बात समझ में आ रही है? तो बेसिकली इस पे सवाल बहुत सारे पूछे, मतलब एनएलएम में जितने सवाल तुझसे पूछे गए हैं कि find compression in the spring या एलोंगेशन इन द स्प्रिंग, वो सारे सवाल पूछने का तरीका बदल जाएगा। तुझसे कंप्रेशन पूछने के बजाय तुझसे यह पूछ लेगा कि सर ये बता दो स्प्रिंग के अंदर पोटेंशियल ENERGY कितनी है, तो तुझे निकालना पड़ेगा कंप्रेशन इन द स्प्रिंग। जैसे एक सवाल देख, मैंने एक सवाल यहां पे लिया, लिया तो था, ठीक है, पता नहीं वो है या नहीं है, ध्यान से देख, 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 अगर मिल जाए तो अच्छी बात है, मिल जाए तो अच्छी बात है, मिल जाए तो अच्छी बात है, मिल जाए तो अच्छी बात है। कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया? Thank you, thank you, thank you. जैसे ये सवाल है, ये सवाल है, ध्यान से देख, ठीक। जैसे ही मैं इसके बारे में बात करूंगा, इसने सीधी बात बोली potential energy stored in the spring air, ठीक। तो तुम बोलोगे कि सर देखो कायदे में क्या होगा, ये पूरा वेज है, इससे इधर लगेगा नॉर्मल रिएक्शन, ठीक। तो अगर मैं इस वेज की एफबीडी बनाऊं, ठीक है, तो इधर लगेगा सर नॉर्मल रिएक्शन, ये एंगल है थीटा, आप निकाल सकते हो ज्योमेट्री से कि ये एंगल आ जाएगा 90 माइनस थीटा, ठीक। तो सर इधर अगर एन है तो सर इस तरफ कितना फोर्स लगेगा, नीचे लगेगा सर एन कॉस थीटा, सर इधर लगेगा एन साइन थीटा। मैंने कहा ठीक है, तो सर ये एन साइन थीटा इस वेज को उधर कंप्रेस करना चाह रहा है, भगाना चाह रहा है। और अगर ये इक्विलिब्रियम है, क्योंकि उसने बोल दिया सवाल में कि सिस्टम इज इन इक्विलिब्रियम, ठीक, तो इसका मतलब इसको किसी ने कैंसिल आउट किया है, तो इसको किसने कैंसिल आउट किया है? सर स्प्रिंग ने। तो ये इसको इधर भगाना चाह रहा होगा, तो जो स्प्रिंग है दब गया होगा। अगर स्प्रिंग एक्स दब गया तो इधर से फोर्स लगाया होगा स्प्रिंग ने के एक्स, और आप बोल सकते हो कि सर के एक्स बराबर हो जाएगा एन साइन थीटा के। तो मुद्दे की बात यह है कि के निकल के आ गया एन साइन थीटा बाई क्या, सॉरी सॉरी एक्स निकल के आ गया N sine theta by K. तो ये के आया है कंप्रेशन इन द स्प्रिंग। यही सवाल पूछने का तरीका क्या हो गया, potential energy stored in the spring. तो तू बोलेगा that will be equal to half K X square. बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से जो है यहां पे क्वेश्चंस यहां पे क्या होते हैं पूछे जाते हैं। आपको compression in the spring, elongation in the spring के पूछने का तरीका हो जाता है कि find potential energy stored in the spring. आप आंसर यहां पे क्या दे दोगे, हाफ के एक्स स्क्वायर। बात समझ में आ रही है? और भैया अगर समझ में आ रही है जल्दी से हार्ट का साइन बना दो फटाक से, जल्दी से जल्दी से जल्दी से हार्ट का साइन बना दो भाई। कहां गए, कहां गए, कहां गए, कहां गए, कहां गए, कहां गए? हाँ ये अभी हाँ चल रहा है, ठीक। तो बेसिकली ये था बेसिकली पोटेंशियल ENERGY की कहानी। तो इन शॉर्ट अभी तक जो हमने पढ़ा मैं एक बार फिर से रिवाइज कराता हूं। एच हाइट ऊपर पोटेंशियल ENERGY एमजीएच, ठीक है। स्प्रिंग एक्स कंप्रेस है या एक्स, अ, एलोंगेटेड है, तो स्प्रिंग के अंदर जो ENERGY स्टोर्ड होती है उसको क्या बोलते हैं, हाफ के एक्स स्क्वायर। इसके बाद अब अपन चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ जो प्योरली मैथमेटिकल है, ठीक है, जो प्योरली क्या है, मैथमेटिकल है। इसके पीछे फिजिक्स का दिमाग बिल्कुल ना लगाएं, प्योरली मैथमेटिक्स का दिमाग लगाएं। जैसे सबसे पहले ध्यान से देखना, सबसे पहले ये भी हैंग कर रहा है साला, ठीक। रिलेशन बिटवीन, इसमें दो तरह के सवाल पूछे जाते हैं, relation between force and potential energy, ठीक, मतलब आपको फोर्स गिवन होगा, ठीक है, और पोटेंशियल ENERGY पूछी जाएगी, पहला। दूसरा, आपको you given होगा और फोर्स पूछा जाएगा। ये बेसिकली इस, इसके बीच की कहानी है, ठीक। तो मैं ये ही है जिससे कुछ सवाल आते हैं। इसके बाद ये आर्टिकल समाप्त हो जाएगा। इसको आप 15 मिनट 20 मिनट जितनी देर में समझ लो उतना काफी है, ठीक, ठीक है सर। तो सर बाय डेफिनेशन जो हम चल रहे हैं ना, हमने बाय डेफिनेशन ये पढ़ा sir change in potential energy बराबर negative of work done by छोटा सा इंटरनल कंजर्वेटिव फोर्सेस, मतलब सर डीयू बराबर negative of F dot D R.
बात समझ में आ रही है? छोटा सा WORK डन तो एफ डॉट डी आर होता है। तो यहां से आपको दो बात पता चली, क्या कि सर अगर आपको फोर्स निकालना हो तो ये कायदे में होता है partial differentiation of u with respect to r, या तो तू D U by D R लिख सकता है यहां पर माइनस लगा के, ठीक, या फिर अपन ये बोल सकते हैं कि सर एफ अगर आप निकालना चाहते हो, मतलब यू आपको गिवन हो और फोर्स आपको निकालना हो, तो आप सीधा बोलो निगेटिव लगा के partial differentiation of u with respect to x i cap, partial differentiation of u with respect to y j cap, partial differentiation of u with respect to z k cap. Partial differentiation का मतलब I hope आपको पता होगा। मैं सीधा मुद्दे पे आता हूं, समय थोड़ा सा कम है, कि सर ये है कायदे में जो रिजल्ट हमारे काम का है। इस पे सवाल आते हैं, ये कैसे आया, ये यहीं से आया। ये जो हमने निकाला है भैया, ये तेरा एफ एक्स है, ये तेरा एफ वाई है और ये तेरा एफ जेड है। ठीक, एग्जाम्पल के तौर पे क्वेश्चन में एक छोटा सा सवाल मैं दे रहा हूं। मैंने ऐसे बोल दिया भैया u बराबर जो है वो थ्री एक्स वाई दे रखा है, ठीक, u बराबर थ्री एक्स वाई दे रखा है। मैं जानना चाहता हूं कि भैया आप ये बता दो कि what will be the force at x बराबर टू या y बराबर टू, ऐसे लिख देता हूं, कोऑर्डिनेट बना के लिख देता हूं, what will be the force at two comma three. मतलब जो भी सिस्टम की पोटेंशियल ENERGY चेंज हो रही होगी वो इस हिसाब से चेंज हो रही होगी, तो भैया फोर्स बता दो कैसे निकालोगे। आप सीधी बात बोलोगे सर देखो अगर आप एफ निकालना चाह रहे हो तो partial differentiation of u with respect to x निकाल लो और यहां पे लगा दो भैया आई कैप, और ध्यान इस बात करें कि यहां माइनस नहीं भूलना है, ठीक। सुकून से आप यहां पे निकालोगे इसका डिफरेंशिएशन x के रेस्पेक्ट में। पार्शियल डिफरेंशिएशन का मतलब आपने मैथमेटिक्स में पढ़ा होगा, x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन करना है, y और z को कांस्टेंट मानना है। आप यहां पर y को कांस्टेंट मान लोगे तो यह निकल के आ जाएगा माइनस थ्री वाई, ठीक, आई कैप। उसी प्रकार अगर मैं एफ वाई पूछूंगा तो आप बोलोगे minus d u by d y j cap. अगर मैं इसको y के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करूंगा कीपिंग x कांस्टेंट तो यह आ जाएगा थ्री एक्स जे कैप। तो कोई अगर फोर्स पूछेगा सर फोर्स बता दो, फोर्स कितना निकल के आ गया, फोर्स आ गया minus three y i cap minus three x j cap. अब उसने बोला भैया एक्स की वैल्यू सर टू है, वाई की वैल्यू थ्री है, तो मैंने बोलूंगा भैया अब किसी भी जगह पर तू यहां पर फोर्स निकाल सकता है, माइनस कितना सिक्स आई कैप माइनस, सही आ रहे हैं ना भाई, वाई की वैल्यू कितनी है तीन है ना, वाई की वैल्यू तीन है, तो minus nine i cap minus six j cap will be the force acting on the particle. मैं यहाँ पे कुछ गलती तो नहीं कर रहा हूं भैया, चेक करके बताना एक बार, सिली मिस्टेक्स तो नहीं कर रहा हूं, कमेंट तो मैं पढ़ नहीं रहा हूं यहाँ पर, ठीक है, कमेंट और एक कार्तिक अग्रवाल ने आंसर दिया minus nine i cap plus six j cap, minus nine nine i, बिल्कुल सही बात है, वही आंसर निकल कर आ गया, माइनस कॉमन निकाल लेंगे तो। तो एक सवाल तो हमारा ये पूछा जाता है, मतलब थोड़ा सा क्वेश्चन और थोड़ा सा अलग तरीके से लिख लेते हैं कि मैं अगर एक सवाल और दे दूं भैया, u बराबर x square plus y cube example के तौर पे प्लस जेड स्क्वायर या माइनस जेड स्क्वायर मैंने दे दिया यहां पर, लेट मैंने बोल दिया भैया ये पोटेंशियल पोटेंशियल ENERGY है, तो फोर्स का स्टेटमेंट बताओ कितना होगा। ट्राई करो सब लोग, तब तक एक बिक्स खा लेता हूं मैं जल्दी से। हम्म, एक बच्चा पूछा can I crack JEE in 15 days, कर ले भाई, हो जाए तो बता देना हमको कैसे किया, ठीक है, क्योंकि हमारी तरफ से तो आंसर है नो। जो लोग 2 साल से तैयारी कर रहे हैं, 6 महीने से लगातार पढ़ रहे हैं, वो बेवकूफ हैं क्या? हैं? बेवकूफ हैं कि है, ऐसे निकाल देंगे, ठीक। सर अगर आप फोर्स निकालना चाह रहे हो तो सर एफ एक्स अगर बात करें, एफ एक्स बराबर minus d u by d x, चुपचाप इसका डिफरेंशिएशन कर दो, minus two x i cap, F y बराबर उसी प्रकार minus three y square j cap, उसी प्रकार एफ जेड अगर आपसे पूछा जाएगा तो आप बोल दोगे कि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा two z into k cap. ये फोर्सेस आगे हैं, जस्ट कुछ नहीं करना है। इसके बाद जिस जगह पर आपसे पार्टिकल पे फोर्स पूछा जाएगा वहां एक्स वाई जेड की आप वैल्यूज पुट कर देना, सॉल्व करके आंसर निकाल लेना। बात समझ में आ रही है? ठीक। तो ये जो क्वेश्चन बेटा मैंने बताए हैं, ये बताए कि अगर you given है और आपसे फोर्स पूछा है, ठीक है, तो फिर आपको पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है। मैं यहां लिख देता हूं क्या करना है आपको, पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है। अब इसका रिवर्स अगर दे रखा हो कि फोर्स गिवन कर रखा हो, जैसे कि क्वेश्चन कि सर एफ बराबर मैं कह देता हूं three x i cap plus four y j cap, example के तौर पे मैंने एक सवाल दे दिया ये, और लिखो if potential energy at one comma two is twenty joule, find potential energy at two comma four या टू कोमा फाइव। सपोज मैंने ऐसा सवाल दे दिया, ठीक, मतलब आपको फोर्स दे दिया गया है और आपसे पूछा जा रहा है कि पोटेंशियल ENERGY बता दो कितना होगा। तो शायद आप ये बात समझ रहे हो कि सर एफ बराबर अगर मैं ऐसा बोलूं F x i cap plus F y j cap plus F z k cap अगर मैं लिख देता हूं, और डिस्प्लेसमेंट अगर मैं ऐसा बोलूं कि sir d x i cap plus d y j cap plus d z k cap अगर मैं लिख देता हूं, तो चेंज इन पोटेंशियल ENERGY हम लोगों ने क्या बोला था sir, negative of conservative force है, इसका negative of work done by force F, इसका मतलब वही स्टेटमेंट आ जाएगा जो हमने पहले पढ़ा था।
WORK done by force अब क्या होगा सर? आज की क्लास के शुरू के आधे घंटे में ये बताया था, इसका WORK डन निकालने का तरीका क्या होता था sir? F x dot d x plus F Y dot d y plus F Z dot d Z, और इसको आपको क्या कर देना है सर? इंटीग्रेट कर देना है। ठीक, ये तो आया WORK डन बाय फोर्स है, आपको यहां पे लगाना है डेफिनेशन का माइनस। मतलब अगर यहां सवाल पूछते तो आप बोलते सर डेल्टा यू बराबर माइनस डेफिनेशन वाला थ्री एक्स इंटू डी एक्स का integration plus four y into d y का इंटीग्रेशन। खत्म सवाल। कहां से कहां तक सर? एक्स गया है एक से दो तक, चेकर एक्स गया है एक से दो तक, सर वाई गया है दो से पांच तक। इस तरह से सवाल हमको यहां पे करना होता है। ठीक सर, ये, ये क्या, ये आंसर थोड़ी ना आया, यहां से क्या निकल गया? डेल्टा यू। डेल्टा यू का मतलब U final minus U initial. U final आपसे पूछा गया है और you initial आपको दे दिया गया है 20 जूल, तो यहां पे लिख दोगे आप 20, that is equal to negative of, आप ये इंटीग्रेट कर सकते हो थ्री एक्स का जो भी इंटीग्रेशन आएगा दिस प्लस दिस। क्लियर है बेटा? दोनों बातें मैंने यहां पर आपको बता दी है कि अगर आपको यू देके फोर्स पूछा जाएगा तो पार्शियल डिफरेंशिएशन करना है, माइनस नहीं भूलना है, और अगर फोर्स देखे आपसे यू पूछा जाएगा तो चुपचाप इंटीग्रेट कर देना है और वहां पर माइनस नहीं भूलना है। मैं फिर से बता देता हूं यार, यहां पे गलती मत कर देना मेरे भाई, ये माइनस सवाल गलत करवा देता है अच्छे अच्छे बच्चों से, ये वाला जो माइनस है। बोलते बोलते साला मेरे पेट में दर्द होना स्टार्ट हो गया। <laughs> क्लियर है भाई साहब? लव यू बेटा, फ्रॉम विद्यापीठ विनय शर्मा, कल मिलना मुझसे, ठीक है? बोलो क्या ये बात समझ में आई दोनों सेट ऑफ क्वेश्चंस के किस तरीके से क्वेश्चन हमें पूछे जाते हैं? जल्दी बोलो मिनट से पहले, ठीक है? ठीक है सर, ओके सर, नेक्स्ट। तो ये बस बेसिकली यहां से हमें दो बात समझ में आई जो क्वेश्चन टाइप होंगे, मैं यहां पे पूरा लिख देता हूं, ठीक है? पहला होगा यू गिवन और फोर्स बराबर क्या, इसका फंडा है पार्शियल डिफरेंशिएशन, ठीक है? दूसरा एफ गिवन यू क्या, इसमें आप लिखोगे डेल्टा यू बराबर U final minus U initial बराबर निगेटिव ऑफ ये इंटीग्रेशन वाला जो तरीका था, this plus this plus this. ये चीज बेटा काम की है, ये मत भूलना कभी कभी। तो यहां के बाद तेरा ये आर्टिकल समाप्त हुआ, इसमें एक और रह गया है ग्राफिकल वाली चीजें, ठीक है, वो भी 15-20 मिनट की है, वो भी एक बार देख ले। अब हमने क्या किया, कुछ एग्जाम्पल्स देखे। जैसे पहला एग्जाम्पल, यहां पे सपोज थोड़ी देर के लिए कटोरा लिया और कटोरे में भाई साहब यहां पर एक मास को रेस्ट पे रख दिया।
ठीक है सर, रेस्ट पे रख दिया आपने बोला तो। रेस्ट पे रख के अगर अपन ने इसको थोड़ा सा आगे डिस्प्लेस किया और हम पूछे बता डिस्प्लेस करके क्या होगा, तो तू बोलेगा सर ये वापस आ जाएगा और वापस उसी जगह पे आ जाएगा। That means मैं अगर तुझसे पूछूं कि स्टार्टिंग की सिचुएशन बता कैसी होगी, तो आप बोलोगे सर स्टार्टिंग में नीचे लग रहा है सर एमजी, ऊपर लग रहा है सर नॉर्मल, सर ये इक्विलिब्रियम में है। क्यों इक्विलिब्रियम में है? क्योंकि ऊपर वाला फोर्स बराबर नीचे वाला फोर्स है, तो सर ये इक्विलिब्रियम में है। लेकिन अगर मैंने इसको थोड़ा सा डिस्प्लेस किया तो ये लौट के वापस आ गया, तो इसका मतलब ऐसे इक्विलिब्रियम को जिसमें पार्टिकल को हम थोड़ा सा डिस्प्लेस करते हैं तो वो लौट के वापस, लौट के अपनी पुरानी पोजीशन को रिगेन करने की कोशिश करता है, ऐसे इक्विलिब्रियम को हम लोग बोलते हैं स्टेबल इक्विलिब्रियम। बात समझ में आ रही है? ऐसे इक्विलिब्रियम को हम लोग क्या बोलते हैं भाई साहब? Stable equilibrium. बिल्कुल उसी प्रकार अगर ये कटोरा मैं उल्टा रख देता और मैं बोलता भैया यहां पर एक छोटा सा पॉइंट मास है, बताओ इसमें फोर्स एनालिसिस क्या होगा, आप बोलोगे सर नीचे लग रहा होगा mg, ऊपर लग रहा होगा नॉर्मल, तो सर mg बराबर नॉर्मल तो यहां पर भी है, तो इक्विलिब्रियम तो सर ये भी है, ठीक। मगर इस इक्विलिब्रियम में अंतर यह है कि सर जैसे ही आपने हल्का सा भी इसको एक तरीके से थोड़ा सा डिस्प्लेस किया तो आप समझ जाओगे कि सर जैसे ही आप इसको हल्का सा थोड़ा सा डिस्प्लेस करोगे यहां से यूं, तो फटाक से ये ऐसे भाग जाएगा और कॉस थीटा बराबर टू बाई थ्री, जैसे कि आज क्वेश्चन हम लोगों ने किया था, उतने एंगल पर यह पार्टिकल दूर भाग जाएगा। तो यहां पर आपने जैसे ही पार्टिकल को थोड़ा सा डिस्प्लेस किया तो वो वापस नहीं आया, भाग गया। तो ऐसे इक्विलिब्रियम को बोलते हैं हम लोग अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। ठीक, वही एक होता है तीसरे प्रकार का इक्विलिब्रियम, क्या कि सर अगर एक ब्लॉक ऐसे रखा हुआ है एम मास का, इसको उठा के हमने सपोज थोड़ा सा आगे डिस्प्लेस करके यहां रख दिया, तो जहां रखेगा वो वहीं का वहीं रहेगा, ना वो आगे जाएगा ना वो पीछे जाएगा। तो ऐसे इक्विलिब्रियम को भाई साहब हम बोल देते हैं न्यूट्रल इक्विलिब्रियम। तो मजे की बात यह है, पिछले आर्टिकल से हम यहां से बोल सकते हैं कि सर अगर इक्विलिब्रियम है, इक्विलिब्रियम का मतलब होता है मेरे भाई फोर्स जीरो होना, और फोर्स आपको पता है अभी हम लोगों ने देखा था कि सर F बराबर होता था du by D R, तो इसका मतलब यह है कि सर फोर्स अगर जीरो है तो du by D R वाला टर्म जो है वो तेरा जीरो हो जाएगा, तो, तो लिख सकता है du by D R बराबर जीरो। बात समझ में आ रही है मैं क्या कहना चाह रहा हूं? इक्विलिब्रियम का मतलब है आर के रेस्पेक्ट में, बात समझ में आ रही है, आर के रेस्पेक्ट में जो यू का डिफरेंशिएशन है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। इस पे मैं एक क्वेश्चन करा रहा हूं, बड़ा ही बेशरम सवाल है ये, बेशरम सवाल इतनी बार आ चुका है कि अगर मैं ऐसा दे दूं कि u बराबर a बटे r की power फोर माइनस b बटे r की power फाइव, अब मैं तुझसे बोलूं कि find इक्विलिब्रियम पोजीशन बता दो या फाइंड मीन पोजीशन बता दो, तो सीधा सच्ची बात है तुझे कुछ नहीं करना, तो सीधा सबसे पहले तू बोलेगा sir D U by D R निकालो और सॉल्व करके इक्वल टू जीरो कर दो, खत्म। और ये बात, ये सवाल पता है कम से कम पांच बार आ चुका है JEE Main में। बात समझ में आ रही है? ये सवाल जो है ये पांच बार आ चुका है JEE Main में, एक बार नहीं पांच बार आ चुका है JEE Main में। मैं तेरे को यही दिखा देता हूं कैसे सवाल। सर you given होगा आपको और तुझसे पूछेगा कि इक्विलिब्रियम पोजीशन बता दो, आपको जस्ट डिफरेंशिएट करना है। इसी का एक छोटा वर्जन ऐसा भी आ सकता है, सर you बराबर two x square minus suppose x, ठीक, सिंपल सवाल ऐसा दे देगा, बोलेगा जी बता दो फाइंड मीन पोजीशन और इक्विलिब्रियम पोजीशन। आप बोलोगे कि सर एफ बराबर इस केस में मैं लिख दूंगा minus D U by D X, क्योंकि वाई और जेड तो है ही नहीं, तो पार्शियल डिफरेंशिएशन की तो आवश्यकता ही नहीं है, तो सीधा डिफरेंशिएट कर दे। तो जैसे मैं यहां पर डिफरेंशिएट करूंगा minus D U by D X कितना हो जाएगा, फोर एक्स माइनस वन। तो अगर आप चाहते हो कि सर हम तो हमें तो बता दो इक्विलिब्रियम पोजीशन कहां पर होगी, तो आप बोलोगे कि सर इक्विलिब्रियम पोजीशन का मतलब है कि सर फोर्स को जीरो करना है, और फोर्स को जीरो करना है का मतलब सर इस टर्म को जीरो करना है, मतलब फोर एक्स माइनस वन को जीरो करना है, एक्स की value one by four. Be prepared, इस पे सवाल बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। मैं यहाँ पे स्लो जा रहा हूं, जैसे और क्वेश्चन देख, मैं तुझसे कह दूं अगले सवाल में, मैं कैसे कह दूं भैया u बराबर मैंने दे दिया four x cube minus two x square, find equilibrium position. ठीक, तो बोलेगा sir d u by d x को निकालो और चुपचाप जीरो कर दो, खत्म कहानी। डिफरेंशिएट करो और इक्वल टू जीरो कर दो। देख ले यहां से कितना आ रहा है भैया, बारह x square minus four x बराबर जीरो, एक्स बराबर एक आ जाएगा जीरो, और एक एक्स बराबर कितना निकल कर आ जाएगा एक बटा तीन। ये हमारी इक्विलिब्रियम पोजीशन आ गई है। क्लियर है? समझ में आ रहा हो तो भैया टाइप कर दो जल्दी से, यहां पर जल्दी से हार्ट का साइन बना दो सारे लोग, बोलो जल्दी से जल्दी से जल्दी से जल्दी से, ठीक, जल्दी साइन बना दो हार्ट का अगर समझ में आ रहा है तो। ठीक, इसमें जो मुश्किल सवाल है, मेरी आवाज जा नहीं रही है, इसका मतलब आपको शायद डिले ज्यादा है। Love you too Shivam Raj, love you too बेटा। जल्दी से, मुझे लग रहा है आवाज नहीं जा रही क्या, एक बार लेट मी चेक।
हाँ जारी आवाज, ठीक है, ठीक है सर, ओके। तो इस पे बेस्ड सवाल अक्सर, हाँ एक बच्चे ने बोला एसएचएम, जो एसएचएम पढ़ते हो ना वो स्टेबल इक्विलिब्रियम का एग्जाम्पल होता है, क्योंकि जैसे ही आप पार्टिकल को डिस्प्लेस करते हो, आपको याद होगा एसएचएम में आप क्या देखते थे, एसएचएम में जब एफनेट निकालते थे तो माइनस के एक्स का फॉर्म निकल के आता था। तो जैसे ही आप डिस्प्लेस करते थे पार्टिकल को, फोर्स डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट लगता था, वो रीस्टोरिंग होता था। तो एसएचएम की जो मीन पोजीशन होती है ना, उसको हम लोग स्टेबल इक्विलिब्रियम पूछ लेते हैं, ठीक। खैर अभी मेरा मोटिव ये नहीं है, मेरा मोटिव है बेटा इस टाइप के सवालों पे अगर यू दे रखा हो और आपसे पूछा जाएगा कि मीन पोजीशन बता दो, मीन पोजीशन को ही इक्विलिब्रियम पोजीशन बोलते हैं, तो आपको यू को डिफरेंशिएट करना है, इक्वल टू जीरो कर देना है। जैसे इस पे मैं सवाल लाया तो था, लेट मी चेक, अगर हमको मिल जाएंगे सवाल तो ये बहुत अच्छा आइडिया मिल जाएगा कि इस पे बेस्ड सवाल किस तरीके से पूछे गए हैं JEE Main में। ध्यान से देख, बड़ा ही बेशरम आर्टिकल है, इस पर बहुत सारे सवाल पूछे गए हैं। ध्यान से देख, ध्यान से देख, ध्यान से देख, ध्यान से देख, ध्यान से देख। Suppose next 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 सवाल एक बार देख लेते हैं अपन लोग यहां पर। हाँ जैसे सवाल है, potential energy of the particle is U बराबर 20 प्लस एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर। उसने बोला है कि find mean position. Mean position मतलब सर जहां पर du by dx क्या हो जाए, जीरो हो जाए। डिफरेंशिएशन कर दो, 20 का डिफरेंशिएशन जीरो, इसका differentiation 2 into x minus two और x का डिफरेंशिएशन 1 और 2 का डिफरेंशिएशन 0। जब आप सॉल्व करोगे तो x बराबर 2 निकल के आ जाएगा। ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, इसका बी पार्ट थोड़ी देर के बाद देखेंगे भाई साहब। नेक्स्ट और देख और देख और देख, ये मैंने कराई दिया तेरे को ये वाला सवाल, ठीक है। उसके बाद जैसे एक सवाल देख ये आया हुआ था JEE Main 2010 में, ठीक है। उसने ऐसा बोला कि u बराबर है a बटे x की power 12 माइनस b बटे x की power 6, ठीक है। अब उसने बोला है, उसने स्टाइल मार दी कि dissociation energy of the molecule ये है तो इसकी, इसकी वैल्यू बता दो। तो वो बेसिकली ये जानना चाहता है जैसे ही तू x की वैल्यू इंफिनिटी रखेगा यहां पर, यहां इंफिनिटी रखेगा तो जाहिर सी बात है यहां भी जैसे इंफिनिटी रखेगा तो ये जैसा टर्म यहां पर वैल्यू पुट करेगा तो ये टर्म तेरा बन जाएगा जीरो। यहां इंफिनिटी रख, zero minus zero is zero, that means जो d की वैल्यू है that is equal to negative of u at equilibrium position. तो u at equilibrium का पोजीशन का मतलब है कि सबसे पहले तो तुझे x की वो वैल्यू निकालनी पड़ेगी जहां पर नेट फोर्स जीरो है, तो उससे तुझे du by dx को करना पड़ेगा इक्वल टू जीरो। इसको डिफरेंशिएशन तू कर लेना, डिफरेंशिएशन करके x की वैल्यू निकाल लेना। जो x की वैल्यू आएगी वो वैल्यू जब तू यहां पुट करेगा तो तुझे x की उस वैल्यू पर u निकल के आ जाएगा and that will be the answer minus लगा के। एक बार सवाल पहले, पहले पूछा गया था और एक बार सवाल देख अभी और पूछा गया था, जैसे कि जैसे कि जैसे कि जैसे कि जैसे कि कहां गया, जैसे ये सवाल देख अभी पूछा गया था, देख the potential energy of the diatomic molecules as a function depend R S A.
ठीक, उसने बोला A and B are positive quotient, equilibrium distance between two atoms बता दो क्या होगा। तुझे कुछ नहीं करना, du by D R को इक्वल टू कर देना है जीरो। और देखिए सवाल 2021 में आया था, डिफरेंशिएशन करो इक्वल टू जीरो कर दो, आर की जो वैल्यू आएगी उस वैल्यू पर इक्विलिब्रियम होगा। ठीक, next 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 और देख लेता हूं, देख दो बार सवाल मिल गया। और देख JEE Main 2021 में मिला, JEE Main 2021 में ही फिर से सवाल ये आया था, पोटेंशियल ENERGY उसने ऐसा दे दिया है, उसने फिर से सवाल पूछा था उसी, उसी फॉर्म में, सेम है, चुपचाप इसको डिफरेंशिएट करो, डिफरेंशिएट करके इक्वल टू जीरो कर दो। एक ही सवाल रिपीट भी हुआ है, समझ मारी बात। तो इसका मतलब आप लोग एक बार जरा पेपर्स देते भी रहना बेटा। सपोज किसी के फर्स्ट स्लॉट का पेपर आया है और किसी का दो दिन के बाद पेपर है, तो एक बार पेपर का आइडिया ले लेना कैसे आ रहा है, क्योंकि क्वेश्चंस रिपीट भी हो रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट उसके बाद जो है, सॉरी वर्टिकल सर्कुलर मोशन में इतने सवाल हैं कि शायद, ठीक है भाई, हो सकता है यहां पर सवाल मिस हो गए हो, कोई बात नहीं, तो अभी इतने से काम चला लेते हैं। तो कुल मिला के जो था ये हमें बात समझ में आई किस तरीके से इक्विलिब्रियम पोजीशन पूछी जाती है। क्लियर है? अब इसके बाद ये पार्ट समाप्त हो रहा है। ठीक है, इसमें अब थोड़ी सी कंडीशन आई है, सर हमें यह तो पता चल गया किस जगह पर इक्विलिब्रियम पोजीशन होगी, मगर अब बात आ जाती है कि सर कौन सा स्टेबल होगा कौन सा अनस्टेबल होगा। आओ वो भी एक बार देख लेते हैं हम लोग। कहां गए भाई नोट्स, आज तो बहुत ज्यादा पढ़ाई होगी लग रहा है, ना चाहते हुए भी बहुत ज्यादा पढ़ाई होगी। कोई बात नहीं, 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 कहां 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 ये, ठीक। तो सर ये तो हमें समझ में आया कि कोई सा भी इक्विलिब्रियम, चाहे वो स्टेबल हो, चाहे वो अनस्टेबल हो, चाहे वो न्यूट्रल हो, सर du by dx तो जीरो होगा ही होगा। वैसे तो du by dr बोलना चाहिए, लेकिन अगर x के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं तो du by dx तो जीरो होगा ही होगा। सर यहां पर भी जीरो होगा, r लिख देता हूं मैं, और सर यहां पर भी जीरो होगा। सर आप ऐसा क्यों बोल रहे हो du? अरे भाई स्टेबल हो या अनस्टेबल हो या न्यूट्रल हो, इक्विलिब्रियम तो इक्विलिब्रियम है। तो इसका मतलब इक्विलिब्रियम का मतलब भैया डिफरेंशिएशन r के रेस्पेक्ट में तो जीरो आना ही आना है। तो मैं एक बार फिर से रिजल्ट बना के लिख देता हूं, ये तेरे काम के रिजल्ट रहेंगे बेटा, ध्यान से देखना। रिजल्ट क्या सर, स्टेबल इक्विलिब्रियम, मैं बात कर रहा हूं ओनली एक्स एक्सिस में। सवाल अक्सर ऐसे दिया होता है, सपोज आप एक्स एक्सिस में बात कर रहे हो, तो सर स्टेबल इक्विलिब्रियम का मतलब है कि सर du by dx तो जीरो होना ही चाहिए, सीधी सच्ची बात यह है, जीरो होना ही पड़ेगा। ठीक सर, अगर अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है तो मैंने कहा तो अब भी जीरो होना पड़ेगा, इक्विलिब्रियम तो इक्विलिब्रियम होता है भाई साहब। और सर अगर न्यूट्रल इक्विलिब्रियम है तो मैंने कहा न्यूट्रल भी है तो ये भी जीरो होना ही पड़ेगा। अब तो सर ये कैसे पता चलेगा कौन सा स्टेबल है कौन सा अनस्टेबल है? तो पहले मैं तुझे बेटा रिजल्ट बता देता हूं, <coughs> आगे थोड़ी देर के बाद उसका मैं तेरे को जो है, बता दूंगा किस तरीके से टेक्निकल तरीके से कैसे आंसर आया। रिजल्ट याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्टेबल इक्विलिब्रियम में जो डबल डिफरेंशिएशन ऑफ u होता है विद रिस्पेक्ट टू x वो पॉजिटिव होता है। अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में जो डबल डिफरेंशिएशन होता है x का वो नेगेटिव होता है, और न्यूट्रल इक्विलिब्रियम में जो डबल डिफरेंशिएशन होता है x का वो जीरो होता है। ये सीधी सच्ची बात है, तुझे सीधा याद रखना है। कैसे आया मैं थोड़ी देर के बाद बताऊंगा कि स्टेबल इक्विलिब्रियम में देख सब में du by dx zero है, सब में du by dx zero है, लेकिन स्टेबल में डबल डिफरेंशिएशन पॉजिटिव, अनस्टेबल में डबल डिफरेंशिएशन निगेटिव, और न्यूट्रल में डबल डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगी भाई साहब, जीरो हो जाएगी। ठीक, कैसे आया ये समझने के लिए हम एक एग्जाम्पल लेते हैं कि मैंने अगर ऐसा बोला कि सर u versus x का ग्राफ सपोज मैंने ऐसे बना दिया, मैंने कहा ठीक है भाई ऐसे बना दिया, ठीक। मैं तुझसे पूछूं कि सर इक्विलिब्रियम पोजीशन कहां पर होगी, आप बोलोगे सर इक्विलिब्रियम पोजीशन वहां होगी जहां पर फोर्स जीरो होगा, या जहां पर du by dx zero हो जाएगा, या जहां पे स्लोप जीरो हो जाएगा, क्योंकि u versus x का ग्राफ का स्लोप होता है du by dx, तो वो तुझे मिल रहा है इस जगह पर, ठीक है, वो तुझे कहां मिल रहा है भाई साहब, इस जगह में मिल रहा है। तो इसका मतलब यहां पर तू बोल सकता है कि सर स्लोप जीरो है, मतलब du by dx zero है, इसका मतलब ये जो x not है ये तेरी इक्विलिब्रियम पोजीशन है। अब बात आई कि सर ये स्टेबल है या अनस्टेबल है, तो ध्यान से दे, या तो तू ये समझ ले कि सर पार्टिकल को एक बार ना, एक बार खुद सोचो, अभी पार्टिकल सपोज आपने यहां रख दिया, मैंने कहा ठीक है सर, सर जो फोर्स होता है वो minus du by dx है बाय डेफिनेशन, ठीक है सर, एफ बराबर minus du by dx है, sir du by dx is slope, अबे बन जा भाई क्यों नाक में दम कर रहा है, तो फोर्स बराबर आ जाएगा निगेटिव ऑफ स्लोप। मतलब ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना कि मैंने अगर ये डायग्राम बना दिया, एफ सॉरी एफ नहीं, u versus x का, तो आप बोलोगे कि सर देखो यहां पे स्लोप जीरो है, इसका मतलब ये हमारी मीन पोजीशन है। बाय डेफिनेशन एफ बराबर minus du by dx है, तो हम ये बोल सकते हैं कि सर जो फोर्स होगा वो आई कैप भी लिख दे चाहे तो यहां पर एक्स के बारे में बात कर रहा है तो सर जो फोर्स होगा वो निगेटिव ऑफ स्लोप है, ठीक। मतलब सर निगेटिव ऑफ स्लोप का मतलब ये है, ध्यान से देखना कि सर सपोज पार्टिकल आपका एक्स नॉट पर है, मैं अब स्लो जाता हूं थोड़ा सा, एक्स नॉट पर है, आपने इस पार्टिकल को थोड़ा सा डिस्प्लेस करके यहां रख दिया, सपोज यहां रखने का मतलब यहां नहीं, यहां रख दिया, ठीक। तो यहां पर अगर अपन ध्यान से देखें, आगे जाने पर जो स्लोप मिला वो पॉजिटिव मिला।
अगर यहां पे स्लोप पॉजिटिव है तो जाहिर सी बात है हम ये बात यहां पर बोल सकते हैं कि स्लोप अगर पॉजिटिव है तो फोर्स नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि यहां पर माइनस साइन लगा हुआ है। फोर्स निगेटिव हो जाएगा का मतलब यह हुआ कि जैसे ही फोर्स निगेटिव होगा इसका मतलब आगे डिस्प्लेस करने पे फोर्स पीछे की तरफ लगेगा। ठीक, बिल्कुल उसी प्रकार जैसे ही आप इस पार्टिकल को थोड़ा पीछे डिस्प्लेस किए, पीछे के किसी पॉइंट पर आप पकड़ो तो ध्यान से देखो यहां पर जो स्लोप है वो नेगेटिव है, स्लोप नेगेटिव है मेरे भाई, तो फोर्स यहां पर पॉजिटिव आ गया। इसका मतलब पीछे डिस्प्लेस करने पर इस पे जो फोर्स लगा वो आगे लगा। तो टेक्निकल तरीका तो यह है कि आगे डिस्प्लेस किया तो फोर्स पीछे लगा, पीछे डिस्प्लेस किया तो फोर्स आगे लगा। इसका मतलब अपनी इनिशियल सिचुएशन को वो रिगेन करना चाह रहा है। इसका मतलब ये क्या हो गया हमारा, स्टेबल हो गया। लेकिन एग्जाम में तो बार-बार ऐसे नहीं करेगा वरना टाइम वेस्ट होगा। एग्जाम में तो सीधी सच्ची बात बोलेगा तू कि सर देखो अगर ये u है और ये x है, अगर आपने इस टाइप का डायग्राम बना दिया है सपोज, ठीक, अगर आप बात करना चाह रहे हो कि सर ये बताओ इक्विलिब्रियम पोजीशन कौन से हैं, तो हम बोलेंगे इक्विलिब्रियम पोजीशन वो है जहां पर स्लोप जीरो है। इसका मतलब ये गुलाबी वाले जो है ये आपके इक्विलिब्रियम पोजीशन है, क्योंकि यहां पे सब जगह स्लोप क्या है, जीरो है। अब बात आती है कि सर स्लोप तो जीरो है, सर इक्विलिब्रियम सर स्टेबल है या अनस्टेबल है। मैंने कहा यहां से हमें पता चला कि यहां से जो यू शेप है ये स्टेबल निकल के आ रही है, तो क्यों ना अपन सीधा याद ही रख लें कि सर अगर यू वर्सेस एक्स में हमको ऐसे ग्राफ दिखेगा यू शेप का जिसमें मुझे एक हंसती हुई स्माइली दिखेगी, तो हम बोल देंगे कि ये जो इक्विलिब्रियम पोजीशन होगी ये हो जाएगी स्टेबल। बिल्कुल इसी प्रकार अगर हम ऐसा बोल दें कि सर इधर मान लो यू और इधर मान लो एक्स, हमें ग्राफ कुछ ऐसा दिखाई दे गया, तो सर यहां पर यह हो जाएगा वो पॉइंट जहां पे स्लोप जीरो है, इसका मतलब ये आपकी हो जाएगी मीन पोजीशन, लेकिन यहां पे ये दुखी दिखाई दे रहा है तो हम ये बोल देंगे कि ये हो जाएगा अनस्टेबल इक्विलिब्रियम। सीधी सच्ची बात है, ज्यादा दिमाग मत लगाओ, सीधा ऐसे याद रखो, हैप्पी फेस है तो स्टेबल और सैड फेस है तो अनस्टेबल। याद रखने का तरीका भी आसान है भैया, जब बंदा स्टेबल होता है तो हमेशा खुश रहता है, ठीक है, और जब बंदा अनस्टेबल हो जाता है तो दुखी हो जाता है। तो ये वही सिचुएशन है यहां पर कि यहां पर दुखी बन रहा है तो इसका मतलब ये क्या हो गया, अनस्टेबल हो गया है, और यहां पर, अ, जो है हैप्पी फेस है तो समझ जाइए क्या है भाई साहब, यहां पर स्टेबल है। मतलब अब अगर सवाल तुम्हें यह दिया जाएगा ना ये, तो, तो सीधी सच्ची बात बोल, एक लाइन खींच ले, ये ले, ठीक, तो तू बोलेगा सर यहां पर कैसा फेस है, सर यहां पर हैप्पी फेस है, तो ये कैसा हो जाएगा, ये ए पॉइंट कैसा हो जाएगा, स्टेबल। ठीक, ये कैसा हो जाएगा, ये बी, सर ये हो जाएगा अनस्टेबल। क्यों? क्योंकि दुखी वाला फेस है। ये कैसा हो जाएगा सर, स्टेबल। ठीक, क्योंकि हैप्पी फेज है। ये कैसा हो जाएगा सर, ये तो न्यूट्रल हो गया, ना खुशी है ना दुखी है, यहां तो डबल डिफरेंशिएशन भी क्या है भाई साहब, जीरो है। क्लियर है? आदित्य रावल सर मैं आपसे पढ़ा हूं, मैं आईआईटी रुड़की में हूं, थैंक यू सर। बहुत बढ़िया आदित्य रावल, मैसेज करना। अरे वाह, बहुत ही बढ़िया, शाबाश बेटा। ऐसे जितने भी बेटा, कौन से बैच में था तू आदित्य रावत, कौन से बैच में था? अब मैं तुझे क्या बोलूं आदित्य रावत, खुशखबरी दे देना दोस्त, जल्दी से खुशखबरी दे, कब तक सिंगल रहेगा? ठीक है, तेरे बैच में बहुत सारे दोस्त, बहुत सारे, आ, काफी सारे फ्रेंड्स हैं मेरे जो तेरे कॉलेज में हैं। ठीक है, कोई दिक्कत हो तो मुझे मैसेज करना। ठीक है, हाँ, अपनी जड़ कॉलेज कॉलेज तक पहुंची हुई है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। तो भाई साहब ये हुआ स्टेबल, ये हुआ, सॉरी, ये हुआ स्टेबल, ये हुआ स्टेबल, ये हुआ अनस्टेबल। सर न्यूट्रल के बारे में क्या कहना है? मैंने कहा देख, न्यूट्रल अगर मैं इस ग्राफ को ऐसे बना दूं ना, ऐसे ऐसे, ठीक, तो यहां पर सर मजे की बात पता है क्या है सर, यू यहां पर कांस्टेंट है सर, फोर्स यहां पर जीरो है सर, यहां पर du by dx भी जीरो है और यहां पर du by dx का डबल डिफरेंशिएशन भी जीरो है। तो ये जो है ये हमारा हो जाएगा न्यूट्रल। न्यूट्रल यहां भी न्यूट्रल, यहां भी न्यूट्रल, यहां भी न्यूट्रल, यहां भी न्यूट्रल, यहां भी न्यूट्रल। ठीक है, न्यूट्रल का मतलब समझ जा कि भाई साहब यहां पर हर जगह पे न्यूट्रल इक्विलिब्रियम हम लोग यहां पे बोलेंगे। तो नेक्स्ट पीछे बढ़ता हूं यहां पर, तो यहां से मैं चाहता हूं कि सबसे पहले तो तू ये सीख जा, देखना कि देखते के साथ ही बता दे कौन सा स्टेबल इक्विलिब्रियम है, कौन सा अनस्टेबल इक्विलिब्रियम है। जैसे एक क्वेश्चन और हम लोग देख लेते हैं यहां पर, सर you versus are का एक्स का ग्राफ एक बार और अपन देख लेते हैं। सपोज मैंने ऐसे बना दिया, ठीक, मैं जानना चाहता हूं A point, B point, C point और डी पॉइंट, कौन स्टेबल है कौन स्टेबल है, बोलो। ए दुखी है unstable, B stable, C unstable और डी न्यूट्रल। ठीक, तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। एक बार JEE Advanced का क्वेश्चन यही आ गया था, मैं पीपीटी, पीपीटी पे नहीं जा रहा हूं वरना फिर टाइम वेस्ट हो जाएगा उस चीज में। तो सबसे पहले तो देखना सी स्टेबल अनस्टेबल देखते के साथ ही कैसे बताना है। ठीक, नेक्स्ट इसके बाद अब एक चीज और समझ में आई, ध्यान से देख क्या चीज समझ में आई, कहां क्या क्या क्या, कि सर देखो ये तो हमें समझ में आ गया कि स्टेबल इक्विलिब्रियम है हैप्पी और खुशी फेस से। तो थोड़ी देर के लिए अगर अपन इसको मिटा दें समझने के लिए, ध्यान से देखना, तो क्या अपन ये बोल दें कि सर ये स्टेबल इक्विलिब्रियम है और यहां पे जो यू का वो मिनिमा ऑब्जर्व हुआ है, यू का क्या ऑब्जर्व हुआ है भाई साहब? मिनिमम ऑब्जर्व हुआ है। और ये क्या है सर? ये अनस्टेबल है, ठीक। तो यहां यू का मैक्सिमा ऑब्जर्व हुआ है। तो अगर मैं du by dx के बारे में बात करूं तो क्या मैं ये बोल सकता हूं सर यहां पे double differentiation of u with respect to x square हो जाएगा पॉजिटिव। आपको याद होगा मिनिमम में डबल डिफरेंशिएशन पॉजिटिव होता था और यहां पर double differentiation of u with respect to x हो जाएगा sorry positive, sorry negative, negative. जैसे आप लोग क्वाड्रेटिक इक्वेशन में पढ़ते हो, सेम रिजल्ट मेरे भाई यहां पर भी है। यहां पर डबल डिफरेंशिएशन, अब, अब शायद अपनी लॉजिकल तरीका मैंने तेरे को बता दिया है। यहां पर यू का मिनिमम मिला है स्टेबल सिचुएशन पे। स्टेबल में अगर यू का मिनिमम मिला है that means, या जाहिर सी बात है mathematically we can say that double differentiation of u with respect to x is positive, और यहां पर double differentiation of u with respect to x क्या हो जाएगा भाई साहब? निगेटिव हो जाएगा। क्लियर है भाई साहब? सौरभ सोलंकी, मैं भी आपसे आईआईटी में पढ़ा हूं। नहीं यार, हम्म हम्म, और आईआईटी कानपुर में हूं। नहीं नहीं, ऐसे किसी सौरभ सोलंकी को नहीं जानता मैं, पता नहीं भाई। सौरभ सोलंकी कौन से बैच में था बेटा? सौरभ सोलंकी है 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 ऐसा क्या, ऐसे रैंडम तीन मार रहा है क्या बेटा? याद रहता है मुझे, ऐसी बात नहीं है, सबके नंबर है मेरे पास। सौरभ सोलंकी आईआईटी कानपुर की सारी लिस्ट निकाल लूंगा मैं हर साल की। हाँ, ऐसा मत समझना बिल्कुल भी है। बोलो सर, आपका फेवरेट बैच कौन सा है? वैसे तो सारे फेवरेट होते हैं, ठीक है। अभी ऑनलाइन में पीपीटी बैच, ठीक। खैर निष्कर्ष लेके मैं बाहर निकालता हूं सारी बातें। यू चालाक ब्रो, यू चालाक ब्रो है। चलो खैर आगे बढ़ता हूं। तो यहां से जो निष्कर्ष निकला वो ये निकला बेटा, अब मैं सारी बात यहां पे लिख रहा हूं, ध्यान से देख। लिखी थी मैंने यहां पर कहीं ये वाली। स्टेबल इक्विलिब्रियम मतलब du by dx zero, ठीक, डबल डिफरेंशिएशन पॉजिटिव। अनस्टेबल का मतलब du by dx zero, double differentiation negative, और न्यूट्रल इक्विलिब्रियम का मतलब दोनों ही जीरो। अब इस पे एक प्रोफाइल ऑफ क्वेश्चंस आते हैं JEE Advanced में, JEE Mains में तो नहीं आते, कि मैं सीधा तुझे यू दे देता हूं एग्जाम्पल के तौर पे। मैंने यू दे दिया x square minus two x. मैं जानना चाहता हूं पहला find equilibrium position and its type. कैसे करते हैं सवाल को सर? इक्विलिब्रियम पोजीशन का मतलब है du by dx बराबर जीरो, डिफरेंशिएट करो, 2x minus two बराबर जीरो, x बराबर वन। सर ये आ गया हमारा इक्विलिब्रियम पोजीशन। क्लियर है? ध्यान से देखना, मैं इसकी पूरी फील दिला दूंगा, अच्छे समझना इसको। सर ये हमारा आ गया क्या? इक्विलिब्रियम पोजीशन, करेक्ट है सर। नेक्स्ट सर ये स्टेबल है या अनस्टेबल है? मैंने कहा डबल डिफरेंशिएशन निकालो।
डबल डिफरेंशिएशन निकालोगे तो ये हो जाएगा टू एक्स माइनस टू, ठीक है। यहां माइनस मत लगाना, मैथमेटिकल टर्म चल रहा है, डबल डिफरेंशिएशन पूछा जा रहा है, ठीक है सर। सर ये तो ये आ गया, मैंने कहा ये बता x बराबर वन पर, x बराबर वन पर तो जल्दी से कोई गलती कर रहे हैं कि हम लोग चेक करें जल्दी से, जल्दी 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 कोई चेक कर फटाक से, कोई गलती हो रही है शायद इसमें। टू एक्स माइनस टू बराबर जीरो, एक्स बराबर वन, ठीक है, वो चेक कर भाई। हाँ डबल डिफरेंशिएशन ये नहीं होगा यार, डबल डिफरेंशिएशन हो जाएगा मात्र टू, ठीक। तो ध्यान से दे, जो यहां पे डबल डिफरेंशिएशन आया है वो तेरा आ गया है पॉजिटिव, इसका मतलब x बराबर जीरो पर ये क्या हो जाएगा, स्टेबल, ठीक है। तो इस तरह से जो है हम यहां पर ये निकालते हैं कि इक्विलिब्रियम जो है स्टेबल होगा या अनस्टेबल होगा। बात समझ में आ रही है क्या? कुछ लिखा नहीं क्या मैंने? लिख तो दिया, स्क्रीन पे नहीं आया, थोड़ी देर बाद आएगा, ठीक है। इस तरह से हम लोग निकालते हैं स्टेबल होगा या अनस्टेबल होगा। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन तूने पढ़ी होगी, तो अगर अपन क्वाड्रेटिक इक्वेशन से गेम खेलें तो भैया इधर मान ले u और इधर मान ले x, तो शायद तुझे दिखाई दे रहा होगा ये ऐसी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है जिसमें ax square plus b x plus c, जिसका c zero है, b जो है वो निगेटिव है और a जो है उसका पॉजिटिव है। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन तूने बेटा पढ़ा होगा, अगर a पॉजिटिव होता है तो यू शेप का ग्राफ बनता है, अपवर्ड पैराबोला बनता है, और यहां पर x बराबर जीरो पर भी एक रूट मिल रहा है, तो इसका मतलब पैराबोला ऐसा बनेगा जो इससे पास करेगा। बात समझ में आ रही है? पैराबोला ऐसा बनेगा जो एक तरह से इससे पास करेगा, तो it will be like this. तो इसका मतलब अपवर्ड पैराबोला बना है, और चेक करके दे ये हैप्पी फेस है, ये स्टेबल है, तो इसका मतलब इस जगह पर ये x बराबर वन होगा, और ये तुझे कैसा दिख रहा है भाई साहब, ये स्टेबल इक्विलिब्रियम दिख रहा है। हाँ मुझे आती है इतनी मैथमेटिक्स, जितनी स्ट्रॉन्ग मेरी फिजिक्स है उससे दो से ढाई गुना ज्यादा मैथ्स है। बात समझ में आ रही है? तो आई आई थिंक अब तुझे यहां पे समझ गया होगा किस तरह से स्टेबल इक्विलिब्रियम हम लोगों ने दोनों तरह से निकाल लिया, ग्राफ से भी निकाल लिया, ठीक, इसको प्लॉट कर दिया ग्राफ के फॉर्म में, वहां से वेरीफाई कर लिया। अच्छा ये बता, यहां पे तूने पैराबोला में पढ़ा होगा कि सर ये जो पॉइंट होता है यहां पे स्लोप जीरो होता है इस जगह पर, ये वो पॉइंट होता है जहां पर dy by dx zero होता है, ठीक। dy by dx zero का मतलब यहां से जैसे ही y बराबर ये रख के dy by dx निकालता है, जीरो करता है, तो कितना आता है टू ए एक्स प्लस बी बराबर जीरो, तो x की जो वैल्यू निकल के आती है b बाई टू ए निकल के आती थी माइनस लगा के, तो यहां पर minus b by two a plus d by four a वाला जो टर्म जाता था ये उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट हो जाएगा। तो बेसिकली x की इस वैल्यू पर स्टेबल इक्विलिब्रियम आ जाएगा minus b by two a. Clear है? और तू चाहे तो यहां पे वैल्यू पुट करके देख ले, माइनस बी बाई टू करके देख ले, minus b by two a, b कितना है भाई साहब माइनस टू बाई कितना था भाई टू ए, टू इंटू ए कितना है वन, वन निकल कर आ गया और x बराबर वन पर ही हमारा स्टेबल इक्विलिब्रियम आया है। खैर ये मैथ्स के साथ मैं रिलेट करने की कोशिश कर रहा हूं, जो मेरे को करना नहीं चाहिए, लेकिन ठीक है। तुम लोगों ने क्वाड्रेटिक एक ऐसा चैप्टर है जो साला तू आठवीं क्लास में भी पढ़ता है, दसवीं क्लास में भी पढ़ता है, और जो है <laughs> उसके बाद जो है ट्वेल्थ में भी पढ़ता है, ड्रॉपर में भी पढ़ता है, पिछले चार साल से तू क्वाड्रेटिक इक्वेशन पढ़ रहा है, तो प्रोडक्ट ऑफ द रूट ये सारी चीजें जो है तू खेल सकता है इन सवालों के साथ। बोलो भाई साहब, क्लियर है भाई साहब? Okay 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 okay. तो बस देख इतना ही था, मैं सबको एक बार वाइंड अप कर रहा हूं, स्टेबल अनस्टेबल सारी चीजों को, ठीक है। क्या क्या चीज इसमें इंपॉर्टेंट थी, पहली चीज सुन ले। अब मैं सबको वाइंड अप कर रहा हूं, क्लास को समाप्ति की तरफ लेके जा रहा हूं, अगले दस मिनट में क्लास को समाप्त कर रहा हूं, ठीक। सबसे पहले तुझे आना चाहिए कि सर अगर you given है तो फोर्स निकालना, इसके लिए तुझे यूज करना पड़ेगा पार्शियल डिफरेंशिएशन, पहला प्रश्न। दूसरा, सर एफ गिवन है तो यू निकालना, इसके लिए तेरे को यूज करना पड़ेगा इंटीग्रेशन माइनस लगा के। तीसरा, ग्राफ के सवाल आते हैं तो याद रखना u वर्सेस x में जो स्लोप का निगेटिव होता है वो फोर्स देता है, क्योंकि फोर्स बराबर होता था minus d u by d x, ठीक। तीसरा, चौथा, ऐसा भी हो सकता है कि ग्राफ में तुझसे पूछा जाए स्टेबल कौन है, अनस्टेबल कौन है, तो इन that case unstable और अनस्टेबल के केस में याद रखना जो स्टेबल में हैप्पी फेज होगा और अनस्टेबल में क्या होगा, सैड फेज होगा, और ये आप u वर्सेस x के लिए अप्लाई करोगे, ठीक। और जो है पांचवें वाले पार्ट में हमने यह देखा था कि स्टेबल में du by dx बराबर होता है जीरो मेरे भाई, और डबल डिफरेंशिएशन होता है पॉजिटिव, और अनस्टेबल में डबल डिफरेंशिएशन होता है नेगेटिव, और न्यूट्रल में डबल डिफरेंशिएशन क्या हो जाता है भाई साहब, जीरो। क्लियर है? ये टर्म्स है बेटा, ये सारे टर्म्स याद रखने, इनके साथ आप टिप्स में खेलो, मेरे हिसाब से that is more than sufficient. Clear है? ठीक, इससे कम समय में सारी चीजें कवर कर पाना इज इम्पॉसिबल टास्क, ठीक है। इसमें सारी चीजें मैंने बता दी है, बस एक चीज रह गई है वो भी बता देता हूं, जिसका नाम है मैकेनिकल ENERGY कंजर्वेशन, ठीक है। ये मैकेनिकल ENERGY कंजर्वेशन ऐसी है जो तुझे नहीं भी आता हो तो भी कोई नुकसान नहीं है, तुझसे कोई सवाल तेरा नहीं अटकेगा। work energy थ्योरम से आप लोग मैकेनिकल ENERGY कंजर्वेशन के सवाल भी कर लेते हो। मैकेनिकल ENERGY कंजर्वेशन का मतलब यह है कि मैं तुझसे बोलूं work energy थ्योरम क्या कहती थी, तो बोलेगा work done by all the force equal to change in kinetic energy. तो work done by all the force को मैं ऐसा लिख दूं, work done by external force, work done by internal conservative force, या work done by internal non conservative force, या work डन बाय आलतू फालतू, आलतू फालतू, ठीक, equal to change in kinetic energy.
ठीक, आलतू फालतू का मतलब मैं तुझसे पूछूँ work energy थ्योरम क्या कहेगी, वो तो यही कहेगी ना work done by all the force equal to change in kinetic energy. तो हो सकता है कि कुछ एक्सटर्नल लग रहा हो, हो सकता है इंटरनल लग रहा हो, हो सकता है इंटरनल कंजर्वेटिव हो सकता है इंटरनल नॉन कंजर्वेटिव हो सकता है इंटरनल एक्सटर्नल कंजर्वेटिव हो सकता है एक्सटर्नल नॉन कंजर्वेटिव, यार सारे सब चीज को लिख ले WORK डन बाय आलतू फालतू। तो it is a kind of special case कि अगर मैं पूछूँ कि आलतू फालतू भी ना है, ठीक, एक्सटर्नल भी नहीं है, या फोर्स तो है लेकिन उनका WORK डन जीरो है, और नॉन इंटरनल ये सब जीरो हो जाए, बस केवल इंटरनल कंजर्वेटिव फोर्सेस बचे, ठीक। तो तू बोलेगा sir work done by internal conservative forces by our definition is negative of delta U that is equal to delta K E. इसका मतलब माइनस में U final minus U initial बराबर K final minus K initial. इसको उधर ले जा, इसको इधर ले आ, तो निकल के आया kinetic energy plus potential energy बराबर kinetic energy final plus potential energy final. तो kinetic energy plus potential energy के टर्म को बेटा हम लोग बोल देते हैं मैकेनिकल energy. तो यहां से तो लिख सकता है कि मैकेनिकल energy इनिशियल बराबर मैकेनिकल energy फाइनल, ठीक। तो मैकेनिक इसी को बोल देते हैं हम लोग मैकेनिकल मैकेनिकल energy कंजर्वेशन। बोलेगा सर मैकेनिकल energy कंजर्वेशन का मतलब क्या है, तो बाय डेफिनेशन स्टाइल मार के तू उसका एक्सप्लेन कर दे क्या, if work done by external agent is zero and work done by internal non-conservative forces is zero, the only forces acting on the system is internal conservative forces, तब हम बोल सकते हैं मैकेनिकल energy will be conserved. जैसे इस पे एक छोटा सा सवाल देख ले, उससे तुझे आइडिया लग जाएगा। मैं तुझे ऐसा बोलूं कि भाई साहब यहां से हाईएस्ट पॉइंट पर जब पत्थर को इस तरीके से लटकाया था और यहां पर हाईएस्ट पॉइंट पर उसकी वेलोसिटी इधर थी अंडर रूट जी आर, तो बता दो ए पॉइंट पर वेलोसिटी कितनी होगी। तो हमने work energy थ्योरम से भी सवाल किया था बेटा, या फिर तो सीधी बात ये बोल सकता है कि सर अगर सिस्टम मान लें तो एक ग्रेविटी फोर्स लग रही है जो कि कंजर्वेटिव इन नेचर है, एक टेंशन फोर्स लग रहा है, टेंशन का जो WORK डन है, टेंशन एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है एक तरह से, लेकिन उसका WORK डन जो है वो जीरो है। इसका मतलब यहां पे बाहर से कोई भी ENERGY लेन देन नहीं हो रहा है एक्सेप्ट द ग्रेविटी। तो हम लिख सकते हैं कि potential energy at C plus kinetic energy at C बराबर potential energy at A plus kinetic energy at A. तो अगर इसको मैं रेफरेंस लाइन मान लूं, मैं मान लूं कि यार यहां पर पोटेंशियल ENERGY जीरो है तो ये हाइट टू आर हो जाएगी, तो पोटेंशियल ENERGY एट सी तो लिख सकता है M G into two R हो जाएगा। मैं बस यहां पर वैल्यू पुट करना चाह रहा हूं, potential energy at C will be equal to M G H, H की वैल्यू टू आर हो जाएगी, kinetic energy at C half M V square, potential energy at A is zero, kinetic energy at A नहीं पता, हाफ एम वी ए स्क्वायर। अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा, दो से मल्टीप्लाई कर दे, ये हो जाएगा चार एम जी आर प्लस एक पांच एम जी आर, तो velocity at A will be equal to under root five G R. तो वही सवाल जो आप पहले सॉल्व किया कर रहे थे work energy थ्योरम से, वही सेम सवाल आप यहां पर मैकेनिकल ENERGY कंजर्वेशन से भी कर सकते हो। लेकिन मगर इसकी तो स्पेशल केस है ना कि अगर मैं फ्रिक्शन व्रिक्शन दे देता फिर आप नहीं कर पाते, तो इसलिए बेटर रहेगा कि आप मैकेनिकल ENERGY कंजर्वेशन पे टाइम वेस्ट ना करें, आप work energy थ्योरम पे ज्यादा फोकस करें। आज की क्लास में work energy थ्योरम पे हम लोगों ने खूब सारे सवाल किए हैं और JEE Mains और JEE Advanced में उससे सवाल ज्यादा आते हैं बेटा, ठीक है। बाकी वाला जो पोर्शन है उससे सवाल थोड़े से कम आते हैं, लेकिन मैंने जितने इस टाइम कंस्ट्रेंट में कराया जा सकता था ऑलमोस्ट एवरीथिंग मैंने करा दिया है, that is more than sufficient. Clear है भाई? ओके, तो चलो फिर क्लास को समाप्त करें। अब क्लास को समाप्त कर लेते हैं भाई, ठीक है। सर आप अपनी तबीयत का ध्यान रखो। हाँ बेटा मैं तबीयत का ध्यान रखूँगा बिल्कुल, ठीक है। और उसके बाद और कोई दो चार बातें पूछनी है तो पूछ सकते हो। सर वीआईटी एग्जाम का बता दो। बेटा जरूर देना वीआईटी का एग्जाम जरूर देना, ठीक है। जाना ना जाना बात की बात है। Love you Guru ji, love you to बेटा, ठीक है। और सात घंटे हो गए। हाँ यार मैं तो छह घंटे सोच के आया था, सात घंटे हो गए। खैर सात घंटे वो इसलिए हो गए ना, बीस बीस मिनट के दो, दो तीन ब्रेक लिए ना हम लोगों ने, इसलिए सात हो गए, कोई बात नहीं, ठीक है। उसके बाद और, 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 और चलो भाई मेरे हिसाब से that is more than sufficient, ठीक है। लव यू टू बेटा, जो मैंने आज कराया है कंटेंट बेटा उतना कर लेना, that is more than sufficient, not only for the JEE Mains also for the JEE Advance. JEE Advance के लिए भी तूने देखा है सारे सवाल JEE Advanced के चुटकियों में हो गए, सारे ए टू जेड, समझ में आ रही बात, सारे ए टू जेड चुटकियों में हो गए, ठीक है। तो इसलिए जितना मैंने तुझे कराया है that is more than sufficient. किसी के पास वक्त मिले तो उसके आगे का भी और बहुत सारे सवाल लगा लेना, इतना भी लगा लिया तूने काफी है। क्लियर है? ओके चलो भाई साहब टेक केयर। देखते हैं मंजिल सीरीज में आगे अपन मिलते हैं या नहीं मिलते हैं, मुझे नहीं पता, ये मैं बैठ के सोचूँगा कि दोबारा मेरे को आना है या नहीं आना है, ठीक है। राजवंश सर का मुझे नहीं पता है, ठीक है, लेकिन हाँ आगे से सपोज मैं नहीं आऊँ या राजवंश सर नहीं आए या कोई दूसरे सर, कोई दूसरे सर, कोई नए सर आए, तो बेटा इस बात का ध्यान रखना, जो अच्छे लोग हैं आप लोग कोशिश करना कि सर को एक ऐसा एनवायरनमेंट प्रोड्यूस करो, ऐसा एनवायरनमेंट बना के दो कि सर को पढ़ाने में मजा आए, ठीक है। यहां पर पढ़ने पढ़ाने का मजा है ना बेटा, ये क्या कोई भी आके पॉलिटिक्स की बातें कर रहा है और हम लोग उस पर जो है वो अननेसेसरी लगा पड़ा है और तुम लोग शांत बैठे हो, ठीक है। इन that case ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना कि आप उसको पकड़ के कूटो, आप कूटो पकड़ के, ठीक है। मैं नहीं बोल सकता, गालियाँ मैं नहीं दे सकता, लेकिन तू जो A B C C D E F G H जो तू दे सकता है तू देना जितना देना उसको, कम से कम भगाओ तो सही एटलीस्ट उनको, ठीक है, ताकि मस्त होके आप और हम यहाँ पे पढ़ सकें, ठीक। चल बेटा टेक केयर, आगे से ध्यान रखना, all the best for the exam.